रोबर्ट टी कियो साकी के द्वारा लिखित पूस्तक रिच डैड पूर डैड की प्रस्तावना इसकी बहुत जरूरत है क्या स्कूल बच्चों को असली जिंदिगे के लिए तयार करता है मेरे मम्मे डैडी कहते थे मेहनत से पढ़ो और अच्छे नमबर लाओ क्योंकि एसा क कोलेज की सिक्षपूरी हो गई तो हम जिंदगी में ज्यादा कामियाब हो सकेंगे जब मैंने 1976 में अपना डिपलोमा हासिल किया मैं फ्लोरिडा स्टेट युनिवेस्टी में अकाउंटिंग में ओनर्स के साथ ग्रेजवेट हुई और अपनी कक्षा में काफी उंचे स्था पर रही तो मेरे ममी डैडी का लक्षय पूरा हो गया यह है उनके जिंदगी की सबसे बड़ी उपलब्दी थी मास्टर प्लान के हिसाब से मुझे एक बिग एट अकाउंटिंग फर्म में नोकरी भी मिल गई अब मुझे उम्मीद थी एक लंबे करियर और कम उमर में रिट किया था एक बार नहीं बलकि दो बार पहली बार इंजिनियर के रूप में और फिर ला स्कूल से उन्हें जल्दी ही पेटेंट ला में विशे सगेता रखने वाली वासिंग टंडी सी की एक मानियोई ला फर्म में नोकरी मिल गई और इस तरह उनका बविशे भी सुनेरा ल हमारे साथ ठीक वैसाई नहीं हुआ हमने कई बार नोकरियां बदली हालांकि हर बार नोकरी बदलने के कारण सही थे परन्तु हमारे लिए किसी ने भी पेंशन योजना में निवेस नहीं किया हमारे रिटायर्मेंट फंड हमारे खुद के लगाए पैसों से बढ़ रहे थे हमारी शादी बहुत सफल गई और हमारे तीन बच्चे हैं उन में से दो कोलेज में हैं और तीसरा भी हाई स्कूल में गया ही है हमने अपने बच्चों को सबसे अच्छी सिक्षा दिलाने में बहुत सा पैसा लगाया 1996 में एक दिन मेरा बेटा स्कूल से घर लोटा स्कूल से उसका मो बंग हो गया था वह पढ़ाई से उप चुगा था मैं उन विशों को पढ़ने में इतना चाहता समय क्यों बरबाद करूं जो असली जिन्दगी में मेरे कामी नहीं आएंगे उसने विरोज किया बिना सोचे विचारई मैंने जवाब दिया क्योंकि अगर तुमारे अच्छे नमर नहीं आए तो तुम कभी कालेज नहीं जा पाओगे चाहे मैं कालेज जाओं या ना जाओं उसने जवाब दिया मैं अमीर बन कर दिखाऊंगा अगर तुम कोलेज से ग्रेजवेट नहीं होगे तो हम यह चर्चा कई बार पहले भी कर चुके थे उसने अपने सिर को जुगाया और अपनी आंखें गुमाने लगा मेरी समझदारी वरिसला एक बार फिर उसके कानों के बितर नहीं गई थी हालांकि वह स्मार्ट और प्रबल इच्छा सक्ति वाला यूवक था परंतु वह नम इतने अमीर नहीं पने हैं माइकल जोर्डन और मैडोना को देखिए यहां तक की बीच में हारवड छोड़ देने वाले बिल गेट्स ने माइक्रोसुप्ट काईम किया आज विए अमेरिका के सबसे अमीर विखती हैं और अभी उनकी उमर भी 30-40 के बीच में हैं और उस बे समझ में आने लगा था कि मैं अपने बच्चों को वही सला दे रही थी जो मेरे माता-पिता ने मुझे दी थी हमारे चारों तर्व की दुनिया बदल रही थी परन्तु हमारी सला नहीं बदली थी अच्छी सिक्षा और अच्छे ग्रेड हासिल करना अब सभलता की गारंटी नहीं रह गए थी और हमारे बच्चों के अलावा यह बात किसी की समझ में नहीं आई थी मम्मी उसने कहा मैं आपकी और डैडी की तरह कड़ी मेनत नहीं करना चाता आपको काफी पैसा मिलता है और हम एक शांदार घर में रहते हैं जिसमें बहुत ही कीमती सामान है अगर मै आपकी सला मानूगा तो मेरा हाल भी आपकी ही तरह होगा मुझे भी ज़्यदा मेहनत करनी पड़ेगी ताकि मैं और ज़्यदा टेक्स बर्स कूँँ वर करज में डूब जाओं वैसे भी आज की दुनिया में नोकरी की सुरक्षा तो बची नहीं है मैं यह जानता हूँ कि कालेज के सनात्कों को कम तनक्वा मिलती है जबकि आपके जमाने में उन्हें ज्यादा तनक्वा मिला करती थी डॉक्टर को देखी वे अब उतना वैसा नहीं कमाते जितना पहले कभी कमाया करते थे मैं जानता हूँ कि मैं रिटायर्मेंट के लिए सामाजीक सुरक्षा या सही हो सकती थी जो 1945 के पहले पैदा हुए थे पर यह उन लोगों के लिए विनासकारी सावित हो सकती थी जिनोंने तेजी से बदल रही दुनिया में जनम लिया था अब मैं अपने बच्चों से यह सी दिसी बात नहीं कह सकती थी स्कूल जाओ अच्छे ग्रेड असिल करो औ मैं जानती थी कि मुझे अपने बच्चों की सिक्षा को सही दिसा देने के लिए नए तरीकों की खोज करनी होगी एक मां और एक अकाउंटेन होने के नाते मैं इस बात से परिशान थी कि स्कूल में बच्चों को धन संबंदी सिक्षा या वित्तिय सिक्षा नहीं दी जाती हाई स्कूल खतम होने से पहले ही आज के युवाउं के पास अपना क्रेडिट कार्ड होता है यह बात अलग है कि उन्होंने कभी धन संबंदी बाठे कर में भाग नहीं लिया होता है और उन्हें यह भी नहीं पता होता कि इसे किस तरह निवेश किया जाता है इस बात का ग्यान तो दूर की बात है कि क्रेडिट कार्ड पर चकरवर्दी ब्याज की गरना किस तरह की जाती है इसे आसान वासा में कहें तो उन्हें धन संबंदी सिक्षन नहीं मिलती और यह ग्यान भी नहीं होता कि पैसा किस तरह काम करता है इस तरहे वे उस दुनिया का सामना करने के लिए कभी तयार नहीं हो पाते जो उनका इंतजार कर रही है एक एसी दुनिया जिसमें बचत से ज़्यादा मैतव खर्च को दिया जाता है जब मेरा सबसे बड़ा बेटा कॉलेज की शुरुवाती दिनों में अपने क्रेडिट कार्ड को लेकर करज में डूब गया तो मुझे उसके क्रेडिट कार्ड को नस्ट करने में उसकी मदद करनी पड़ी साथ ही मैं ऐसी तरकीब भी खोजने लगी जिससे मेरे बच्चों में पैसे की समझ आ सके पिछले साल एक दिन मेरे पती ने मुझे अपने ओफिस से फोन किया मेरे सामने एक सजन बैठे हैं और मुझे लगता है कि तुम उनसे मिलना चाओगी उन्होंने कहा उनका नाम रबर्ट कियोसा की है वे एक व्यवसाई और निवेसक हैं तथा वे एक सेक्षनिक उतपात का पेटेंट करवाना चाते हैं मुझे लगता है कि तुम इसी चीज की तलास कर रही थी जिसकी मुझे तलास थी मेरे पती माईक रबर्ट कियोसा की द्वरा बनाई जा रहे नए सेक्षनिक उतपात कैस्पलों से इतने प्रवावित थे कि उन्होंने इसके परिक्षन में हमें बुलवा लिया यह एक सेक्षनिक खेल था इसलिए मैंने स्थानिया विस्विदेल में पढ़ रही अपनी 19 वर्ष यह बेटी से भी पुछा कि क्या वह मेरे साथ चलेगी और वह तैयार हो गई इस खेल में हम लगवग 15 लोग थे जो तीन समुव में विबाजिक थे माइक सही थे मैं इसी तरह के सेक्षनिक उतबात की खोज कर रही थी यह किसी रंगीन मोनोपली बोर्ड की तरह लग रहा था जिसके बीच में एक बड़ा सा चूहा था परन्तु मोनोपली से यह इस तरह अलग था कि इसमें दो रास्ते थे एक अंदर और दूसरा बाहर खेल का लक्षय था अंदर वाले रास्ते से बाहर निकलना जिसे रावर्ट चूहा दोड कहते थे और बाहरी रास्ते पर पहुँझना या तेज रास्ते पर जाना रावर्ट के मुताबिक तेज रास्ता हमें यह बताता है कि असली जिन्दगी में अमीर लोग किस तरह पैसे का खेल खेलते हैं राबट ने हमें चुहा दोड के बारे में बताया अगर आप किसी भी ओसत रूप से शिक्षित कड़ी मेनत करने वाले आदमी की जिन्दगी को देखें उसमें आपको एक साही सफर दिखेगा बच्चा पैदा होता है, स्कूल जाता है, माता पिता खुश हो जाते हैं क्योंकि बच्चे को स्कूल में अच्छे नमर मिलते हैं और उसका दाखिला कालेज में हो जाता है बच्चा सनातक हो जाता है और फिर योजना के अनुसार काम करता है वह किसी आसान शुरक्षित नोकरी या करियर की तलास करता है बच्चे को एसा ही काम मिल जाता है शायद वह डोक्टर या वकिल बन जाता है या वैसे नामे बरती हो जाता है या फिर वह सरकारी नोकरी करने लगता है बच्चा पैसे कमाता है उसके पास थोक में क्रेडिट कार्ड आने लगते हैं और अगर अब तक उसने खरीदारी करना शुरू नहीं किया है तो अब जम कर खरीदारी शुरू हो जाती है खर्च करने के लिए पैसे पास में होते हैं तो वह उन जगों पर जाता है जहां उसकी उमर के ज़्यादा नोजवन जाते हैं लोगों से मिलते हैं, डेटिंग करते हैं और कभी कवार शादी भी कर लेते हैं अब जिंदगी में मज़ा आ जाता है क्योंकि आज कल पुरूस और मैलाएं दोनों नोभरी करते हैं दो तनकोएं बहुत सुखत लगती है पती-पत्नी को लगता है कि उनकी जिंदगी सफल हो गई है उन्हें अपना वविशय सुनायरा नजर आता है अब वे घर, कार, टेलिवजिन खरीदने का फैसला करते हैं शुट्या मनाने कहीं चले जाते हैं और फिर उनके बच्चे हो जाते हैं बच्चों के साथ उनके खर्चे भी बढ़ जाते हैं कुशहाल पती-पत्नी सोचते हैं कि ज़्यादा पैसा कमाने के लिए अब उन्हें ज़्यादा मेनत करना चाहिए उनका करियर अब उनके लिए पहले से ज़्यादा माइने रखता है वे अपने काम में ज़्यादा मेहनत करने लगते हैं ताकि उन्हें पर्मोशन मिल जाए या उनकी तनक्वाएं बढ़ जाए तनक्वाएं बढ़ती है पर उसके साथी दूसरा बच्चा भी पैदा हो जाता है अब उन्हें एक बड़े घर की जरूरत महसूस होती है वे नोकरी में और भी ज़्यादा मेहनत करते हैं बेहतर करमचारी बन जाते हैं और ज़्यादा मन लगा कर काम करने लगते हैं ज़्यादा विशेसग्यता हासिल करने के लिए वे एक बार फिर किसी स्कूल में जाते हैं ताकि वे ज़्यादा पैसा कमा सकें हो सकता है कि वे दूसरा काम भी खोज लें उनकी आमदनी बढ़ जाती है परन्तु उस आमदनी पर उन्हें इंकम टेक्स भी चुकाना पड़ता है यही नहीं उन्होंने जो बड़ा गर करीदा है उस पर भी टेक्स देना होता है इसके अलावा उन्हें समाजिक सुरक्षा का टेक्स तो चुकाना ही है इसी तरह बहुत से टेक्स चुकाते चुकाते उनकी तनक्वा चुक जाती है वे अपनी बड़ी हुई तनक्वा लेकर घर आते हैं और हैरान होते हैं कि इतना सारा पैसा आखिर कहां चला जाता है भविश्य के लिए बचत के इसाब से वे कुछ म्यूचिल फंड भी खरीत लेते हैं और अपने क्रेडिट कार्ड से घर का किराना खरीते हैं उनके बच्चों की उमर अब 5 या 6 साल हो जाती है यह चिंता भी उन्हें सताने लगती है कि बच्चों के कालेज की शिक्षया के लिए भी बचत जरूरी है इसके साथ ही उन्हें अपने रिटायर्मेंट के लिए पैसा बचाने की चिंता भी सताने लगती है 35 साल पहले पैदा हुए यह खुशाल दमपती अब अपने नोकरी के बाकि दिन चुहा दोड़ में फसकर बिताते हैं वे अपनी कंपनी के मालिकों के लिए काम करते हैं, सरकार को टेक्स चुकाने के लिए काम करते हैं और पैंक में अपनी गिर्वी संपती तथा क्रेडिट काड के करज को चुकाने के लिए काम करते हैं फिर वे अपने बच्चों को यह सला देते हैं कि उन्हें मन लगा कर पढ़ना चाहिए अच्छे नम्मर लाना चाहिए और किसी सुरक्षित नोकरी की तलास करना चाहिए वे पैसे के बारे में कुछ भी नहीं सीखते और इसलिए वे जिन्दगी भर कड़ी महनत करते रहते हैं यह प्रकिरिया पीडी दर पीडी चलती है इसे चुहा दोड कहते हैं चुहा दोड से निकलने का एक ही तरीका है और वह यह है आप अकाउंट्स और इन्वेस्टमेंट दोनों चेत्रों में निपण हो जएए दिक्कत यह है कि इन दोनों ही विश्यों को बोरिंग और कठिन मना जाता है मैं खुद एक CP हूँ और मैंने बिग एट अकाउंटिंग फर्म के लिए काम किया है मुझे यह देखकर ताजुग हुआ कि रावर्ट ने इन दोनों बोरियत और कठिन विश्यों को सीखना इतना रोचक, सरल और रोमांचक बना दिया था सीखने की पिरकिरिया इतनी अच्छी तरह से चुपा ली गई थी कि जब हम चुहा दोड से बाहर निकलने के लिए जी जान लगा रहे थे तो हमें यह द्यानी नहीं रहा कि हम कुछ सीख रहे थे शुरू में तो हम एक नए सेक्शनिक खेल का परिक्शन कर रहे थे पर उन्तु जल्दी ही इस खेल में मुझे और मेरी बेटी को मजाने लगा खेल के दोरान हम दोनों ऐसे विशों पर बात कर रहे थे जिन के बारे में हमने पहले कभी बाते नहीं की थी एक लेखा पाल होने के कारण इंकम स्टेडमेंट और बैलेंस सीट से जुड़ा खेल खेलने में मुझे कोई परिशानी नहीं होई मैंने खेल के नियम और इसकी बारिकियां समझाने में अबनी बेटी और दूसरे लोगों की मदद भी की उस रोज मैं चुहा दोर से सबसे पहले बाहर निकली और केवल मैं ही बाहर निकल पाई बाहर निकलने में मुझे 50 मिनट का समय लगा हालांकि खेल लगवग 3 गंटे तक चला मेरी टेबल पर एक बैंकर बैठा था इसके लावा एक वेवसाई था और एक कम्पिटर प्रोग्रामर भी था मुझे यह देखकर बहुत एरानी होई कि इन लोगों को अकाउंटिंग या इन्वेस्टमेंट के बारे में इतनी कम जानकारी है जबकि यह विशे उनकी जिन्दगी में कितने ज्यादा इमियत रखते थे मेरे मन में यह सवाल भी उट रहा था कि वे असल जिन्दगे में अपने पैसे देले के कारोबार को कैसे समबलते होंगे मैं यह समझ सकती थी कि मेरी 19 साल के बेटी क्यों नहीं समझ सकती पर यह लोग तो उससे दुगनी उमर के थे और उन्हें यह बात समझ में आनी चाहिए थी चुहादोड से बाहर निकलने के बाद मैं दो गंटे तक अवे बेटी और इन सिक्षित अमीर वेसकों को पासा फेंगते और अपना बाजार पहलाते देखती रही हालांकि मैं खुश थी कि वे लोग कुछ नया सीख रही थे लेकिन मैं इस बात से बहुत परेशान और विचलित थी वेसक लोग समाने अकाउंटिंग और इन्वेस्टमेंट के मूलबूत पिंदों के बारे में कितना कम जानते थी उन्होंने अपने इंकम स्टेटमेंट और अपनी बैलेंस सीट के आपसी सम्मंद को समझने में भी बहुत समय लगाया अपनी संपती खरीदते और बेशते से मैं उन्हें ध्यानी नहीं रहा कि हर सोदे में उनकी महिने के आमदनी पर असर पड़ रहा है मैंने सोचा असल जिन्दगी में इसे करोड़ों लोग होंगे जो पैसे के लिए सिर्फ इसलिए परेशान हो रही है क्योंकि उन्होंने ये दोनों विशे कभी नहीं पड़े मैंने मन में सोचा बगवान का शुक्र है कि हमें मजा आ रहा है और हमारा लक्षा खेल में जीतना है जब खेल खतम हो गया तो रावर्ट ने हमें 15 मिनट तक कैश पलो पर चर्चा करने और इसकी समिक्षा करने के लिए कहा मेरी टेबल पर बैठा भी अवसाई खुश नहीं था उसे खेल पसंद नहीं आया था मुझे यह सब जानने की कोई जुरूट नहीं है उसने जोर से कहा मेरे पास इन सब के लिए अकाउंटेंट बैंकर और वकील है जिनें यह सब मालूम है रावर्ट का जवाब था क्या आपने गोर किया है कि एसे बहुत से अकाउंटेंट है जो अमीर नहीं है और यही हाल बैंकर, वकील, स्टाक ब्रोकर और रियल इस्टेट ब्रोकर का भी है वे बहुत कुछ जानते हैं और प्राए वे लोग स्मार्ट होते हैं परंतु उन में से ज़्यादातर अमीर नहीं होते चुकि हमारे स्कूल में वह सब नहीं सिखाते जो अमीर लोग जानते हैं इसलिए हम इन लोगों को सला देते हैं परंतु एक दिन जब आप किसी हाईवे पर कार से जाते हैं आप ट्रेफिक जाम में फस जाते हैं आप बाहर निकलने के लिए छट पटाते हैं जब आप अपनी दाईं तरफ देखते हैं तो वहाँ आप देखते हैं कि आपका अकाउंटेंट भी उसी ट्रेफिक जाम में फसा हुआ है फिर आप बाहीं तरफ देखते हैं और आपको वहाँ आपका बेंकर भी उसी हाल में नजराता है इससे आपको हालात का अंदाज़ा हो जाएगा कंप्यूटर प्रोग्रामर भी इस खेल से प्रवावित नहीं हुआ था यह सीखने के लिए मैं साफ्टेयर खरीच सकता हूँ बेंकर जरूर प्रवावित हुआ था मैंने स्कूल में अकाउंटिंग सीखा था परंतु मैं अब तक यह नहीं समझ पाया था कि इसे असल जिंदगी में किस तरह काम में लाया जाए अब मैं समझ गया हूँ मुझे चूहा दोड से बाहर निकलने के लिए खुद को तैयार करने की जुरूरत है परंतु मेरी पुत्री के विचारों से मैं सबसे ज़्यादा रोमान चित हुई उन्होंने कहा मुझे सिखने में बड़ा मजाया मैंने इस बार में बहुत कुछ सिखा कि पैसा असली जिंदगी में किस तरह काम करता है और इसका निवेश किस तरह करना चाहिए फिर उसने आगे कहा अब मैं जानती हूँ कि मैं अपने काम करने के लिए किस तरह का व्यवसाई चुनू और यह व्यवसाई चुनने का कारण नोकरी की सुरक्षा उससे मिलने वाले फाइदे या तन्खवा नहीं होंगे अगर मैं इस खेल में सिखाये जाने वाली बातें सीख जाती हूँ तो मैं कुछ भी करने के लिए आजाद हूँ और वह सीखने के लिए आजाद हूँ जो मैं दिल से सीखना चाती हूँ अभी तक मुझे उस खेल को सीखना पड़ता था जिससे मुझे नोकरी पाने में मदद मिले अब मैं यह खेल सीख जाती हूँ तो मुझे नोकरी की सुरक्षा और सामाजिक सुरक्षा की ज़्यादा चिंता नहीं होगी जैसी की मेरी बहुत सी साहलियों को हूती है खेल खتم होने के बाद मुझे रोवर्ट से बात करने के लिए ज़्यादा समय नहीं मिला हमने उसकी योजना पर आगे बातें करने के लिए बाद में मिलने का फैसला किया इतना तो मैं जानती थी कि इस खेल के बाहने रावर्ट यह है चाहते थे कि लोगों में पैसे की बेतर समझ विक्षित हो जाए यही कारण था कि मैं उनकी योजनाओं के बारे में ज़्यादा जानने के लिए उत्सुप थी मेरे पती और मैंने रावर्ट और उनकी पत्नी के साथ अगले अपते डीनर मिटिंग रख ले हलंकि यह है हमारा पहला समाजिक मेल जोलदा फिर भी मुझे ऐसा मैसूस हो रहा था जैसे हम एक दूसरे को बर्सों से जानते हो हमने पाया कि हमें बहुत से बाते एक जैसी हैं हमने बहुत से विशों पर बातें की खेलों, नाटकों, रेस्तराओं और सामजिक आर्थिक विशों पर हमने बदलती होई दुनिया के बारे में बातें की हमने इस मुद्धे पर बहुत समय तक विचार किया कि ज्यादातर अमेरिकी कैसे अपने रेटायर्मेंट के लिए बहुत कम पैसा बचा पाते हैं या बिल्कुल नहीं बचा पाते हमने सामाजिक सुरक्षा और मेडिकेर की लगवग दिवालिया हालात पर भी चर्चा की क्या हमारे बच्चों को साड़े साथ करोड वरद लोगों के लिए रेटायर्मेंट के लिए पैसा चुका ना होगा हम हैरान थे कि लोग पेंशन योजना के बरों से बैठकर वे दुनिया भर में निवेस कर चुके थे और 47 वर्स की उमर में रेटायर होने में सफल हो गए थे वे काम इसलिए कर रहे थे क्योंकि उन्हें भी वही चिंता थी जो मुझे अपने बच्चों को लेकर सता रही थी वे जानते हैं जो उनके जीवन में कभी भी कहीं भी काम नहीं आने वाले हैं और वे ऐसी दुनिया के लिए तैयारी करते हैं जिसका अब नामों निसान भी नहीं बचा है आज आप किसी भी बच्चे को जो सबसे खतरनाक सला दे सकते हैं वह यह है स्कूल जाओ अच्छे नंबर लओ और सुरक्षित नोकरी ढूंड़ो उन्होंने कहा यह पुरानी सला है और यह खराब सला है अगर आप यह देख सकते हैं कि एसिया यूरोप दक्षिन अमेरिका में क्या हो रहा है तो आप भी उतनी ही चिंतित होंगी जितनी की मैं रावट के अनुसार यह बुरी सला है क्योंकि अगर आप चाते हैं कि आपके बच्चे का बविश्य आर्थी ग्रूप से सुरक्षित हो तो आप पुराने नियमों के सारे नए खेल को नहीं खेल सकते यह बहुत खतरनाक होगा मैंने उनसे पूछा कि पुराने नियमों से उनका क्या मतलब है मेरी तरह के लोग अलग तरह के नियमों से खेलते हैं और आपकी तरह के लोग पुराने नियमों के लीक पर ही चलते रहते हैं उन्होंने कहा, क्या होता है जब कोई कोर्परेशन स्टाफ कम करने की गोशना करता है, लोगों को नोकरी से निकाल दिया जाता है, परिवार तबाव हो जाते हैं, बेरोजगरी बढ़ जाती है, हाँ, परन्तु कम्पनी पर इसका क्या आसर पड़ता है? खासकर जब वह कम्पनी, स्टोक एक्षेंज में दर्ज हो, जब स्टाफ कम करने की गोशना होती है, तो स्टाफ की कीमते बढ़ जाती हैं, मैंने कहा, जब कम्पनी तनक्वा का खर्चा कम करती है, तो बाजार इस बात को पसंद करता है, एसा चाहे स्टाफ कम करने के लिए कि किया जाएं उन्होंने कहा आप ठीक कह रही हैं और जब स्टाक की कीमते बढ़ती हैं तो मेरी तरफ से लोग यानी जिनके पास उस कंपनी के शेयर होते हैं वे ज़्यादा अमीर हो जाते हैं अलग तरह के नियमों से मेरा यही आश्या है करमचारी हारते हैं मालिक और निवेस जीतते हैं रावट करमचारी और मालिक के बीच के फरक को समझा रही थे यह फरक था अपनी किस्मत पर खुद अपना नियंतर्ण होना या फिर आपकी किस्मत पर किसी दूसरे का नियंतर्ण होना परंतु ज़्यादातर लोग यह नहीं समझ सकते कि एसा क्यों होता है मैंने कहा उन्हें लगता है कि यह ठीक नहीं है उनका जवाब था इसलिए तो बच्चों से यह कहना मुर्गता है अच्छी सिक्षा प्रापत करो यह सोचना मुर्गता है कि स्कूलों में दी जा रही सिक्षा से बच्चे उस दुनिया का सामना करने के लिए तयार हो जाएंगी ज अलग तरह के नियमों को जानने की धन के कुछ नियम होते हैं जिनसे अमीर लोग खेलते हैं और धन के कुछ और नियम होते हैं जिनसे बाकि 95% लोग खेलते हैं और ये 95% लोग उन नियमों को अपने घर और स्कूल में सीखते हैं इसलिए आज कल किसी बच्चे से यह कहना ख इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि क्लासरूम में कितने कंप्यूटर रखे हैं या स्कूल कितना पैसा खर्च कर रहे हैं जब शिक्षा निती में यह विशे ही नहीं है तो उसे किस तरह पड़ाया जा सकता है अब सवाल यह उठता है किस तरह माताबिता अपने बच्चो करना सिखाएंगे जब एक पालक के रूप में आप खुद निवेस के खत्रे से टरते हैं अपने बच्चों को सुरक्षे जीवन के लिए तयार करने के बज़ाए मैंने यह बेतर समझा कि उन्हें रोमांचक जीवन के लिए तयार किया जाए तो आप किस तरह किसी बच्चे को धन और उन सब चीज़ों के बारे में सिखा सकते हैं जिन पर हमने अभी विचार किया है मैंने रावट से पूछा हम किस तरह इसे माता-पिता के लिए आसान बना सकते हैं खास कर तब जब उन्हें खुद ही इसकी समझना हो उन्होंने कहा मैंने इस विशे पर एक पुस् मैंने इस पुस्तक को तब लिखना शुरू किया था जब मेरी पहली किताब बेस्ट सेलर हो गई थी परन्तु मैं अभी तक अपनी नई किताब को पूरा नहीं कर पाया हूँ यह अभी भी खंडों में है और यह पुस्तक निश्चित रूप से खंडों में ही थी उन बेतरत से बदल रही थी हम दोनों ततकाल इस निर्णे पर पहुंचे कि मैं रावट की पुस्तक में सहलेखक बन जाओं मैंने उनसे पूछा कि उनके विचार से किसी बच्चे को कितनी वितिया आई की जरूरत होती है उन्होंने कहा कि यह बच्चे पर निर्वर करता है अपने कि शिक्षा ही सफलता की नीम है जिस तरह सकूल में सिखे गई बातें बहुत मैत्वकूर्ण होती है उसी तरह धन संबंदी समझ और बोलने की कला भी मैत्वकूर्ण होती है आगे की काने रावट के दो डेडियों के बारे में हैं जिन में से एक अमीर है और दूसरे गरीव जिनके जरिये रावट उन रह्षों को बताएंगे जो उन्होंने अपने जीवन में सिखे हैं दोनों डेडियों के बीच का अंतर एक खास बात उजागर करता है इस पुस्तक को मैंने बढ़ाया है जिसमें कुछ जोड़ा और गटाया है और इसे व्यवस्तित करने के लिए काम किया है जो अकाउंटेंट इस पुस्तक को पड़े उन से मेरा यही कहना है कि वे अपने किताबी ज्यान को एक तरव रख दें और अपने दिमाग में रोबर्ट के सिदान्तों को घुश जाने दें हलांकि उन में से कई सिदान्त पहली नजर में गलत लगेंगे अकाउं अपने निवेस के फैसलों का विसलेशन करते हैं जब हम अपने बच्चों को स्कूल जाने मेहनत से पढ़ने और अच्छी नोकरी पाने की सला देते हैं तो अक्सर हम एसा सांसकर्तिक आदतों के करण करते हैं एसा करना हमेशा सही चीज मानी गई है जब मैं रोबर्ट से मि देली तो उनके विचारों ने शुरू में तो मुझे चोंका दिया दो डैडियों के साथ पले बड़े रावर्ट के सामने दो अलग-लग लक्षे होते थे उनके पड़े लिखे डैडियोंने कर्परेशन में नोभरी करने की सला देते थे और उनके अमीर डैडियोंने स्मार्ट बनने के लिए प्रोच्साइद करते थे अमीर डेडी रावट को यह जानने के लिए प्रोच्साइद करते थे किस तरह स्मार्ट लोगों की सेवाई ले जाएं दो डेडियों के होने से कई समश्याएं भी पैदा हुई रावट के असली डेडी हवाई राज्ये के सि ने कि उसमें नोक्री करना। सच तो यह है कि अगर हाई स्कूल में समझदार और मेहंती परामर्जदाता नहीं मिला होता तो रावर्ट कभी कालेज नहीं गई होते। वे इस बात को मानते हैं, वे दोलत कमाने के लिए बेताब थे, परंतु वे आखिरकार मानी गई कि कालेज की सिक्ष्या से भी उन्हें फाइदा हो सकता है। वे बच्चों को करमचारी बनने की सला देने का मतलब यह है कि हम उन्हें जिन्दगी भर अपनी खून पसेने की कमाई से इंकम टेक्स और भी नहीं जाने कितने टेक्स चुकाने की सला देते हैं। और इसके बाद भी पेंशन की कोई गारंटी नहीं होती। और यह सच है कि आज के जमाने में टेक्स किसी व्यक्ति का सबसे बड़ा खर्च है। हकीकत में ज्यादातर परिवारतों जन्वरी से आदी मई तक सिर्फ अपने टेक्स चुकाने के लिए ही सरकार की नोकरी करते हैं। आज नए विचारों की बहुत जुरूरत है और यह पुस्तक हमें नए विचार देगी। रावर्ट का दावा है कि अमीर लोग अपने बच्चों को अलग तरह की सिख्षा देते हैं। वे अपने बच्चों को घर पर सिखाते हैं, डीनर टेबल पर सिखाते हैं, हो सकता है कि ये विचार वे नए हो जिन पर आप अपने बच्चों से बात करते हों, परंतो उन पर नज़र डालने के लिए धन्यवाद, और मैं आपको सला देती हूं कि आप खोज करते रहें, एक म अलग तरह की सिख्षा देनी होगी, शायद हम अपने बच्चों को यह सिखाएं कि अच्छे करमचारी होने के साथ साथ वे अपना खुद का निवेस कोर्परेशन भी खोल सकें, दोनों का यह तालमेल बढ़िया रहेगा, एक माह होने के नाते, मुझे उमीद है कि यह पु अपने और अपने परिवार के लोगों को धन संबंदी बातें सिखाने की काबिलियत है, यह याद रखें कि धन संबंदी बुद्धी वह दिमागी तरीका है, जिससे हम अपनी धन संबंदी समश्याओं को सुलजाते हैं, आज हम एसे विश्व आप्टी तक्निकी परिवर् हमारे सामने आने वाले हैं, जो हमारे यथाप्ट से परे हैं, कौन जाने वो विश्याओं अमारे लिए क्याल आता है, पर जो भी हो हमारे पास दो मूलबुत विकल्ब मुझूद है, या तो हम सुरुक्षय की रहा पर चलें, या फिर हम स्मार्ट बनकर कुद को धन परतिबा को भी जाकरीत करें, शेरां लेक्टर, धन्यवाद, आईए चलते हैं अध्याए एक की तरफ, रिच डैड, पूर डैड, रावर्ट कियो साकी के अनुसार, अध्याए एक, रिच डैड, पूर डैड, रोबर्ट कियो साकी के अनुसार, मेरे दो डैड़ी थे, एक अमीर और दूसरे करीब, एक बहुत पड़े लिखे और समझधार थे, वे पिएजडी और उन्होंने अपने चार साल के अंडर ग्रेजुएट कार्विया को दो साल से भी कम समय में कर लिया था, इसके बाद वे आगे पड़ने के लिए स्टेनफोर्ड यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी अप सिकागो तता नार्थ वेस्टरन यूनिवर्सिटी गए और यह सब उन्होंने पूरी करह से स्कलर्शिप के सारे किया, मेरे दूसरे डैड़ी आ वाई के सबसे अमीर विक्तियों में से एक बन गई, एक डैड़ी के मरने पर उनके परिवार, सर्च और जरूर्द बंदों को करोडों डोलर की दोलत मिली, और दूसरे अपने पीछे कर्द छोड़ कर मर गई, मेरे दोनों डैड़ी इरादे के पक्के, चम्तकारी और गलग थे, अगर मेरे पास के बले एक ही डैड़ी होते, तो मैं या तो उनकी सलाओ मान लेता, या फिर उसे ठुकरा देता, चुकि सलाओ देने वाले दो थे, इसलिए मेरे पास दो विरोधावासी विचार होते थे, किसी भी एक विचार को सीधे-सीधे मान लेने, या नए मानने के बज़ाए मैं उनकी सलाओं पर काफी सोस विचार करता, उनकी तुलना करता था और फिर खुद के लिए फैसला किया करता था। समझ्चा ये है थी कि अमीर डेडी अभी अमीर नहीं थे और गरीब डेडी अभी गरीब नहीं थे। दोनों के तोर पर एक डेड़ी कहते थे, पैसे का मोह ही सभी बुराईयों की जड़ है, जब कि दूसरे डेड़ी कहा करते थे, पैसे की कमी ही सभी बुराईयों की जड़ है, जब मैं छोटा था, तो मुझे दोनों डेड़ीयों की अलग-अलग सलाओं से दिक्कत होती थी, एक अच् पर गूप मेर भी स मन पर किसकी कहने का क्यों कहा, और उसका परीड़ाम कीरा होगा? मेरा बहुत सा समय सोच विशार में ही गज़र जाता था.. मैं कुछ से बार बार इस तरह के सवाल पूछा करता.. उन्होंने इसा क्यों कहा और फिर दूसरे डैडी के दुआरा कही होई बातों के बारे में भी इसी तरह के सवाल पूशता। काश मैं यह बोल सकता। हाँ वे बिल्कुल सही हैं मैं उनकी बातों से पूरी तरह सैमत हूँ या यह कहकर मैं सीधे उनकी बात टुकरा सकता था। अगर मैं एक तरह से ही सोच पाता तो यह मेरे लिए इतना फाइदेबन नहीं होता। धन दोलत का विशय स्कूल में नहीं बलकि घर पर पढ़ाया जाता है। शायद इसलिए अमीर लोग और ज़्यादा अमीर होते जाते हैं जबकि गरीब और ज़्यादा गरीब होते जात सकता है। वह सिर्फ इतना ही कह सकता है। स्कूल जाओ और मेहनत से पढ़ो हो सकता है वह बचा अच्छे नंबर से कॉलेज की पढ़ाई पूरी कर ले। फिर भी पैसे के मामले में उसकी मान सिकता और उसके सोचने का धन एक गरीब आदमी जैसा ही बना रहेगा। यह सब उसने तब सीखा था जब वह चोटा बच्चा था। धन का विशे स्कूलों में नहीं पढ़ाया जाता। स्कूलों में सेक्षन एक और व्यवसाइक निपूंताओं पर जोड़ दिया जाता है ने कि धन संबंदी निपूंता पर। इससे यह साप हो जाता है कि जिन सित राजनेताओं और सरकार्य अधिकारियों के कारण है जो आर्थिक नितिया बनाते हैं और मजे की बात यह है कि वे धन के बारे में बहुत कम जानते हैं। मैं एकसर नई सदी में आने वाली समश्याओं के बारे में सोचता हूँ। तब क्या होगा जब हमारे पास एसे कर हो जाएगा। किस तरह कोई देश तरकी कर पाईगा। अगर पैसे के बारे में पढ़ाई की जिम्मेदारी माता पिता के उपर छोड़ दी जाएगी। जिन में से ज़्यादार गरीब हैं या गरीब होंगे। चुंकि मेरे पास दो पर वहोशाली डेड़ी थे इसलिए मैं की सला पर सोचना पड़ता था। इस तरह से सोचते सोचते मैंने यह भी जान लिया कि किसी व्यक्ति के विचार उसकी जिंदगी पर कितना जवर्दस्त असर डाल सकते हैं। उधारन के तोर पर एक डेड़ी को यह कहने की आदत थी। मैं इसे नहीं खरीच सकता। दूसरे डेड़ी इन शब्दों का इस्तेमाल से चिड़ते थे। वे जोड़ देकर कहा करते थे कि मुझे इसके बजाई यह कहना चाहिए मैं इसे कैसे खरीच सकता हूँ। पहला वाक्या नकारात्मक है और दूसरा प्रशन वाचर। एक में बात खतम हो जाती है और दूसरे में आ यह सवाल पूछते हैं मैं इसे कैसे खरीच सकता हूँ। तो हमारा दिमाग काम करने लगता है। उनका यह मतलब नहीं था कि आपका जिस चीज़ पर दिल आ जाये उसे खरीदे ले। वे लगबग दिवानगी की हद तक अपने दिमाग को कसरत करवाना चाहते थे और उनके ख्याल से दिमाग दुनिया का सबसे ताकतवर कंप्यूटर है। मेरा दिमाग हर रोज तेज होता जाता है क्योंकि मैं इसकी कसरत करता रहता हूँ। यह इतना तेज होता जाता है। मैं इसकी मदद से उतना ही जड़ा पैसा कमा सकता हूँ। उनका मानना था कि मैं इसे नह देते थे और दूसरे डेड़ी अपने दिमाग को लगातार कसरत करवाते रहते थे इसका दिर काले नतिजा यहे निकला कि एक डेड़ी आर्थी ग्रूप से बहुत अमीर होते चले गए जबकि दूसरे डेड़ी लगातार कमजोर होते चले गए इसे इस तरह से समझे कि एक व अमीर हो सकते हैं। अलस्य से स्वास्ते और धन दोनों का ही नुकसान होता है। मेरे दोनों डैडियों की विचारधारा में जमीन आस्मान का फासला था। एक डैडि की सोच थी कि अमीरों को ज़्यादा टेक्स देना चाहिए। ताकि बेचारे गरीबों को ज़्यादा मिल सके। जबकि दूसरी डैडि सोचते थे टेक्स उन लोगों को सजा देता है जो उतपादन करते हैं और उन लोगों को इनाम देता है, जो उतपादन नहीं करते। एक डैडी सीखाते थे मेहनत से पढ़ो ताकि तुम्हें किसी अच्छी कंपणी में नोकरी मिल जाए। जोकि दूसरे डैडी की सीखिया थी मेहनत से पढ़ो ताकि तुम्हें किसी अच्छी कंपणी को खरीदने का मोका मिल जाए। एक डैडी कहते थे मैं इसलिए अमीर नही पैसे की बाते करने लिए मना करते थे एक का कहना था जहां पैसे का सवाल हो सुर्क्षित कदम उठाओ खत्रा मत उठाओ दूसरे का कहना था खत्रों का सामना करना सीखो एक का मानना था हमारा घरी ही हमारा सबसे बड़ा निवेश और हमारी सबसे बड़ी संपक्ति है जबकि दूसरे का मानना था मेरा घर मेरा दाइत्व है और अगर आपका घर आपकी नजर में सबसे बड़ा निवेश है तो आप कष्ट में है दोनों ही डैडी अपने बिल समय पर चुकाते थे परंत उन में से एक सबसे पहले अपने बिल चुकाता था जबकि दूसरा सबसे आखिरी में एक डैडी का यह मानना था कि कमपनी या सरकार को आपका ध्यान रखना चाहिए और आपकी जरूरतों को पूरा करना चाहिए वे हमेशा तनक्वा में बड़ोतरी रिटायरमेंट योजनाओं, मेडिकल लावों बिमारी की चुट्टी, चुट्टियों के दिन और बाकी सुईदाओं के लिए चिंतित रहते थे वे अपने दो चाचाओं से बहुत परवावित थे जो सेना में चले गई थे और 20 साल के सक्रिय जीवन के बाद उन्होंने अपने रिटायरमेंट और जीवन भर के लिए आराम का इंतिजाम कर लिया था वे मेडिकल लाव के विचार को पसंद करते थे और सेना दोरा अपने रिटायर करमचारियों के दी जा रही सुईदाओं की भी तारिफ करते थे उन्हें विश्व द्यला का टेन्योर सिस्टम भी काफी पसंद था कई बार नोकरी से आजीवन मिल रही सुरुक्षा और नोकरी के लाव नोकरी से ज़्यादा मैतोकूर्ण हो जाते हैं वे अक्सर यह कहते थे मैंने सरकार के लिए बहुत मेहनत से काम किया है इसलिए बदले में मुझे ये लाव मिलने चाहिए दूसरे डेड़ी पूरी तरह से आर्थिक स्वावलंबन में विश्वास करते थे वे सुईदा भोगी मानसिक्ता के विरोधी थे वे यह मानते थे कि इस तरह की मानसिक्ता लोगों को कमजोर और आर्थिक ग्रूप से जरूर्तमन बनाती है उनका द्रड विश्वास था कि आर्थिक ग्रूप से सक्षम होना चाहिए एक डेड़ी उस डॉलर बचाने के लिए परिसान रहते दूसरे डेड़ी एक के बाद एक निवेस करते रहते एक डेड़ी ने मुझे बताया कि अच्छी नोकरी तलासने के लिए अच्छा बायोड़टा कैसे लिखा जैए दूसरे ने मुझे यह सिखाया कि कैसे मजबूत व्यवसाईक और वित्यय योजनाई लिखी जाएं जिससे मैं नोकरियां दे सकूँ दो परवाँसाली डेडियों के साथ रहने के कारण मुझे यह विसलेशन करने का मुँखा मिला कि उनके विचारों का उनके जीवन पर कितना आसर हो रहा है मैंने पाया कि दरसल लोग अपने विचारों से ही अपने जीवन को दिसा देते हैं उधारन के तोर पर मेरे गरीब डेड़ी हमेसा कहा करते थे मैं कभी अमीर नहीं बन पाऊंगा और उनकी यह वविश्यवानी सही सावित होई दूसरी तरफ मेरे अमीर डेड़ी हमेसा खुद को अमीर समझते थे वे इस तरह की बातें करते थे मैं अमीर हूँ और अमीर लोग में फर्क होता है पैसा पास में ने होना ऐस्थाई होता है जबकि गरीब स्थाई होता है मेरे गरीब डेड़ी यह भी कहते थे मेरी पैसे में कोई रूची नहीं है या पैसा में तपूर नहीं है मेरे अमीर डेड़ी हमेशा कहते थे पैसों में बहुत ताकत है हो सकता है आप अपने अभी व्यक्ति पर भी, मैंने देखा कि मेरे गरीब डैडी इसलिए गरीब नहीं थे, क्योंकि वे कम कमाते थे, बलकि इसलिए गरीब थे, क्योंकि उनके विचार और काम गरीबूं की तरह थे, दो डैडी होने के खारण, बच्पन से ही मैं इस बारे में बहुत को अपना हूँ, मैं किस की बात मानूँ, अपने अमीर डैडी की या अपने गरीब डैडी की, आलांकि दोनों ही सिख्षा और ग्यान को वैत्वपूर मानते थे, परंतु क्या सिखा जाए, इस बारे में दोनों की राए अलग लग थी, एक चाहते थे कि मैं पढ़ाई में क कर ऐसे सीख लूँ, यह समझ लूँ कि पैसा किस तरह काम करता है, और यह जान लूँ, इससे अपने लिए कैसे काम लिया जाता है, मैं पैसे के लिए काम नहीं करता, इन शब्दों को वे बार बार दोर आया करते, पैसा मेरे लिए काम करता है, नो साल की उमर में मैंने यह हैसला करने का मतलब था अपने गरीब डेड़ी की बातों पर ध्यान नहीं देना, हालांकि उनके पास कालेज की बहुत सी डिग्रियां थी, जो मेरे अमीर डेड़ी के पास नहीं थी. रावर्ट फ्रास्ट का सबग रावर्ट फ्रास्ट मेरे पसंद दीदा कवी है, हालांकि मुझे उनकी बहुत सी कवीता ये पसंद है, परन्तु दरोड नाट टेकन मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है, मैं इसकी सिख्ष्या का इस्तेमाल हर रोज करता हूँ. दरोड नाट टेकन वह राव जिसे चुना नहीं गया, पीले जंगल की दो राव बढ़ती थी, और अबसोस कि मुझे एक को चुनना था, और मैं देर तक खड़ा रहा, दूर तक, यह देखते हुए कि यह राव कहां तक जाती है, जुर्मटों में मुढ़ने से पहले. फिर मैंने दूसरी रहा चुनी, उतनी ही सुन्दर और शायद बेतर भी, क्योंकि यहां गास जाता थी और कम लोग गुजरे थे, हालांकि लोगों के गुजरने से यहां भी उतना ही नुक्सान हुआ था. और दोनों ही उस सुबह बराबर थी, पत्यों पर काले कदम नहीं थी, और मैंने पहली को अगले दिन के लिए रखा, पर यह जानते हुए कि किस तरह रास्ते निकलते हैं, मुझे शक था कि मैं कभी लोटूँगा, मैं आख बरकर यह कमूँगा, आज से सदियों बाद शायद एक जंगल में दो रहीं बढ़ती थी, मैंने कम चलियोई रह को चुना, और इसी बाद से सारा प्रक पड़ा, बहुत समय गुजर चुका है, पर मैं अब भी रावट फ्रास्ट की कविता पर चिंतन करता रहता हूँ, पैसे के बारे में अपने पड़े लिखे डैडी की सला और नजरिये को नए सुनने का मेरा फैसला दुखत था, परनतु यह एक ऐसा फैसला था जिसने मेरे जिंदगी की बिसा तैय कर दी, एक बार मैंने यह फैसला कर लिया कि मुझे किस की बात सुननी है, तो उसके बाद मेरी धन संबंदी सिख्षा शुरू हो गई, मेरे अमीर डैडी ने मुझे 30 साल से विज़ादा समय तक सिखाया, तब तक, जब तक कि मेरी उमर 49 साल नहीं हो गई, और इसके बाद उन्होंने सिखाना बंद कर दिया, उन्होंने यह देख लिया था, कि मैं वह सब समझ चुका हूँ, जो वे मेरी मोटी बुद्धी में भरने की कोशिश कर रही थे, पैसा एक तरह की ताकत है, परंतु इससे भी बड़ी ताकत है विद्धिय शिक्षा, पैसा तो आता और जाता रहता है, परंतु अगर आप यह जानते हैं, कि पैसा किस तरह से काम करता है, तो आप ज़्यादा तकत्वर हो जाते हैं, और आप दोलत कमाना चालू कर सकते हैं, केवल सकारात्मक चिंतन से ही, समझ चाहल नहीं हो सकती, क्योंकि ज़्यादा तर लोग स्कूल में पढ़ते हैं, और वहाँ वे कभी यह नहीं सीख पाते, कि इस पैसा किस तरह से काम करता है, इसलिए वे पैसे के लिए काम करने में, अपनी सारी जिन्दगी बरबाद कर देते हैं, मेरी सिक्ष्या जब शुरू हुई थी, तब मैं केवल नो साल का था, और इसी कारण मेरे अमीर डैडी ने मुझे जो पढ़ाया, वे बहुत आसान थे, और सारी बातों को छोड़ कर विचार किया जाए, तो उन्होंने मुझे 30 साल तक कुल 6 मैतरपून पार्ट पढ़ाई, यह पुष्टक, उन्हीं 6 पार्टों के बारे में है, और इसे भी उतना ही आसान बनाने की कोशिस की गई है, जितना कि मेरे अमीर डैडी ने मुझे, मेरे लिए आसान बनाया था, यह पार्ट, आपके लिए जवाब की तरह नहीं लिखे गए हैं, बलकि मार्गदर्सक की तरह लिखे गए हैं, ऐसे मार्गदर्सक, जो ज़्यादा अमीर बनने में आपकी और आपके बच्चों की मदद करेंगे, चाहे बदलती हुई इस एनिश्चित दुनिया में कुछ भी होता रही, धन्यवाद, आईए चलते हैं अध्याई दो की तरह, जो है, अमीर लोग पैसे के लिए काम नहीं करते, आपका दिन शुभ हूँ, लिच डैड, पूर डैड, अध्याई दो, अमीर लोग पैसे के लिए काम नहीं करते, डैडी, क्या आप मुझे बता सकते हैं कि अमीर कैसे बना जाए, यह सुनते ही मेरे डैडी ने अपना शाम का अख़बार नीचे रख दिया, बेटे, क्या तुम अमीर बनना चाते हों, क्योंकि आज जिमी की ममी अपनी नई कैडलिक कार में आई, और वे लोग पिकनिक पर अपने समुंदर तट वाले गार पर जा रही थे, जिमी अपने साथ हमने तीन दोस्तों को ले गया, परंतु माई को और मुझे नहीं ले गया, उसने हमसे यह कहा, कि वे हमें इसलिए नहीं ले जाएगा, क्योंकि हम लोग गरीब बच्चे थे, उसने ऐसा कहा, डैडी ने आतम इस स्वास से पूछा, हाँ, बिल्कुल, मैंने दर्द बरी आवाज में कहा, डैडी ने अपना सेरे लाया, नाग तक अपने चस्वे को चड़ाया, और फिर अखबार पढ़ने लगी, मैं उनके जवाब का इंतजार करता रहा, यह है 1956 की बात है, तब मैं 9 साल का था, किस्मत की बात थी, कि मैं उसी पविलिक स्कूल में जाता था, जिसमें अमीर लोगों के बच्चे पढ़ते थे, हम शुगर प्लांटेशन के कस्वे में रहते थे, प्लांटेशन के मैनेजर और कस्वे के बाकी लोग, जैसे डॉक्टर और बिजनसमें और बेंकर, अपने बच्चों को पहली कक्षा से चटी कक्षा तक इसी स्कूल में बेज़ते थे, चटी कक्षा के बाद, बच्चों को प्राइवेट स्कूल में बेज़ा जाता था, अगर मेरा परिवार सड़क के दूसरी छोर पर रहा होता, तो मुझे अलग तरह के स्कूल में बेज़ा जाता, जहां मेरे जैसे परिवारों के बच्चे पढ़ते थे, चटी कक्षा के बाद इन बच्चों की तरह, मैंने भी पबलिक इंटरमेडियर्ट और हाई स्कूल किया होता, क्योंकि उनकी तरह मेरे लिए भी प्राइवेट स्कूल में जाना संभव नहीं था, मेरे डेली ने आखिर आख़वार को नीचे रख दिया, मुझे पता था वे क्या सोच रही थे, उन्होंने दिमे से शुरू किया, अगर तुम अमीर बनना चाते हो, तो तुम्हे पैसा बनाना सीखना चाहिए, मैंने पूछा, मैं पैसे बनाना किस तरह सीख सकता हूँ, अपने दिमाग के इस्तिमाल से, उन्होंने मुश्कुराते हुए कहा, इसका असली मतलब यह था, बस मैं तुम्हे इतना ही बता सकता हूँ, या मैं इसका जवाब नहीं जानता, इसलिए मुझे तंग मत करूँ, अगली सुबह, मैंने अपने सबसे अच्छे दोस्त माइक को अपने डैड़ी की बातें बताई, जहां तक मुझे याद है, उस स्कूल में मैं और माइक ही दो गरीब बच्चे थे, माइक भी मेरी तरह था, क्योंकि वह भी किस्मत की वज़े से इस स्कूल में था, ऐसा लगता था, जैसे किसी ने कस्पे के स्कूलों की सरदें ते कर दी थी, और इसी कारण हम लोग अमीर बच्चों के स्कूलों में पढ़ रहे थे, सच का जाए तो हम लोग गरीब नहीं थे, परन्तु ऐसा हमें लगता था, क्योंकि बाकी सभी बच्चों के पास नए बेसबाल गलाउस, नई साइकलें और हर चीज नई होती थी, ममी और डैड़ी हमें भी सभी जरूटों की चीज़ें जिलवाते थे, जैसे खाना, घर, कपड़े, परन्तु इससे ज़्यादा कुछ नहीं, मेरे डैड़ी कहा करते थे, अगर तुमें कोई चीज चाहिए, तो उसके लिए काम करो, हमें बहुत से चीज़ें चाहिए थे, परन्तु नो साल के बच्चे के करने के लिए ज़्यादा काम मौजूद नहीं थे, माइक ने पूछा, तो पैसा बनाने के लिए हमें क्या करना चाहिए, मैं नहीं जानता, मैंने कहा, परंतु क्या तुम में इस काम में मेरे पार्टनर बनना चाहोगे वह है राजी हो गया और उस शनिवार की सुवे माइक मेरा पहला बिजनस पार्टनर बन गया हम दोनों पूरी सुवे यही सोचते रहे कि पैसा किस तरह कमाया जाए कभी कभार हम उन बेफिकर बच्चों के बारे में बतें करते जो जिमी के सुवेंदर कट वाले घर पर मज़े खर रही होंगी इस से थोड़ी चोट पहुंचती थी परंतु यह चोट अच्छी थी क्योंकि इस ने हमें यह सोचने के लिए प्रेदित किया कि पैसा कैसे कमाया जाए आखिरकार उस दो पैर को हमारे दिमाग में बिजली कौन गई यह एक ऐसा विचार था जो माइक ने किसी विज्ञान की किताब में पढ़ा था रोमांचित होकर हमने हाथ मिलाई और पार्टनर्शिप के पास अब एक बिजनस था अगले कुछ अपतों तक मैं और माइक दोड़ भाग करते रहे हर दरवाजे पर दस्तक देते थे और पडोसियों से कहते थे कि वे अपने इस्तेमाल किये हुए टूथ पेस्ट टूब हमारे लिए रख ले हैरत से हमें देखते हुए जालातर लोगों ने गई और मेरी माँ बहुत दुकी हो गई अपने कच्चे माल को इकठा करने के लिए हमने जो जगए तुनी थी वहें उनकी वाशिंग मशीन के ठीक पास थी एक भूरे कार्ड़ बोर्ड के बक्से में जिसमें कभी केचप की बोतले रखी रहती थी हमारे इस्तेमाल की यह वे टूथ पेस्ट के ट्यूपस के संख्या बढ़ने लगी आखिर एक दिन मा के सबर काबान तूट गया पडोस्यों के मुड़े टिड़े और इस्तेमाल की यह टूथ पेस्ट ट्यूपस को देखते देखते वे उप गई थी उन्होंने पूछा तुम लोग कर क्या रहे हो और मैं यह नहीं सुनना चाहती कि यह एक बिजनस सिगरेट है इस कच्रे को साब कर दो या मैं इसे बाहर उठा कर फैंक दूँगी माईक और मैंने उनके हाथ पैर जोड़े उन्हें यह बताया कि हमारी ही जल्दी हमारा कच्चा माल पर याप जमा हो जाएगा और फिर हम उत्वादन शुरू कर देंगे हमने उन्हें बताया कि हम कुछ पडोशियों को इंतजार कर रहे थे ताकि वे अपने टूथ पेस्ट के ट्यूब्स खतम कर लें मा ने हमें एक अपते की मौलत दे दी उत्वादन शुरू होने की तारिक नजदीक आ गई थी दवाओ बढ़ गया था हमारे वेरा उसके मलिक यानि मेरी मा ने हमारे पहली पार्टनर्शिप कंपनी को जगे खाली करने का नोटिस थमा दिया था अब माईक का काम यह था कि वह प्रोशियों को अपने टूथ पेस्ट चल्दी खतम करने के लिए कहे और साथ में यह भी जोड़ दे दान्त के डाक्टरों का कहना है कि दिन में कई बार ब्रश करना चाहिए मैं उतपादन की पर किरिया को ठीक ठाक करने में जूठ गया एक दिन मेरे डैड़ी अपने एक दोस्त के साथ कार में बैठ कर स्च में आई और उनकी आस्चरीय का ठीकाना नहीं रहा जब उनोंने वहाँ 9 साल के दो बच्चों को उतपादन की पर खिरिया में पूरी कती से जुटे देखा हर तरबारिक सफेद फाउडर बिखरा हुआ था एक लंबी मेजबस स्कूल से लाए गए दूद के छोटे कार्टन थे और हमारे परिवार की हिवाची ग्रिल लाल दैकते कोईलों के साथ अधिक्तम गर्मी पर चल रही थी डेड़ी सावदानी से चल कर हमारे करीब आई चोकि हमारी उत्पादन की परिकरिया ने पोर्ट्स पर कबजा कर लिया था इसलिए उन्हें कार बाहर ही खड़ी करनी पड़ी जब वे और उनके दोस्त पास आए तो उन्होंने कोईलों के ऊपर रखा एक स्टील का बरतन देखा जिसमें टूथपेस्ट के टूथपी पिगल रहे थे उन दिनों टूथपेस्ट पिलास्टिक के ट्यूप्स में नहीं आते थे टूप्स शीशे के बने होते थे एक बार पेंट जल जाए तब हम ट्यूज को स्टील के बतन में डाल देते थे ताकि वे पिगल कर दरवया के रूप में आसके इस पिगले वे सेसे को हम छोटे छेद वाले दूद के काटनों में डाल रहे थे दूद के इन काटनों में प्लास्टिक आपेर इस बरा था हर तरफ फैला सफेद पाउडर प्लास्टिक ही था जिसमें हमने पानी मिलाया था जल्द बाजी में मैंने उसके बैक को गिरा दिया था और पूरी जमीने से लग रही थी जैसे वहाँ अभी अभी वर्प का तुपान आया हूँ दूद के कार्टन बाहरी बक्से थे जिनके विदर प्लास्ट आप पेरिस के संसे थे मेरे डैडी और उनके दोस्त में देखते रहे और हम पिगले वे सीसे के प्लास्ट आप पेरिस के क्यूब के उपर से चोटे छेद में डालते रहे संभल कर मेरे डैडी ने कहा मैंने बिना सीर उपर उठाई हमी बरती आखिरकार जब सीजे को डालने का काम खतम हो गया तो मैंने स्टील के बरतन को नीचे रख दिया और फिर अपने डैडी की तरफ देखकर मुस्कुराया उन्होंने अलकी मुस्कान के साथ पूछा तुम लोग क्या कर रहे हो हम वही कर रहे हैं जो आपने बताया था हम अमीर बनने जा रहे हैं मैंने कहा हाँ माइक ने सीर को हिलाते हुए और मुस्कराते हुए कहा हम दोनों पार्टनर है डैड़ी ने पूछा और इन प्लास्टर के संसों में क्या है देखिए मैंने कहा इनमें एक बहुत अच्छी चीज है चोटे अतोडे से मैंने सील को ठोका जिससे बाहर ही खोल तूट गया सावदानी से मैंने उपर के आदे प्लास्टर को अटाया और जस्ते का एक सिक्का बाहर के गया हे बगवान मेरे डैड़ी ने कहा तो तुम लोग जस्ते के सिक्के डाल रहे थे बिल्कुल सही माइक ने कहा हम वही कर रहे थे जैसा आपने हमसे कहा था हम पैसा बना रहे थे मेरे डैडी के दोस्त जोर से हंसने लगे मेरे डैडी भी मुस्कुराई और उन्होंने अपना सीरे लाया उनके सामने आग और टूथपेस्ट की ट्यूप्स के बक से के साथ सफेद धूल में लिप्टे हुए दो बच्चे खड़े थे जो इस कान से उस कान तक मुस्कुरा रहे थे ंन्होंने अमसे कहा कि हम सब कुछ छोड़कर उनके साथ चले और घर के सामने वाली सीडी पर बैखें मुस्कुराते हुए उन्होंने अमें जालसा सी सब्ज़ का मतलब समझाया हमारे सपने दरासा ही हो गए थे तो आपका मतलब है कि यह गैर कनूनी है माइक ने कामती आवाज में पूछा छोड़ो भी डेडी के दोस्त ने कहा हो सकता है कि बच्चे अपने जन्मजाद पर तिवागों विक्षित कर रहे हो मेरे डेडी हमें गुरते रहे हाँ यह गैर कनूनी है डेडी ने नर्मी से कहा परंतु तुम लोगों ने यह थाबित कर दिया कि तुम में बहुत ज़्यादा रसनात्मक्ता और मौलिक वीचार है इसी तरह आगे बढ़ते रहो मुझे तुम पर गर्व है निरास होकर माइक और में तकरिबन 20 मिनिट तक चुप चाप अपना सिर पकड़ कर बैठे रही इसके बाद हमने सारा आटाला साप करना शुरू कर दिया पहले ही दिन हमारा बिजनस चौपट हो गया था पाउडर साप करते वे मैंने माइक की तरफ देखा और कहा मुझे लगता है जिमी और उसके दोस्त ठीक है हम सचमस गरीब है जब मैंने यह कहा तब डैडी बस जाने ही वाले थे बच्चो उन्होंने कहा तुम गरीब तभी कहलाओगे जब तुम लोग हार मान लोगे सबसे मेहत्पून चीज यह है कि तुमने कुछ किया ज़्यादा तर लोग केवल अमीर बनने के बारे में बातें करते रहते हैं और उसके सपने देखते रहते हैं तुमने कुछ किया है मुझे तुम दोनों पर गर्व है मैं एक बार फिर से यही कहूंगा आगे बढ़े चलो हार मत मनो माइक और मैं खामोस खड़े रहे यह सब सुनने में अच्छे थे परन्तु हमें यह पता नहीं था कि हमें क्या करना चाहिए तो ऐसा क्यों है डेड़ी कि आप अमीर नहीं है मैंने पूचा क्योंकि मैंने एक स्कूल टीचर बनने का फैसला लिया था स्कूल के टीचर अमीर बनने के बारे में नहीं सोचते हम सिर्फ पढ़ाना पसंद करते हैं कास कि मैं तुम लोगों की मदद कर सकता परन्तु हकीकत में मैं यह नहीं जानता कि दूलत कैसे कमाई जाती है माइक और मैं पल्टे और अपने सफाई अभियान में जुट गई डैडी ने कहा अगर तुम लोग यह सीखना ही चाते हो कि अमीर कैसे बना जाता है तो मुझ से मत पूछो माइक तुम अपने डैडी से ही यह सवाल पूछो मेरे डैडी माइक ने हैरानी से कहा हाँ तुम्हारे डैडी मेरे डैडी ने मुश्कराकट दो रहाया तुम्हारे डैडी और मेरा बैंकर एक ही है और वह तुम्हारे डैडी की बहुत तारिफ करता है उसने मुझे कई बार यह बताया है कि पैसा बनाने में तुम्हारे डैडी का कोई जवाब नहीं है मेरे डैडी माइक ने एक बार फिर हैरानी से पुछा फिर ऐसा क्यों है कि स्कूल के अमीर बच्चों की तरह हमारे पास शांदार कार और आलिसान बंगला नहीं है शांदार कार और आलिसान बंगले के होने का यह मतलब नहीं कि आप निश्चित रूप से अमीर है या आप पैसा बनाने की कला जानते हैं डैडी ने जवाब दिया जीमी के डैडी सुगर प्लांटेशन में काम करते हैं उन में और मुझ में ज़्यादा फर्क नहीं है वे एक कमपनी के लिए काम करते हैं और मैं सरकार के लिए कमपनी उन्हें कार खरीद कर दे देती है इस समय शकर की कमपनी आर्थिक संकड में फजी हुई है और जीमे के डैडी के पास जल्दी कुछ नहीं बचेगा तुम्हारे डैडी अलग है माई एसा लगता है कि वे एक समराजे बनाने जा रहे है और मेरा अंदाजा है कुछी सालों में बहुत अमीर बन जाएंगी यह सुनकर माईक और मैं एक बार फिर रोमांचित हो गए नए उत्सा से हमने अपने डूबी बे वेवसाई के कच्रे को साफ करना शुरू कर दिया जब हम सभाई कर रहे थे तो हमने यह भी योजना बना ली कि कब और कैसे माईक के डैडी से बात की जाई समझ्य यह थी कि माईक के डैडी बहुत जादा काम करते थे और देर रात तक घर नहीं लोटते थे माईक के डैडी के पास कई वेराउज, कंस्ट्रक्शन कंपनी, स्टोर्स की सरंगला और तिन रेस्तरा थे रेस्तराओं के कारणी उन्हें घर लोटने में देरी हो जाती थी सफाई खत्म करने के बाद माईक बस बकड़ कर अपने घर चला गया वह अपने डैडी से बात करने वाला था चाहे वे कितनी देर से घर लोटे और उनसे पूछने वाला था कि क्या वे हमें अमीर बनने की तरकीब सिखाने के लिए तयार है माइक ने मुझसे वादा किया कि जैसे ही वे अबने डेड़ी से बात कर लेगा वे अब मुझे फोन करेगा चाहे कितनी देर क्यों नहीं हो जाए फोन रात को साड़े आट बजे आया ओके अगले शनिवार मैंने करा और फोन रख दिया माइक के डेड़े माइक और मुझसे मिलने के लिए तयार हो गए थे शनिवार की सुबह साड़े साथ बजे मैंने शहर के दूसरे इसे में जाने के लिए बस पकड़ी माइकल और मैं सुबह आट बजे उसके डेड़ी से मिले तो पहले से इव्यस्त थे और उनके पास एक गंटे से भी ज़्यादा का कम मौझूद था जब मैं उनके साधान सोटे और साफ गर के सामने पहुंचा तो मैंने देखा कि उनका कस्ट्रक्शन सुपरवाईजर अपने पिक अप ट्रक में वहाँ से जा रहा था माइक मुझे दर्वाजे पर ही मिल गया डेड़ी अभी फोन पर है और उन्होंने काया कि हम लोग पीछे के पोर्स में उनका इंतजार करें माइक ने दर्वाजा कोलते हुए कहा जब मैंने उस पूराने घर की देलेज के अंदर कदम रखा तो लकडी के पूराने फर्स की चर्मराहट सुनाई दी दर्वाजे के बीतर सस्ती सी चटाई थी चटाई वहाँ इसलिए रखी गई थी ताकि फर्स पर पड़े अंगिनत कदमों के निशानों को चुपाया जा सके हालांकि वह साब थी पर यह स्पष्ट दिखता था कि उसे बदल लेना चाहिए जब मैं संक्रे लिविंग रूम में गुसा तो मेरा दम गुटने लगा था वहाँ पुराने फरनिचर की बू आ रही थी और निश्ची दरूम से उस फरनिचर को संग्राले में होना चाहिए था सोबह बर दो मैलाएं बैटी थी उनकी उमर मेरी मां से थोड़ी ज़्यादा थी मेलाओं के सामने एक पुरूस मजदूरों के कपड़ों में बैठा हुआ था उसने खाकी पैंट और खाकी शर्ट पैन रखा था हलांकि कपड़े साफ और प्रेस किये हुए थे पर उन्तों में स्टार्च नहीं किया था उस आदमी की उमर मेरे डैड़ी से लगवग 10 साल ज़्यादा होगी शायद 45 साल जब मैं और माईक उनके पास से गुजरिते हुए किचन की तरफ गई जहां से पोर्च का रास्ता था तो वे मुश्कुराई मैं वे जवाब में शर्मा कर मुश्कुरा दिया ये लोग कोन है मैंने पुछा अरे ये लोग डैड़ी के लिए काम करते हैं बुड़ा व्यक्ति उनके वे रावसों को संबालता है और मैले हैं रेस्टराओं की मैनेजर है और तुमने उस कंस्ट्रक्शन सुपर्वाइजर को तो देखा ही होगा जो यहां से 50 मिल दूर एक सड़क प्रियोजना पर काम कर रहा है उनका दूसरा सुपर्वाइजर जो पहुच से घर बना रहा है वे तुमारे आने से पहले ही जा चुका है क्या इसा हमेशा ही होता है मैने पूछा हमेशा तो नहीं फरक्सर एसा ही होता है मैक ने कहा और मेरे पास अपने कुर्सी खिंचते हुए मुस्कुराया मैने उनसे पूछा था कि क्या वे हमें पैसा बनाना सिखाएंगे मैक ने मुझे बताया अच्छा और उन्होंने इसका क्या जवाब दिया मैने साउदानी पूर्व उत्सुक्ता से पूछा पहले तो उनके चेहरे पर आशी आई पर फिर कुछ सोच कर उन्होंने कहा कि वे हमारे सामने काउफर रखेंगे अच्छा मैने कहा और अपने कुर्सी की पीट दिवार से टिका ले मैं वहां कुर्सी के पिछले दो पैरों के सारे टिका बैठा रहा माइक ने भी ऐसा ही किया क्या तुमें पता है कि वे कौन साफर देने वाले है मैंने पूछा नहीं पर हमें जल्दी इसका पता चल रहेगा अचानक माइक के डैड़ी उस पूराने दर्वाचे से गुश कर पोर्च में दाखिल हुए माइक और मैं अपने पैरों पर कूद गए आदर के कार नहीं बलकि इसलिए कि हम चोग गए थे तो बच्चों तयार हो माइक के डैड़ी ने एक कुर्षी हमारे पास खिसकाते हुए पूछा हमने अपने सी रहलाए और अपने कुर्षियों को दिवार के पास से खिंच कर उनके सामने रख लिया वे एक विशाल सरीर के मालिक थे लगबग 6 पिट उन्चे और 200 पांड बजनी मेरे डैड़ी इससे उन्चे थे लगबग इसी बजन के और माइक के डैड़ी से 5 साल जादा बड़ी वे लगबग एक जैसे ही थे हलांकि दोनों एक ही प्रजाती के नहीं थे हो सकता है कि उनकी उर्जा एक सी हो माइक का कहना है कि तुम पैजा कमाना सीखना चाते हो क्या यह सही है रावट मैंने ततकाल से अम्ती में अबना सीरी लाया हलांकि मुझे थोड़ा सा डर भी लग रहा था उनके शब्दों और मुस्कुराट के पीछे बहुत ताकत थी अच्छा यह रहा मेरा अपर मैं तुमें सिखाऊंगा परंतों मैं इसा क्लासरूम की शैले में नहीं करूँगा अगर तुम मेरे लिए काम करोगे तो इसके बदले में मैं तुमें सिखाऊंगा अगर तुम मेरे लिए काम नहीं करोगे तो मैं तुम्हें नहीं सिखा हूँगा अगर तुम काम करते हो तो मैं तुम्हें ज्यादा तेजी से सिखा सकता हूँ और अगर तुम सिर्फ बैठ तर मेरी बाते सुनते हो जैसा कि तुम लोग स्कूल में करते हो तो इससे मेरा समय बरबाद होगा यह मेरा आफर है इसे या तो मान लो या फिर वापस लोड़ जाओ क्या मैं आप से पहले एक सवाल कर सकता हूँ मैंने पूछा नहीं इसे या तो मान लो या फिर वापस लोड़ जाओ मेरे पास परबात करने के लिए फाल तू समय नहीं है अभी देर सा काम पढ़ा है अगर तुम में ततकाल फैसला करने की खिशमता नहीं है तो तुम कभी पैसा बनाना नहीं सीख पाउगे मोके आते हैं और चले जाते हैं इसलिए ततकाल निरने लेने की खिशमता एक मेथपून कला है तुमने जैसा चाहा था वैसा एक मौका तुम्हारे सामने मौजूद है अगले दस सेगेंड में या तो पड़ाई चलो हो जाएगी या फिर यह हमेशा कि खतम हो जाएगी माइक के डेड़ी ने चिड़ने वाली मुस्कुरार्ट के साथ कहा मन्जूर हम दोनों ने कहा बहुत बड़िया भाईक के डेड़ी ने कहा दस मिनिट में मिसेज मार्टिन आ जाएंगी उनसे बाते करने के बाद मैं तुम्हें उनके साथ बेश दूँगा और तुम लोगों का काम शुरू हो जाएगा मैं तुम्हें एक गंटे के दस सेंट दूँगा और तुम हर सेनिवार तीन गंटे काम करूँगे पर आज तो मेरा साथ बाल का मैच है मैंने कहा माईक के डेड़ी ने अपनी आवाज को दिल्मा परन्तु कड़क करके कहा या तो मान लो या फिर वापस लोड़ जाओ मान लिया मैंने जवाब दिया साथ बाल खेलने के बज़ाए काम करने और सीखने का भी कल्प चुनने में ही समझदारी थी शनिवार की खुस उमा सुबह नो बज़े माई और मैं मिसेज मार्टिन के साथ काम कर रहे थे वे एक दयालू और धहरेवान में ला थी वे हमेशा कहा करते थी कि माईक और मुझे देखकर उन्हें अपने दोनों बच्चों की याद आ जाती है और अब वे बड़े हो गए थी तदा दूर चले गए थी हालांकि वे दयालू थी पर उन्तों वे कड़ी मेहनत में बरोसा करते थी और इसलिए वे हमें हमेशा काम में जुटाई रखते थी वे बहुत कड़क मैनेजर थी हम तीन गंटे तक डिवाबन साबानों को सेल पर से उतारते थे उनकी दोल साप करते और फिर उन्हें करेने से जमाते थी यह बड़ी मेहनत का काम था और बोरियत का भी माइक के डैडी को मैं अपना आमीर ठेरी कहता हूँ उनके पास इस तरह के नो सुपरेस्ट थे जहां पारकिंग के लिए बहुत सी जगह थी पर 7-11 convenience store के शुरुआती संसकर्ण थे परोस के जनरल store जहां लोग दूद, प्रेड, बटर और सिग्रेट चैजी चीजें खरीटते थे समझे यह थे कि हवाई में एर कंडिशनिंग नहीं थी और गर्मी के कार्ण stores अपना दरवाजा बंद नहीं कर सकते थे store के दोनों और दरवाजों को पूरा खुला रखा जाता था ताकि सड़क और पार्किंग के जिगे सामने दिखती रहे जब भी कोई कार पार्किंग में आती तो उसके साथ दूल का गुबार भी आता था जो store में गुश कर डिबों पर जम जाता था इसलिए हम लोगों की नोगरी तभी तक चलती जब तक की एर कंडिशने नहीं हो जाती तीन अफ़तों तक माईक और मैं मिसेज मार्टिन के साथ जाकर तीन गंटे तक काम करते रहे दोपैर तक हमारा काम खतम हो जाता था और वे हम मेंसे हर एक के हाथ में तीन छोटे सिक़्े डाल देती थी उस समय पचास के दसक में नो साल की उमर में भी तीस सेंट कमाने में कोई खास कुछी नहीं होती थी तब कामिक्स की किमत दस सेंट हुआ करती थी इसलिए मैं अपनी कमाई को कामिक्स पर खर्च कर देता था और घर लोड़ जाता था चोथे हफ़ते के बुद्वार तक मैंने काम छोड़ने का मन बना लिया था मैं सिर्फ इसलिए काम करने के लिए तैयार हुआ था क्योंकि मैं माईक के डैडी से ऐसा कमाना सीखना चाहता था चोथे हफ़ते के बुद्वार तक मैंने काम चोड़ने का मन बना लिया था मैं सिर्फ इसलिए काम करने के लिए तैयार हुआ क्योंकि मैं माईक के डेड़ी के पास पैस अक्ट बनाना सीखना चाहता था इसलिए मैं दस सेंड परती गंटे के गुलामी कर रहा था और सबसे बड़ी बात तो यह थी उस पहले सेनिवार के बाद से मैंने माईक के डेड़ी खुद देखा तक नहीं मैं काम चोड़ रहा हूँ मैंने लंज के समय माईक से कहा स्कूल लंज बड़ा निरासा जनक था स्कूल भी उबहू था और अब तो मेरे पास सेनिवार भी नहीं थे इसलिए मैं इंतजार कर सकूँ परनतु 30 सेंट के कारण मुझे बहुत दक्का लगा है इस बार माईक मुस्कुराया तुम किस बात परांस रहे हो मैंने गुस्चे और खुंठा से पूछा डेड़ी ने कहा था कि यह साई होगा उन्होंने कहा था कि जब तुम काम छोड़ने का फैसला कर लो तब वे तुमसे मिलना चाहिने क्या? मैंने आवेस में पूछा क्या वे मेरे उपता जाने का इंतजार कर रहे थे? कुछ-कुछ एक ने कहा मेरे डेड़ी जरा अलग किसम के थे उनका सिखाने का तरीका तुम्हारे डेड़ी के पढ़ाने के तरीके से बिलकुल अलगा है तुम्हारे ममी डेड़ी बहुत पाते करते हैं दूसरी तरफ मेरे डेड़ी बहुत कम बोलते है तुम सिर्फ इस सनिवार तक इंतजार कर लो मैं उन्हें बता दू कि तुमने काम सोड़ने का फैसला कर लिया है इसका मतलब यह है कि मेरे साथ नाटक खेला गया है नहीं ऐसा नहीं हुआ है पर शैद हो सकता है डैडी सेनिवार को इसे समझाएंगे मैं उनका सामना करने के लिए तयार था यहां तक कि मेरे असली डैडी भी उनसे नाराज थे मेरे असली डैडी जिने मैं गरीब डैडी कहता हूँ यह मानते थे कि मेरे अमीर डैडी बाल सरम कानूनों को लंगन कर रहे थे और इस पूरे मामले के जांच होनी चाहिए मेरे पढ़ेल के गरीब डैड़ी ने मुझसे यह कहा कि मैं अच्छी तनकवा मंगू कम से कम 25 सेंट प्रती गंटा मेरे गरीब डैड़ी ने मुझसे कहा कि अगर मेरे तनकवा नहीं बढ़ती तो मुझे ततकाल नोगरी छोड़ देनी जाए और वैसे भी तुमें इस गटिया काम की जरूरत नहीं है मेरे गरीब डैड़ी ने जला कर कहा सेनिवार को सुब़े आठ बजे मैं एक बार फिर माईक के गर में उसी पुराने दरवाजे के अंदर गुसरा थ पुर्शी पर बैटो और लाइन में इंतिजार करो माईक के डैड़ी मेरे गुस्ते ही कहा फिर वे अंदर जाकर अपने छोटे से आफिस में बैट गए जो बेडरूम के पास था मैंने कमरे के चारों तरफ देखा परंतु मुझे माईक नहीं दिखा अजीब सा महसूस करते वे मैं उन्ही दोनों मैलाओं की बगल में बैठ गया जो मुझे चार अफ़ते पहले वहीं पर मिले थी वे मुस्कराई और सोपे पर थोड़ी सिखी सक गई ताकि मैं भी बैठ सकूँ 45 मिनिट गुजर गई थी और मैं उबल रहा था दोनों मैलाओं उन से मिलकर तकरिबं 30 मिनिट पहले वहां से जा चुकी थी एक बुड़ास आदमी वहां 20 मिनिट तक बैठा और फिर वह भी निकल गड़ चला गया घर खाली था और हवाई में खुशन वासुवाई को मैं सीलन बरे अंदेरे लिविंग रूम में बैठा हुआ था और इस बात का इंतजार कर रहा था कि एक लालची और बच्चों का सोशन करने वाल आदमी मुझसे बाते करे मैं सुन सकता था कि वे फोन पर बाते कर रहे थे ओफिस में इधर उदर के काम कर रहे थे और मुझे नजर अंदास कर रहे थे मेरी इच्छा तो हो रही थी कि मैं उस गभंडी आदमी से बिना मिले इगर लोड़ जाओ पर किसी वज़े से रुप गया आखिर पंद्रह मिनिट भाद ठीक नोव जे अमीर डैडी अपने आफिस से बाहर निकले बिना कुछ कही उन्होंने हाथ से मुझे इचारा किया कि मैं उनके दड़बे नूँ आफिस में आज़ो अमीर डैडी ने आफिस की कुर्सी में बैठते हुए कहा या तो तुमारी तंखवा बढ़ाई जाए या तुम काम छोड़ रही हो है ना हाँ समझोते के मताबिख आप अपने शर्ट पूरी नहीं कर रहे है मैंने लगवगासों से विगस्वर में कहा 9 साल के बच्चे के लिए एक वेसक का सामना करना बहुत ज़्यादा डरा होना था आपने कहा था कि अगर मैं आपके लिए काम करूँगा तो आप मुझे पैसा कमाना सिखाएंगे अपनी तरफ से मैंने आपके लिए काम किया है मैंने कड़ी मेहनत की है इस काम के लिए मैंने अपने बेस बाल गेम की भी कुरवाने दी है और अब आप अपने वादे से मुकर रहे है आपने मुझे कुछ भी नहीं चिखाया आप दोपे बाज़े जैसा शायर के सभी लोग कहते है आप लाल्ची है आप के लिए पैसा कमाना चाहते है और अपने करमचारियों का बिल्कुल ध्यान नहीं रखते आपने मुझे इतनी देर तक बाहर बिठाई रखा और मेरी जराब इज़त नहीं मैं एक चोटा सा बच्चा हूँ और आपको मेरे साथ इससे बेतर बरताव करना चाहिए था अमीर डैडी अपने कुर्सी में पीछे जूग गई अपने हाथों को ठुड़ी तक लाकर उन्होंने मुझे गुरा एसा लग रहा था जैसे बे मेरा स्विशलेशन कर रहे हूँ बुरा नहीं है उन्होंने कहा एक मैने से भी कम समय में तुम वही बहसा बोल रहे हूँ जो मेरे ज़्यादा तर करमचारी बोलते हैं क्या मैने पूछा मैं समझ नहीं पा रहा था कि वे क्या कह रही थे और इसलिए मैने अपना दुबड़ा रोना चालू रखा मुझे लगता था कि आप अपने वादे पर काइम रहेंगे और मुझे कुछ सिखाएंगे इसके बजाए आप तो मुझे पर अत्याजार करना चाहते है यह तो जुल्म है, सरा सर जुल्म मैं तुम्हें सिखा तो रहा हूँ डेड़ी ने धिमे से आवाज में कहा आपने मुझे क्या सिखाया? कुछ भी नहीं, मैंने गुस्षे में कहा एक बार मैं चंद सिख्कों में काम करने के लिए तैयार हो गया उसके बाद तो आपने मुझे बात तक नहीं की डस सेंट परती गंटे मैं आपके शिकायत सरकार से करूँगा हमारे देश में भी बालक श्रम कानून है आप तो जानते ही हैं अपने मेरे डेड़ी सरकार के लिए काम करते हैं शभास अब तुम उन जादातर लोगों भी बासा बोल रहे हो जो कभी मेरे लिए काम करते थे वे लोग जने या तो मैंने नोकरी से निकाल दिया या जिन्नोंने खुदी नोकरी छोड़ दी तो इस बारे में आपको क्या कहना है मैंने पूछा और मुझे ये लग रहा था कि कम उमर के बावजुद मैं बावदूरी से बतें कर रहा था आपने मुझे जुट भुला मैंने आपके लिए काम किया और आपने वादा पूरा नहीं किया आपने मुझे कुछ भी नहीं सिखाया कौन कहता कि मैंने तुम्हें कुछ नहीं सिखाया मेरे अमेरी डैड़ी ने शान्ती सिखा मैने तीन अफ़ते तक काम किया और इसी बीस आपने शिखाना तो दूर रा मुझसे कभी बात तक नहीं की मैंने द्यंग बरेल मुझे शम्चरा करका, परंतो जिंदगी तुम्हें इस तरह नहीं सिखाती और मेरा यह मानना है कि जिंदगी सबसे बड़ी अटीचर होती है, ज्यादातर वक्त जिंदगी आप से बाते नहीं करती, यह एक तरह से आपको धखा देती है, हर धखके के जरी जिन्दगी आपसे कहती है जाग जाओ, मैं तुम्हें कुछ सिखाना चाहती हूँ, यह आदमी किसी बेज सिर्पैर की बातें कर रहा था, मैंने अपना आप से पूचा, जिन्द्गी अगर मुझे तका देती है, तो इसका मतलब है कि जिन्द्गी मुझे बातें करती है, अब मैं जान चुका था कि मुझे यह काम तद्काल छोड़ देना चाहिए मैं किसी यह से आदमी से बातें कर रहा था जो पागल था और जिसे ताले में बंद रखने की जुरूरत थी अगर तुम जिन्दगी के सबक सीखते हो तो इससे तुम्हें बहुत फाइदा होगा अगर तुम्हें ऐसा नहीं करते हो तो जिन्दगी तुम्हें लगातार दख्के देती रही लोग दो चीजें करते हैं कुछ लोग जिन्दगी के दख्के को सेहन करते चले जाते हैं बाकि लोग गुसा हो जाते हैं और जिन्दगी को दख्का दे देते हैं फरंतु वे दख्के देते हैं अपने बोस को अपने काम को अपने पत्नी या पती को वे यह नहीं जानते कि जिन्दगी उन्हें दख्का दे रही है मैं नहीं जानता था कि वे किस बारे में बात कर रहे जिंदगी हम सब को दख्यें मारती हैं, कुछ लोग हर माल लेते हैं, कुछ लोग सबक सीख लेते हैं और आगे बढ़ जाते हैं वे जिंदगी के दख्यшей को अस्वागत करते हैं, इन गिनेच उन्य लोगों के लिए इसका मतलब यह होता है कि उन्हें कुछ नया सीखना चाहिए वे सीखते हैं और आगे बढ़ जाते हैं ज्यादातर लोग छोड़ देते हैं और कुछ लोग तुमारी तरह लड़ते भी हैं अमीर डैड़ी खड़ी हो गए और उन्होंने टूटी फूटी खिटकी को बंद कर लिया अगर तुम यह ऐसा वक सीख लेते हो तो तुम एक समझदार अमीर और सुखी युवक बन सकते हो अगर तुम यह नहीं सीखते तो तुम जिन्दगी बेर अपनी समझ्याओं के लिए अपनी नोकरी, कम तनख्वा या अपने बोस को कोशते रहोगे तुम हमेशा ऐसे बड़े मोके की उमीद करते रहोगे जो आए और तुमारी आर्थिक समझ्याओं को सुल जा दे अमेरी डैडी ने मेरी तरफ देखा कि क्या मैं अब भी उनकी बाते सुन रहा हूँ उनकी आँखे मेरी आँखों से मिली हमें एक दूसरे की तरफ देखते रही और हमारी आँखों के बीच संप्रेशन की दारहें बहने लेगी आखिर जब मैं उनके संदेश का मतलब समझ गया तो मैंने अपनी नजरें जुखा ली मैं जान गया था कि वे सही थी मैं उन्हें दोसी ठहरा रहा था जबकि सीखने के जित मेरी ही थी मैं फाल तो में लड़ा था अमेर डेड़ी ने कहा अगर आप इस तरह के आदमी है जिसमें हिम्मत नहीं है तो आप जिन्दगी के हर थपेड़े के सामने हार मान जाते है अगर आप इस किस्म के आदमी है तो आप जिन्दगी वर सुरुक्षित खेल केलते रहेंगे सही चीज़ें करते रहेंगे और किसी ऐसे वक्त का इंतजार करते रहेंगे जो आने वाला नहीं है और फिर आप एक बोरिंग बुड़े की तरह मर जाएंगे आपके बहुत से दोस्त होंगे जो आपकी सिर्फ इसलिए तारिफ करेंगे क्योंकि आप एक मेहनती और भले आदमी थे आपने अपने जिन्दगी सुर्खशित खेल खेलने और सही चीज़ें करने में गुजार दे परंदो सच बात तो यह है कि आपने जिन्दगी के तपेड़ों के सामने उटने टेक दी आप खत्रा मौल लेने की कलपना तक से डरते थे हकीकत में तो आप जीतना चाहते थे परंदो आपके लिए हारने का डर जीतने के रोमांस से ज़्यादा ताकत वर साबित हुआ अंदर से आप और केवल आप जान पाएंगे कि आपने कभी जीतने की कोशिस नहीं की आपने सुरक्शित खेल खेलने के विकलप चुना हमारी नजरे एक बार फिर मिले दस सेगेंद तक हमें एक दूसरे की तरफ देखते रहे और एक बार फिर मैंने तभी नजरे हटाई जब मैं उनकी बात समझ गया आप मुझे दक्का दे रहे थे मैंने पूछा कुछ लोग ऐसा कह सकते हैं हमेरी डैड़ी मुस्कुर है मैं तो यही कहूँगा कि मैं तुम्हें जिन्दगी का सवाद चका रहा था कैसा सवाद मैंने कुछा मैं अब भी गुछा था परन तो अब मेरे जी किसा भी जाग गई थी अब मैं सीखने के लिए तयार भी था तुम दोनों यह से पहले लोग हो जिन्हों नो मुझसे पैसा बनाने की कला सीखने का आग रह किया मेरे पास डेट सो से भी जादा करमचारी है पर उन में से एक ने भी मुझसे पैसा कमाने की कला सीखने के बारे में नहीं पूछा वे मुझे नोकरी मांगते हैं, तनकुआ मांगते हैं, पर उन्तु पैसा बनाने की कला नहीं सीखना चाते तो ज्यादातर लोग इस तरह अपनी जिंदगी के पैसे के लिए काम करने के लिए बर्बार कर देते हैं और आखिर तक कि यह कभी समझ नहीं पाएंगे कि दरसल वे किस के लिए काम कर रहे हैं मैं पूरा ध्यान लगा कर उनकी बात सुनता रहा तो जब माईग ने मुझे कहा कि तुम पैसे कमाने की कला सीखना चाते हो तो मैंने एक ऐसा कॉर्स तैयार किया जो असले जिन्दगी के करीब था मैं बोलते बोलते ठक जाता पर अंतु तुम कभी मेरी बात का मतलब नहीं समझ पाते इसलिए मैंने यह फैसला कि तुमें जिन्दगी के थपेड़ों का सुआत सखा दिया जाए ताकि तुम मेरी बात सुन भी सको और समझ भी सको इसी कारण मैंने तुमें एक गंटे के दस सेंट दी तो दस सेंट परती गंटे काम करने के बाद मैंने क्या सबक्सी खाया यही कि आप गटिया है और अपने करमचारीयों का सोशन करते हैं अमीर डैड़ी अपनी कुर्सी पर पीछे की तरफ जुकते हुए जोर से हंसने लेगे जब उनकी हंसी बंद हुई तो उन्होंने कहा अच्छा होगा अगर तुम अपना सोचने का नज़र्या बदल लो मुझे समझ्या मत बनाओ मुझे दोस्त देना छोड़ दो ज़्यादा तर लोग साते हैं कि दुनिया का हर आदमी बदल जाए बस हम खुद ही नहीं बदले मैं तुम्हें यह बता दूँ कि किसी दूसरे को बदलने से ज़्यादा आसान है यह कि खुद को बदला जाए मैं आपके बाद ठीक से समझनी पाया मैंने कहा परातवरी मुस्तान के साथ कहा अच्छा तो तुम यह सोचते हो कि समझनी मैं हूँ अमीर डैड़ी ने कहा वो तो आप है ही खैर इसी तरीके से सोचते रहूँ और तुम जिन्दगी बर कुछ नहीं कर पाऊगे अगर तुम्हारा नजरिया यही है कि समझ यह मैं हूँ तो तुम्हारे पास क्या विकल्ब रह जाते है अगर आप मेरी तनक्वा नहीं बढ़ाते या मुझे ज़्यादा इज़त नहीं देते तो मैं काम चोड़ कर चला जाँगा ठीक है अमीर डैड़ी ने कहा और ज्यादा तर लोग यही करते हैं एक काम चोड़ कर चले जते हैं और दूसरी नौक्री की तलास करते हैं जहां उन्हें वेहतर मौके और ज्यादा अच्छी तनक्वाए मिलती है तुम्हें यहे गल्त फैमी होती है नई नोक्री या ज्यादा तनकवा से समश्या सोलत सकती है ज्यादातर मामलों में ऐसा नहीं होता तो समश्या किस तरह सोलत सकती है मैंने पूछा 10 सेंट परती गंटे के इसाप से तनकुवा लेकर मुस्कुराते हुए अमेरी डैडी मुस्कुराई यही बाकी लोग करते हैं वे यह जानते हुए कि कम तनकुवा में काम करते हैं क्योंकि नोकरी छूट जाने पर उनका और उनके परिवार का पेट कैसे बरेगा इसलिए मन मसोस कर वे नोकरी करते हैं और यह सोच कर तनकुवा बढ़ने का इंतजार करते हैं कि ज्यादा पैसा आने से समच्छा सुलज जाएगी ज्यादातर लोग ऐसा ही सुचते हैं और कड़ी मेहनत करते हुए दूसरी नोकरी भी कर लेते हैं पर अंतों उसमें भी उन्हें तनक्वा कमी मिलती है मैं फर्श को गुरता रहा अब मैं अमीर डैड़ी के सबक को समझने लगा था मुझे यह एहाइसास हो गया था यह जिर्गी का स्वाद है आखिर कर मैंने उपर की और देखा और अपना सवाल दो रहाया तो पिर यह समच्छा किस तरह सुल जाएगी इस सवाल के जवाब में अमीर डैड़ी ने मुझे वह बेश किलमती नजरिया दिया जो उन्हें अपने करमचारियों और मेरे गरीब डैड़ी से अलग करता था और जिसके बदोलत वे हवाई के सबसे अमीर आगमी बनने जा रही थी जबकि मेरे पड़े लिखे गरीब डैड़ी जिन्दगी पर पैसे की तंगी से जूजने वाले थे यह एक अर्बुत नजरिया था जिसने मेरे जिन्दगी का नक्षा ही बदल दिया अमीर डैड़ी ने बार बार मुझे यह नजरिया याद दिलाया जिसे मैं पहला सबक करूँगा गरीब और मद्य उमर गिये लोग पैसे के लिए काम करते हैं अमीरों के लिए पैसा काम करता है मेरे गरीब डैड़ी ने जो मुझे सिक्षा दी थी शनिवार के उस खुशन वासुबै मैं उससे पिलकुल अलग नजरिया सीख रहा था नो साल की उमर में मैं यह समझ गया था कि दोनों ही डैड़ी चाते थे कि मैं सीखूँ दोनों ही डैड़ी मुझे पढ़ने के लिए प्रेरित करते थे फरक सिर्फ इतना था कि दोनों के सुझाई वीशे अलग अलग थे मेरे पड़े लिके डैड़ी चाते थे कि मैं वही करूँ जो उन्होंने किया था बेटे मैं चाता हूँ कि तुम मेनत से पढ़ो अच्छे नमर लाओ ताकि तुम्हें किसी बड़ी कंपनी में सुरक्षित नोक्री मिल सके और यह है अच्छी तरह इस देख लो उसमें बहुत से दूसरे लाओ हो मेरे अमीर डैड़ी चाते थे कि मैं सीखूं कि पैसा कैसे काम करता है ताकि मैं इससे अपने लिए काम करवा सकूँ यह सबक मुझे जीवन भर उनके मारक दर्शन में सीखना था ने की किसी क्लासरोम में मेरे अमीर डैड़ी ने मेरा पहला सबक जारी रखा मैं खुश हो कि तुम 10 सेंट परती गंटे की इसाब से काम करने पर गुसा होगे अगर तुम गुसा नहीं होते और तुम इसा खुछी खुछी करते रहते तो मैं तुमें साफ कहा देता कि मैं तुमें नहीं सिखा सकता यह जान लोग की सची सिक्षा में उर्जा प्रबल वावना और जबरदस्ट इच्छा की जरूरत होती है गुसा उस फार मेले का एक बहुत बड़ा इस्सा है क्योंकि प्रबल वावना में गुसा और प्रेम का समने में होता है जब पैसे की बात आती है तो ज़्यादातर लोग सुरुच्छित रास्ता कोचते है इसलिए प्रबल वावना उन्हें राह नहीं दिखा पाती उन्हें राह दिखाता है उनका दर तो क्या इसलिए वे कम तनकवा पर काम करतने के लिए राजी हो जाते हैं मैंने पूछा हाँ अमेरे टेड़ी नहीं कहा कुछ लोग कहते हैं कि मैं लोगों का सोशन करता हूँ क्योंकि मैं उन्हें उतनी तनकवा नहीं देता जितनी उन्हें सुगर प्लांटेशन या सरकार की तरफ से मिलती है मैं यही कहना चाहता हूँ कि लोग खुद अपना सोशन करते हैं डरते हैं भी मैं नहीं पर क्या आपको नहीं लगता कि आपको उन्हें ज़्यादा तनकवा देनी चाहिए मैंने पूछा मुझे ज़्यादा देने के जूरूट नहीं है और इसके अलावा ज़्यादा पैसा मिलने से उनकी समश्या नहीं सुल जाएगी अपने डैडी को ही देख लो वे बहुत सा पैसा कमाते हैं और फिर भी वे अपने बिलों का बुकता नहीं कर पाते दुनिया में से बहुत से लोग हैं जिनने अगर ज़्यादा पैसा मिल जाए तो वे ज़्यादा करज में डूप जाएंगी तो इसी करण आपने मुझे 10 सेंट परती गंटे की तंकवा दी मैंने मुस्कराते वे कहा यह सबक का इस्सा था बिल्कुल सही अमरी डेड़ी ने मुस्करा कर कहा देखो तुमारे डेड़ी स्कूल गई और उन्होंने बहुत बड़ी असिक्षा इसलिए आसिल की ताकि उन्हें अच्छी तंकवा वाले नोकरी मिल सके जो उन्हें मिल गई परंटो उन्हें के पास आज भी पैसे की तंगी है एसा इसलिए है क्योंकि उन्हेंने स्कूल में पैसे के बारे में कुछ नहीं सीखा और सबसे बड़ी बात यह है और वे पैसे के लिए काम करने में वरोसा करते हैं और आप नहीं करते हैं मैंने पुचा, नहीं, सत पूछा जाएतो नहीं. हमें डेड़ी नहीं कहा, अगर तुम पैसे के लिए काम करना सीखना चाहते हो, तो स्कूल में ही रहो, यह सीखने के लिए उससे बढ़िया ज Let yake, और कोई नहीं है. परंटु अगर तुम यह सिखना चाहते हो, कि पैसा तुम्हारे लिए किस तरह काम करे तो यह मैं तुम्हें सिखा ज़कता हूँ परंतु तभी जब तुम सीखना चाहो क्या हर कोई यह नहीं सीखना चाहता मैंने पूछा नहीं अमेरे डैड़ी ने कहा सिर्फ इसलिए क्योंकि पैसे के लिए काम करना ज़्यादा आसान है खास तोर पर तब जब पैसे के बारे में आपकी मूल बाऊना डर हो मैं समझ नहीं पाया मैंने तियोरियां से डाह कर कहा उसके चिंता फिलाल मत करो अभी इतना ही समझ लो कि डर के कारण ही जड़ातर लोग अपने नोकरियां करते हैं अपने बिलों का बुटान नयकरपाने का डर नोकरे से निकाल दिया जाएगा इस बात का डर परियाप पैसा नहीं होने का डर एक बार फिर से शुरूब करने का डर यह किसी व्यवसाई को सीखने और पैसे के लिए काम करने की कीमत है ज्यादातर लोग पैसे के कुरम बन जाते हैं और फिर वे अपने बोस पर अपने बढ़ास निकालते हैं तो आपकी नजर में पैसे से अपने लिए काम करवाना एक बिल्कुल अलग भी शेय है मैंने पूछा, बिल्कुल, हमेर डेड़ी ने जवाब दिया, बिल्कुल शनिवार के उस कुस्नु वासुबे, हवाई में हम लोग चुप-चाप बैठे रहे मेरे दोस्त, उस समय लिटिल लीग, बेसबाल गेम शुरू करी रहे होंगे और किसी वज़े से मैं खुश था, कि मैंने दस सेंट परती गंटे के इसाब से काम करने का फैसला किया था मुझे लगा कि मैं कुछ हैसा सीखने जा रहा था, जो मेरे दोस्त स्कूल में नहीं सीख पाए गी सीखने के लिए तैयार हो, अमीज डैडी ने पूछा, बिलकुल मैंने दाथ निकाल कर कहा मैंने अपना वादा निवाया है, मैंने तुम्हें दूर बैठे बैठे ही सिखाया है हमीज डैडी ने कहा, 9 साल की उमर में तुम्हें ये पता चल चुका है कि पैसे के लिए काम करना कैसा होता है, अपने पिछले महीने को 50 सालों से गुना कर और तुम्हें इस बात का अंदाजा हो जाएगा, कि ज्यादातर लोग अपने जिन्दगी किस तरह गुजाते हैं मैं समझ नहीं पाया, मैंने कहा जब तुम मुझे मिलने के लिए लाइन में इंतिजार कर रहे थे, तो तुम्हें कैसा लग रहा था एक बार नोकरी के लिए और दूसरी बार तन खोवड़ वाने के लिए भैयानक, मैंने कहा, अगर तुम पैसे के लिए काम करने का विकल्ब चुनते हो तो ज़्यादा दर लोगों के लिए जिन्दगी का मतलब यही होता है अमीर डैड़ी नहीं कहा, और तुम्हें तब कैसा लगा था जब मिसेज मार्टिन तुमारे हाथ में तीन गंटे के काम के, लिए तीन सिक्के थमाई थे मुझे लगा था कि यह काफी नहीं है, मुझे लग रहा था कि यह कुछ भी नहीं है मैं निरास हुआ था मैंने कहा और यही ज़्यादतर करमचारियों को लगता है जब वे अपनी तनक्वा के चेक को देखते हैं खास कर तब जब उससे टेक्स और बाकी कटोतियां कर ली जाती है कम से कम तुम्हें पूरी तनक्वा मिले थी उन्हें तो पूरी तनक्वा भी नहीं मिलती आपका मतलब है ज़्यादतर करमचारियों को पूरी तनक्वा नहीं मिलती मैं है हरान था नहीं हमेरे डेड़ी ने कहा सरकार हमेशा अबना इससा पहले ही ले लेती है सरकार इससा कैसे करती है मैंने पुछा टेक्स अमीर डेडी ने कहा जब आप कमाते हैं तो आप पर टेक्स लगता है जब आप खर्च करते हैं तो आप पर टेक्स लगता है जब आप बचाते हैं तो आप पर टेक्स लगता है जब आप मर जाते हैं तो भी आप पर टेक्स लगता है लोग सरकार को ऐसा क्यों करने देते हैं अमीर लोग ऐसा नहीं करने देते अमीर डेड़ी ने मुश्कुरा कर कहा परंतु गरीब और मद्य उमर गिये लोग ऐसा करने देते हैं मैं दावा करता हूँ कि मैं तुम्हारे डेड़ी से ज़्यादा कमाता हूँ परंतु वे ज़्यादा टेक्स देते हैं यह कैसे संभवगर मैंने पूछा 9 साल का बच्चा इसा जीव आंकडे को समझ नहीं पा रहा था कोई आदमी सरकार को इसा करने की इजाज़त कैसे दे सकता है अमीर डेडी चुचप बैठे रहे मैं समझ गया कि वे चाहते थे कि मैं सुनू नहीं कि उनसे फाल्तु सवाल पूछू आखिर मैं शान्त हो गया जो मैंने सुना था वे मुझे अच्छा नहीं लगा था मैं जानता था कि मेरे डेडी हमेशा टेक्स का रोना रोते रहते थे पर अंतुदारसल इस बारे में वे कुछ भी नहीं कर पाते थे क्या जिन्दगी उन्हें धका दे रही थी अमीर डेडी मेरी तरफ देखते हुए अपने कुर्सी ने धीमे धीमे और खामोसी से हिलने लगे सीखने के लिए ता या रो उन्होंने पूछा मैंने अपना सीखने के लिए बहुत कुछ है पैसे से अपने लिए काम कैसे करवाया जाई यह जिन्दगी बर चलने वाली पढ़ाई है ज्यादातर लोग चार साल के लिए काले जाते हैं और उनकी पढ़ाई पूरी हो जाती है मैं पहले से ही जानता हूँ कि मेरी धन संबंदी पढ़ाई जीवन बर चले ही और इसकी बज़ाई यह है कि मैं जितना ज़्यादा जान लेता हूँ चलता है उससे भी ज़्यादा जानने की मेरी जिग्या साब बढ़ती चली जाती है ज़्यादा तर लोग इस फिशे को कभी नहीं पढ़ते ही वे नोकरी पर जाते हैं अपनी तनख्वा लेते हैं अपनी चेक बुक को बैलेंस करते हैं और बात खतम हो जाती है इसके बाद भी उन्हें अचरज होता है कि उनके जीवन में पैसे की समच्चा ही क्यों है फिर वे सोचते हैं कि ज़्यादा पैसों से उनकी समच्चा हल हो जाएगी बहुत कम लोगों को यह एसास होता है कि असली समच्चा धन सम्बंदी सिक्षा या ज्यान की है तो मेरे डेड़ी को टेक्स की समच्चा इसलिए है क्योंकि उन में पैसे की समच्च नहीं है मैंने विचली तोकर पूछा देखो अमेर डेड़ी ने कहा पैसे के लिए अपने लिए कैसे काम करवाया जाए टेक्स तो उस सिक्षा का सिर्फ एक हिस्सा है आज जो मैं सिर्फ यह देखना चाहता था कि तुम में अब भी पैसे के बारे में सीखने की प्रबल इच्छा बची है या नहीं ज्यादातर लोगों में सीखने की प्रबल इच्छा नहीं होती पे स्कूल जाना चाहते हैं कोई वेवसाई सीखना चाहते हैं अपनी नोकरी में मज़े करना चाते हैं वो डेहर सारा पैसा कमाना चाते हैं एक दिन वे तब जागते हैं जब उनके सामने पैसे की समश्या आ जाती है और तब वे काम करना बंद नहीं कर सकते पैसे के लिए काम करने की यही कीमत होती है और उन्हें यह कीमत चुकाना ही बढ़ता है अगर वे पैसे से अबने लिए काम करवाना सीख लेते तो उनके सामने यह समस्या नहीं आती तो तुम्हें अब सीखने की जानने की जिग्यासा है अमेरे डैड़ी नी पूचा अच्छा हमेरे डैड़ी नी कहा अब काम पर वापस जाओ और इस बार मैं तुम्हें बिल्कुल तंखवा नहीं दूँगा मैंने हैरानी से पूछा तुमने सही सुना तंखवा बन तुम हर शनिवार तिन गंटे उसी तरह काम करोगे परंतु इस बार तुम्हें 10 सेंट पर 3 गंटे के हिसाब से तंखवा नहीं मिलेगी तुम्हें ने तो कहा है कि तुम पैसे के लिए काम करना नहीं सीखना चाते इसलिए मैं तुम्हें बदले में कुछ भी नहीं दूँगा मैंने माइक से पहले ही बात कर लिया है वह पहले से ही काम पर है मुफ्त में डिपो की सफ़ाई कर रहा है और उन्हें करेने से जमा रहा है अब तुम भी जल्दी से जाकर काम में जूट जाओ यह ठीक नहीं है मैं चिलाया आपको कुछ न कुछ तंखवा तो देनी चाहिए तुमने कहा था कि तुम सीखना चाते हो अगर तुम इस बात को अभी नहीं सीख पाओगे तो तुम भी उन्हीं दो मैलाओं और बुड़े आदमी की तरह बन जाओगे जो मेरे लिविंग रूम में बैठे थे ये लोग पैसे के लिए काम करते हैं और डरते हैं कि उन्हें मैं नो प्रेशन निकाल नहीं दूँ या तुम अपने डैड़ी की तरह बन जाओगे जो पैसा तो बहुत कमाते हैं पर दुगले तक करज में डूबे रहते हैं शायद उन्हें यह उमीद रहती है ज़्यदा पैसे जो उनकी समझे हैं सुझ जाएंगी अगर तुम यही चाहते हो तो मैं एक बार फिर दस सेंट के अपने पुराने वादे पर लोटने को तयार हूँ या तुम वहे कर सकते हो जो ज़्यादा तर लोग करते हैं इस बारे में शिकायत करो कितन ख़वा बहुत कम है और तुम यह नोगरी छोड़कर दूसरे नोगरी तलास चुरू कर दो मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूँ मैंने पूछा अमीर डैडी ने अपने सिर पर उंगली रखी इसका इस्तेमाल करोगे उन्होंने कहा अगर तुम इसका इससा ही इस्तेमाल करोगे तो तुम मुझे जल्दी इस बात के लिए धन्यवाद दोगे कि मैंने तुमें मुका दिया और एक दिन तुम बहुत अमीर आदमी बन अमीर डैडी ने एक बार फिर अपने उंगली को सिर पर रखा और कहा इसका इस्तेमाल करो अब यहां से जाओ और अपने काम में जूड़ जाओ सबक एक अमीर लोग पैसे के लिए काम नहीं करते मैंने अपने गरीव डैडी को यहें नहीं बताया कि अब मैं मुफ्त में काम कर रहा हूं उन्हें यह समझ में नहीं आता मैं उन्हें इसकी वज़ा ठीक से इसलिए नहीं समझाओ सकता था क्योंकि मैं खुद भी इसे ठीक से नहीं समझ पाया था अगले तीन अपते माई को और मैं तीन गंटे तक हर शनिवार को काम करते रहें मुफ्त में काम बहुत परेशानी वाला नहीं था और वक्त गुज़नने के साथ-साथ यह ज़्यादा आसान होता जा रहा था मुझे अफसोस था तो अपने छुटे वे बेसबाल गेम्स और कमिक्स का अब मैं उनका मज़ा नहीं ले सकता था तीसरे अपते दो पैर में अमी डेड़ी आई हमने उनके ट्रक के पार्किंग में आने की आवाज सुनी वे स्टोर में गुशे और उन्होंने मिसेज मार्टिन को गले लगा कर अब गुद्धन किया स्टोर में क्या चल रहा है यह जानने के बाद वे आईसक्रीम फ्रीजर के पास गाई उसमें से दो आईसक्रीम निकाली उनका दाम चुकाया और इसके बाद मेरी और माईक की तरवी सारा करके कहा चलो गुमने चलते हैं हम सड़क के पार कई कुछ कारों को चक्मा दिया और एक बड़े गास के मैदान में टहलने लगे जहां कुछ ब्यासक साफट वाल खेल रहे थे दूर की पिगनेक टेवल पर बैठकर उन्होंने माईक और मुझे आईसक्रीम दी कैसा चल रहा है बड़िया माईक ने कहा मैंने सेम्टी में से रिलाया कुछ और सिखा हमें एक डैड़ी ने पूछा माईक और मैंने एक दूसरे के तरफ देखा अपने कंदे उचकाई और अपने सिर को नहीं में एक सा हिलाया अच्छा यह होगा कि तुम बचपन से ही यह सोचना चालू कर दो तुम अगर जिन्दगी के सबसे बड़े सबग को देख रहे हो अगर तुम इस सबक को सीख लेते हो तो तुम बहुत ज़्यादा आजाबी और सुरक्षा वरी जिन्दगी का सुक ले सकते हो अगर तुम यह सबक नहीं सीख पाते हो तो तुम भी मिसेज मार्टेन और इस पार्क में खेल रहे ज़्यादतर लोगों की तरह बन जाओए वे बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं परन्तु उनके बदले में उन्हें बहुत कम पैसे मिलते हैं पर नोकरी की सुरक्षा के मोह में फसे रहते हैं हर साल मिलने वाले तीन अवदे की चुटियां और 45 साल तक काम करते रहने के बाद मिलने वाली थोड़ी सी फिंचन का सफना देखते रहते हैं अगर इस तरह की जिन्दगी जीने में तुमें सुख मिलता है तो मैं तुम्हारी तन को अबढ़ाकर 25 सेंट परती गंटे कर सकता हूँ परन्तो ये लोग अच्छे लोग हैं और मेंती भी हैं फिर आप उनका मजाग क्यों उड़ा रहे हैं मैंने पूछा हमेरी डेड़े के चेहरे पर मुस्कान आ गई मिसेज मार्टिन मेरे लिए माज ऐसी है मैं इतना कठोर नहीं हो सकता कि उनका मजाग उड़ा हो यह कठोर लगता जरूर है क्योंकि मैं तुम दोनों के सामने स्थेति स्पस्ट करना चाहता हूँ और वह भी आसान सब्दों में मैं तुमारे नजरीयों को बढ़ा करना चाहता हूँ ताकि तुम कुछ आगे भी देख सको दूर तक देख सको ज्यादातर लोगों को आगे देखने का फाइदा कई बार सिर्फ इसलिए नहीं मिल पाता क्योंकि उनके देखने का दाइरा बहुत छोटा होता है ज्यादातर लोग जिस जाल में पसे हुए हैं वे उसे देख ही नहीं पते माई को और मैं वहाँ पर सोचती हुए बैठे रही क्योंकि हम उनकी बातों का मतलब पूरी तरह से समझ नहीं सके थे उनकी बातें सुनने में कटोर और कड़वी लग रही थी परंतु हम यह भी जानते थे वे हमें कुछ सिखाने की काफी कोशिस कर रही थे मुस्कराट के साथ हमें डेड़ी ने कहा क्या 25 सेंट परती गंटे आप पर अच्छा नहीं लगा क्या इससे दिल की दरकंतेज नहीं हुई मैंने अपना सिर्थ नहीं में ही लाया जबकि असल में ऐसा ही हुआ था एक गंटे काम के बदले 25 सेंट मेरे हिसाब से बहुत बढ़ी असोदा था अच्छा मैं तुम्हें एक गंटे के एक डालर डूँगा ममीर डेड़ी शरार्थ बले मुस्कराट के साथ कहा अब मेरा दिल तुफान मेल की तरह दोड़ रहा था मेरा दिमाग चीख चीख कर कह रहा था इनकी बात मान लो मान लो मुझे अपने कानों पर गोरुसा नहीं हो रहा था परन्तों फिर भी मैं चुप था अच्छा दो डालर परती गंटे मुझे ऐसा लगा जैसे मेरे छोटे से नो साल पुरानी दिमाग में किसी ने बं फोर दिया हो उननीसो चपन में दो डालर परती गंटे मैं मुझे दुनिया का सबसे अमीर बच्चा बना दे थी मैं इतना सारा पैसा कमाने के गलपनाई भी नहीं कर सकता था मैं हा कहना चाहता था मैं सोदा पका करना चाहता था मुझे नई साइकल दिख रही थी नई बेसबाल के कलप दिख रही थी मेरे पास कड़क नोट देखकर मेरे दोस्तों की जलन और तारिब भी मुझे साब दिख रही थी सबसे बड़ी बात तो यह थी कि जिमी और उसके दोस्त मुझे फिर कभी गरिब नहीं कह सकते थे परन्तु किसी बज़े से मैं खामोस खड़ा रहा हो सकता है कि मेरे दिमाग में गर्मी बढ़ जाने के कारण फ्यूज उड़ गया हूँ परन्तु मनी मन दो डालर परती गंटे का आप पर मानने के लिए बेताओ था आइस क्रीम पिगल चुकी थी और मेरे हाथ पर बह रही थी आइस क्रीम की डंडी खाली थी जिसके नीचे वनिला और चाकलेट के टुगड़े थे जिनके मज़े चिंटिया ले रही थी हमीरेडी हम दोनों बच्चों को देख रही थे जो आँखे फाड़ कर और खाली दिमाग से उन्हें गूर रही थे उन्हें मालूम था कि वे हमारी परिक्षा ले रही है और वे यह भी जानते थे कि हमारे दिल का एक कोना उसाफर को मानने के लिए बेताव हो रहा था वे जानते थे कि हर वेक्ति की आत्मा का एक इसा कमजोर और जरूरतमत होता है जिसे खरीदा जा सकता है और वे यह भी जानते थे कि हर व्यक्तिकी आत्मा का ये किसा मजबूत दरड़ निश्चे ही होता है जिसे कभी नहीं करीता जा सकता असली सवाल यह था कि इन में से कौन सा इस्सा जाला तक्तवर है उन्होंने अपनी जिन्दिगी में हजारों लोगों की परिक्षा ले थी जब वे नोकरी मागने के लिए आये लोगों का इंट्रिव लेते थे तो वे हर बार आत्माउं की परिक्षा लेते थे अच्छा पांस डॉलर परती गंटे अचानक मेरे अंदर शांती छा गई कुछ था जो बदल गया था हाफर बहुत ही बड़ा था और मुर्क ता कुन लग रहा था उन्निस सो चपन में गिने चुने वेसकों को पांस डॉलर परती गंटे से जाता मिलता होगा लालच खातम हो गया था और इसकी जगए शांती ने ले ली थी धीमे से मैं अपने बाईं तरफ खड़े माईक की तरफ मूड़ा उसने मेरी तरफ देखा मेरी आत्मा का जो इसा कंजोर और जरूट बन था वह खामोस हो चुका था मेरा वह इसा जिसे खरीदा नहीं जा सकता था वह आगे आ चुका था मेरे दिमाग और आत्मा में पैसे को लेकर हुवे इस युद में शांती और विश्वास जित चुके थे मैं जानता था कि माईक भी उसी बिंदू पर पूंच चुका था अच्छा अमेर ड़ड़ी ने दिमे से खा ज्यादतर लोगों की एक किमत होती है और उनकी किमत इसलिए होती है क्योंकि हम सभी में दो बाउना ही होती है दर और लालच पहले वो पैसे के बिना रहने के दर से कड़ी मेनत करते हैं इसके बाद जब हमें तनकौा मिलती है तो हमें लालाच या इच्छा की बावना जाग जाती है पैसे होने पर हम उन बड़ी आचीजों के बारे में सोचने पर मजबूर हो जाते हैं जो उस पैसे से खरी दी जा सकती है इस तरह हमारे जिंदिगी का एक पैटरन बन जाता है किस तरह का पैटरन मैंने पूछा सुबह जागने, काम पर जाने, खर्च करने, सुबह उठने, काम पर जाने, खर्च करने लोगों के जिंदिगी हमेशा डर और लालच इनी दो बावनाओं से चलती है उन्हें अगर ज़्यादा पैसा दे भी थे तो वे इसी पैटरन पर चलकर अपना खर्च बढ़ा लेंगे इसी पैटरन को मैं चुहा दोड कहता हूँ क्या कोई दूसरा रास्ता भी है? माईक ने पूछा हाँ, अमीर डैडी ने दिमे से का परन्तो ये बहुत कम लोग खोज पाते हैं और वह रास्ता क्या है? माईक ने पूछा उसी रास्ते को तुम लोग काम करते वे और मेरे इसाब से सीखते वे खोज लोगे मैं यही उमीद करता हूँ इसी कारण मैंने तुमें पैसे देना बंद कर दिया इस बारे में कोई संकेत तो दीजिए वाइक ने कहा हम लोग मेनत से काम करते करते ठक चुके हैं खास कर तब जब इसके बदले में कुछ नहीं मिला हूँ पहला कदम तो यह है कि तुम लोग सच बोलो हमेरे डैडी ने कहा हम लोग जूट नहीं बोल रहे हैं मैंने कहा मैंने कब कहा कि तुम लोग जूट बोल रहे हूँ मैं तो यह कह रहा हूँ कि सची बात कह देना चाहिए हमेरी डैडी ने जवाब दिया किस बारे में मैंने कहा इस बारे में कि तुम लोगों को कैसा लग रहा है हमेरी डैडी ने कहा तुम्हें या किसी और से कहने की जुरूरत नहीं है सिर्फ अपने आप से सच बोलो आपके कहने का मतलब यह है कि इस पार्ग में मौजूद लोग आपके लिए काम करने वाले लोग ये सब लोग ऐसा नहीं करते मुझे ऐसा ही लगता है अमीर डैड़ी नहीं कहा इसके बजाए उन्हें अमेशा पैसा नहीं होने का डर सता रहता है उस डर का सामना करने के बजाए सोचने की बजाए लोग सिर्फ परतिकरिया करते हैं इस दोरान वे दिल से काम लेते हैं दिमाग से नहीं अमीर डैडी ने अपने सिर पर उंगली ठोकते हुए कहा फिर उनके हाथ में कुछ पैसे आ जाते हैं और उनमें खुशी इच्छा लालच की भाउना आ जाती है और एक बार फिर वे दिमाग से सोचने के बजाए दिल से काम करने लगते हैं तो वे दिल से अपने बाउनाओं से सोचते हैं माइक ने कहा बिल्कुल ठीक अमीर डैडी ने कहा वे इस बारे में सच नहीं बताते कि उन्हें कैसा लग रहा है वे अपने बाउना से काम करते हैं और दिमाग से सोचने का कश्ट नहीं उठाते उन्हें डर लगता है वे नोकरी करने जाते हैं और आसा करते हैं कि ज्यादा पैसे आने से उनका डर दूर हो जाएगा पर उन्तो ऐसा नहीं होता है वही पुराना डर उन्हें फिर से सताने लगता है वे फिर से नोकरी करने जाते हैं और फिर आसा करते हैं कि पैसा उनके डर को कम करनेगा, पर उन तो ऐसा नहीं होता, डर के ही कारण में नोकरी के जाल में फसे रहते हैं, पैसा कमाते हैं, और आसा करते हैं कि डर से उनका पीछा छूट जाएगा, पर उनका पुराना डर भी उनके साथ उठता है, वही पुरान पूर्ण पर जाते हैं और यह आसा करते हैं कि तनक्वा के चेक से उनके दिल को पुतरने वाले इस डर्टों पे मोत के गाट उतार देंगे। सच बात तो यह है कि पैसा उनकी जिन्दगी को चला रहा है पर अदू वे इस बारे में कभी सच नहीं बोलते हैं। पैसे ने उनके बहुनों पर कबजा कर लिया है और उनकी आत्माओं पर भी। यह कहकर मेरे डेड़ी खामोस होगे ताकि उनके शब्दों में छुपा संदेश हमारे अंदर चला जए। पर दू हम उनका मतलब पूरी तरह समझ नहीं पाई थे। मुझे अक्सर यह आरानी होती है कि लोगों को आफिश जाने के इतने जल्दी क्यों होती है। उन्हें अपनी नोगरे में खास मज़ा नहीं आता था और वे कभी खुश भी नहीं दिखते थे। फिर क्या वजए थी कि वे उन्हें जल्दी आफिश जाने के लिए प्रेदित करती थी। जब अमीर डैडी ने देख लिया कि हम जितना समझ सकते थे हमने उतना समझ लिया। तो उन्होंने आगे का, मैं यह चाहता हूँ कि तुम लोग यह जाल से बचो, दरसल मैं तुमें यही सिखाना चाहता हूँ, मेरा मकसद सिर्फ अमीर बनना सिखाना नहीं है, अमीर बनने से समझ नहीं सुझेगी, मैंने अस्टरे से पुछा, बिलकुल नहीं, मुझे दूस ज्यादा सुखर या रुमान्चक चीज़ की इच्छा करें, लोग इच्छा की वजए से भी पैसे के लिए काम करते हैं, उन्हें सुख के लिए भी पैसे की जुरूरत होती है, क्योंकि वे मानते हैं कि पैसे से सुख खरीदा जा सकता है, परंतु पैसा जो खुछी देता ह वे एकसर पल बर्की होती है उन्हें ज़्यादा कुछी, ज़्यादा अनंद, ज़्यादा आराम, ज़्यादा सुरक्षा हासिल करने के लिए और ज़्यादा पैसे की जुरूरत होती है इसलिए वे काम करते रहते हैं और यह सोसते रहते हैं कि पैसा डर और लालत से के कारण नहीं बलकि डर के कारणा मीर होते हैं वे सचमुच सोचते हैं कि दोलत हो तो पैसे नय होने का डर गरीब होने का डर खतम हो जाता है इसलिए वे धेर सारी दोलत जमा कर लेते हैं और तब जाकर उन्हें पता चलता है कि उनका डर और बढ़ गया है उन्हें या वो इस के खोने की चिंता सताने लगी है मैं ये से दोस्तों को जानता हूं जो बहुत सा पैसा होने के बाद भी काम में जुटे रहते हैं मैं ये से लोगों को भी जानता हूं जिनके पास आज करोडों की दोलत है परतु वे आज उससे भी ज्यादा चिंतित और परेशान है जितने व है कि वे अपनी सारी दोलत खो देंगी अमीर बनने से पहले जो डर उन्हें सता रहे थे वे अमीर बनने के बाद और भी पड़ गई हैं दरसल उनकी आत्मा का कमजोर और जरुत्मन इसा अब और तेजिसे चीक रहा है वे अपने आलिशान बंगलों शांदार कारों और उस एस से खरीदी गई है वे इसी चिंता में गुलते रहते हैं कि अगर वे कंगाल हो गई तो उनके दोस्त क्या कहेंगी इसी चिंता की बज़ए से कई लोग तो नियूरोटिक और कुंठी तक हो चुके हैं हालांकि वे अमीर दिखते हैं और उनके पास पहले से ज़्यादा पैसा है तो क्या अमीर आदमी ज़्यादा सुकी होता है मैंने पूछा नहीं मेरे इसाफ से तो इसा नहीं आता अमीर डैडी ने जवाब दिया पैसे से दूर रहना भी उतना ही बड़ा पागल पन है जितना कि उसके पीछे बागना उसी समय तरस्बे का एक पागला हमारी मेज के पास से गुज़ा और कुड़े दान के पास रुख कर उसने कुछ ढूनने लगा जैसे उसे किसी ने समझा कर बेजाओ चर्चा के इस मोड पर हम तीनों उसके अरकतों को दिल्चस्पी के साथ देख रहे थे जबकि इससे पहले हमने उसे नजर अंदाज कर दिया होता हमेर अमीर डेड़ी ने अपने पर्स में से एक डालर निकाला और उस पागल बुड़े को पास आने का इसारा किया पैसा देखते ही वे ततकाल चला आया उसने पैसे के लिए अमीर डेड़ी को धेर सारी सुब काम नहीं दी और अपनी अच्छी किसमत पर खुश हो कर गया पिवे हर रोज 8 गंटे की नोकरी करते हैं यह तो सचाई को और नहीं पैसे में रूची नहीं है तो वे नोकरी पर क्यों जाते हैं इस तरह का चिंतन पागल पन का चिंतन है उस कंजूसी बरे चिंतन से भी ज्यादा पागलपन का है जिसमें कोई अमीर पैसे पर कुनली मारकर बैठ जाता है जब मैं वहाबने अमीर डेड़ी की बात सुन रहा था तब मेरे दिमाग में यह ख्याल आ जाता था कि मेरे गरीब डेड़ी हजार बार कह चुके थे मुझे पैसे में कोई रूची नहीं है वहे इसा अक्सर कहा करते थे वे खुद की असली बाउनाओं को चुपाने के लिए हमेशा यह भी कहा करते थे मैं इसलिए काम करता हूँ क्योंकि मुझे अपना काम बहुत पसंद है तो हमें क्या करना चाहिए मैंने पूचा यही कि हम पैसे के लिए काम नहीं करें जब तक कि हमारे मन से डर और लालच की बाउनाओं पूरी तरह जे निकल नहीं जाए उसमें तो बहुत समय बरबाद हो जाएगा हमें डैडी ने कहा बहुनाओं के कारणी तो हम इंसान है इनी के कारण हमारी हस्ती है बहुना सब्द का मतलब है चला इमानों जाओ अपनी बहुनाओं के बारे में इमानदार रहो और अपने दिमाग और बहुनाओं का इस्तेमाल अपने समर्थन में करो नैकी विरोध में आँ माइप ने कहा अगर तुम्हें मेरी बात समझ में नहीं आई हो तो इस बारे में चिंता मत करो आगे आने बाले सालों में तुम्हें इसका मतलब समझ में आईगा अपने बहुनाओं पर प्रतिकिरिया करने के बजाए उनका विसलेशन करने की कोसिस करो ज़्यादा तर लोग यह नहीं जानते कि वे अपने दिमाग से सोचने के बजाए अपने दिल की बहुनाओं से सोचते है आपकी बावनाई तो आपकी रहेंगी परन्तु आपको अपने दिमाग से सोचना भी आना चाहिए क्योंकि दिमाग को सोचने के लिए ही पनाया गया है क्या आप मुझे इसका कोई उधान दे सकते हैं मैंने पुछा, नहीं क्यों नहीं, अमीर डैडी ने जवाब दिया जब कोई आदमी कहता है मुझे नोकरी खोजने की जरूर थे तो इस बात की बहुत संभावना है कि उसकी बावनाई फैसला कर रही है इस विचार का असलिकारन है पैसान नहीं होने का डर परंतो अपने जिंदगी चलाने के लिए लोगों को पैसे की जरूर तो पढ़ती ही है मैंने कहा, बिलकुल पढ़ती है हमेर डैडी मुश्कुराई, मैं सिर्फ यह कह रहा हूँ कि उनके डर के कारण उनके मन में यह विचार आता है मैं समझ नहीं पाया माइक ने कहा हमेर डैडी ने कहा अगर आपके मन में पैसे की कमी का डर जाग जाए तो ततकाल नोकरी डूणने के लिए दोड़ मत लगाए ताकि कुछ पैसों के सारे उस डर को मार दिया जाए इसके बज़ाए आप कुछ से यह सवाल पूछे क्या लंबे समय में इस डर का सबसे बड़िया इलाज नोकरी है मेरे ख्याल से इसका जवाब नहीं होता है खासकर जब आप किसी आदमी की पूरी जिन्दगी को देखते हैं नोकरी दिर्ग कालिन समश्या का अल्प कालिन समादान है परन्तु मेरे डड़ी हम इसा कहा करते है स्कूल में पढ़ो अच्छे नमबर लाओ ताकि तुम्हें एक सुरक्षित और अच्छी नोकरी मिल सके मैंने हड़बड़ी में बोल दिया हाँ मैं समझ सकता हूँ कि वे इसा क्यों कहते है अमीर ड़ड़ी ने मुस्कुरा कर कहा ज्यादातर लोग इसी सला देते हैं और ज्यादातर लोगों के लिए एक अच्छा विचार होता है परन्तु लोगों के इस सला के पीछे भी डर चुपा होता है आपका यह मतलब है कि मेरे ड़ड़ी इसा इसलिए करते हैं क्योंकि वे डरे हुए हैं हाँ अमेरे ड़ड़ी ने कहा वे गवराई हुए हैं कि शायद तुम पैसा नहीं कमा पाओगे और समाज में फिट नहीं उपाओगे मुझे गलत मत समझना वे तुमें प्यार करते हैं और तुमारा बला चाते हैं और मैं सोचता हूँ कि उनके डर सही भी है सिक्षा और नोपरी मैं तो पुर्ण है परन्तो इससे डर का इलाज नहीं होगा वही डर जो तुमें सुबह उठकर कुछ रुपए कमाने के लिए प्रेरित करता है उसी डर के कारण वे स्कूल जाने पर इतना जोर देते हैं तो आपकी सला क्या है मैंने पूछा मैं चाहता हूँ कि तुमें पैसे की ताकत पर काबू पना सिखाऊं पैसे का डर तुमारे दिमाग से निकल जाना चाहिए और यह स्कूल में नहीं सिखाया जाता अगर तुम इसे नहीं सिखोगे तो तुम पैसे के गुलाम बन जाओगे अब उनके बाते मेरी समझ में आ रही थी वे हमारे विचारों को ज़्यादा व्यापक बनाना चाहते थे वे चाहते थे कि जो मिसेज मार्टिन नहीं देख सकती थी उनके करमचारी नहीं देख सकते थे या मेरी डेडी तक नहीं देख सकते थे वह देखने की योगविता हम में आ जाए उन्होंने जो उतारन दिये थे वे उस समय कठोर जरूर लग रहे थे परंतों मैं उन्हें कभी नहीं मुला मेरा नजरिया उस दिन बहुत बढ़ा हो गया था जब मैं उस जाल को देख सकता था जो ज्यादातर लोगों के सामने बिचा होता है देखो आखिरकार हम सभी लोग एक करमचारी है हम क्यों अलग लग अस्तरों पर काम करते हैं हमीर टेड़े ने कहा मैं तुम लोगों से बस यही कहना चाहता हूँ कि तुम लोग इस जाल से बचे रहूँ डर और लालच इन दो फंदों से बचने वाले जाल से इनका इस्तेमाल अपने समर्थन में करो अपने विरोध में नहीं मैं तुम लोगों को यह नहीं सिखाना चाहता कि धेर सारा पैसा कैसे इकठा कर लिया जाए उससे डर या लालच को नहीं जिता जा सकता अगर तुमें डर और लालच पर काबू पाना नहीं आता तो तुम चाहिए कितने भी अमीर बन जाओ असलियत में तुमें एक बड़ी तनक्वा पाने वाले गुलामी रहोगे तो हम किस तरह से इस जाल से बच सकते हैं मैंने पूछा गरेबी या पैसे की तंगी का खास कारण डर और अग्यान होता है नेकी अर्थवेश्था या सरकार या अमेर लो यह खुद का उड़ा हुआ डर या अग्यान होता है जो लोगों को इस जाल में फसाई रखता है इसलिए तुम बच्चों को स्कूल जाना चाहिए और अपने कालेज की पढ़ाई पूरी करनी चाहिए मैं तुम लोगों को यह जरूर सिखाऊंगा इस जाल से कैसे बचा जा सकता है पहले के टुकडे अब सामने आ चुके थे मेरे पड़े लिखे डैडी के पास बड़ी डिग्रियां थी और एक बड़िया करियर था परन्तु स्कूल में उन्हें ये कभी नहीं सिखाया कि धन्या आपके डर को किस तरह काबू में रखा जा सकता है अब मैं समझ सुका था कि मैं अपने दो डैडियों से अलग अलग परन्तु में तो को बाते सीख सकता हूँ तो आप पैसे नए होने के डर के बारे में बात कर रहे थे पैसे कि इच्छा किस तरह हमारे सोच पर असर डालती है माइक ने पूछा तुम्हें तब कैसे महसूस हुआ जब मैंने तुम्हारी तनकवा बढ़ाने का लालस दिया था क्या तुमने यह देखा था कि तुम्हारी च्छाएं किस तरह बढ़ रही थी हमने अपने सिरामी में लाए पर तुमने अपने बाउनों के सामने हार नहीं मानी और इस कारण तुम लोगों ने जल्दबाजी में काम नहीं लिया इस से तुम्हें सोचने का वक्त मिल गया यह सबसे मैतोपूर्ण है हमें हमेशा डर और लालस की बाउना ही होती है इस एक शन से तुम लोगों के लिए सबसे मैतोपूर्ण है कि तुम इन बाउनाओं का इस्तेमाल अपनी समर्थन में करो और लंबे समय तक करते रहो अपनी बाउनाओं को अपने दिमाग पर हावी मत होने दो इस तरह अपने विचारों को दूसित मत होने दो ज्यादातर लोग डर और लालच का इस्तेमाल खुद के विरोध में करते हैं यह अग्यान की शुरुवात होती है डर और इच्छा की बावनाओं के कारण ही ज्यादातर लोग तनक्वा के चेक, तनक्वा की बड़ोतरी और नोक्री की सुरुक्षा के पीछे बागते बागते अपने पूरी जीकी निकाल देते हैं असल में मैं यह सोचते ही नहीं है कि भावनाओं के आदार पर बने हुए यह विचार उन्हें किस तरफ ले जा रही है यह तो वही बात हो गई जिसमें गड़ी खीजने वाली गदे के सामने उसके माली काजार लटकाई रखता है जो उसके नाप के ठीक सामने होती है गदे का माली की जहाँ जाना चाता है वहाँ जाता है पर अंतुल गदा तो लालच के करण भाग रहा है कल गदे के लिए दूसरी गजर आ जाईगी और गदा उसका पीछा करने लगेगा आपके कहने का मतलब यह है कि जिस समय मैंने एक पेसवाल कलब्स, केंडी योर्ट और खिलोनों के सपने देखना शुरू किया उस समय मेरी आलत उस गदे की तरह हो गई थी जो गाजर के पीछे बागता है माइक ने पूछा हाँ और उमर के साथ-साथ तुमारे खिलोने वे ज़्यादा महंगे होते जाएंगे अपने दोस्तों कर रोब जाड़ने के लिए नई कार एक नाव और एक अलिशन गर अमीर डैडी ने मुस्करा कर कहा डर आपको दर्वाजे से बाहर धक्का देता है इच्छा आपको अंदर बुलाती है आपको चटानों की तरह लल्चाती है यही जाल है तो इसकी काट क्या है माइक ने पूछा डर और इच्छा अग्यान की वज़े से बढ़ते हैं इसलिए अमीर लोगों के पास जितना ज़्यादा पैसा होता है उनका डर भी उतना ही ज़्यादा बड़ा होता है धन ही गाजर है ब्रह्म है अगर गदापूरी तस्वीर देख सकता तो शायद वह गाजर का पीछा करने के अपने फैसले पर दुबारा सोचता अमीर डैरी ने आगे यह समझाया कि आदमी की जिन्दगी अग्यान और ग्यान के बीच होने वाला संगर्स है उन्होंने बताया कि एक बार को यह आदमी खुद के बारे में ग्यान की खोज करना बंद कर देता है तो उसकी जिन्दगी में अग्यान खोज जाता है यह संगर्स हर पल होता है इसलिए हमें यह फैजला करना है यह सीखना है कि अपने दिमाग को खुला रखा जाई या इसे बंद कर लिया जाई देखो स्कूल बहुत बहुत ज़्यादा मैतुकूर्ण है पर आप स्कूल इसलिए जाते हैं ताकि आप वहां कोई कला या व्यावसाई सीख सकें और इस तरह से आप समाज में योगदान दे सकें हर समाज में सिख्षकों, डोक्टरों, मेकैनिकों, कलाकारों, रस्वयों व्यावसाईक लोगों, पुलिस अफसरों, आग बुजाने वालों और इसी भाईयों की जुरूरत होती है स्कूल उने यह सब सिखाते हैं ताकि हमारा समाज विक्सित हो सके और हमारी संस्कृति सम्रद हो सके अमीर डेड़ी ने कहा दुरुबा कैसे कई लोगों के लिए स्कूल सिख्षा का अंतोहना है शुरुआत नहीं एक लंबी खमोसी चाही रही अमीर डेड़ी मुस्कृरा रहे थे उस दिन उनने जो कहा था वे पूरी तरह से समझ नहीं आया पर उन्तु ज़्यादा तर महान सिख्षोगों के सब सालों तक हमें सिखाते रहते हैं उनके सब्दीसी तरह से आज भी मेरे साथ हैं मैं आज थोड़ा निर्मम हुआ अमीर डेड़ी नहीं कहा मैं एक वज़य से निर्मम हुआ मैं चाहता था कि तुम लोगों को आज की यह चर्चा हमेशा याद रहे मैं चाहता हूं कि तुम लोग हमेशा मिसेज मार्टिन के बारे में सोचो मैं चाहता हूँ कि तुम लोग हमेशा उस गड़े के बारे में सोचो इन्हें कभी मत मुलना अगर तुमने अपनी समझदारी से उन्हें काबू नहीं किया तो डर और लालच की तुमारी दोनों वावनाई तुम्हें जिन्दगी के सबसे बड़े जाल में फसा सकती है अपनी जिन्दगी को डरते डरते गुजारना अपने सपनों को पूरा नहे करना निर्ममता है यह भी निर्ममता है कि पैसे के लिए कड़ी मेनत की जाए और यह सोचा जाए कि पैसे से खरीदी की चीज़ें सुक दे सकती है बिल चुकाने के डर से गवरा कर आदी रात को जागना जीने का एक पयानक तरीका है तनक्वा के इसाब से जिंदगी जीना भी कोई जीना है यह सोचना कि कोई नोकरी आपको सुरक्षा या एसास दे सकती है कुछ से जुट बोलना है यह निर्ममता है और यही वह जाल है जिससे मैं तुमें बचाना चाता हूँ मैंने देखा है कि पैसा किस तरह लोगों की जिंदगीों को चलाता है एसा अपने साथ मत होने दो बगवान के लिए पैसे को अपने जिंदगी मत चलाने दो हमारी मेज के निचे साफट बाला आ गई अमीर डेड़ी ने उसे उठाया और वापस खिलाडियों के पास फेंग दिया तो अग्यान का लालत और डर से क्या तलूप है मैंने पूछा यह पैसे का अग्यान ही है जिसकी वज़े से इतना लालत सोर इतना डर पैदा होता है अमीर डेड़ी ने कहा मैं तुम्हें कुछ हुदान देता हूँ एक डोक्टर जो अपने परिवार को ज़्यादा खुशी देना चाता है अपने फीस बढ़ा देता है उसकी फीस बढ़ने की वज़े से स्वास्तिय सोईदाई हर एक के लिए महेंगी हो जाती है अब इससे गरीब लोगों को सबसे ज़्याद़ नुक्सान भूँचता है इसलिए गरीब लोगों का स्वास्तिया अमीर लोगों से ज्यादा बुरा होता है अब चुंकि डॉक्टर ने अपनी फीज बढ़ा दिया इसलिए वकील भी अपनी फीज बढ़ा देता है चुंकि वकीलों ने अपनी फीज बढ़ा दिया प्रले आ जाएगा और एक दिन महान सब्वेदा दराशाई हो जाएगी महान सब्वेदा इन तभी दराशाई हुई है जब अमीरों और करीबों के बीच का फासला बहुत ज़्यादा हो गया है अमेरिका भी उसी रास्ते पर चल रहा है और इससे यह साबित होता है अच्छी तरह से चल रही सरकार और एक सिक्षित समाज में तो नहीं किमते दरासल कम होने चाहिए जाहिर है कि ऐसा अक्यवल से दांद में ही हो सकता है किमते अग्यान से पैदा हुई लालत और के कारण बढ़ती है अगर सकूल में दन के बारे में सिखाया जाता तो हमारे यहां बिजनस स्कूल भी है माइक ने पूछा क्या आप मुझे अपनी मास्टर डिगरी के लिए बिजनस स्कूल जाने के लिए प्रेट नहीं कर रहे है हाँ हम यह टेड़ी ने कहा परंतो अक्सर ऐसा होता है कि बिजनस स्कूले से करमचारियों को परशिक्सित करते हैं जो प्रिस्क्रत बीन काउंटर्स होते है इस वरी मालिक है जब कोई बीन काउंटर्स बिजनस संबाल ले वे सिर्फ संख्या को देखते हैं लोगों को निकालते हैं और बिजनस का गला गोन देते हैं मैं जानता हूँ क्योंकि मैं बीन काउंटर से काम लेता हूँ वे सिर्फ इतना ही सोचते हैं कि लागत कैसे कम की जाए और किमत कैसे बढ़ाई जाए इससे बहुत से समझाई पैदा हो जाती है बेन काउंटर्स भी मेतववून है मैं सोचता हूँ कि ज़्यादा लोगों को इस बारे में जानना चाहिए परन्तु यह भी पूरी तस्विर नहीं बताती हमेरी डेड़ी ने गुसे से कहा तो फिर क्या कोई इसका हल है माइक ने कहा हाँ हमेरी डेड़ी ने कहा सोचने के लिए अपनी बाउनाओं का इस्तेमाल करना सीखो अपनी बाउनाओं के बाउ में आकर मत सोचो जब तुम लोग मुप्त में काम करने के लिए तेयार हो गई थे तो तुमने अपने बाउनाओं को काबू में रखना सीख लिया था तब ही मैं समझ गया था कि तुम से उम्मीद की जा सकती है जब मैंने तुमें ज़्यादा तनक्वा खलालस दिया तब तुमने एक बार फिर बाउनाओं के बात नहीं मानी तुम ताक्तवर बाउनाओं के बाउजूद सोचना सीख रही हो यह पहला कदम है यह कदम इतना मैत्वपूर्ण क्यों है मैंने पुछा यह तुम अपने आप जान पाओगे अगर तुम सीखना ही चाते हो तो मैं तुम लोगों को ब्राइन पैच में ले जाऊँगा यह वह जगह है जिससे लोग बचते हैं मैं तुम्हे उस जगह पर ले जाऊँगा जहां जाने से ज़्यादतर लोगों को डर लगता है अगर तुम मेरे साथ जाओगे तो तुमारे मन से पैसे के लिए काम करने का विचार निकल जाएगा इसके बजाए तुम यह ऐसी कोगी कि पैसे से कैसे काम लिया जाता है और अगर हम आपके साथ जाते हैं तो हमें क्या मिलेगा अगर हम आपसे सीखने के लिए तेयार होते हैं तो हमें क्या मिलेगा मैंने पूछा, वही जो ब्रायर रैबिट को मिला था, हमेड डैडी ने कहा, टार बेबी से आजा दी, क्या एसा कोई ब्रायर पैच होता है, मैंने पूछा, हाँ, हमेड डैडी ने कहा, डर और लालच ही ब्रायर पैच है, अपने डर से पीछा चुड़ा कर, अपने लालच का पहुचान कर ही हम बाहर निकलने के रास्ते तक पहुचते हैं और बाहर निकलने का रास्ता हमारे दिमाग से ओकर गुजरता है यही वीचारों को चुनने से माईक ने अरश से रे Sweet ओकर पूछा हाँ, इस वीचार को चुन कर कि हम क्या सोचेंगे बजाए इसके कि हम अपने बहुनावक में बैकर लगातार परतिकिरिया करते रहें सुबह उठने और काम पर जाने से ये आपकी समस्या नहीं सुलच जाते क्योंकि बिल चुकाने के लिए प्रियाप्त पैसा नय होने के डर्र आपको सताता रहेगा सोचने से आपको एक खुद से सवाल पूचने का समय मिलता है इस तरह का सवाल क्या इस समस्या का सबसे बड़ी असमादान इस पर और ज़्यादा मेनत करना है ज्यादातर लोग इतनी बूरी तरह गवराई होते हैं कि वे खुद अपने आपको असली बात नहीं बताते हैं कि डर हावी हो रहा है और नतिजा यह निकलता है कि वे सोच ही नहीं पाते और इसकी बजाए दर्वाजे से बाहर दोड़ लगा देते हैं टारवे भी हवी हो जाती है अपने विचार चुनने से मेरा यही मतलब था पर हम ऐसा किस तरह करें हैं माईक ने पूछा यही तो मैं तुम्हें सिखाना चाहता हूँ मैं तुम्हें यह सिखाँ तुम हरे पास चुनने के लिए विचारों के विकल्प होने चाहिए ताकि तुम हर बड़ी में काम करने से बच सको जैसे अपनी सुबह की काफी पीकर दर्वाजे से बाहर दोड़ लगाने की आदत से मैंने तुम से पहले कहा था उसे याद रखो नोकरी दिर्ग कालिन समश्या कालिन समादान है ज्यादातर लोगों के दिमाग में सिर्फ एक समश्या होती है और यह थोड़े समय की होती है यह समश्या होती है महीने के आखिर में चुकाई जाने वाले बिल यानि टार बेवी अब पैसा उनकी जिंदगी चलाता है या मैं यह कहूँ कि पैसे को लेकर उनका डर और अग्यान उनकी जिंदगी चलाते हैं तो वे वही करते हैं जो उनके माता पिता ने किया था सुबह उठो और पैसे के लिए काम करो वे इतना समय भी नहीं निकाल पाते कि यह सोच सकें क्या कोई दूसरा तरीका है इस वक्त वे दिल से सोचते हैं दिमाग से नहीं दिल से सोचने और दिमाग से सोचने में क्या फरक होता है माइक ने पूछा अमीर डैटी ने जवाब दिया मैं इस तरह के जूंगले अक्सर सुनता हूँ हर आदमी को काम करना पड़ता है या अमीर लोग सोशक होते हैं या मैं दूसरी नोगरी डूंड लूँगा मेरी तनक्वा बढ़नी चाहिए आप इस तरह मेरा सोशन नहीं कर सकते या मैं इस नोगरी को इसलिए पसंद करता हूँ क्योंकि यह सुरक्षित है इसके बजाए हमें यह कहना चाहिए क्या यहां इसा कुछ है जो मुझे नहीं मिल रहा है इस तरह बहुना पर आदारित हमारे विचारों पी जंजीर तूड जाएगी और हमें ज़्यादा अच्छे तरिके से सोचने का मौका मिल जाएगा मुझे मानना ही पड़ेगा कि मेरे लिए यह सबक एक महान सबक साबित हुआ यह जानना कि कब कोई आदमें दिल से बोल रहा है और कब दिमाग से किस के सब्दों में भावनाई चुपी हुई है और किस के सब्दों में विचार यह एक ऐसा सबक था जो जिन्दगी वर मेरे काम आया खास तोर पर तब जब मैं अपने दिल से यानि अपनी भावनाँ से बोल रहा था ने कि अपने विचारों या दिमाग से जब हम स्टोर की तरफ मुड़े तो अमीर डेड़े ने यह कहा कि अमीर लोग हकिकत में पैसा बनाते हैं वे इसके लिए काम नहीं करते उन्होंने यह भी बताया कि पांस सेंट के सिस्य केसिके डालते समय जब माईक और मैं यह सोच रहे थे कि हम पैसा बना रहे थे तो हमारे विचार उसी रास्ते पर चल रहे थे जिस पर अमीर लोग चलते हैं दिक्कत सिर्फ इतने थी कि हमारे लिए इसा करना गैर कानूनी था सरकार और बैंकों के लिए इसा करना कानूनी था परंतो हमारे लिए नहीं था उन्होंने यह भी बताया कि पैसा कानूनी और गैर कानूनी दोनों इस तरीके से कमाया जा सकता है अमीर डेडनी बाद में हमें यह समझाया कि अमीर लोग जानते हैं कि धन एक ब्रहम है जो हकीकत में गदे के सामने लटकी गाजर की तरह होता है धन के ब्रहम के कारण जो डर और लालच पैड़ा होता है उसकी वज़े से ही अर्बों खर्बों लोग यह सोचते रहते हैं कि धन असली चीज है धन दरसल एक माया जाल है जनता के अज्यान और वरोसे के ब्रहम की वज़े से तास के पत्तों का यह महल खड़ा रह पाता है सच कहा जाए तो गदे की गाजर धन से ज़्यादा किमती है उन्होंने कहा उन्होंने अमेरिका के गोल्ड स्टंडर्ड के बारे में भी बात की और यह बताया कि हर डालर का नोट असल में चांदी का पर्मान पत्र है उन्हें इस अभवा से चिंता हो रही थी कि किसी दिन हम लोग गोल्ड स्टंडर्ड को छोड़ देंगे और हमारे डालर चांदी के पर्मान पत्र नहीं रहेंगे जब ऐसा होगा बच्चो तो कया मता जाएगी गरीब मद्य उमर्गे और ना समझ लोगों के जिंदगी सिर्फ इसलिए बरबाद हो जाएगी क्योंकि वे यह बरोसा करते रहते हैं कि धनी असली चीज है और वे जिस कमपनी के लिए काम करते हैं वे कमपनी या सरकार उनका ध्यान रखेगी उनकी बातें उस दिन हमारी समझ में नहीं आ रही थी परन तु सालों बात जाकर मुझे यह समझ में आया कि यह बड़े पते की बात थी जब वे अपने पिक अप ट्रक में चड़े तो उन्होंने कहा काम चालो रखो बच्चो पर जितने जल्दी तुम तनक्वा की जरूरत को भूल जाओगी तुम्हारी आगे की जिन्दीगी उतनी आसान होती जाएगी अपने दिमाग का इस्तेमाल करो मुफ्त में काम करो और जल्दी तुम्हारा दिमाग तुमें पैसे कमाने के दूसरे तरिके बता देगा उन तरिकों से तुम इस नोक्री से ज़ादा पैसा कमा लोगे तुम ऐसी चीजें देख पाऊगे मुखे उनके नाक के नीचे होते हैं फिर भी ज्यादतर लोग इन मौकों को कभी नहीं देख पाते इसका कारणी यह है कि वे पैसे और सुरक्षा भूरते रहते हैं इसलिए उन्हें यही मिलते हैं जिस वक्त तुम एक मौका बापने में काम्याब हो जाओगी उसके बाद तुम जिन्दगी वर्मों का बाप सकते हो जिस वक्त तुम एका कर लोगे मैं तुम लोगों को कुछ और बातें सिखाऊंगा इस बात को ध्यान से समझ लो ताकि तुम जिन्दगी के सबसे वड़े जाल से बच सको वह टार बेवी तुमें कभी कभी नहीं चुपाएगी बाइक और मैंने स्टोर से अपनी चीज़ें उठाई और मिसेज मार्टिन से गुडबाई कहा हम वापस पार्क गए उसी पिकनिक बेंच पर बैठे और वहाँ गंटों तक सोचते रहे और बातें करते रहे हमने अगला हफ़ता स्कूल में सोचते वे और इसी बारे में बातें करते वे बिताया दोस हफ़ता तक हम लोग सोचते रहे बातें करते रहे और मुफ्त में काम करते रहे दूसरे सनिवार के आखिर में मैं मिसेज मार्टिन से दुबरा गुडबाई कर रहा था और कामिक बुक स्टंडर्ड को लल्चाही नजर से देख रहा था हर सनिवार तीस सेंड नहीं मिलने से सबसे दुखत बात यह थी कि मेरे पास कामिक्स पढ़ने कामिक्स रिदने के लिए बिल्कुल पैसे नहीं रहते थे अचानक जब मिसेज मार्टिन मुझे और माई को गुडबाई कह रही थी मैंने उन्हें एक ऐसा काम करते वे देखा जो इससे पहले कभी नहीं देखा था मेरा मतलब है मैंने इसके पहले उन्हें इसा करते तो देखा था पर उस तरफ ध्यान नहीं दिया था मिसेज मार्टिन ने कोमिस के पहले पेज को आदेज में काटा और उसे संबाल कर अपने पास रख लिया भाकी की पुष्टक को उन्होंने एक बड़े से बुरे कार्डबोर्ड के बाक्स में डाल दिया जब मैंने उनसे पूछा कि वे इस कामिक्स का क्या करती है तो उन्होंने कहा मैं उन्हें फैंक देती हूँ जब वे नई कामिक्स लाता है तो मैं उपर के याद एकवर को क्रेडिट के लिए कामिक्स डिस्टिबिटर को दे दिती हूँ वे एक गंटे में आने वाला है माईक और मैंने एक गंटे तक इंतजार किया जल्दी ही वे डिस्टिबिटर वहां आया और मैंने उससे पूछा कि क्या हमें कॉमिक्स मिल सकती है इस पर उसने जवाब दिया आपको मिल सकती है अगर आप इस टोर में काम करते हैं और अगर आप यह वादा करें कि आप उसे दुबारा नहीं बेचेंगे हमारी पार्टनर्शिप एक बार फिर कायम हो गई माइक की ममी ने बेस्मेंट में एक खाली कमरा दे दिया जो उनके किसी काम का नहीं था हमने इसकी सफाई करके उसमें सैंकडो कामिक्स जमा कर ली जल्दी हमारी कामिक्स लाइबरेरी जनता के लिए कौल दी गई बाइक की छोटी बैन को पढ़ने का बहुत शोंक था इसलिए हमने उसे अपना लाइबरेरियन बना लिया लाइबरेरी में आने और कामिक्स पढ़ने के लिए हम हर बच्चे से 10 सेंट लेते थे स्कूल खतम होने के बाद हर दोपैर रही से साड़े चार तक लाइबरेरी खुलती थी पढ़ोस के बहुत से बच्चे इसके गरहाग बन गई थे और वे जितने कामिक्स पढ़ना चाते थे दो गंटे में पढ़ सकते थे यह हैं उनके लिए बहुत बढ़ी असोदा था क्योंकि एक कामिक्स की गिमत 10 सेंट होती थी और दो गंटे में वे 5 या 6 कामिक्स पढ़ लेते थे माईक की बहन लोटेज में बच्चों की तलासी लेती थी और यह देख लेती थी कि वे अपने कपड़ों में कामिक्स चुपा कर तो नहीं ले जा रहे हैं वहे इस बात का रिकार्ड भी रखती थी कि हर रोज कितने बच्चे आए उनका नाम क्या था और उनके सुझाओ क्या थे माईक और मुझे तीन महीने तक हर अपते साड़े नो डालर का ओसत लाब हुआ हमने उसके बहन को हर अपते एक डालर का बूधान किया और उसे मुफ्त में कामिक्स पढ़ने का फाइदा भी दिया हालांकि वह कामिस कभी कभारी पढ़ती थी तोगी वह हमेशा अपनी पढ़ाही में लगी रहती थी माईक और मैं समझोते के मुताबिक हर शनिवार स्टोर में काम करते रहे साथ ही हम अलग लग दुकानों के से कामिक्स ही कट्ठी करते रहे हमने वादे के मुताबिक कामिक्स नहीं बेचे जब कोई कामिक्स फड़ जाती थी तो हम उसे जला देते थे हमने इसके एक साखा पोलने के भी कोशिस की परंतु हमें माईक की बेहन की तरह में इन्दी और ब्रोसे मन लाइबरेरियन नहीं मिला बहुत कम उमर में ही हमने यह जान लिया था कि अच्छे स्टाफ को खोजना कितना मुश्किल होता है लाइबरेरी खुलने के तीन महीने बाद हमरे लाइबरेरी में एक सबश्या आ गई दूसरे मुले के कुछ गुंडे अंदर गुसाई और उन्होंने जगरना शुरू कर दिया माईक के डेड़ी ने सुझाओ दिया कि हम अपना यह कारुबार बंद कर दें तो इस तरह हमारा कामिक्स का दंदा बंद हो गया और हमने कन्वेनियन स्टोर पर हर सेनिवर काम करना भी बंद कर दिया फिर भी अमीर डेड़ी रोमान चित थी क्योंकि उनके पास ऐसी बहुत सी नई बातें थी जो भी हमें सिखाना चाते थे वह हैं खुश थे क्योंकि हमने उनकी पहले सबक को इतनी अच्छी तरह से सिख लिया था हमने यह भी सिख लिया था कि पैसे से अपने लिए काम कैसे करवाया जाए स्टोर में नोकरी के बदले में पैसा नहीं मिलता था इसलिए हमें मजबूरन अपने कलपना शक्ति पर जोड डालना पड़ा ताकि हम पैसा कमाने का कोई दूसरा तरीका ढूंड सके कामिक्स लाइबरेरी हमारा अपना वेवसाई था हमारा धन हमारे काभू में था और हम किसी मालिक के मौताज नहीं थे इसमें सबसे अच्छे बात यह थी कि हमारे वेवसाई से हमें तब भी पैसा मिलता था जब हम वास्वें मुझूद नहीं होते थे उस समय हम पैसे के लिए काम नहीं करते थे बलकि हमारा पैसा हमारे लिए काम करता ज्यादा तनक्वा देने की बज़ाए अमीर डेड़े ने हमें इतने बढ़िया नसियत दे दी थी धन्यवाद अध्याए तीन जो है पैसे की समझ क्यों सिखाई जानी चाहिए रिच डेड पूर डेड अध्याए तीन पैसे की समझ क्यों सिखाई जानी चाहिए 1990 में मेरे सबसे अच्छे दोस्त माईक ने अपने डैडी का लंबा चोड़ा कारोबार संबाल लिया है और उसे अपने डैडी से ज़्यादा काम्याभी मिल रही है हम एक दूसरे से साल में एक दो बार गोल्प कोर्स पर मिलते हैं वह है और उसकी पतनी इतने ज़्यादा अमीर है कि आप इसकी कलपना भी नहीं कर सकते अमीर डैडी का सामरज्य बहुत सुरक्षितातों में है और अब माईक अपने बेटे को उसी तरह सिखा रहा है जिस तरह से उसके डैडी ने हमें सिखाया था 1994 में मैं 47 साल की उमर में रिटायर हो गया और मेरी पतनी किम उस वक्त 37 साल की थी रिटायर्मेंट का यह मतलब नहीं है कि हम काम नहीं करते या आगे काम नहीं करेंगे इसका मतलब यह है कि जब तक कोई चमतकार ही नय हो जाई तब तक हम काम करने या नए करने के लिए आजाद है इसका कारण यह है कि हमारी दोलत अपने आप बढ़ती रहती है मुद्रा स्पिति की दर से कहीं ज़्यादा तेज रफ्तार से मुझे लगता है कि आजादी इसी को कहते है हमारे दोलत इतनी ज़्यादा है कि यह आपने आप बढ़ सकती है यह पेड़ लगाने की तरह है आप सालों तक इसे पानी देते हैं और एक दिन इसे आपकी जुरूर नहीं रह जाती है इसकी जड़े जमीन में काफी गैराई तक पहुंच जाती है इसके बाद पेड़ आपके सुक के लिए छाया और फल दिता है माइक ने सामराज्य चलाने का विकलब चुना और मैंने रिटाइर होने का जब भी मैं लोगों से बात करता हूँ तो वे अक्सर मुझ से सला मांगते हैं कि उन्हें क्या करना चाहिए शुरुवात कहां और कैसे की जाई आपकी नजर में कौन सी फुस्तक बढ़िया रहेगी हम अपने बच्चों को यह सब कैसे सिखाई है कामयबी का रहषय क्या है मैं किस तरह करोड़ो रुपे कमा सकता हूँ एसे वक्त मुझे हमेशा एक लेक की यादाती है जो यहां दिया जा रहा है सबसे अमीर बिजनस्में 1923 में हमारे सबसे महान नेता और सबसे अमीर बिजनस्में शिकागो में एजवाटर बीच पर इकटे हुए ये लोग बहुत मशूर थे चार्ल स्वाब सबसे बड़ी स्टील कंपनी के मुख्या थे सैमूल एंचोल दुनिया की सबसे बड़ी यूटिलिटी के अध्यक्स हावर्ड हाप्चन सबसे बड़ी गैस कंपनी के मुख्या आईवर क्रूजर दुनिया की सबसे बड़ी कंपनियों में से एक इंटरनेशनल मैच कंपनी के अध्यक्स लियान फ्रेजियर बैंक ओफ इंटरनेशनल सेटलमेंट के अध्यक्स थे रिचर्ड वाइटनी न्यूईयर्क स्टोक एक्सचेंज के मुख्या आर्थर काटन और जेसी लिवर मोर सबसे बड़े दोस्टाक के स्पेकुलेटर्स थे और अलबर्ट फॉल प्रेजिडेंट हार्डिंग के केबिनेट के मंतरी थे 25 साल बाद इन में से 9 लोगों का अंत इस्तरह हुआ स्वाब 5 साल तक करजे में डूबे रहने के बाद गरीबी में मरे इन्सुल की मोत विदेश में दिवालियपन की हालत में हुई क्रूजर और काटन भी गरीबी में मरे हापसन पागल हो गए वाइटनी और अलबर्ट फॉल उस समय जेल से रिया हुए थे फ्रीजियर और लिवर मोर आतमत्या कर चुके थे शायद कोई भी ठीक से यह नहीं बता सकता कि इन लोगों के साथ ऐसा क्यों हुआ यह 1923 की बात है हम इतना अंदाजा तो लगा सकते हैं कि यह 1939 के मार्केट क्रेश आर्थिक मंदी के ठीक पहले हुआ था मंदी का इन लोगों पर निश्चित रूप से बहुत ज्यादा असर हुआ होगा देखने वाली बात यह है आज हम इन लोगों से ज़्यादा मुश्किल समय में जी रहे हैं परिवर्तन ज्यादा तेजी से हो रहे हैं और पूरी दुनिया में हो रहे हैं मुझे लगता है कि आने वाले 25 सालों में बहुत से एसे उतार चडावा आएंगे जो इन लोगों द्वारा जेले गए उतार चडावों की तरह ही होंगे मुझे यह चिंता है कि बहुत से लोग सिर्फ पैसे पर अपना ध्यान लगाई बैठे हैं और अपनी सबसे बड़ी दोलत पर ध्यान नहीं दे रहे हैं जिसका नाम है सिक्षा अगर लोग लचेले होने दिमाग पुला रखने और सीखने के लिए तयार रही तो इन परिवर्तनों के बावजूद वे बहुत अमीर बन सकते हैं अगर लोग यह सोचेंगे कि पैसा ही उनकी समझ्याओं को सुलजा सकता है तो ऐसे लोगों के लिए आगे आने वाला समय बहुत परेशानी बरहा होगा बुद्धी से समझ्याओं सुलज़ती है और पैसा आता है अगर आपके पास पैसे की समझ नहीं है तो पैसा चाहे आ भी जाई पर ज्यादा देर तक नहीं ठिकता ज्यादातर लोग जिन्दगी बर यह नहीं समझ भाते कि असल बात यह नहीं है कि आप कितना पैसा कमा पाते हैं बलकि यह है कि आप कितना पैसा रख पाते हैं हमने लाटरी जीतने वाले उन गरीब लोगों की कहानिया सुनी है जो अचानक अमीर बन जाते हैं पर कुछ समय बाद वे फिर से गरीब हो जाते हैं ये लोग लाकों करोडों जितते हैं फिर भी वे लोटकर वहीं आ जाते हैं जहां से उन्होंने शुरू किया था आपने उन्हें व्यवसाइक एथलेटों की कानिया भी पड़ी होंगी जो 24 साल की उमर में हर साल करोणों डालर कमाते हैं और 34 साल की उमर में उन्हें पुल के न कि उसके दोस्तों, वकीलों और अकाउंटेड ने उसके पैसे हड़प लिये और इसी वज़ए से आज उसे बहुत कम मजदूरी पर कार्द होने का काम करना पड़ रहा है वह सिर्फ 29 साल का है उसे कार्द होने के काम से भी निकाल दिया गया है इसके वज़ए यह थी कि उसने कार साप करते समय अपनी चैंपियंशिप रिंग उतारने से मना कर दिया और इसलिए उसकी खबर अखबार में छप गई वह अपने निकाले जाने का विरोध कर रहा था और कहता है कि यह भेदवाव है अंगुठी ही तो उसकी महान जिन्दकी की इकलोती निशानी है उसका क जानता हूं जो नए ने करोड़ पती बन रहे हैं एक बार फिर यह 1920 के उच्छाल वाली दसक की यादिल आता है हालांकि मैं खुश हूं कि इतने ज़्यादा लोग अमीर बनते जा रही है परन्तु मैं उन्हें चेतावनी देना चाहता हूं लंबे समय में यह मैत्वण नही कुझते हैं हम किस तरह शुरू करें या मुझे बताईए कि जल्दी से अमीर कैसे बना जा सकता है तो वे मेरे जवाब से बहुत निराश होते हैं मैं उनसे सिर्फ यही कहता हूं जो मेरे अमीर डेड़ी ने मुझसे बच्पन में कहा था अगर तुम अमीर बनना चाते हो त मेरे पड़ेली के डेड़ी हमेचा किताबे पढ़ने के फायदे बताते रहते थे दूसरी तरफ मेरे अमीर डेड़ी वित्य साक्षता या पैसे की समझ विक्षित करने पर जोर देते थे अगर आप एंपाइर स्टेट बिल्डिंग बनाने जा रही हैं तो सबसे पहले आप कोई गहरा खटा कोदना पड़ेगा और एक मजबूत नीव डालने पड़ेगी अगर आप किसी उपनगर में एक घर बनाने जा रहे हैं तो आपको सिर्फ 6 इंस का कंक्रीट का स्लेब डालना होगा ज्यादतर लोग अमीर बनने के चकर में 6 इंस के स्लेब पर एंपाइर सिस्टम उस जवाने का है जब खेतिक इसानी ही अर्थव्यवस्ता का आधार थी आज भी यह बिना नीव के गरों में बरोसा करता है दूल की फर्स आज भी लोग प्रिया है इसलिए स्कूल से निकलने वाले बच्चों की कोई आर्थिक नीम ही नहीं है एक दिन जब उन्हे मेरे की सपनों को देखते हैं और यह फैसला करते हैं कि पैसे की जो समश्या उनके सामने खड़ी है उसे अमीर होकरी सुलजाया जा सकता है इमारत बनना शुरू हो जाती है यह तेजी से उपर उठती है और जल्दी एंपाइर स्टेट बिल्डिंग के वज़ाए हमारे पास सबर्बिया का लिनिंग टाउर होता है हमारी रातों की नींदे एक बार फिर उड़ जाती है माईक और मेरे लिए माईक और मेरे लिए दोनों ही विकल्ब संभव थे क्योंकि हमारी आर्थी गिनियू मजबूत थी और पैसे की समझ हमें बच्पन से सिखाई गई थी देखा जाए तो अकाउंटिंग शायद दुनिया का सबसे बोरिंग विशे है यह बहुत उलजन बरा विशे भी है परन्तु अगर आप लंबे समय तक अमीर बने रहना चाते हैं तो यह सबसे मैत्पूर्ण विशे भी है सवाल यह है कि आप इस बोरिंग और उलजन बरे विशे को अपने बच्चों को किस तरह सिखा सकते हैं इस सवाल का जवाब है इसे आसान बना कर पहले इसे तस्वीरों के जरिये सिखाईए अमीर डेड़ी ने माई को और मेरे लिए एक मजबूत आर्थिक नियूम डाली थ इसलिए उन्होंने हमें सिखाने का एक आसान तरीका इजाद किया था सालों तक वेके उल्चितर बनाते रहे और उनके साथ सब्दों का इस्तेमाल करके हमें समझाते रहे जब माईक और मैंने उन आसान डाइग्राम्स की मदद से आर्थिक सब्दावली और पैसे के खेल को समझ लिया तो इसके कई सालों बाद अमीर डैडी ने अंकों को जुड़ना चालू किया जब माईक और मैंने उन आसान डाइग्राम्स की मदद से आर्थिक सब्दावली और पैसे के खेल को समझ लिया आज माईक को जितने अकाउंटिंग विसलेशन की ज़रूरत है वह उस आगे आने वाले प्रस्टों में मैं आपके सामने वही आसान से चित्र खिंचुगा जो माईक के डैडी ने हमारे लिए खीचे थे हालांकि वह आसान है परन्तु इन चित्रों के सारे उन्होंने दो छोटे बच्चों को ठोस और गैरे नियम पर दोलत का महल बनाना सिखाया था नियम एक आपको संपत्ति और दाइत्तों का अंतरपता होना चाहिए और हमेशा संपत्ति ही खरीदना चाहिए अगर आप अमीर बनना चाहते हैं तो आपको बस इतना ही जानने की जरूरत है यह पहला नियम है यही इकलोता नियम है यह बहुत आसान लगता है परन्तु ज़्यादा लोगों को यह पता ही नहीं है कि यह नियम कितना मेत्वपूर्ण है ज़्यादातर लोग ऐसे की समश् कठ्थी करते हैं, गरीब और मद्द उमर गे लोग दाइकतर वी कठ्थे करते हैं, और मज़े की बात यह है, कि उन लोगों को यह लगता है, कि वे संपत्ती खठ्थी कर रहे हैं, जब अमीर टैडी ने माइक और मुझे यह बताया, तो हम ने सोचा कि वे मजाख कर रहे हैं हम दो बच्चे अमीर बनने का रहस्या जानने के लिए इतने हैरान परेशान थे जब कि उसका जवाब इतना आसान था यह इतना ज्यादा आसान था कि हमें इस बात पर सोचने के लिए बहुत देर तक ठैर ना पड़ा संपत्ति क्या है माइक ने पूछा अभी उस बारे में चिंता मत करो अमीर डैडी ने कहा अभी सिर्फ इस विचार को अपने दिमाग में घुश जाने दो अगर तुम इसे आसाने से समझ सकते हो तो तुम्हारे जिंदगी के की योजना होगी और तुम्हें जिंदगी वर पै है यह जानने के बाद हम उसे आसिल कर लें और अमीर बन जाए मैंने पूछा अमीर डैडी ने हामी वरी हाँ यह इतना ही आसान है अगर यह इतना असान है तो फिर हर आदमी अमीर क्यों नहीं बन जाता मैंने पूछा अमीर डैडी मुस्कुराई क्योंकि लोग संपत्ति औ मैंने पूछा था, व्यसक लोग इतने मुर्ग कैसे हो सकते हैं, अगर यह इतना आसान है और इतना मैतोपूर्ण है तो हर कोई इसे जानना या खोजना क्यों नहीं चाहता, संपत्ति और दाइतों क्या होते हैं, यह समझाने में अभी डेडी को बस कुछ ही मिनिट लगी, पारण यह है कि उनकी सिक्षा अलग तरह से हुई है, उन्हें दूसरे प्रोफेशनल्स ने पढ़ाया है, जैसे बेंकर्स, अकाउंटेंट्स, रियल इस्टेट एजेंट्स, फैनेंशियल प्लान ना दित्यादी, ज्यादातर बड़े लोगों के सामने मुस्किल यह होती है कि उन्हें बहुत कुछ बूलना पड़ता है और एक बार फिर से बच्चा बनना पड़ता है, एक समझदार व्यासक को अक्सर एसा लगता है कि आसान परिवासों पर ध्यान देना मुरकता है, अमीर डैडी के आई एस एस सिधान्त में यकीन करते थे, कीप इट सिंपल, स्टूपिड, मुरक इसे आसान ही रहने दो, इसलिए वे हम दो छोटे बच्चों के सबग को आसान बनाते थे और इस तरह उन्होंने हमारी पैसे के नियूं को ज़्यादा मजबूत बना दिया, तो दिक्कत या उलजन किस बात से आती है, या इतनी आसान चीज किस तरह कठिन बन जाती है, कोई ऐसी संपत्ति क्यों खरीटता है, जो असल में दाइतो होती है, इसका जवाब हमें अपनी बुनियादी शिक्षा में मिलता है, हम साक्षर्टा सबत पर ध्यान देते हैं, और पैसे की साक्षर्टा को अंदेखा कर देते हैं, कोई वस अच्छी लगती होगी, परंतु दिक्कत यह है, कि आम आदमी उन्हें पूरी तरह से समझ नहीं पाता, फिर भी हम व्यसक लोग यह मानने में अपनी तोहिन समझते हैं, कि कोई चीज हमें समझ में नहीं आ रही है, चोटे बच्चों को समझाते समय, अमीर डैडी ने एक ब नहीं होगा, अकाउंटिंग में अंक मैतुकौन नहीं है, मैतुकौन तो वह बात है, जो अंक आपको बता रहे हैं, यह शब्दों की ही तरह है, शब्द मैतुकौन नहीं होते, मैतुकौन वह बात होती है, जो शब्दों के जरी बताई जाती है, कई लोग पढ़ते हैं, प सब की अलग अलग काबलियत होती हैं उधारन के लिए मैंने हाली में एक नए अबीसियार खरीदा इसके साथ निर्देश पुस्तिका भी थी जिसमें समझाया गया था कि अपने बीसियार को किस तरह प्रोग्राम किया जाता है मैं शुकरवार की शाम को आने वाले अपने प्रोग्राम करना मैं शब्दों को पढ़ सकता था परंतो इसके बावजुद मुझे समझ में कुछ नहीं आ रहा था मुझे सब्दों को पैचानने में A मिल रहा था परंतो उन्हें समझने में Mुझे F मिल रहा था और यही ज़्यदातर लोगों के साथ पैसे के मामले में ह होता है अगर आप अमीर बनना चाहते हैं तो आपको अंकों को पढ़ना और उन्हें समझना आना चाहिए मैंने अपने अमीर डेड़ी से यह बात हाजारों बार सुनी है और मैंने यह भी सुना है अमीर लोग संपत्ति कठी करते हैं जबकि गरीब और मद्यम वरगिये लोग दाइत तो भी कठे करते हैं यहां पर यह बताया जा रहा है संपत्ति और दाइतों में क्या फरक होता है ज्यादातर अकाउंटेंड और फाइनेंशियल प्रोफेशनल्स परिवासाओं पर आपस में सैमक नहीं होते हैं परन्तु यह आसान चित्र या रेखा चित्र दो दूत वित्य नेउंग डालने में काम आएं बहुत छोटे बच्चों को सिखाने के इसाब से अमीर डैली ने हर चीज को बहुत आसान बनाई रखा और जहां तक बन पड़ा उन्होंने चित्र अरेखा चित्र का प्रयोग जाना किया सब्दों का उप्योग कम से कम किया और सब्दों का तो कई वर्स तक इस्तिमाल किया इह नहीं पिछले प्रस्टपर दिया हुआ बउक्स एक इनकम स्टेट्मेंट है जिसे एक तर लावव और रहानि का स्टेट्मेंट भी कहा जाता है यह आमधनी और खर्च बताता है आने वाला पैसा और जाने वाला पैसा नीचे का चितर balance seat है इसे इसलिए यह कहा जाता है क्योंकि इस में संबत्ती और दैत्मों को एक साथ मिला कर देखा जाता है यानि उन्हें balance किया जाता है कुछ लोग जिन में पैसे की समझ नहीं होती इंकम स्टेटमेंट और बैलेंस सीट के बीच के संबंद को नहीं जानते हैं यह समझ जानना बहुत बहुत चुरूरी है पैसे की तंगी की असली वज़ाई यह होती है कि लोग संपत्य और दाइतों के बीच के अंतर को ठीक से नहीं समझ पाते हैं अक्सर उन दोनों सब्दों की परिवासाइं भी समझ खड़ी कर देती है अगर आपको दूविदा में पढ़ना अच्छा लगता है तो आप सब्द को उठाकर उसमें संपत्य और दाइतों सब्दों का मतलब देख लें अब इन परिवासाओं का मतलब अकाउंटेंट को तो अच्छी तरह समझ में आ सकता है परन्तु आम आदमी के लिए यह वैसी ही बात हो गई जैसी परिवासा का मतलब मेंडेरिन जैसी किसी विदेशी बासा में लिखती आ गया हो आप परिवासा के लिखेवे शब्दों को पड़ तो सकते हैं परन्तु उन्हें अच्छी तरह समझना कठिन है इसलिए जैसा मैंने पहले कहा था मेरे अमीर डैडी ने हमेशा दोनों चोटे बच्चों को यह आसान परिवासाइं सिखाई संपत्ती वह होती है जो आपकी जैब में पैसा डालती है अच्छी आसान और रुप्योग में आने वाली परिवासा यह एक दाइत्तों का कैस्पलो पैटर्न है अब चुंकि संपत्ती और दाइत्तों को चित्रों से समझा दिया गया है इसलिए सब्दों में दी गई परिवासाओं को समझना ज़्यादा आसान होगा संपत्ती वह है चीज है जो आपकी जैब में पैसा डालती है दाइत्तों वह है चीज है जो आपकी जैब से पैसा निकालती है वास्तों में आपको इतना ही जानने की जरूरत है अगर आप अमीर बनना चाते हैं तो आप जिन्दगी वर संपक्ति खरीदते रहिए अगर आप गरीब या मद्यम वरगी आदमी बनना चाते हैं तो आप गाइतों खरीदते रहिए इनके बीच के फर्क को ने जानने से ज़्यादातर लोग जीवन भर पैसे की तंगी से परिशान रहते है पैसों के लिए आदमी इसलिए परिशान होता है क्योंकि वह है नय तो शब्दों को समझ पाता है नहीं अंकों को जिन लोगों के सामने पैसे की मुश्कले आ रही है उन्हें यह समझ लेना चाहिए कि शब्दों या अंकों में इसा कुछ है जिसे वह पढ़ नहीं पा रही है कोई चीज ठीक से उनके समझ में नहीं आ रही है अमीर लोग इसलिए अमीर होते हैं क्योंकि इस मामले में वे पैसे की तंगी से परिशान लोगों से ज़्यादा समझदार होते हैं तो अगर आप अमीर बनना चाहते हैं और अपनी दोलत को बनाई रखना चाहते हैं तो पैसे की साक्षरता और समझदारी में तो पूर्ण है सब्दों में भी और अंकों में भी चित्रों में जो तीर लगे हैं वे पैसे के बहाव यानि कैश्प लोगों को बताते हैं ध्यान रखी सिर्फ अंकों से पूरी बात समझ में नहीं आती है और सिर्फ सब्दों से भी पूरी बात समझ में नहीं आती है मैतव तो पूरी कहानी का होता है किसी वित्य रिपोर्ट में अंकों को पढ़ना प्लाट या कहानी ढूंडने की तरही है पैसा कहां जा रहा है इस बात की कहानी असी फिजदी परिवारों की पैसे की कहानी यह होती है कि वे अमीर बनने के लिए कड़ी मेनत करते जाते हैं इसका कारण यह नहीं है कि वे पैसा नहीं कमाते असली कारण यह है कि वे जिंदगी भर संप यह मद्यम वर्गी आदमी का cash flow pattern है यह एक अमीर आदमी का cash flow pattern है जैसा कि आप देख सकते हैं यह सभी चित्र बहुत ज़्यादा सरल बना दिये गई हैं हम में से हर एक को जिन्दा रहने के लिए खर्च करना पड़ता है हम सभी को रोटी कपड़ा और मकान की जरूरत होती है चित्र यह बताते हैं कि गरीब मद्यम वर्गिये और अमीर आदमियों की जिन्दगियों में पैसा किस तरह आता जाता है कैस्पलो पूरी कहाने बता देता है इस कहाने में यह बताया जाता है कि वह आदमी अपने पैसे का किस तरह इस्तेमाल करता है एक बार पैसा हाथ में आ जाने के बाद वह उस पैसे का क्या करता है मैंने अपनी कहानी अमेरिका के सबसे अमीर वेक्तियों से इसलिए शुरू की ताकि मैं यह बता सकूँ कि इतने सारे लोगों की सोच में कहां गलती होती है गलती यह होती है कि वे यह मानते हैं कि पैसे से सारी समझें सुलच जाती है इसलिए जब लोग मुझे फटा फटा मेर बनने के नुकसे पूछते हैं तो मैं कांप जाता हूँ या यह है कि उन्हें कहां से शुरू करना चाहिए मैं एकसर सुनता हूँ मैं कर्ज में हूँ इसलिए मुझे और ज़्यादा पैसा कमाना चाहिए परंदु यह देखने में आया है कि ज़्यादा पैसे से समश्याएं नहीं सुलचती है सच कहा जाए तो इससे समश्याएं और अधिक बढ़ सकती है पैसा हमारी इंसानी कमजोरियों को अकसर ज़्यादा उबार देता है पैसा आकसा हमारे एसे पहलू पर रोशनी डालता है जिसके बारे में हम अंजान रहते हैं इसलिए अगर किसी आदमी को अचानक बहुत सी दोलत मिल जाए जैसे पैत्रक समपत्ती, तनख्वा में भारी बड़ोतरी या उसके लाटरी लग जाई तो पैसा मिलने के कुछ समय बाद ही वह अपने पुराने हाल में पहुंच जाता है और कई बार तो उससे भी बुरे हाल में पैसा आपके दिमाग में चल रहे कैस पलो पैटर्न को उजागर करता है अगर यह पैटर्न ऐसा है कि अपनी पूरी कमाई खर्च करना है तो इस बात की बहुत संभावना है कि आपकी आमदनी पढ़ेगी तो आपका खर्च अपने आप बढ़ जाएगा इसलिए यह कावत सही है मूरक और उसके पैसे से शांदार दावते होती है मैंने यह कई बार कहा है कि हम स्कूल इसलिए जाते हैं ताकि हम सेक्षनिक और व्यवसाई कावलियत हासिल कर सकें निश्चित रूप से ये दोनों ही मैत्रपूर्ण है हमारी व्यवसाई कावलियत के कारण ही हम पैसा बनाना सीखते हैं 1960 के दसक में जब मैं हाइ स्कूल में था यह माना जाता था कि अगर कोई पढ़ने लिखने में अच्छा है तो वह होनार विद्यार्थी आगे जाकर डोक्टर बनेगा अक्सर उस बच्चे से यह नहीं पूछा जाता था कि क्या वह डोक्टर बनना चाहेगा यह मान लिया जाता था इसका कारण यह है था कि इस दंते में सबसे ज़्यादा पैसा नज़ा आता था आज डोक्टरों के सामने पैसे के बहुत बड़े संकट हैं जो बगवान नहें करे किसी और के सामने हो बीमा कंपनिया इस व्यवसाय पर काबू किये हैं सरकार भी दखल दे रही है और अदालतों में मुवावजे के केस दाईर हो रही है इत्यादी आज बच्चे बास्केट वाल स्टार बनना चाते हैं टाइगर बूर्स की तरह गोलफर बनना चाते हैं इसलिए क्योंकि अब दोलत शोरत और इज़त इन्हीं जगव में है इस कारण स्कूल में बच्चों को अच्छा पढ़ने के लिए प्रेहित करना मुश्किल हो गया है वे जानते हैं कि वे उसाइक सफलता का सेक्षने की सफलता के साथ कोई सीधा समद नहीं है जैसा कभी हुआ करता था चूंकि विद्यार्थियों में स्कूल सोड़ते समय पैसे की कोई समझ नहीं होती है इसलिए करोडों पड़े लिखे लोग अपने कारूबार में तो सफल हो जाते हैं परन्तु बाद में वे पैसे की तंगी से जूझते रहते हैं वे और जदा मेनत करते हैं परन्तु अपने समझ्याओं से जीत नहीं पाते उनकी सिक्षा में कमी यह नहीं है कि उन्हें पैसा कमाना नहीं सिखाया गया है बलकि यह है कि उन्हें पैसा खर्च करने का तरीका नहीं सिखाया गया है पैसा बनाने के बाद उसका किस तरह इस्तेमाल किया जाए और उसे किस तरह संबाला जाए इसे पैसे की समझ गहते हैं पैसा एक बार कमाने के बाद उसका क्या किया जाए इसे अपने पास कितने लंबे समय तक रोका जाए और अपने पैसे से कड़ी मेहनत कैसे करवाई जाए ज्यादातर लोग यह नहीं बता पाते कि उनकी पैसे की तंगी का कारण क्या है एसा इसलिए होता है क्योंकि उनमें कैस्फलो की समझ नहीं होती कोई आदमी बहुत बढ़ालिका हो सकता है अपने कारोबार में सफल हो सकता है परन्तु हो सकता है कि उसमें पैसे की बिलकुल भी समझ नहीं हो एसे लोग अक香港 जरूर्थ से ज़यादा कड़ी मेहनत करते हैं क्योंकि उन्होंने कड़ी मेहनत करना तो सिखा है परन्तु पैसे से अपने लिए कड़ी मेहनत करवाना नहीं सिखा यह कहानी बताती है कि पैसे का सुख बरा सपना कि इस तरह दुख वरे सपने में बदल जाता है कड़ी मेनत करने वाले लोगों की फिल्मी कहानी एक गिसे पिटे धर्रे पर चलती है हाली में शादी शुदा, खुश, बहुत पड़े लिखे पती बदनी साथ-साथ किराई के मकान में रहने लगते हैं जल्दी उन्हें यह लगने लगता है कि वे पैसा बचा रहे हैं क्योंकि दो लोगों के साथ-साथ रहने का खर्च भी लगवग उतना ही होता है जितना की अकेले आत्मी का समझ्या यह है कि जिस अपार्टमेंट में वे रहते हैं वे छोटा है वे अपने सपनों का खर करीदने के लिए पैसा बचाने लगते हैं ताकि वे बच्चे पैदा कर सके अब उनके पास दो तनक्वाई होती है और वे अपने करियर पर ज़्यादा द्यान देने लगते हैं उनकी आमदनी बढ़ने लगती है जैसे जैसे उनके आमदनी बढ़ने लगती है, उनके खर्च भी वैसे ही बढ़ने लगते है ज्यादातर लोगों के लिए पहले नंबर का खर्च होता है टेक्स कई लोग सोचते हैं इंकम टेक्स परन्तु ज्यादातर लोगों के लिए सबसे बड़ा टेक्स होता है Social Security Tax करमचारी को एक सा लगता है कि Social Security Tax Medicare Tax को मिलाकर कुल टेक्स लगवक 7.7 फिजदी के करीब होता है परन्तु हकीकत में यह 15 फिजदी होता है क्योंकि आपके बोस को भी Social Security की उतनी रकम मिलानी पड़ती है मुद्दे की बात यह है कि यह वह पैसा है जो आपका बोस आपको नहीं दे सकता इससे भी बड़ी बात यह है कि आपको अपने वेतन में से कटे Social Security Tax की रकम पर Income Tax भी देना होता है और यह है एसी आमदनी होती है जो आपके हाथ में नहीं आई है बलकि सीदही Social Security में चली गई फिर दाइतों बढ़ने लगते है इसे समझाने का सबसे अच्छा तरीका यह है कि हम वापस युवापती पतने की कहानी के तरफ चलें उनकी आमदनी बढ़ने के कारण वे फैसला करते हैं कि अब वे किराय के मकान में नहीं रहेंगे बलकि अपने सपनों का घर खरी देंगे जब वे अपने घर में पहुंच जाते हैं तो उन पर एक नए टेक्स का बोज आ जाता है जिसे प्रोपर्टी टेक्स कहते हैं फिर वो लोग नए कार खरीते हैं नया फरनीचर और नया सामान खरीते हैं ताकि उनका घर आलिशान लगे। अचानक वे अपने सपने से जागते हैं और देखते हैं कि उनके दाइतों का कालम बढ़ गया है। वे करजे में हैं और उन्हें बहुत से मार्ट गेज गरिन और क्रेडिट कारिण चुकाने हैं। अब वे चुहा दोड़ में फस चुके हैं, एक बच्चा भी पैदा हो जाता है, वे और कड़ी मेहनत करते हैं, पर किरिया फिर दोर आई जाती है, ज्यादा पैसा आता है, उस पर ज्यादा टेक्स लगता है, जिसे ब्रेकेट क्रीप्स भी कहा जाता है, तभी उनके पास डाक लिए, कंपनी उन्हें एक बिल कंसालिडेशन लोन देने का आफर देती है, क्योंकि उनकी क्रेडिट बहुत अच्छी है, कंपनी उन्हें यह भी बताती है, कि समझदारी इसे में होगी, कि वे अपने उन्ची ब्याजदर कर लिए गए, कंजुमर लोन को उनके क्रेडिट क कार्ड का बुक्तान कर देते हैं, इसके बाद वे राहत की सांस लेते हैं, उन्होंने क्रेडिट कार्ड का इसाब साब कर दिया है, अब उन्होंने अपने उप बुक्तारेन को होम मौटकेज में बदल दिया है, उनका बुक्तान भी कम हो जाता है, क्योंकि उन्हें अपने क करज को 30 साल की आसान किस्तों में चुकाना होता है समझ्या से निपने का यही स्मार्ट तरीका है उनके पडोसी आते हैं और उन्हें शोपिंग पर चलने का नियुता देते हैं मेमोरियल डे की सेल लगी हुई है यही तो मौका है कुछ पैसे बचाने का वे आपस में बात करते हैं वे अपने आपसे कहते हैं मैं कुछ नहीं खरीदूंगा मैं तो सिर्फ देखने जा रहा हूं परन्तु अगर कोई चीज जम जाई तो उसे खरीदने की उम्मीद में भी अ सुनने के लिए आते हैं कि मैं इस बारे में क्या कहता हूं वे मुझसे पूछते हैं क्या आप हमें बता सकते हैं कि और ज़्यादा पैसा कैसे कमाया जाता है उनकी खर्चे लिए आपतों ने उन्हें और ज़्यादा कमाने के लिए मजबूर कर दिया है पर इतना भी नहीं जानते कि दरसल समझ्चा पैसा कमाने की नहीं पैसा सही तरीके से खर्च करने की है और यही पैसे की तंगी का कारण है यह समझ्चा इसलिए पैदा होती है क्योंकि उन में पैसे की समझ नहीं होती यह समझ्चा इसलिए भी और बयानक हो जाती है क्योंकि बेसंपत्ति और दा मेरा एक दोस्त बार बार करज में फसे लोगों को यही सला देता है अगर आपको लगता है कि आपने अपने आपको किसी कट्डे में फसा लिया है तो गट्डा को दना बंद करा दो मेरे डेडी बच्पन में हमें बताया करते थे कि जापानी तीन ताक्तों को मानते हैं तलवार की ताकत, रतनों की ताकत और दर्पन की ताकत तलवार हत्यारों की ताकत का परतीक थी अमेरिका ने हत्यारों पर खर्बों डोलर खर्च कर दिये और इसी कारण वह है आज विश्व में सबसे ताकत वर्देश है रतन पैसे की ताकत का प्रतीक है इस कावत में कुछ तो सचाई है यह स्वर्णिम नियम याद रखो जिसके पास स्वर्ण है वही नियम बनाता है दरपण आतम ज्यान का प्रतीक है जापानी दंद काता के अनुसार यह आतम ज्यान इन तिनों में से सबसे कीमती वस्तु थी गरीब और मद्यम वर्गिया लोग अक्सर धन की ताकत से नियंत्रित होते हैं वे सुबह सुबह उठकर कड़ी मेनत करने यानि नोकरी करने चले जाते हैं और कुछ से यह तक नहीं प कि वह उन्हें काबू में कर ले पैसे की ताकत उनके विरोध में इस्तिमाल होती है अगर वे धर्पन की ताकत का इस्तिमाल करते तो वे खुछ से यह सवाल पूछते क्या इसमें समझदारी है बहुत बार अपनी अंदरुनी समझदारी पर बरोसा करने के बजाए लोग बी समझे के कारण वही दोराते हैं जो उन्हें सिखाया गया है इस तरह के विचार कि आपका घर आपकी सबसे बड़ी पूंजी है आपका घर आपका सबसे बड़ा निवेस है अगर आप ज़्यादा करज लेते हैं तो आपको सामने बोलने का डर मनोवैक्यनिक कहते हैं कि ज्यादातर लोग सारवजनिक منस पर बोलने से इसलिए घतराते हैं क्योंकि उन्हें यह डर होता है कि उनकी बुराई हो भी लोग बाग उनके हैसी उड़ाएंगे वї अकेले रह जाएंगे सबसे कट जाएंगे और विरादरी से अलग थलग कर दिये जाएंगे सबसे अलग होने का डर या अकेले रह जाने का डर ही वह है सबसे बड़ा कारण है जिस वज़े से जाथतर लोग अपनी समश्या हल करने के लिए नई तरीके नहीं ढूलते इसलिए मेरे पड़ेल के डैड़ी कहा करते थे कि जापानी लोग दरपन की ताकत को सबसे ज़्यादा मेहतों देते थे क्योंकि जब इंसान दरपन में खुद को देखता है तभी उसे सचाई का पता चलता है और ज्यादातर लोग खत्रे मत उठाओ इसलिए कहते हैं क्योंकि वे खुद डरे वे होते हैं यह किसी भी चीज के बारे में कहा जा सकता है जैसे खेल में संबंदों में करियर में या धन में इसी समाज से कड़ जाने के डर के कारण लोग लिक पर चलते हैं और समाज की स्विक्रत मानेताओं या लोग प्रिय प्रवर्तियों के खिलाप नहीं जाते आपका घर एक संपर्ति है बिल कंसोलिडेशन लोन लो और कर्द से बाहर निकल जाओं कड़ी में इनत करो प्रोमोशन का सवाल है एक दिन में वाइस प्रेजिनेट बन जाओंगा पैसे बचाओ जब मेरी तनक्वा बढ़ेगी तो मैं एक बड़ा घर खरीद लूँगा म्यूचुल पंड सुरक्षित है टिकल में एलमो डोल्स अभी स्टोक में नहीं है परन्तु मेरे पास एक डोल रखी है जो दूसरा गराक अब तक लेने नहीं आया है भीड के साथ चलने और पडोशियों के एशो और आम की नकल करने के कारण पैसे की बहुत सी समझें पैद होती है और हमें अपने डर्ग के बजाए अपनी अंदरुनी समझदरी से सोचना चाहिए जब माइक और मैं 16 के हुए तो हमें स्कूल में समझ्चा ही आने लगी थी हम बुरे बच्चे नहीं थे हम केवल अपने आपको भीड से अलग कर रही थे स्कूल के बाद और शनिवा मैनेजर और करमचारियों के साथ चर्चा करते थे माई के डैड़ी ने 13 साल की उमर में स्कूल छोड़ दिया था अवे पडेली के लोगों को रास्ता दिखा रहे थे उन्हें आदेश और निग्देश दे रहे थे उनसे सवाल पूछ रहे थे पडेली की लोग उनकी एक होती थी हमें इसे इस तरह से इसलिए करना पड़ेगा क्योंकि सभी लोग इसे इस तरह करते हैं वे नहीं हो सकता से भी बहुत चिटते थे अगर आप उनसे कोई काम करवाना चाते थे तो आपको बस इतना ही कहना था मुझे लगता है कि आप इसे नहीं कर सकते माईक और मै पैसे की शिक्षा थी और इसी कारण में सफल भी थे वे हमें बार-बार बताया करते थे एक समझदार व्यक्ति अपने से ज्यादा समझदार लोगों को नोकरी पर रख सकता है इसलिए माईक और मुझे समझदार लोगों की बातें सुनने और उनसे सिखने का लाब मिला परन्तु इसके कारण माईक और मैं दोनों ही उन समझिक मानेताओं के साथ नहीं चल पाई जो हमारे सिक्षक हमें बताते थे और इस वज़े से कई समझदार पैदा हो गई जब कोई टीचर कहता था अगर तुम्हें अच्छे नंबर नहीं मिलते हैं तो तुम दुनिया में कुछ नहीं कर सकते तो माईक और मैं अपनी बोहें चड़ा लेते थे जब हमें गिसे पिटे डर्रे पर चलने को कहा जाता था और नियमों का अक्षर से पालन करना सिखाया जाता था तो हमें यह लगता था कि स्कूली सिक्षा दरसल रचनात्मक्ता का गला गोटते थी हैं हम अमेर डेड़ी की यह बात समझने लगे थे कि स्कूलों को इसलिए बनाये गया है ताकि वहां अच्छे करमचारी तयार हो ने की अच्छे मालिक कभी कबार माईक यह में पूछते थे कि हम जो पढ़ रहे हैं उनकी असली जिन्दिए में क्या और क्यों बिता है या यह है कि हमें पैसे के बारे में क्यों नहीं पढ़ाया जाता है दूसरे सवाल का अक्सर हमें यह जबाब मिलता था कि पैसा मैं तो नहीं है और अगर हम अच्छी पढ़ाई दबाव नहीं डाला मुझे इस बात पर हैरानी होती है कि उन्होंने इसा क्यों नहीं किया परंतो हम लोगों में पैसे को लेकर अक्सर वाद विवाद होने लगे थे जब मैं 16 साल का हुआ तो मेरी पैसे की बुनियाद मेरे मम्मी डेड़ी से अच्छी हो चुकी थी मैं अकाउंटेंट्स, कारपोरेट साटार्नी, बैकर्स, रियल इस्टेट ब्रोकर्स, निवेश को इत्यादी की बाते सुनता था मेरे डैडी सिक्षिकों की बातें करते थे एक दिन मेरे डैडी मुझे बता रहे थे कि हमारा गर हमारे लिए सबसे बड़ा निवेस क्यों है इस बात को लेकर हम दोनों में बहस हो गई जब मैंने उन्हें यह बताया कि गर आमारे लिए अच्छा निवेश क्यों नहीं है आगे आने वाले चित्र से यह साप हो जाता है कि अपने अपने गरों को लेकर मेरे अमीर डैडी और मेरे गरीव डैडी के विचारों में कितना अंतर था एक डैडी के इसाब से उनका गर एक संपत्ती थी जबकि दूसरे डैडी के इसाब से यह एक डैड़ तो था मुझे याद है मैंने नीचे वाला चित्र खींच कर अपने डैडी को कैश फलो की दिशा समझाने की कोशिश की थी मैंने उन्हें यह भी बताया था कि घर के साथ साथ उनसे जुड़ी कुछ दिगार खर्च भी बढ़ जाते हैं एक ज़्यादा बड़े घर का मतलब था और ज़्यादा खर्च और इसका मतलब यह था कि कैश फलो खर्च के कालम से उपर गुजरता रहता था आज ही लोग बागमुचे इस बात पर भहस करते हैं कि उनका अगर संपति क्यों नहीं होता मैं जानता हूं कि बहुट से लोगों के लिए खुद का गर उनका सबसे बड़ा सपना होता है और इसलिए में इसे अपना सबसे बड़ा निवेस मानते हैं अपने घर के मालिक होने से ज्यादा अच्छा कुछ भी नहीं है मैं इस लोग प्रियमानियता को देखने का एक और नजरिया सुजाना चाहता हूँ अगर मैं और मेरी पतनी एक ज्यादा बड़ा और आलिशान मकान खरीदने की बात सोचते हैं तो हम जानते हैं कि यह एक संपत्ती नहीं होगी बलकि एक दायत तो होगा क्योंकि इससे हमारी जेव से पैसा निकल जाएगा तो यह रहा मेरा तरक हालनकि ज्यादातर लोग मुझसे सेमत नहीं होगी क्योंकि घर एक भावनात्वक चीज होती है और जब पैसे का सवाल आता है तो भावनाई पैसे की समझ को हरा देती है मुझे व्यक्तिकत अनुवा उसे पता है कि पैसा हर फैसले को भावनातफ़क बना देता है नमबर एक जब घर की बात आती है तो मैं यह बताना चाहता हूँ कि ज़्यातर लोग उस घर की कीमत चुकाने के लिए जिन्दगी भर काम करते हैं जिसके वे कभी पूरी तरह मालिक नहीं होते दूसरे शब्दों में ज़्यातर लोग एक घर खरीदने से कुछ सालों बाद दूसरा घर खरीदते हैं और हर बार अपने पहले मकान के लिए जो खर्ज बे लेते हैं उस पर उनके पास हर बार सिर्फ फिर से तीन साल का नया खर्ज होता है नमबर दू हालांकि लोगों को माटगेज पेमेंट पर ब्याज के लिए टेक्स में छूट मिलती है पर उन दूबे अपने दिगर खर्चों के लिए टेक्स के साथ मिलने वाले डालरों का उप्योग करते हैं अपनी माटगेज को पूरी तरह चुकाने के बाद भी नमबर तिन प्रोपर्टी टेक्स मेरी पतनी के में में डेडी को धक्का लगा जब उनके घर का प्रोपर्टी टेक्स एक अजार डॉलर परती महा तक पहुंच गया यह तब हुआ जब वे रिटायर हो चुके थे और इस बड़ोतरी से उनका रिटायरमेंट के बाद का बजट गड़ बढ़ा गया और उन्हें मजबूरन मकान बदलना पड़ा नमबर चार घर की कीमत हमेशा नहीं बढ़ती मेरे कुछ दोस्त हैं जिन्होंने अपने घर के लिए कर्ज लिया था उन्हें तस लाग डॉलर से भी ज़्यादा का कर्द चुकाना है पर आज उस घर की कीमत साथ लाग डालर से ज़्यादा नहीं है नमबर पांस सबसे बड़े नुकसान अवसर गमाने की बज़ेसे होते हैं अगर आपका सारा पैसा मकान में फसा रहता है तो आपको ज़्यादा कड़ी मेहनत करनी पड़ती है ताकि आपका खर्द चलता रहे है इस दोरान आपके संपत्ती वाले कॉलम में कोई बड़ोतरी नहीं होती है अगर एक युवा पतिपत ने शुरुआत में यह बना पैसा संपत्ती वाले कॉलम में लगाएं तो उनके आगे के साल आराम से गुजरेंगे खास कर उस समय जब वे अपने बच्चों को कॉलेज में बेजेंगे इस दोरान उनकी संपत्ती भी बढ़ जाएगी और उनके खर्चें भी आराम से निकलते लगेंगे अक्सर ऐसा होता है कि आपका घर आपके बढ़ते हुए खर्च के बुगदान के लिए होम एक्विटी लोन का सालन बन जाता है संक्षेप में अपना घर खरीदना का फैसला बहुत खर्चिला पड़ता है इसके बज़ाई बेहतर यह होगा कि जल्दी ही इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियों बना लिया जाए किसी आदमी पर इसका आसर कम से कम तीन तरह से पड़ता है नमबर एक समय की बरवादी क्योंकि इस दोरान दूसरी संपतियों का मुल्य बढ़ गया होता है नमबर दो अतिरिक पूंजी की बरवादी जिसे दुबारा निवेस किया जा सकता था जबकि घर खरीदने के बाद आपको घर से सीधे जुड़े बहुत से खर्चेक उठाने पड़ते हैं नमबर तीन शिक्षा की बरवादी अकसर एसा होता है कि लोग यह मानते हैं कि उनकी संपतिवली कोलम में उनका घर बचतो रिटाइर्मेंट प्लान आते हैं चुकि उनके पास निवेश करने के लिए पैसा नहीं होता इसलिए वे बिल्कुल भी निवेश नहीं करते हैं इस कारण उने निवेश कानुबह कभी नहीं मिल पाता ज्यादातर लोग कभी एक समझदार निवेशक नहीं बन पाते और सबसे बड़ी अनिवेस सामान्य तोर पर सबसे पहले समझदार निवेसकों को बेचे जाते हैं जो बाद में उन्हें सुरक्षित खेलने वाले लोगों को बेचते हैं मेरे पड़े लिके डैड़ी का फाइनेंसियल स्टेटमेंट चुहा दोड में फसे बेक्ती का सबसे अच्छा उधारन है उनके खर्च हमेशा उनकी आमदनी से ज़्यादा होते थे इसलिए उन्हें संपत्ती में निवेस करने का मौका ही नहीं मिलता था इसका नतीजा यह होता था कि उनके दाइतों जैसे मार्केज और क्रेडिट कार्ड की करज उनकी संपत्ती से कहीं ज़्यादा होते यह चित्र एक अजार सब्दों की तरह एक कहानी बताता है पड़े लिके डैड़ी का फाइनेंसियल स्टेटमेंट दूसरी तरफ मेरे अमीर डैड़ी का फाइनेंसियल स्टेटमेंट यह दिखाता है कि वे जी जान लगाकर निवेस कर रही थे और उन्होंने अपने दाइतों को कम से कम रखा था अमीर डैड़ी का फाइनसियल स्टेटमेंट मेरे अमीर टेडी के financial statement से यह है भी पता चलता है कि अमीर लोग और ज़्यादा अमीर क्यों बनते हैं संपत्ति वाले कोलम से इतने ज़्यादा आमदनी होती है कि खर्च आराम से चल जाता है और कुछ पैसा बच भी जाता है इस बचे हुए पैसे को एक बार फिर से संपत्ति वाले कालम में दुबारा निवेश कर दिया जाता है संपत्ति वाला कलम बढ़ता जाता है। और इससे होने वाली आमदनी भी बढ़ती रहती है नतिज़ा यह होता है, अमीर लोग और ज़दा अमीर होते चले जाते हैं यह रहा Financial Statement मद्यवर्ग के लोग हमेशा पैसे की तंगी से जूशते रहते हैं उनकी मूल आमद्नी तंखवा से होती है और जैसे जैसे उनकी तनक्वा बढ़ती है उनके टेक्स भी बढ़ते जाते हैं इसके साथ ही आमदनी बढ़ने पर उनके खर्च भी बढ़ जाते हैं इसलिए इसे चुहा दोड कहा जाता है ये लोग मानते हैं कि उनका घर उनकी मूल संपत्ती है और इसलिए वे आमदनी दिलाने वाली संपत्ती में निवेश नहीं करते हैं मद्यांवर्ग को पैसे की तंगी क्यों होती है यह रहा financial statement आज की कर्जदार सोसाइटी दो बाते मानती है पहली यह है कि खुद का घर एक निवेश होता है और दूसरी यह है कि तंखवा बढ़ने पर खर्च भी बढ़ना चाहिए या एक ज़्यादा बढ़ा गर खरीद लेना चाहिए बढ़ते वे खर्च के कारण परिवार ज़्यादा कर्ज में फस जाते हैं और उन्हें पैसे की और ज़्यादा तंगी का सामना करना पड़ता है हालांकि वे अपनी नोक्रियों में लगातार तरक्की कर रही है और उनकी तंखवा लगातार बढ़ती जा रही है इसे हाई रिस्क लिविंग या बहुत जोखिम बरी जीवन सेलिक कहा जाता है सुरक्षित है अचानक कंपनी पेंशन प्लान की जगह पर 41 के प्लान आ गए है सोसल सिक्रेटे निश्चित रूप से संकट में है और इसे रेटायर्मेंट का सारा नहीं बनाया जा सकता मद्यों मर्ग में गवराहट का माहूल पैदा हो गया है आज एक अच्छी बात यह है कि ज़्यादातर लोग ये बातें समझते हैं और इसलिए उन्होंने म्यूचल फंड खरीदा शुरू कर दिया है निवेस में हुई बड़ोतरी के कारण ही हमने स्टोक मार्केट में इतनी तेजी देखी है आज मत्य उमर की बढ़ती होई मांग को पूरा करने के लिए नए नए म्यूचल फंड बनते जा रहे हैं म्यूचल फंड इसलिए लोग प्रिय हुए क्योंकि वे सुरक्षा के परतीख है होसत म्यूचल फंड खरीदने वाले आदमी नोकरी में टेक्स और मार्केट चुकाने में अपने बच्चों की सिक्षा की फीज के लिए पैसे बचाने में और अपने क्रेडिट काड का इसाप साप करने में बहुत ज़्यादा व्यस्त है उनके पास इतना समय नहीं है कि वे निवेश करने की कलाश सीख सकें इसलिए वे म्यूचल फंड के मेरेजर की कावलियत पर भरोसा करते हैं चुकि म्यूचल फंड कई तरह के निवेश करता है इसलिए उन्हें ऐसा लगता है कि उनका पैसा जाड़ा सुरक्षित है क्योंकि यह टुकडों में बंड गया है यह डाइवर्सिफाइड हो गया है पड़ेल के मद्यमवर्ग का यह समूच म्यूचल फंड ब्रोकर्स और फैनेंशियल प्लानर के डाइवर्सिफाइड सिदान को सही मानता है सुरक्षित रहो जोखिं से बचो असली तराजदी यह है कि पैसे की समझने होने के कारण उसत मद्यमवर्गे लोग खत्रों का सामना करते हैं उनके सुरक्षित खेलने का असल कारणी यह होता है कि उनके पास पैसे की तंगी होती है उनकी बैलेंस सीट में बैलेंस नहीं होता उनका संपत्ति वाला कॉलम तो खली ही रहता है जहां से आमदनी आती है जबकि उनके दाइतों वाला कॉलम पूरा भरा रहता है सामन्य तोर पर उनकी आमदनी का इकलोता साधन उनका वेतन होता है उनका जीवन वे अपन पूरी तरह से उनके बोस पर निर्वर करता है और जब सचमुद जिन्दगी में एक बार आने वाला मुका आता है तो ये लोग उस मुके का फाइदा नहीं उठा पाते क्योंकि वे इतनी कड़ी मेनत करते हैं इसलिए वे सुरक्षित खेल खेलते हैं सबसे ज़्यादा टेक्स चुकाते हैं और कर्ज के बोच से दवे रहते हैं जैसा मैंने इस खंड में शुरू में कहा था सबसे मेहत्वपोन नियम यह है कि संपत्ती और दाइतों के बीच के अंतर को पैचाना जाए एक बार आप इसमें फर्क समझ लें इसके बाद आप आमदने देने वाली संपत्ती खरिदने की लगातार कोशिस करते रहें यह हैं अमीर बनने की रहा पर चलने का सबसे लोग परिया और बढ़िया तरीका है इसे करते रहें और आपका संपत्ती वाला कोलम बढ़ाते रहें अपने दाइत्त और खर्च को कम करने की कोशिस भी करते रहें इससे पैसा आपके संपत्ति वाले कोलम में आता रहेगा जल्द ही आपकी संपत्ति वाला कोलम इतना ज्यादा मजबूत हो जाएगा कि आप और ज्यादा जोखिम वाले निवेश कर सकेंगे एशे निवेश जिन में صोंप इजड़ी से अनंत तक फायदा हो सकता है एसे निवेश जिन में पांच अजार डोलर की रिकम जल्दी ही 10,00,00 डोलर या इससे ज्यादा हो जाती है एसे निवेश जिने मध्यम वर्ग बहुत जोखिमबरा मांता है निवेश जोखिम नहीं है य अगर आप वही करते हैं जो सभी लोग करते हैं तो आपको यह चित्र मिलेगा एक करमचारी होने के नाति जो घर का मालिक भी है आपकी नोकरी का पैटर्न सामनेत है यह होता है नमबर एक आप किसी के लिए काम करते हैं तनकवा पर काम करने वाले ज्यादातर लोग मालिक को य उसके retirement में मदद मिलती है नमबर दो आप सरकार के लिए काम करते हैं आप इसे देख पाएंगे इसके पहले कि सरकार आपकी तनखुआ में से अपना हिसा ले लेती है ज्यादा कड़ी मेहनत करके आप सरकार को देने वाले टेक्स में बढ़ोतरी करते हैं ज्यादातर लोग जनवरी से मई तक सिर्फ सरकार के लिए काम करते हैं नमबर तीन आप बैंक के लिए काम करते हैं टेक्स चुकाने के बाद आपका सबसे बड़ा खर्च आम तोर पर आपका mortgage credit card का कर्द चुकाना होता है अगर आप सिर्फ ज्यादा करी मेहनत से काम करते जाएं तो समझ चाहिए यह है कि तीनों ही मामलों में आपकी ज्यादा मेहनत से किसी और को ज्यादा फाइदा होता है आपको यह सीखना चाहिए कि आपकी ज्यादा मेहनत से किस तरह आपको और आपके परिवार को सीधा फाइदा मिल सकता है अगर आप यह फैसला कर भी लें कि आप अपने काम से काम रखेंगे तो फिर आपको यह नहीं पता दोता कि आपके लक्षों को किस तरह से निर्दारित किया जाई ज़्यादातर लोग अपने प्रोफेशन को बनाई रखना चाते हैं और अपने तन्खवा के सारे ही संपत्ति बनाना चाते हैं जब उनकी संपत्ति बढ़ती है तो वे किस तरह अपने सफलता कांकलन करते हैं कब कोई विक्ति यह महसूस करता है कि वह अमीर है, कि उसके पास दोलत है, संपत्यों और दाइतों की मेरी अपनी परिवासाओं की ही तरहे, दोलत के बारे में भी मेरी अपनी परिवासा है दरसल मैंने इसे बक्मिन्स्टर फुलर नामक व्यक्ति से सिखा है कुछ लोग उसे नीम हकिम कहते हैं और कई लोग उसे एक जीता जागता जीनियस कहते हैं सालों पहले सभी वास्तों इसलिए हैरान हो गए थे क्योंकि 1961 में उसने जीयोडेसिक डॉम के पेटेंट के लिए आवेदन किया था और उस आवेदन में फुलर ने दोलत के बारे में भी कुछ कहा था पहले तो उसका ठेक ठेक मतलब समझ में नहीं आया था परंतु उसे कई बार पढ़ने के बाद इसका मतलब समझ में आने लगा दोलत किसी आदमी की वहय योग्यता है जिसके सारे वह आगे आने वाले दिनों में जिन्दा रह सकता है यानि अगर मैं आज काम करना बंद कर दूँ तो मैं कितने दिनों तक जिन्दा रह सकता हूँ यह नेट वर्थ की तरह नहीं है जो आपकी संपत्य और दाइतों के बीच का अंतर है हर व्यक्ति को लगता है कि उसके पास जो सामान है वह बहुत किमती है परन्तों इस परिवासा से सचमुच सही आंकलन नहीं किया जा सकता मैं अब आंकलन कर सकता हूँ और सचमुच जानता हूँ कि आप्थी ग्रूप से आजाद होने के लिए मेरे लक्षय के संदर्म में मैंने कितनी तरक्की कर ली है अलंकि नेट वर्थ में एसी चीज़ें भी आ जाती है जिन से पैसा नहीं आता जैसे वहे वस्तू जो आपके गेरेज में खड़ी है दोलत का सिधा सा इसाव यह है कि आपका पैसा कितना पैसा बना रहा है और इसलिए आप आर्थी ग्रूप से कितने दिनों तक जिन्दा रह सकते हैं दोलत दरसल संपत्य के कौलम के कैश फलो का दाइतो वाले कौलम के साथ तुलिना एक उधारनले यह कहें कि मेरे पास हर मैने में संपत्य वाले कौलम से 1000 डालर का कैश फलो है और मेरा खर्च हर मैने 2000 डालर है मेरे पास कितनी दोलत है अब हम बक्मिन्स्टर फूलर की परिवासा की तरब चलें उसकी परिवासा के इसाब से मैं कितने दिनों तक जिंदा रहे सकता हूं अगर हम एक मैने में 30 दिन माल ले तो इस परिवासा के इसाब से मैं 15 दिन तक जिंदा रहे सकता हूं जब मैं अपनी संपत्ती से हर मेने 2000 डालर का कैस्पलो वासिल करने लग जाओंगा तो मैं दोलतमन हो जाओंगा हालांकि मैं अमीर नहीं हूं परंतु मैं दोलतमन जरूर हूं हर मेने मेरी संपत्ती से मुझे जो आमदनी मिलती है वह है मेरे मेने बर के खर्च के लिए काफी होती है अगर मैं अपने खर्च को बढ़ाना चाहता हूं तो मुझे इसके पहले अपने संपत्ती से आने वाले कैस्पलो को बढ़ाना होगा यहे ध्यान रखें कि इस बिंदू पर मैं अपनी तनक्वा पर बिल्कुल भी निर्वन नहीं हूँ मैंने संपत्ति वाले कालम को परने में जी तोड़ कोशिस की थी और मैं इसमें सफल भी हुआ था जिसके कारण आज मैं आर्थिक रूप से आजाद हो गया हूँ अगर मैं आज अपने नोगरी छोड़ भी दूँ तो भी मेरी संपत्तियों से इतना कैश्पलो आता रहेगा कि मेरा खर्चा साने से चलता रहेगा मेरा अगला लक्षय यह होगा कि मेरी संपत्तियों से आने वाले अतिरित कैश्पलो गो फिर से संपत्य वाले कालम में निवेस कर दिया जाएगा मेरी संपत्य वाले कालम में जितना ज़्यादा पैसा जाता है मेरा संपत्य वाला कालम उतना ही बढ़ता रहता है मेरा संपत्य वाला कालम जितना ज़्यादा बढ़ता है वहां से उतना ही ज़्यादा कैस्फलो आता है और जब तक मैं अपने खर्च को आने वाले कैस्फलों से कम रखता हूँ तब तक मैं और ज़्यादा मिर बनता रहूँगा और ध्यान देने वाली बात यह है कि मेरी आमदनी शारिरिक मेनद से नहीं बलकि दूसरे जर्यों से आ रही है जब तक पुनर निवेश की यह परक्रिया चलती रहती है मैं अमीर बनने की रहा पर तेजी से चलता रहूँगा अमीर की असली परिवासा देखने वाले की निगा में होती है आप कभी अत्यदीक अमीर नहीं हो सकते इस आसान सबक को याद रखें अमीर संपत्ती खरीदते हैं गरीव केवल खर्च करते हैं मद्यमवर्ग दाईतों खरीदता है परंतु यह सोचता है कि वह संपत्ती खरीद रहा है तो किस तरह मैंने अपने काम से काम रखा इस सवाल का जवाब क्या है मैक टोनाल्स के मालिक की बाते सुने धन्यवाद आईए चलते हैं अध्याई च्यार की तरफ जो है अपने काम से काम रखो आपका दिन शुभ हूँ रिच डैड पूर डैड अध्याई च्यार अपने काम से काम रखो उनिस सो चुएत्र में मैक टोनाल्स के मालिक रेक रोक से अग्रेक किया गया कि वे आस्टिन में टेकसासी उनिवेस्टी में एम्बिय की कक्षिया में व्याख्यान दे मेरा एक करीबी दोस्त कीथ कनिंगम वहाँ एम्बिय कर रहा था बहुत अच्छी और प्रेणा डाइक चर्चा के बाद कक्षिया खत्म हो गई और विद्यार्थियों ने रे से पूछा कि क्या वे बियर के लिए उनकी फेवरेट बार में चलेंगे रे तयार हो गई जब सब लोगों के हाथ में बियर आ गई तब रे ने पूछा मेरा असली बिजनेस क्या है हर कोई हंस पड़ा ज़्यादातर एम्बिय विद्यार्थियों को येसा लगा जैसे रे मजाक कर रहे थे किसे ने जबाब नहीं दिया इसलिए रे ने दुबारा ये ही सवाल पूछा आप लोगों की नजर में मेरा बिजनेस क्या है विद्यार्थि दुबारा हंस दिये और आखिर कर एक बहदूर विद्यार्थियों ने जोर से कहा रे दुनिया में ये सा कौन है जो ये है नहीं जानता कि आप हैंबर्ग बिजनस में है रे हंस दिये मुझे मालूम था कि आप लोग यही कहेंगे वे एक पल के लिए रुके और इसके बाद उन्होंने कहा लेडिज एंड जेंटलमेंट मैं हैंबर्ग बिजनस में नहीं हूँ मेरा आशली बिजनस है रियल इस्टेट कीथ ने कहा कि रे ने अपने नजरियों को समझाने के लिए काफी समय लिया अपने बिजनस प्लान में रे जानते थे कि बिजनस का मूल लक्षे हेंबर्ग फरंचाइजी वेचना था परंतु वे कभी भी हर फरंचाइजी की लोकेशन को नहीं भूले वे जानते थे कि रियल इस्टेट और इसकी लोकेशन हर फरंचाइजी की सबलता में सबसे मेत्वपून तक तो है मुलते वह है आदमी जो फरंचाइजी खरीद रहा था और रेक राक के संग्टन की फ्रंचाईजी चेन का सदश्य बनता था वह भी उस जमीन के लिए पैसे दे रहा था और उसे खरीद रहा था आज मैकडोनाल्ड दुनिया में रियल एस्टेट का सबसे बड़ा केला मालिक है जिस के पास कैथोलिक चर्च से भी बड़ा ज्यादा रियल एस्टेट है आज म कीद के बाश कार दूने का विजनस है परन्तो उसका असली विजनस है कार दोने के घरेज के नीचे का रियल एस्टेट फिचल एधियाई के अंद में हमने यह बताया था कि ज्यादातार लोग दूसरों के लिए काम करते हैं बस अपने लिए काम नहीं करते वे पहले तो कंपनी के मालिकों के लिए काम करते हैं फिर टेक्स के कारण सरकार के लिए काम करते हैं और आखिर कार्ड बैंक के लिए काम करते हैं जो उनके मार्क गेज का मालिक होता है जब हम छोटे थे तो हमारे आसपास मैक डॉनल्ड का कोई फरंचाइज ये आउटलेट नहीं था परन्तु मेरे अमीरी डेड़ी ने माईक और मुझे वही सबग सिखा दिया जो टेक्सास यूनिवेस्टि में रेक राक ने सिखाया था यह अमीरों का रहष्य नमबर तीन है रहष्य है अपने काम से काम रखो लोगों के जिंदगी में पैसे की तंगी इसलिए आती है क्योंकि वे अपनी सारी जिंदगी दूसरों के लिए काम करते रहते हैं और बैलेंस सीट का चितर दिया गया है जो रेक राक की सला का सबसे अच्छा उधारन है हमारी वरतमान शिक्षा पद्धती आज के यूवाओं में अकादमी कुशलताइं विक्षित करूने अच्छी नोकरियां दिलाने के लिए तैयार करती है उनकी जिन्दगी उनकी तनक्वाओं के चारों तरफ गूमती है या जैसा पहले बताया जा चुका है उनकी आदमद्धनी वाले कालम के चारों तरफ और जारा अकादमी कुशलताओं को विक्षित करने के बाद वे अपनी व्यवसाइक योगेताओं को बढ़ाने के लिए और उनसे शिक्षा हासिल करते हैं वे इंजिनियर, वे ग्यानिक, रसोई, पुलिस अबसर, कलाकार लेखकिद्याती बनने के लिए पढ़ाई करते हैं उनकी व्यवसाइक योगेताओं उन्हें काम करने और पैसा कमाने का मुक्ता देती हैं परन्तु ध्यान रहे, वे पैसे के लिए काम करते हैं आपके प्रोवेशन और आपके बिजनस में बहुत बढ़ा अंतर है मैं एक सर लोगों से पूस्ता हूँ आपका बिजनस क्या है और वे कहते हैं मैं एक बैंकर हूँ फिर मैं उनसे पूस्ता हूँ कि क्या वे बैंकर मलिक हैं और समाने ता उनका जवाब होता है नहीं, मैं वहाँ काम करता हूँ इस तरह उन्होंने अपने प्रोफेशन और अपने बिजनस को एक ही समझ लिया है, उनका प्रोफेशन एक बैंकर का हो सकता है, परन्तु उनका अपना बिजनस कुछ भी नहीं है, रेक राक अपने प्रोफेशन और अपने बिजनस के बीच की अंतर को बहुत अच्छी तरह जानते थे उनका प्रोफेशन हमेशा वही था वे एक सेल्जमेन थे एक समय वे मिल्क शेक के लिए मिक्सर बेशते थे और कुछ ही समय बाद वे हैंबर्ग फरंचाईजी बेशने लगे आलांकि उनका प्रोफेशन हैंबर्ग फरंचाईजी बेशना था परंतो उनका बिजनस आई दिलाने वाले रियल एस्टेट को इकठा करना था स्कूल के साथ एक समस्या यह है कि आप जो विशे पढ़ते हैं आप वही बन जाते हैं उधारण के लिए अगर आप कुकिंग का अध्यान करते हैं तो आप शेप बन जाते हैं अगर आप कानून का अध्यान करते हैं तो आप वकील बन जाते हैं और अगर आप आटो मेकेनिक का द्यान करते हैं, तो आप मेकेनिक बन जाते हैं, जो पढ़ा जाई, वही बन जाने में गलती यहां होती है, कि लोग अपने काम से काम रखना भूल जाते हैं, वे अपना सारा जीवन, दूसरों के काम पर ध्यान देने में लगा देते हैं, और इस तरह उन्हें अमीर बनाते हैं। आर्थी ग्रूप से सुरुक्षित बनने के लिए किसी आदमी को अपने काम से काम रखने की ज़रूरत है। आपका बिजनस आपकी संपत्ती वाले कालम के चारों तरब गुंता है जो आपकी आमदनी वाले कालम के प्रिपरीत होता है। जैसा पहले बताया जा चुका है। नमबर एक नियम यह जानना है कि संपत्ती और दाइतों के बीच अंतर होता है। और इसलिए हमें संपत्ती ही खरीदना चाहिए। अमीर लोग अपने समपत्ति वाले कालम पर ध्यान देते हैं जबकि बाकी सभी लोग अपने इंकम स्टेटमेंट पर ध्यान देते हैं इसलिए हमें यह बहुत सुनने में आता है मुझे ज़्यादा तनक्वा की जरूरत है कास कि मुझे प्रमेशन मिल जाए मैं एक बार फिर स्कूल जाकर कुछ और प्रसिक्षन लेने वाला हूँ ताकि मैं बेहतर नोकरी पास हूँ मैं और टाइम करने वाला हूँ शाहिद अगर आप रेक राक की बात समझ लेते हैं तो ऐसा करके आप अपने काम से काम नहीं रख रहे हैं यह सभी विचाहत अपना पूरा ध्यान आमदनी वाले कालम पर केंद्रित की हुए है और अगर अतिरीक धनकाव क्योग आमदनी बढ़ाने वाली संपतियों को खरीबने में किया जाता है तभी वह आदमी आर्थी गरूप से सुरक्षित हो सकता है गरीब और मद्यमर्ग के ज्यादातर लोग पुरातन पंती होते हैं यानि मैं जोखिम नहीं उठा सकता यानि कि उनका आर्थी कादार नहीं होता वे अपनी नोकरियों से चिपके रहते हैं वे खेल क पाकार छोटा होने लगा तो लाकों करोडों लोगों को पता चला कि जिसे वे अपनी सबसे बड़ी संपत्ती मानते थे यानि कि उनका घर वह उन्हें जिन्दा मार रहा है उनकी घर नमक संपत्ती हर माँ उनकी जेव से पैसे निकलवा रही है उनकी कार उनकी दूसरी संप उन्हें जिन्ना मार रही थी गैरेज में रखे एक जार डालर में खरीदे गई उनकी गुल्फ कलब अब एक जार डालर के नहीं रह गई थी नोकरी की चुरक्षा ने होने के कारण अब उनके पास जीवन या पन का कोई यादार नहीं बचा था उनके विचार में जो संपतियां थी पैसे के संकट के समय में वे उनकी कुछ भी मदद नहीं कर सकती थी मैं यहे मान कर चल रहा हूँ कि हम में से ज़्यादातर ने मकान खरीदने या कार खरीदने के लिए बैंकर से लोन के लिए आविदन फार्म बरा है नेट वर्थ कंड पर नज़र डालना हमेशा रोचक रहता है यह है रोचक इसलिए होता है क्योंकि इससे हम जान पाते हैं कि बैंकर और अकाउंटिंग में बैंकिंग और अकाउंटिंग में किन चीजों को संपतिया माना जाता है एक दिन कर्ज लेने के लिए मेरी माली आलत बहुत अच्छी नहीं लग रही थी इसलिए मैंने अपने नईव गोल्प कलब मेरे आर्ट कलेक्शन पुस्तगें स्टीरियो, टेलिवजन अर्मानी सूट्स कलाई गडियां, जूते और दिगर चीजों को संपत्ति वाले कालम में दिखा दिया मेरे लोन के आवे दिन को एस्चुकार कर दिया गया क्योंकि मेरा बहुत जादा निवेस रियल इस्टेट में था लोन कमेटी को यह पसंद नहीं आया कि मैं अपार्टमेंट हाउसे से इतने ज़्यादा पैसे कमा रहा था वे यह जानना चाते थे मेरे पास एक सामान या नोगरी क्यों नहीं है जिसमें बेतन मिलता हूँ उन्होंने मेरे आदमाने सूट्स गोल्ट कलब या आर्ट कलेक्शन के बारे में कोई सवाल नहीं की जिन्दगी कई बार कठिन हो जाती है जब आप स्टंडर्ड परफाइल में फिट नहीं होते है मैं हर बार चौप जाता हूँ जब मैं किसी को यह कहते वे सुनता हूँ कि उनकी नेट वर्थ दस लाग डालर है या एक लाग डालर है या एसा ही कोई और अंकड़ा नेट वर्थ के सटीक नहीं होने का एक खास कारण यह है कि जिस पल आप अपने संपतियों को बेचना शुरू करते हैं आपकी प्राप्तियों कर टेक्स चुकाना पड़ता है इतने सारे लोग अपने आपको पैसे के गहरे संकड़ में डाल लेते हैं जब उनकी आमदनी कम हो जाती है पैसा जुटाने के लिए वे अपनी संपतिया बेचते हैं पहले तो उनकी व्यक्तिकत संपतिया शामाने ते उस मुल्या से बहुत कम में बिखती है जो उनकी बैलेंस सीट में दिखाया गया है या अगर संपतियों को बेजने से कोई फाइदा होता है तो उस पर टेक्स लगा दिया जाता है तो एक बार फिर सरकार फाइदे में से अपना हिस्सा ले लेती है और इस तरह कर्द से उबरने के लिए जुटाई जाने वाली रकम को कम कर देती है अपने काम से काम रखना शुरू कर दे दिन में नोकरी को करते रहें परंतु अपने संपतियों को खरीदना भी चालू कर दे एसे दाइतों या वेक्तिकर चीजों से बचें जिनकी कीमत एक बार घर लाने पर कम हो जाई आप जिस क्षण एक नई कार को शुरूम से बाहर निकाल कर ले आते हैं उसकी कीमत 25 फिजदी कम हो जाती है यह सची संपति नहीं है हालांकि आपके बेंकर भी इसे संपति मानते है मेरा 400 डालर का नया टाइटेनियम ड्राइवर खरीदे के कुछी मिन्टों बाद 1500 डालर मुल्यका हो गया था वेसकों के लिए यही सही है कि वे अपने खर्च कम कर ले अपने डाइतों को गटा ले और मेनत से ठोज संपतियों का आधार बना ले उन युवा लोगों को जिनोंने अभी घर नहीं छोड़ा है यह ऐसी खाया जाना चाहिए कि संपतियों और दाइतों के बीच क्या फार्क होता है घर चोड़ने से पहले युने संपतियों वाले कालम को बनाने की प्रेणा दी जानी चाहिए इसके पहले की वे घर चोड़े शादी करें घर खरीदें बच्चे पैदा करें खतरना कार्थिक स्थिति में फसें नोकरी को कसकर पकड़े रहें और हर चीज को उधार खरीदें मैं बहुत सारे युवा दम पतियों को देखता हूँ जो शादी कर लेते हैं और अपने आपको एक ऐसे जाल में फसा लेते हैं जिससे वे अपने नोकरी के बहुत सालों तक कर्द से बाहर नहीं निकल पाते हैं जब आखरी बच्चा घर चोड़ कर चला जाता है तब ज्यादा तर लोगों को यह है एसास होता है कि उन्होंने रिटायर्मेंट की परियाप तैयारी नहीं की है और वे थोड़ा पैसा अलग रखना शुरू कर देते हैं फिर उनके अबने ममी डैडी बीमार हो जाते हैं और उन पर नई जिम्मेदारिया आ जाती है मैं तो आपको या आपके बच्चों को किस तरह की संपतीयों के संग्रहन की प्रियना दे रहा हूँ मेरी दुनिया में असली संपतिया कई तरह की होती है नमबर एक ऐसी बिजनस जिसमें मेरे होने की जरूरत नहीं हो मैं उनका मालिक जरूर हूँ परंतु उन्हें दूसरे लोग चलाते हैं अगर मुझे वहाँ काम करना पड़े तो यह बिजनस नहीं होगा यह मेरी नोपरी होगी नमबर दो स्टोक नमबर तीन बांड नमबर चार म्यूचल फंड नमबर पांस आमदनी देने वाला रियल एस्टेट नमबर छे नोट्स आई ओ यू नमबर साथ बुद्धिक संपता जैसे संगीत पड़कता पे टेंटी दियाती से मिलने वाली रोयलिटी नमबर आठ और एसी हर चीज़ जो कीमती है जो आमदनी देती है और जिसका मुल्य बढ़ जाता है और जिसका बाजात तैयार है जब मैं छोटा था तब मेरे पड़ेलिके डैडी ने मुझे एक सुरक्षित नोपरी डूनने की सला दी दूसरी तरफ मेरे अमीर डैडी ने मुझे इसी संपतियों को इकठा करने की सला दी जिने मैं पसंद करता था अगर तुम उन्हें पसंद नहीं करते होगी तो तुमें इसका ध्यान नहीं रख पाओगे मैं रियल इस्टेट इसलिए इकठा करता हूँ क्योंकि मुझे इमारतों और जमीन से प्यार है मैं उनके लिए शोपिंग करना भी पसंद करता हूँ मैं सारा दिन उन्हें निहार सकता हूँ जब समश्य होती है तो वे उतनी बुरी नहीं होती कि उनके कारण रियल इस्टे कंपनियों के स्टोक से इसका कारण यह है कि मैं इंटर्प्रियोंनर हूँ नए की कोई कॉर्परेट विर्ती अपने शुरुवाती सालों में मैं बड़े संग्ठनों में काम कर चुका हूँ जैसे कैलिफोर्निया के स्टंडर्ड में यूस मारीन कार्प्स और जेराक्स कार् मेरे पास कई सुकह दिया दे हैं परन्तु बीतर से मैं कंपनी में काम करने वाला आउत भी नहीं हूँ मुझे कंपनी चालू करना अच्छा लगता है परन्तु उन्हें चलाना मुझे उतना अच्छा नहीं लगता इसलिए मैं जो शेयर खरीदता हूँ वहे भी शामानेते चोटी कंपनियों के होते हैं और कई वारतों मैं कंपनी चालू करता हूँ और उसे सारुजनिक बना देता हूँ नए स्टोक के सेयर में कीमत चमक सकती है और मुझे यह खेल पसंद है कई लोग कम पुझी वाली कंपनियों से टरते हैं और उन्हें खतरना कहते हैं और वे ख अपननेंटी यह उती है कि एक साल में अपने शेर बेज दिए जाएं दूसरी तरब में धिस्तिती ृयल स्टेट की रन निति होती छोटी प्रोपर्टी से शुरू करने की होती है और स्टेज इसकर उत्वात रह वाइएट साथ साल से कम से मैं अपने पास रखता हूँ, वरसों तक जब मैं मैं Practice प्रक्राप्स और जिरेक्स में ठाभ या तब भी मैंने वही किया जो मेरे अमीर की खरीद प्रोट भी करता था अमेरे डड़ी ने हमेशा पैसे की समझ के मैतर पर जोड दिया जितनी अच्छी तरह मैं काउंटिंग और कैश मेनेजमेंट को समझ सकता था उतनी ही अच्छी तरह मैं निवेसों का विशलेशन कर सकता था और आखिर कार खुद की कंपनी शुर कंपनी चलाने में कितना जंजट होता है और मैं नहीं चाहता कि आप उस जंजट में फसें कई बार यह समय आता है जब लोगों को रोजगार नहीं मिलता और उनके लिए कंपनी चालू करना एक समाधान होता है पर अवसर बहुत कम है दस में से नो कंपनिया पांच सालों मे दूब जाती है पहले 5 सालों में जो कंपनिया बची रहती है उन में से विदस में से 9 कंपनिया बाल में बंद हो जाती है तो अगर आपकी पहले से अपनी कंपनी शुरू करने की इच्छा हो तब ही मैं इसकी सला दूँगा अन्यता अपने दिन की नोकरी करते रहें और जब मैं कहता हूँ कि अपने काम से काम रखें तो मेरा में यह मतलब है कि आप अपनी संपत्य वाले काम को जादा मजबूत बनाते रहें एक बार इसमें एक डालर जाए तो वह यह कभी बाहर नहीं निकल पाई इसे इस तरह सोचें कि जब एक डालब आपकी संपत्ती वाले कालम में जाता है तो वह आपका करमचारी बन जाता है पैसे के बारे में सबसी अच्छी चीज यह है कि यह हर दिन 24 गंटे काम करता है और इसा पीडियों तक कर सकता है अपनी दिन की नोकरी को चालू रखें एक अच्छे मेहनती करमचारी की तरह काम करें परन्तो अपनी संपत्ती वाले कालम को बढ़ाते रहें जब आपका कैश्फलो बढ़ता है तब आप कुछ विलासिता की चीज़ें खरीच सकते हैं इस बारे में एक मेहत्वण तक्या यह है यह अमीर लोग विलासिता की चीज़ें सबसे बाद में खरीचते हैं जबकि गरीब और मद्यांगर गिये लोग विलासिता की चीज़ें सबसे पहले खरीचते हैं गरीब और मद्यांगर गिये लोग अकसर बड़े घर, हीरे, फर, जोलरी जैसी विलासिता की चीज़ें इसलिए खरीद लेते हैं ताकि वे अमीर दिख सकें वे अमीर दिखते हैं परंत वसल में वे उद्हार के दलदल में गहरे दंस्ते से ले जाते हैं वे लोग जिनके पास पीडियों से पैसा है जो लंबे समय से अमीर हैं वे अपने संपत्ति वाले कालम को सबसे पहले बनाते हैं, फिर संपत्ति वाले कालम से होने वाले आमदनी उनके लिए विलासिता की चीजें खरीड लेती हैं, गरीब और मद्य उमर्गे लोग अपनी खून पसेने की कमाई और बच्चों की विरासत की कीमत पर विलासिता की चीज़े खरीदते हैं सच्ची विलासिता असली संपत्ति में निवेश करने और उसे विक्षित करने का प्रोच साहन है उधारन के लिए जब मेरी पतनी और मेरे पास हमारे अपार्टमेंट हाउसे से अतिरिक पैसा आने लगा तो वह बजार गई और अपने लिए मर्सिडेज खरीद लाई इसमें जरा सी भी मेहनत या जोखिम्द नहीं था क्योंकि अपार्टमेंट हाउस के कारण उसने कार खरीदी थी परन्तु उसे इसके लिए चार सालों तक इंतिजार करना पड़ा था जब रियल एस्टेट पोटपोलियो बढ़ रहा था और आखिर गार उसने इतना अतिरिक पैसा दे दिया कि कार खरीदी जा सकती है परन्तु मर्सिडीज की यह विलासिता दरसल एक सचा पुरुस कार है क्योंकि उसने यह सावित कर दिया था कि वह अपनी संपत्ती वाले कालम को सही तरह से बढ़ाना जानती है अब उसके लिए उस कार की किमत सामान्य रूप से खरीदी गई कार से कहीं ज़्यादा है ज्यादातर लोग अक्सर इच्छा जागने पर बिना सोचे समझे जाते हैं और कर्ज पर कार्या विलासिता की कोई चीज खरीद लगते हैं हो सकता हो कि वे जिंदगी से उप चुके हो या उन्हें सिर्फ एक नए खिलोने के ज़रूत हो कर्ज पर विलासिता की चीज खरीदने से तेर सवीर वह आदमी उस चीज से चिडने लगता है क्योंकि उसके कारण जो कर्ज लिया है वह एक बाहर बन गया एक बार आपने अपने बिजनस को बनाने उसमें निवेश करने का समय निकाल लेते हैं तो फिर आप उसमें जादू की चड़ी खुआ सकते हैं जो अमीरों का सबसे बड़ा रहस्य है यह है रहस्य अमीरों को भीड में सबसे आगी रखता है अपने काम से काम रखने का ही नाम जो आपको उस रहा पर चलने के लिए मिलता है जिस पर अमीर लोग चलते हैं धन्यवाद आईए चलते हैं अध्याई पांच की तरफ जो है टेक्स का इतिहास और कॉर्परेशन्स की ताकत आपका दिन शुब हुए रिच डैड पूर डैड अध्याई पांच टेक्स का इतिहास और कॉर्परेशन्स की ताकत मुझे याद है हमें स्कूल में राबिन हुट सोर उसके सुखी गिरों की कहानी बताई गई थी मेरे स्कूल के टीचर का मानना था यह केविन कोसनर की तरह के एक हिरों की अद्गुत कांगी है जो अमीरों को लुटता था और गरिबों में बांट देता था मेरे अमीर रैडी की नज़र में राबिन हुट हीरो नहीं था वे उसे बदमास मानते थे राविन होड को गुजरे वे तो लंबा समय गुजर चुका है पर अनुनाई आज भी जिन्दा है कितनी बार मैंने लोगों को यह कहते सुना है इसके लिए अमीर लोग पैसे क्यों नहीं देते या अमीरों को और ज़्यादा टेक्स देना चाहिए और उन्हें गरीबों में बांट देना चाहिए राविन होड का यह विचार कि अमीरों से लेकर गरीबों में बांट दिया जाए गरीब और मद्यम वर्ग के लोगों के लिए सर्वादी कर्ष्ट का कारण है इसी रोबिन हूड आदर्स के कारण मद्यम वर्ग पर टेक्स का इतना भारी बोज लगा हुआ है सचा ही तो यह है कि अमीरों पर टेक्स लगता ही नहीं है गरीबों की वलाई के लिए जो पैसा लगता है वह मद्यम वर्ग से आता है खास कर सिक्षित और उंची आमदनी वाले वर्ग से टेक्स के बारे में पूरी तरह से समझने के लिए हमें इसकी इतियासिक प्रस्पूमी को समझने की जुरूरत है हमें टेक्स के इतियास को जानने की जुरूरत है हलांकि मेरे पडेल के डैड़ी सिक्षा के इतियास कमाल का ग्यान रखते थे परन्तो मेरे अमीर डैड़ी टैक्स के इतियास पर भी से सक्गे थे अमीर डैड़ी ने माईक और मुझे यह समझाया कि इंग्लेंड और अमेरिका में सब से पहले कोई टेक्स नहीं लगते थे कभी कवार युद का खर्ज उटाने के लिए कुछ समय के लिए टेक्स जरूर लगा करते थे राजा या राश्टवती मुहें से कह भर देता है और हर आदमी उसकी कही बात मान कर अपना से योग देता है ब्रिटेन में 1799 से 1816 के बीच नेपॉलियन से युद के समय टेक्स लगाया गया था और अमेरिका में 1861 से 1865 के बीच वे सिविल वार के खर्ज को जुटाने के लिए टेक्स लगाया गया था 1864 में इंग्लेंड ने इंकम टेक्स को अपने नागरिकों पर स्थाई रूप से लागू कर दिया 1913 में समिधान के 69 सरसोधन के साथ अमेरिका में भी आईकर स्थाई रूप से लागू किया गया एक समय था जब अमेरिकी लोग टेक्स विरोधी हुआ करते थे चाई पर बहुत ज़्यादा टेक्स लगने के कारण ही बोस्टन हर्बर पर पर प्रसीद टी पार्टी की गटना हुई थी जिससे करांतिकारी यूद को ताकत मिली इंग्लेंड और अमेरिका दोनों को इन नियमित इंकम टेक्स के विचार को जनता के गले उतारने में तो कभी नहीं मूले उन्होंने सबस्ट किया कि टेक्स का विचार लोग पर यह बना और उसे ज्यादतर लोगों ने सिर्फ इसलिए माना क्योंकि उन्हें यह बताया गया कि टेक्स अमेरों को सजा देने का और मद्यम वर्गतागरिबों को मदद देने का साधन है इसी कारण जन्ता ने टेक्स कानून के समर्थन में वोट दिये और यह वैदानिक बन गया हलांकि इसका मकसद अमीरों को दंड देना है फरंतु दरसल यह उन्हीं लोगों को दंड देता है जिन्हों ने इसका समर्थन किया था यानि गरीब और मद्यम वर्ग एक बार सरकार ने पैसे का स्वाद चक लिया तो उसकी भूक बढ़ती गई अमीर डैडी ने कहा तुम्हारे डैडी और मैं पूरी तरह विरोद करते हैं वे एक सरकारी ब्यूरुक्रेट हैं और मैं एक पूंजी पती हूँ हमें विपरित व्यवार के कारण पैसे मिलते हैं और हमारी सफलता अलग अलग माबदन्डों पर तोली जाती है उन्हें पैसा खर्च करने और लोगों को काम देने के लिए पैसे दिये जाते हैं वे जितना ज़्यादा खर्च करते हैं और जितने ज़्यादा लोगों को काम तरक रखते हैं उनका संगठन उतना ही बड़ा होता जाता है सरकार में जितना बड़ा उनका संगठन होता है उतना ही ज़्यादा सम्मान उन्हें दिया जाता है दूसरी तरफ मेरे संगठन में मैं जितने कम लोगों को रखूँ और जितना कम पैसा खर्च करूँ मेरे टिवेसेक मेरा उतना ही ज्यादा सम्मान करते हैं इसलिए मैं सरकारी आद्मियों को पसंद नहीं करता हूँ उनके लक्षे बिजनस के ज़्यादातर लोगों से हटकर होते हैं जैसे जैसे सरकार के करमचारी बढ़ते हैं उन्हें तनक्वा देने के लिए उतने ही ज़्यादा टेक्स की जरूरत होती है मेरे पढ़ेले के डेडी इस बात में बरोसा करते थे कि सरकार को लोगों की मदद करनी चाहिए वे ज़ान अफ कैनेडी से प्रेम करते थे और खास कर बीस कार्पस के विचार से वे इस लिचार को इतना ज़्यादा पसंद करते थे कि वे और मेरी माँ दोनों ही पीस कार्पस में के लिए काम करते थे और मलेसिया, थाईलेंड और फिलिपिन्स जाने वाले सिंचे वोगों पर सिक्षित करते थे वे हमेशा आतरिक तनुदानों और वजट में बढ़ोतरी की कोशिस करते थे ताकि वे ज़्यादा लोगों को बढ़ती कर सके एसा वे सिक्षित बाकि अपनी नोकरी में भी करते रहे और पीस कार्फ में भी, यह हैं उनका काम था जब मैं दस साल का था, तब से मैं अबने अमीर डेड़ी से यह सुनता आया हूं कि सरकारी करमजारी आल सी चोरों का गिरुआ है और मेरे गरीब डेड़ी से मैं यह सुनते आया हूं कि अमीर लोग लाल्ची और बद्वास होते हैं जिन से सरकार को ज़्यादा टेक्स लेना चाहिए दोनों ही विचारों के पक्स में तरक दिये जा सकते हैं मेरे लिए यह बहुत मुश्किल था क्योंकि एक तरफ तो मैं शेहर के सबसे बड़े फुंजी पतियों में से एक के लिए काम करता था और दूसरी तरफ जब मैं घर आता था तो वहां मेरे डेड़ी होते थे जो एक नामी सरकारी नेता थी यह हैत्ते करना आसान नहीं था कि कौन सही बोल रहा है और किसकी बात पर मुझे बरोसा करना चाहिए परन्तों जब आप टेक्स के इतियास का अध्यन करते हैं तो एक दिल्चस पहलो सामने आता है जैसा मैंने कहा कि टेक्सों का लागू होना सिर्फ इसलिए संबग हो सका क्योंकि जन्ता राभी नूट के अर्थ सास्त्रे से दांद में बरोसा करती थी जिसमें अवीरों से लेकर बाकी सब में बाट दिया जाता है समझ्चा यह थी कि सकार की पैसे की भूक इतनी बढ़ गई कि जल्दी मद्यम वर्ग पर भी टेक्स लगाने की नूबता दी और वहां से धीरे धीरे टेक्स का बोज नीचे की तरफ आता गया दूसरी तरफ अमीरों नीचे एक मोके की तरह देखा वे उन्हें नियमों से नहीं कहलते हैं जिन से जंता कहलती है जैसा मैंने बताया है अमीर पहले ही कार्पोरेशन के बारे में जानते थे जो पानी के जहाजों के जमाने में लोग प्रिय हुई थे अमीरों ने हर समुंदरी यात्रा की संपर्ती की जोखिं को सीमित करने के लिए कार्पोरेशन का उप्योग किया अमीर लोग हर समुद्री यत्रा के लिए पैसा जुटाने के लिए कार्पॉरेशन में अपना पैसा डामते थी फिर ये कार्पॉरेशन न्यू वर्ल्ड के घजाने की खोज के लिए नाविकों की बर्ति करता था अगर जहाज डूब जाता तो नाविकों की जान जाती ही परंतो अमीर लोगों के सिर्फ इतना ही नुक्सान होता था कि उनका वहेश पैसा डूब जाता था जो उन्होंने उस समूंदरी यातरा के लिए दिया था आगे आने वाला चितर दरसाता है कि किस तरह कार्पोरेट स्ट्रेक्चर आपके इंकम स्टेट्मेंट और बैलेंसिक के बाहर बैठता है अमीर लोग किस तरह खेल को खेलते हैं कार्पोरेशन के कानूनी डांचे की ताकत का ग्यान ही अमीरों को गरीबोर मद्यमर की तुलना में बहुत ज़्यादा देता है मुझे दो डैडियों ने सिक्षा दी थी जिसमेंजे एक समाजवादी थे और दूसरे पूंजी पती मुझे जल्दी ये महसूस हुआ कि पूंजी पती में पैसे की ज़्यादा समझ है मुझे इसा लगा कि पैसे की ना समझी के खारण समाजवादी आखिरकार खुद को ही सजा देते है मुझे इसा लगा कि पैसे की ना समझी के खारण समाजवादी जितना जोड लगा ले अमीर लोग उनसे जीतने का रास्ता हमेशा डूंड निकलते है इसी कारण टेक्सा किरकार मद्य उमर्ग पर लगे अमीरों ने बुद्धी जीवियों को अपने बुद्धी से हरा दिया सिर्फ इस कारण क्योंकि वे पैसे की ताकत को जानते थे और यह विशे स्कूलों में नहीं पढ़ाया जाता अमीर लोगों ने बुद्धी जीवियों को किस तरह हराया एक बार अमीरों से वसोलों का कानून पारिद हुआ तो सरकार की तिजोरी में पैसा आने लगा पहले तो लोग इस बात से खुश हुए यह पैसा सरकारी करमचारियों और अमीरों को दिया जाने लगा सरकारी करमचारियों के पास यह पैसा नोकरियों और पैंशनों के रूप में गया अमीरों के पास यह पैसा उनकी फैक्टरियों के जड़िये मिले सरकारी कॉंट्रेक्ट से आया सरकार के पास धेर सारे पैसे थे पर उस पैसे के मैनेजमेंट की समश्या थी उसमें कोई recirculation नहीं था दूसरे सब्दों में सरकारी नेती में अगर आप एक सरकारी ब्यूरोक्रेट है तो आप पैसा बचाना पसंद नहीं करते अगर आप अपने लिए आमंटित फंड को खर्च नहीं कर सकते तो आपको अगले बजट में उतनी राशिन नहीं मिलेगी और निश्चित रूप से आपको युग्या तो माना ही नहीं जाएगा दूसरी तरफ बिजनस में पैसे बसाने के लिए इनाम मिलता है और ऐसा करने पर आपको काबिल बना जाता है जब बढ़ते हुए सरकारी खर्चों का यह चकर चलता है तो पैसे की मांग बढ़ी और अमीरों से टेक्स वसूलों के विचार में अब कम अमीर लोगों को भी शामिल कर लिया गया और इस तरह सरकार इतनी नीचे आ गई कि वे गरीब और मद्यमर गया लोग भी टेक्स के दाइरे में आ गई जिन्नों नों इसके लिए वोट दिया थे सच्चे पुझी पतियों ने बचने का तरीका खोजने के लिए अपनी ऐसे की समझ का प्रियोग किया वे कार्परेशनों की सुरक्षा में चले गई कार्परेशन अमीर लोगों को सुरक्षा देता है परंतु कई लोग जिन्होंने कभी कार्परेशन नहीं बनाया यह नहीं जानते की कार्परेशन जैसी कोई चीज नहीं होती कार्पुरेशन के विलेक फाइल का फॉल्डर होता है जिसमें कुछ कानूनी दस्तावेज लगे होती है और जो रज्य सरकार की एजेंसी में दर्ज होकर किसी वकील के आफिस में रखा जाता है यह कोई बड़ी फिल्डिंग नहीं होती जिसके बाहर कार्पुरेशन का नाम लिखा होता है यह कुल फेक्टिय या लोगों को समुमें भी नहीं होता कार्पुरेशन के वले कानूनी दस्तावेज है जो एक ऐसी कानूनी देव बना देता है जिसकी कोई आत्मा नहीं होती अमीरों की सम्पति एक बार फिर सुरुक्षित हो गी एक बार फिर कार्पुरेशन का प्रियोग लोगप्रिया हो गया यह स्ताई इंकम टेक्स कानूनों के पारित होने के बाद हुआ क्योंकि कॉर्परेशन के लिए इंकम टेक्स की दर्वियक्तिकत इंकम टेक्स की दर्व से कम है इसके अलावा जैसा पहले बताया जा चुका है कॉर्परेशन दुवारा कुछ खर्च टेक्स चुकाने से पहले किये जा सकते है अमीरों और करीबों के बेजी यह लड़ाई सदियों से चली आ रही है अमीरों से वसू लोग अमीरों की हमेशा खिलाप रही है यह लड़ाई तब छिटती है जब कानून बनते हैं और यह लड़ाई अनंत काल तक चलती रहती है समझ चाय यह है कि जो लोग हारते हैं उनमें समझ की कमी है हारने वाले लोग वे हैं जो हर सुबह उटकर तयार होते हैं और अप्utanी नोपरी में कड़ी मेहनत करते हैं और उस पर टैक्स देते हैं अगर वे यह समझ पाते कि अमीर लोग किस तरह से पैसे का खेल खेलते हैं तो वे भी इस बीड़ को उसी तरह से खेल सकते हैं फिर वे भी पैसे से आजाद हो सकते हैं और अमीर बन सकते हैं इसलिए मैं हर बार शेयर जाता हूँ जब भी मैं किसी को अपने बच्चे को यह हैसा ला देते हुए सुनता हूँ कि स्कूल जाओ ताकि सुरुच्षित नोकरी मिल सके जिस करमचारी में पैसे की समझ नहीं है वह बच्च नहीं सकता चाहे उसकी नोकरी कितने भी सुरुच्षित क्यों नहीं हो वोस्त अमेरिकी वेक्ती आज सरकार के लिए 5-6 मेने तक काम करता है ताकि वह टेक्स चुकाने के लिए पैसा जमा कर सकी मेरे विचार में यह हैसा मैं बहुत ज़्यादा है आप जितनी ज़्यादा मेहनत करते हैं आपको सरकार को उतना ही ज़्यादा टेक्स देना होता है इसलिए मेरा मानना है कि अमीरों से वसुलों का नारा उन्हीं लोगों पर बाही पड़ गया जिन्हों ने इसके लिए वोट किया था हर बार लोग अमीरों को सजा देने की कोशिस करते हैं अमीर लोग सचमुच उसका पालन नहीं करते बलकि वे पलट कर वार करते हैं उनके पास पैसा ताकत और इरादा होता है जिनके दम पर वे चीज़ें को बदल सकते हैं वे सचमुच बैट कर स्वेच्चा से ज़्यादा टेक्स नहीं चुकाते वे ऐसे तरीके खोशते हैं जिन से उन पर टेक्स का कम से कम बोज़ पड़े इसके लिए वे चतूर और स्मार्ट वकीलों तता आकाउंटेंट्स की सेवाईं लेते हैं और राजनेताओं को मनाते हैं कि वे कानून बदले या कानून ये बचाओं के रास्ते बनाई जिनके पास परिवर्तन करवाने के लिए जरूरी संसादन होते हैं अमेरिका का टेक्स कानून भी टेक्स बचाने के कई रास्ते परदान करता है इसमें से ज़्यादातर रास्ते हर एक के लिए खुले हैं परंतुर इनका फाइडा सामान्य तोर पर अमीर लोग ही उठाते हैं क्योंकि वे इनकी खोज करते हैं और इसा इसलिए होता है क्योंकि वे अपने काम से काम रखते हैं उधारन की तोर पर लोगप्रिय सब 1031 इंटरनेशनल रेविन्यू कोड के अनुछेद 1031 का संक्षित रूप है जिससे रियल इस्टेट बेशने वाले को टेक्स चुपाने में देरी करने का मोका मिलता है अगर वे ज़्यादा महेंगे रियल इस्टेट को खरिकता है और सोदेवाजी में फाइदा नहीं लेता रियल इस्टेट एक एसा पूंजनिवेस है जो बहुत ज़्यादा टेक्स लाब देता है जब तक आप कम कीमत की प्रोपर्टी बेच करूंची कीमत की प्रोपर्टी प्रोपर्टी खरिदते रहते हैं तो आपको तब तक टेक्स नहीं देना पड़ता जब तक कि आप उसे नगद ही रखना चाहें जो लोग कानून द्वारा दी गई इन टेक्स की छुटों का लाब नहीं उटाते वे अपनी संपती वाले कालम को बनाने का एक बहुत बड़ा मौका खो देते हैं गरीबों और मध्यम वर्क के पास इतने संसादन नहीं होते वे चुप चुप बैटे रहते हैं और सरकार की सुजियों को अपनी बहाँ पर लगने देते हैं और बलड डोनेशन की इजाज़त दे देते हैं आज मैं ज़्यादा टेक्स चुकाने वाले या कम छूट लेने वाले लोगों की संख्या से लगाता रस्तब्द होता रहता हूँ और वे इसाद सिर्व इसलिए करते हैं क्योंकि वे सरकार से डुरते हैं और मैं जानता हूँगी सरकार टेक्स एजेंट कितना डराऊना होता है। मेरे कुछ दोस्त हैं जिनके बिजनस बंद होगे और इसके लिए सरकार दोसी थी। मुझे यह सब पता है। मुझे यह सब पता है। परंतु जनुरी से लेकर मई के पहले पकवाड़े तक सरकार के लिए काम करना एक बहुत बड़ी कीमत है। जो हम टेक्स के डर के खान चुकाते हैं। मेरे गरीब डैडी ने कभी पलटू कर वार नहीं किया। मेरे अमीर डैडी ने भी ऐसा नहीं किया। उन्होंने केवल खेल को चतुराईजे खेला और उन्होंने इसा कोर्परेशन के बादेंसे किया। जो हमेरों का सबसे बड़ा रैश्य है। अमीर डैडी से मेरा पहला सिखा गया सबक आपको याद होगा। मैं 9 साल का बच्चा था और मुझे उसे बात करने के लिए बहुत समय तक इंतजार करना पड़ता था। मैं अक्सर उनके आफिस में बैठकर उनका इंतजार करता था। वे जान बूज कर मुझे नजर अंदास करते रहते थे। वे चाते थे कि मैं उनकी ताकत को पहचानूं और एक दिन खुद भी उतना ही ताकत वर बनता जाओं। जितने भी समय तक मैंने उनके मार्क दर्सन में पढ़ा और सीखा उन्होंने मुझे हमेशा याद दिलाया कि ग्यान ही ताकत है और पैसे के साथ तो बड़ी ताकत होती है। उसे बनाई रखने के लिए और उसे कई गुना आगे करने के लिए सही ग्यान की जरूरत होती है। उस ग्यान के बिना संसार आपको इदर उदर धक्ये मारता रहता है। अमेरी टेडी हमेशा माइक और मुझे यह याद दिलाते हैं कि सबसे जदा डरावना वेक्ति बोस या सुपरवाजर नहीं होता बलकि टेक्समेन होता है। अगर आप उसे मुखा देते हैं तो टेक्समेन हमेशा आप से जदा से जदा वसूद कर सकता है। पैसा मेरे लिए काम करें। मैं पैसे के लिए काम नहीं हूँ। मेरा यह पहला सबक दरसल ताकत के बारे में हैं। अगर आप पैसे के लिए काम करते हैं तो आप ताकत को अपने बोस के हाथ में देते हैं। अगर आपका पैसा आपके लिए काम करता है तो आप ताकत को पास रखते हैं और उसे काबू में रखते हैं एक बार हमें हमारे लिए काम करने वाले पैसे की ताकत के अग्यान हो जाई फिर हमें पैसे के लिए आसे स्वार्ट हो जाना चाहिए और हमें डराने वाले लोगों से निपटने का रास्ता ढूनना चाहिए इसके लिए आपके बात कर रहे हैं तो आपके बस बसने का मोखा है हाँ इसलिए में डेड़ी स्मार्ट टेक्स का काउंटेंट्स और वकिलों को इतना ज़्यादा वेतन देते थे वकिलों को वेतन देना सरकार को टेक्स देने से सस्ता था मेरे लिए उनका सरवसरे सबक था स्मार्ट बनो ताकि तुम्हें इदर उदर धक्या ने दिये जा सके और मैंने जिंद्गी वरी से अपनाया है वे कानून जानते थे क्योंकि वे कानून का आदर करते थे वे कानून जानते थे क्योंकि ने जानना बहुत महिंगा साबित हो सकता था अगर आप जानते हैं कि आप सही है तो आप किसी से भी उलजने से नहीं डरेंगी चाहिए आपका मुखावला रोबिन ओड और उसके गिरों से ही क्यों नहीं हो जाए मेरे पड़ेलिके डैडी मुझे हमेशा प्रोटसाइट करते थे कि मैं किसी बड़े अच्छे कॉर्परेशन में बड़ी असी नोपरी ढूंड लो वे मुझे हमेशा उन अच्छाईयों के बारे में बताते थे जो कॉर्परेट सीडी पर चड़ने से आसिल की जा सकती थी वे यह नहीं समझ पाते थे कि कॉर्परेट नियुक्ता से मिलने वाले वेतन के चेक पर पूरी तरह निर्बर रहने उसे मैं एक एसी दुधारूगाय बन जा था जिसे दुधा जा सकता था जब मैंने अपने अमीर डैडी को अपने डैडी की सलाव बताई तो वे केवल हंसे उन्होंने सिर्फ यही कहा सीडी के मालिक ही क्योंने बना जाई बच्पन में मुझे यह समझ में नहीं आया था कि अपने कॉर्कॉरेशन के मालिक होने से अमीर डैडी का क्या मतलब था यह एक ऐसा विचार था जो असंबव और डरावना लग रहा था हलांकि मैं इस विचार से रोमान्चित था परन्तो मेरी कम उमर में इस अमवना पर विचार ही नहीं कर पा रहा था कि एवे ऐसक लोग किसी दिन मेरी कमपनी में काम करने लगे है मुद्दे की बात यह है कि अगर अमीर डैडी नहीं होते तो मैं अपने पड़े लिके डैडी की सला का पालन कर रहा हुता अमीर डैडी ने बार बार याद दिलाने की कारण ही मेरे अपने कॉर्परेशन का विचार जीवित रहा और यह मुझे एक तरा पर चलाता रहा जब मैं पंद्रा या सोला साल का था तो मैं जानता था कि मैं उस रापर नहीं चलने वाला जो मेरे पड़े लिके टैडी ने बताई है मैं नहीं जानता था कि मैं इसा किस तरह करूँगा फरंतु मैंने दरड निश्चे कर लिया था कि मैं फीट के साथ नहीं चलूँगा और उस दिशा में नहीं जाँगा जिस तरफ मेरे सैपरटी जा रही है इस फैसले ने मेरी जिन्दगी बदल दी जब तक मैं 25 साल का हुआ तब तक अमीर डैडी की सला मुझे पूरी तरह समझ में नहीं आई थी मैंने हाल ही मेरिन काप शोड़ी थी और जेराक्स के लिए काम कर चुरा था मुझे बहुत पैसा मिल रहा था परन्तु हर बार जब भी मैं अपनी तंकवा के चेक को देखता था तो मुझे हमेशा निरासा होती थी कोटोटी बहुत ज़्यादा थी और जितना ज़्यादा मैं काम करता था कोटोटीयां उतनी ही ज़्यादा होती थी जब मैं ज़्यादा सपल होने लगा तो मेरे वरिष्ट बोस मेरे प्रमोशन और तंकवा बढ़ाने की बातें करने लगे यह सुनने में तो अच्छा लगता था परन्तु मैं अपने कानों में अपने अमीर डेडिक ही आवाज भी सुन सकता था तुम किसे लिए काम कर रहे हो तुम किसे अमीर बना रहे हो 1974 में जराक्स के करमचारी के रूप में ही मैंने अपना पहला कॉर्परेशन बनाया और अपने काम से काम रखना शुरू कर दिया पहले से ही मेरे संपती वाले कालम में खुछ संपतिया मौजूद थी परन्तु अब मैंने ठान लिया था कि उन्हें ज़्यादा बढ़ाया जाए कटोतियों वाले थनकौा वो देख देखकर मुझे अमीर डेड़ी की सला में समझदारी दिखने लगी थी अगर मैं अबने पढ़े लिके डेड़ी की सलावर चलता तो मुझे अपना वविश्या साफ नजर आ रहा था कई नियुक्ता यह नुबव करते हैं कि अगर करमचारी अपने आकाम से काम रखे तो यह उनके बिजनस के लिए बुरा होता है मुझे विश्वास है कि ऐसा कुछ लोगों के साथ हो सकता है परन्तु मेरे साथ ऐसा नहीं था एक बार मैंने अपने काम से काम रखने के ठान ली और अपने संपतियां बढ़ाना चालू कर दिया तो मैं एक बेतर करमचारी बन गया मेरे पास अब एक लक्षय था मैं सुबह जल्दी आ जाता था और मेहनत से काम करता और इस तरह जादा से जादा पैसा कमाता था ताकि मैं उसे रियल स्टेट में निवेज कर सकूँ हवाई में उसक मैं कीमते तेज़़ी से बढ़ रही थी और वहां किसमत चमकाई जा सकती थी जितना ही जाधा मुझे यहे लगा कि वहाँ निवेस की संभावनाई है, उतनी ज़्यादा जेराक्स मशीने मैंने बेची, मैंने जितनी ज़्यादा मशीने बेची, मुझे उतना ही ज़्यादा पैसा मिला और हाँ, मेरी तनक्वागे चेक्ट से उतनी ही ज़्यादा क्टोटिया हुई, यह परेणा दाइक था, मैं करमचारी होने के जाल से बाहर निकलना चाता था और इसलिए मैं कम मेनद करने के बजाई ज्यादा कड़ी मेनद करता था 1978 तक मैं सेल्ज में चोटे के पांच लोगों में से एक था प्राइन नमबर वन मैं चुहा दोड़ से बहुत जल्दी बाहर निकलने के लिए भिताब था तीन साल से भी कम समय में मैं जेरक्स की तुलना में अपने छोटे से कर्परेशन से कहीं ज़्यादा कमा रहा था जबकि मेरा कर्परेशन रियल इस्टेट में निवेश करने वाली कमपनी थी और वह है पैसा जो मैं अपने कर्परेशन से अपनी संपती वाले कालम में बना रहा था वह है पैसा मेरे लिए काम कर रहा था मुझे कोपियर बेशने के लिए धरवाजे खटखटाने के जरूरत नहीं थी अमीर डैड़ी की सला में मुझे ज़्यादा समझधरी दिख रही थी यानि कि मेरे प्रोपर्टी से आने वाला कैस्पलो इतना ज़्यादा हो गया कि मेरी कमपनी ने मेरे लिए पहली कार खरीद थी जराज के लोगों को लगा कि मैं अपने कमिशन बेज रहा हूँ पर तुमें इसा मैं नहीं कर रहा था मैं अपने कमिशन को संपतियों वाले कालम में निवेश कर रहा था मेरा पैसा और ज़्यादा पैसा कमाने के लिए कड़ी मेनत कर रहा था मेरी संपत्ति वाले कालम का हर डोलर एक बड़ी अकरमचारी था जिसकी कड़ी मेनत के कारण और ज़्यादा करमचारी तेयार होते थे और वे सब मिलकर अपने बोस को एक नई कार्टोपे के रूप में दे रहते थे और वे हैवी टेक्स चुकाने के पहले मैंने जेराक्स के लिए जारा कड़ी मेनत करना चालू कर दिया मेरी युजना सही तरह से चल रही थी और मेरी कार इसका जीता जाकता सबूत थी अपने अमीर डेड़ी से सीके गए सबक के खारण उस चुहा दोड़ मिथक से बाहर निकलने में सफल हो सका था और कम उमर में ये एक नियुकता बन गया यह पैसे की समझ से ही कुछ संबग हुआ था इस वीतिय ग्यान के बिना जिसे मैं फाइनसियल आईक्यू को हूँगा आर्थिक सवतंतरता के मेरी रहा में बहुत ज़्यादा मुस्किले आई होती अब मैं फाइनसियल सेमिनारों में दूसरों को इस आसा के साथ सिखाता हूँ ताकि मैं उनके साथ अपना ग्यान बाढ़ सकूँ जब भी मैं लेक्चर देता हूँ तो मैं लोगों को यह याद दिलाता हूँ कि फाइनसियल आईक्यू विसे सग्यता के चार बड़े शिक्षेत्रों से आने वाले ग्यान से बनता है नमबर एक है अकाउंटिंग जिसे मैं फाइनसियल साक्षाता कहता हूँ अगर आप सामराज्य बनाना चाते हैं तो यह बहुत मैतुप उन्दक्षता है आप जितने ज़्यादा धन के लिए जिम्मेदार होंगी उतनी ही ज़्यादा सुक्षम्था की जरूरत होगी नहीं तो आपका सामराज्य अतास के पत्तों के महल की तरह डह जाएगा यह बाई मस्तिस्का पहलुए जिसमें वरनन या सुक्षम्था जरूरी है फाइनसियल साक्षाता वह यह यह गयता है जिसके सारे फाइनसियल स्टेटमेंट्स को पढ़ा और समझा जा सकता है इस यह गयता से आप किसी भी विर्साइट की कमजोरी और मजबुतियों को पैचान सकते है नमबर दो है निवेस जिसे मैं पैसे से पैसे बनाने का विग्यान कहता हूँ इसमें तक्निकों, रन नीतियों और फार्मूलों की जरूरत होती है यह मस्तिस्क का दायां पैलु है यानि रचनात्मक पैलु नमबर तीन है बाजार की समझ मांग और पूर्टी का विग्यान बाजार के तक्निकी पैलुओं को जानने की जरूरत है जो कि बावनाओं द्वारसंसालित होता है 1996 में कृस्मस के दोरां टिकल मी एलमो डॉल का परकरणगी तक्निकी या बावनाओं द्वारसंसालित बाजार का उधरन है बाजार का दूसरा अथा तो निवेस की मूलभूत या अर्थिक समझ है क्या किसी निवेस में समझदारी है या वर्तमान बाजार की परिस्थितियों के इसा करना ना समझी है कई लोग यह सोचते हैं कि बाजार को समझना या निवेस की अफ़दार राएं बच्चों को समझ में नहीं आएगी क्योंकि वे जटिल होती है वे यह नहीं देख पाते कि बच्चे इन विशों को अनुपूती से समझ लेते हैं जो लोग इल्म और डोल से परिचित नहीं होंगे उनके लिए है एक सिसस चीट करेक्टर थी जैसे क्रिस्मस से पहले बच्चों में खूब परशारिप किया गया था लगबख सभी बच्चे इसे खरीदना चाते थे और अपनी क्रिस्मस की सुची में उन्होंने इसे सबसे उपर रखा था परंतु क्रिस्मस के लिए इसका विग्यापन करने के बाद जब यह बाजार से गाइब हो गई तो कई लोग यह सोचने लगे कि कहीं कमपनी ने चानबूस कर तो इसे बाजार से कायब नहीं कर दिया है इसके मांग बहुत ज़्यादा थी और पूर्ती बहुत कम इसलिए बाजार में बगदर और हर बड़ी का माहों सख मन गया स्टोर्स में जब खरीदने के लिए कोई डोल नहीं बची तो दुकानदारों और दूसरे खिलोने वालों में इसमें मुनाफ़ा कमाने का मुखा देखा जिनें डोल नहीं मिल पाई थी वे दुरवाग्या साली ममी डेडी क्रिस्मस के लिए कोई दूसरा के लोड़ा करीजने के लिए मजबूर हो गई टिकल मी एलमों डोल की एव इस वसने लोग पर रता मेरे इसमें नहीं आई परन्तु यह मांग और पूर्ती के अतसास्तर का बड़िया उधारन है यही बात स्टोक, मोंड, रियल इस्टेट और वेसवाल कार्ड बाजारों पर लगू होती है नमबर चार है कानून उधारन के तोर पर अकाउंटिंग, निवेस और बाजारों की तकनिकी दक्स तागे सारे कार्पुरेशन का परियोग इस पोटक फुरदी परदान कर सकता है कोई भी आदमें जिसे कॉर्परेशन दवारा दिये जाने वाले टेक्स फाइदों और सुरक्षागा ग्यान हो वह बहुत ज़्यादा तेजी से तरक्की कर सकता है और अमीर बनता है जो किसी करमचारी या चोटे बिजनस के मालिक के लिए संभव नहीं है उसमें उतना ही अंतर है जितना पैदल चलने वाले और उड़ने वाले में होता है यह अंतर बहु च्यादा हो जाता है जब हम इसे दिरकालिन संपर्थी के संदर्व में देखते हैं नमबर एक है टेक्स लाव एक कॉर्परेशन कई ऐसी चीजें कर सकता है जो एक आदमी नहीं कर सकता जैसे की यह टेक्स देने से पहले खर्च कर सकता है यह विशे सग्याता का एक एस अक्षेतर है जो बहुत रोमान्चक है परंतो इसमें अंदर गुषना तब तक जुरूरी नहीं जब तक कि आपका बिजनेस यह संपती बहुत बड़ी नहीं हो करमचारी कमाते हैं और टेक्स चुकाते हैं और फिर वो बचाता है और फिर वो बचता है उससे अबना खर्च चलाते हैं एक कर्परेशन कमाता है जितना खर्च कर सकता है करता है और फिर बची हुई रकम पर टेक्स चुकाता है यह अमीरों द्वारा इस्तेमाल किये जाने वाला सबसे बड़ा कानूनी बचाओ का रास्ता है उन्हें बनाना आसान है और बहुत ज़्यादा मेंगा नहीं है बसरते कि आपके पास अपने खुद के निवेस हो जो अच्छा कैस्वलो दे रहे हो उधारन के तोर पर अपने कॉर्परेशन का फाइदा यह है गूमने जाने का करकरम हावाई में बोर्ड मीटिंग बन जाता है कार का बुटान, भीमा, रिपे, रित्याडी कंपनी खर्च में डाल दिये जाते हैं हेल्ज कलब की सबस्यता भी कंपनी खर्च है ज़्यादा तर रेस्टोडेंट, डीनर भी अंसिक भी है और भी येसे बहुत से खर्च हैं जो टेक्स चुपाने के पहले किये जाते हैं हम एक कानूनी समाज में रहे रहे हैं हर आदमी आपसे फाइदा चाता है अमीर लोग अपने क्रेडिटर से अपनी ज़्यादातर संपत्ती को चुपाने के लिए कोर्पोरेशन्स और ट्रस्ट का सारा लेते हैं जब भी कोई किसी अमीर आदमी पर दावाट होकता है तो उसे यह पता चलता है कि एक आनूनी कावच से गहरा हुआ है और दरसल उस अमीर आदमी के पास कोई समपत्ती है ही नहीं वे हर चीज़ पर नियंतरम रखते हैं परंतु वे किसी चीज़ के मालिक नहीं होते हैं गरीब और मद्यमर ये लोग हर चीज़ के मालिक बनने की कोशिस करते हैं और इसलिए जब उन पर दावाट होगा जाता है तो वे सरकार या अपने साथी नागरिकों के हातों अपनी संपत्ति खो बैठते हैं उन्होंने राव के पास किसी तरह की वैद संपतियों हो तो आप जितनी जल्दी होजगे कोर्परेशन द्वारा दिये जाने वाले फाइदों सुरक्षा के बारे में ज्यादा जान ले इस विशह पर कई पुस्तके लेखी गई हैं जो इन फाइदों के बारे में पिस्ताफ से बताती हैं और फाइनेंसियल आईक्यू दरसल कई कुसलताओं और गुनों का मेल हैं मैं तो यही कहूंगा कि यह उपर बताए गई चार तकनिकी दख्षताओं का समय वेस हैं जो मूलभूत फाइनेंसियल ग्यान का अधार हैं अगर आप बहुत ज़्यादा पैसा कमाना चाते हैं तो इन दख्षताओं के समय में ऐसे आपका फाइनेंसियल ग्यान बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा आपकी महत्वपून फाइनेंसियल रणने इते के लिए हम आपकी संपतियों के चारों तरफ कोर्परेशन का कवच लपेटने की बहुत ज़्यादा सला देते हैं धन्यावाद आईए चलते हैं अध्याई 6 की तरफ जो है अमीर लोग पैसे का विसकार करते हैं आपका दिन शुभ हो रिच डैड पूर डैड अध्याई 6 अमीर लोग पैसे का विसकार करते हैं पिछली रात मैंने लिखना बंद किया और एलेक्जेन्रव ग्राहम बेल के जीवन पर आधारी तेक टीवी कारेगरम देखा बेल ने टेलिफोन का पेटेंट करवाया था और उनकी नई खोज की बहुत मांग थी चुकि उन्हें एक बड़ी कमपनी की जुरूरत थी इसलिए वे उस समय की नामी कमपनी वेस्टर्न यूनियन के पास गए और उनसे कहा कि वे उनका पेटेंट और उनकी छोटी सी कमपनी को खरीद ले वे पूरे पैकेज की एक लाग डालर साते थे वेस्टर्न यूनियन की अज्यक्स ने यह सुनते ही तियोरियन से डाली और अलेकजंडर ग्राहम बेल की कहानी खत्म होने के बाद शाम के समाचार आ रहे थे समाचारों में एक स्थानिय कमपनी के स्टोक में कटोती के बारे में एक ख़बर थी करमचारी नाराज थे और शिकायद कर रहे थे कि कमपनी के मालिक ज्याज़तिया कर रहे हैं हेक्टरी के सामने एक 45 साल का नोपरी से निकला गया मैनेजर अपनी पत्नी और दो बच्चों के साथ खड़ा था और सुरुक्षा गाड़ों से अंदर जाने की इजाज़त मांग रहा था ताकि वे मालिकों से यह बिंती कर सके कि उने नोपरी से निकला जाए उसने हाली में एक मकान खरीदा था और उसे डर था कि उसे मकान बेचना पड़ेगा कैमरा उसके अनुने भी ने पर नजरें गड़ाए था और पूरी दुनिया देख रही थी यह कहने की जुरूरत नहीं कि इसने मेरा ध्यान खींच लिया मैं 1984 से वेवसाइब रूप से पड़ा रहा हूँ यह एक बहुत अच्छा नुबव और पूरुसकार रहा है यह एक विचलित करने वाला काम भी है क्योंकि मैंने हजारों बच्छों को पड़ाया है और मैंने सभी में एक बात देखी है जिसमें मैं भी शामिलू हम में बहुत ज़्यादा संभावना ही होती है और हमें प्रकरतिन ने बहुत से उपार दिये होते हैं परन्तु जो चीज हम सभी को पीछे दकेलती है वह है कुद के बारे में शंका तकने की जानकारी की कमी के कारण हम पीछे नहीं रहते बल्कि आता हूं इस्वास की कमी के कारण पीछे रहते हैं कई लोगों पर इसका अधर ज़्यादा होता है एक बार हम स्कूल छोड़ देते हैं कालेज डिग्री के होने या अच्छे नमबर आने का कोई खास मैतव नहीं होता सेक्शन एक माहूल के बहार असली जिन्दगी में अच्छे नमबरों से ज़्यादा मैतव पूर्ण चीज़ की जरूरत होती है इसे गड्स बहादुरी चाला की साहस परतिबा जोखिम लेने की एक्षमता इत्यादी के नाम से पुकारा जाता है यह तत्तुर चाहिए इसे किसी भी नाम से पुकारा जाए कुल मिलाकर हमारे वेविशे पर स्कूल के नंबरों से ज़्यादा असर डालता है हम सभी के वीतर एक बहादुर पुक्तिबाशाली और जोखिम लेने वाला चरितर मौजूद होता है परंदो हम सभी के वीतर चरितर का एक दूसरा पहलूगी होता है जो अपने गुठने टेकर जरूर पढ़ने पर भीग भी मान सकता है मेरिन काप्स के पाइलेट के रूप में वीतनाम में एक साल रहने के बाद मुझे अपने वीतर चुके इन दोनों चरितरों के बारे में अंतरंग जानकारी मिली दोनों में से किसी को भी बुरा नहीं कहा जा सकता परन्तु एक अध्यापक के रूप में मैंने यह जाना की व्यक्ति की पृतिवा के सबसे बड़े ही दुश्मन है बहुत ज़्यादा डर और खुद की इक्षमताओं के बारे में शंका यह देखकर मुझे दुख होता था कि कई विद्यार्थी जवाब जानते थे पर अंतु उन में जवाब देने की हिम्मत नहीं थी असली जिन्दगी में स्मार्ट लोग आगे नहीं बढ़ पाते बहादूर लोग आगे बढ़ जाते हैं मेरे अपने अनुभव में आपके फैननसियल जीनियस के लिए तकने की ग्यान में ज़रूरी है और साहस भी अगर आपको बहुत ज़्यादा डर लगता है तो आपकी प्रतिबा का दमन होता है मेरी कक्षाओं में मैं विद्यार्चियों को बहुत प्रेरित करता हूँ कि वे खत्रे लेना सीखें बहादूर बने और अपने प्रतिबा के द्वार अपने डर को ताकत और चतुराई में बदल लें उस लोगों के लिए ऐसे डांत काम करता है जबकि कईयों को यह डराम ना लगता है मैंने यह भी जाना है कि ज्यादा कर लो पैसे के बारे में बहुत सुरुक्षिक खेल खेलना पसंद करते हैं मैंने ऐसे सवाल भी चुने है जोकिम क्यों लिए जाए अपने फाइनन्सियल आईक्यों को विक्सित करने की जंजट क्यों उठाए जाए मैं पैसे की समझ क्यों विक्सित करूँ और मैं जवाब जानता हूँ केवल इसलिए तकि आपके पास जाना भी कल्प हो हमारे आगे बहुत से परिवर्तन खड़े हैं जिस तरह मैंने इस अध्याए के शुरू में युवाव इसका अलेकजेंडर ग्राहम बेल की कहनी बताई थी आगे आने वाले सालों में उनकी तरह के कई और लोग होंगे बिल गेट्स की तरह के सेंकड़ों लोग होंगे और दुनिया भर में हर साल माइक्रोसोफ जैसे बहुत सी अत्यदिक सफल कमपनिया बनेंगी और दिवालिया पन कमपनी बंद होने स्टाफ निकालने की बहुत सी गटनाई होगी तो आपको फाइनन्सियल आईक्यू विक्षिट करने की जंजट में क्यों पढ़ना चाहिए इसका जवाब कोई और नहीं दे सकता आप खुद दे सकते हैं परन्तु मैं आपको बता दूँ कि मैं इसा क्यों करता हूँ मैं इसलिए इसा करता हूँ क्योंकि आज का यूग सबसे ज़्यदा रोमान्स कारी यूग है मैं चाहता हूँ कि मैं परियोरतन से डलने के बजाए उसका स्वागत करूँ मैं चाहता हूँ कि मैं लाकों करोणों बनाने के बारे में रोमांचित रहूं ने की सिर्फ अपनी तनखा बढ़ाने के बारे में आज का यूग सरवादिक रोमांचकारी समय है जो दुनिया के इतियास में अबुत पुरू है कई फीडियों के बार लोग इस यूग याद करते हुए यह कहेंगे कि यह कितना ज्यादा रोमांच करी रहा होगा इसे पुराने की मौत नए का जनम का यूग कहा जाएगा इस यूग में बहुत उतल उतल थी और रोमांच भी था तो अपने फाइनन्सियल आईक्यू को विक्सित करने की जंजट क्यों उठाई जाए क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो आप ज़्यादा अमीर हो जाएंगे और अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आगे आने वाला समय आप ज़िए डरावना होगा उस समय में आप बहद्दूरी से आगे बढ़ने वाले लोगों को सफलोते देखें इए पुराने से दान्तों से जगड़ी रहने वाले लोगों को ऐस सफलोते देखें इए 300 साल पहले जमीन ही संपत्ती थी इसलिए जिसाद में के पास जमीन थी उसके पास संपत्ती थी फिर फैक्टरियां आई फुद पादन शुरू हुआ और अमेरिका में अपना दबदबा बना लिया उद्योग पती के पास संपत्ती आ गई आज सुचना का यूब है इसलिए जिसाद में के पास जितनी ज़्यादा और जल्दी सुचना आ जाती है वह है अमीर हो जाता है समच्या यह है कि सुचना दुनिया भर में परकास की गती से ओड रही है इस नई संपत्ती को सीमा और दाइरों में नहीं बाना जा सकता जिस तरह जमीन और फेक्ट्रियों को बाना जा सकता था परिवर्तन ज़ादा तेज और ज़ादा नटकिया होंगे नई करोडकुती यही सक्खिया में नटकिया बडोत्री होगी एसे भी लोग होंगे जो पीछे छूट जाएं आज मैं इतने सारे लोगों को संगर्स करते देखता हूं और ज्यादा प्राए ज्यादा कड़ी मेनत करते देखता हूं तो एसा सिर्फ इसलिए होता है क्योंकि वे पुराने विचारों को कसकर पकड़े रहते हैं वे चाते हैं कि चीजें उनके हिसाब से हों वे परिवर्तन का विरोध करते हैं मैं एसे लोगों को जानता हूं जिनकी नोकरी छूट गई है घर बिग गया है और वे इसके लिए टेकनोलजी आर्थ वे उस्ता या अपने बोस को दोस देते हैं दुरभागे से उन्हें यह मैसूस ही नहीं होता कि वे भी समश्या का कारण हो सकते हैं पुराने वेचार उनके सबसे बड़े विरोधी बन जाते हैं और इसाई से लिए होता है क्योंकि वे यह नहीं जान पाते कि जो विचार पुराने जमाने में समपत्ती था वे आज इसलिए नहीं है क्योंकि जमाना आगे बढ़ चुका है एक दोबेर मैं अपने दुवारा इजाज किये के बोर्ड गिम कैश्फलो से सिक्षा दे रहा था मेरा एक दोस्त किसी को अपने साथ लेकर आया ताकि वह भी सीख सकी दोस्त की के दोस्त का हाली में तलाक हुआ था तलाक के मुगदुएं में उसके हाथ बुरी तरह जल गए थे और वह आप कुछ जवाब ढून रही थी उसके मित्र को लगा कि शायद इस खेल से उसे कुछ चिखने को मिलेगा इस खेल को इस तरह से बनाया गया है ताकि लोग यह सीख सकें कि पैसा किस तरह काम करता है खेलने के दोरान वे इंकम स्टेट्मेंट और बैलेंस सीट के आपसी संबन्द के बारे में सीखते हैं वे सीखते हैं कि किस तरह दोनों के भी कैस का फ्लो होता है और किस तरह पैसे की रहा में आपको अपनी संपत्ति वाले कालम से निकलने वाले मासिक कहसो लोगों बढाना होता है ताकि यह आपके मासिक खर्च से ज्यादा हो जए एक बार आप इसे आसिल कर लेते हैं तो आप शुआ दोर से बाहर निकल जाते हैं और तेज रहा पर चल पड़ते हैं जैसा मैंने कहा है कुछ लोगी स्केल से नफरत करते हैं कुछ इससे प्रेम करते हैं और कुछ इसका मतलब ही नहीं समझ पाते हैं एक महिला ने कुछ शीखने का बहुमल्य अफसर खो दिया शुरुवती राउंड में उसने एक डूडेड कार्ड खींचा जिस पर एक नाव बनी होई थी पहले तो वह खुश हुई अरे मेरे पास तो एक नाव है फिर जब उसके मित्तर ने यह बताया कि किस तरह आंकडे उसके इंकम स्टेट्मेंट और बैलेंस सीट पर काम करते हैं तो वह एक उन्ठी तो हो गई क्योंकि उसे खनी चरावी पसंद नहीं था बाकी के खिलाडियों ने शान्ति परूप इंतिजार किया जब उनका दोस्ती इंकम स्टेट्मेंट बैलेंस सीट और मासी कैस फ्लो के बारे में उसे समझाता है अजानक जब उसने यह जान लिया यह आंकडे किस तरह काम करते हैं तो उसे यह जानकर जटका लगा कि उसकी नाओ उसे जिन्दा खा रही है बाद में वह डाउन साइज हो गई और उसे एक बच्चा भी हो गया यह उनके लिए एक बयानक खेल साबित हुआ कक्षा के बाद उसका दोस्त आया और उसने मुझे बताया कि वह बहुत विचलित है वह कक्षा में निवेस के बारे में सीखने के लिए आई थी और उसे यह बहुत मुर्गता पूम लगा था कि इतने बेकार खेल को खेलने में इतना ज़रा समय बरबाद किया जाई उसके मित्तर ने उसे यह समझाने की कोशिस की कि वह बने बित्तर जांक कर देखे कि क्या यह खेल उसके किसी अंदरूनी फेलू को उजागर कर रहा है इस सुजाओ पर उस महिला ने अपना पैसा वापिस मांग लिया उसने कहा कि यह विचार मुर्टा पूर्ण है कि कोई खेल किसी के अंदरूनी फेलू को उजागर करता है उसका पैसा ततकाल वापिस कर दिया जाई और वह वापिस चली गई 1984 से मैं करोडों कमा रहा हूँ और सिर्फ इसलिए कमा रहा हूँ क्योंकि स्कूल सिस्टम वह नहीं सिखा था जो मैं सिखा रहा हूँ स्कूल में ज़्यादा तर्शिक्षक वासन देते हैं अपने चातर जिवन में मुझे वासनों से चिट थी मुझे बहुत जल्दी गोरियत हो जाती थी और मेरा दिमाग इधर उदर बठकने लगता है 1984 में मैंने खेल-खेल में सिख्षा देना चालू किया मैंने व्यासक विद्यार्थियों को प्रोटसाइद किया कि वे इन खेलों को ज्यान बढ़ाने के इस प्रेलू से देखें कि वे क्या जानते हैं और उन्हें क्या सीखना चाहिए सबसे मैतुपोन बात यह है सबसे मैतुपोन बात यह है कि इस खेल में आदमी के विवार पर भी प्रकास पड़ता है यह एक ततकाल फीड़बेक सिस्टम लिए टीचर लेक्चर दे इसके बजाए खेल एक वेक्टिगट लेक्चर बन जाता है जो आप के लिए बनाया गया है उस मैला के मित्र ने बाद में मुझे पूरी बात बताने के लिए फोन किया उसने कहा कि उसकी मित्र अवशान्त है अवशान्त होने के बाद उसने खेल और अपने जीवन के वीच में कुछ आप से संबन्द की मैसूश की है हलांकि उसके और उसके पती के पास नाव नहीं थी परन तो उसके पास बाकी सब चीजे थी वहे अपने तलाक के बाद बहुत नाराज थी उसका पती एक कम उमर की मैला के साथ बाग गया था और 20 साल के वेवाई जीवन के बाद उसके पास दोलत के नाम पर बहुत कम सामान था उसके बीच बांटने के लिए लगवग कुछ भी नहीं था 20 साल के उनकी शादी सुधा जिन्दगी में मज़ा बहुत आया था पर उन्तों ने केवल डेडूड ही कर्थे किये थे उसने यह मैसूस किया कि आंकडों पर उसका गुस्सा इंकम स्टेटमेंट और बैलेंस सीट पर इसलिए था क्योंकि वह उन्हें समझ नहीं पा रही थी उसका यह मानना था कि पैसे देलिगा इसाब किताब रखना पूर उसका काम है वह घर संबालती थी और उसका पती पैसों को संबालता था उसे अब यह पका बरुसा हो चुगा था कि उनकी शादी के आखरी पांच सालों में उसके पती में उससे पैसे चुपाई थे वह इस बात पर खुट से नाराज थी कि उसे यह पता ही नहीं चला था कि पैसा कहा गया है और यह भी पता नहीं चला था कि उसका किसी दूसरी औरत के साथ संबंद बन चुका है बोर्ड गेम की ही तरह दुनिया भी पतकाल फीड़ बैक देती है अगर हम ज़्यादा ध्यान दें तो हम ज़्यादा सीख सकते हैं कुछ समय पहले की बात है मैंने अपनी पत्नी से कहा कि दोबी ने मेरी पेंट को सिकोड दिया मेरी पत्नी दिमे से मुस्कुर आई और उसने मेरे पेट में उंगली कडाते हुए मुझे बताया कि पेंट नहीं सिर्कुड़ी है बलकि कोई और चीज फैल गई है कैस्पलो नामगिया है खेल हर कि लाड़ी को विक्तिकत फीड़बेक देने के इसाब से तैयार किया गया है इसका लक्षे आपको विकल्प परदान करना है अगर आप नाव वाला कार्ड निकालते हैं और यह आपको करज में डाल देता है तो सवाल यह उठता है अब आप क्या कर सकते हैं आपके पास कितने फैनाशियल विकल्प मौझूद है यही खेल का लक्षे है कि लड़ियों को सोचना सिखाना ताकि वे नए और भूट से फैनाशियल विकल्प बना सकें मैंने एक अजार से ज़्यादा लोगों को यह खेल खेलते देखा है वे लोग जो इस खेल की चुहा दोड़के सबसे जल्दी निकल जाते हैं उन्हें अंकों की समझ होती है और उनके पास रचनात्मक फैनाशियल दिबाग होता है वे बहुत से फैनाशियल विकल्पों को देख सकते हैं जिन लोगों को सबसे ज़्यादा समय लगता है वे ऐसे लोग होते हैं जिने अंकों की समझ नहीं होती और जिने प्राई निवेस की ताकत का एसास नहीं होता अब इर लोग प्राई रचनात्मक होते हैं और सोच समझ कर खत्रे उठाते हैं कैस्वलों खेलने वाले कई ऐसे भी लोग होते हैं जो इस खेल में बहुत सा पैसा तो कमा लेते हैं पर अंतु उन्हें यह नहीं पता होता कि वे इस पैसे का क्या करें उन से ज्यादातर असली जिन्दगी में भी आर्थी ग्रूप से सबल नहीं होते हर कोई उन से आगे निकल जाता है इस तर्थे के बावजूद कि उनके पास पैसा होता है और यही असली जिन्दगी में भी होता है एसे बहुत से लोग हैं जिनके पास बहुत सा पैसा होता है और फिर भी वे आर्थी ग्रूप से आगे नहीं मड़ पड़ते अपने विकल्पों को सिमित कर लेना पुराने विचारों से चिपके रहने की ही तरह है हाई स्कूल के समयगा मेरा एक दोस्त अभी तीन नोकरियां कर रहा है 20 साल पहले वहें मेरे सभी से फ्राटियों में सबसे अमीर हुआ करता था जब इस्तानिय शुगर प्लांटेशन बंद हुआ तो वहे जिस कंपने के लिए काम करता था वहे भी बंद हो गी उसके दिमाग में केवले एक विकल्ब था और वहे पुराना विकल्ब था कड़ी में इनत करो समझ्या यह थी कि उसे कुछ बराबरी की नोकरी नहीं मिल पाई जो पुरानी कंपने में उसकी वरिष्टा को मने इसका परेणाम यह हुआ कि वहे अभी जो काम कर रहा है वे उसकी योगता के बहुत नीचे के काम है और इसलिए उसकी तनक्वा कम है उसे जिन्दा रहने के लिए जितना पैसा चाहिए उतना कमाने के लिए उसे तीन नोकरियां करनी पड़ रही है मैंने कैश प्रो खेलने वाले लोगों को यह है शिकायद करते सुना है कि सही मौका देने वाले कार्ड उनके पास नहीं आ रही है इसलिए वे जहां के तहां बैठे रहते हैं मैं इसे लोगों को जानता हूं जो असली जिन्दगी में भी एसाई करते हैं वे बैठकर सही मौके के आने का इंतजार करते हैं मैंने लोगों को सही मौके वाले कार्ड का इंतजार करते देखा है और फिर उनके पास परियाप्त पैसा नहीं होता फिर वे यह ऐसी कायद करते हैं कि एगर उनके पास ज़्यादा पैसा होता तो वे चुहा दोड के बाहर निकल सकते थे इसलिए वे वहीं बैटे रहते हैं मैं असले जिन्दगी में भी ऐसे लोगों को जानता हूँ जो यही करते हैं वे महान आउसर देखते हैं परंतू उनके पास पैसा नहीं होता और मैं देखता हूँ कि लोग एक महान आउसर वाले कार्ड को खिंसते हैं उसे जोर से पढ़ते हैं और उन्हें यह पता ही नहीं होता कि यह एक महान आउसर है उनके पास पैसा भी होता है समय भी होता है कार्ड भी होता है परंतू वे आउसर को नहीं देख पाते वे यह देखने में ऐसा भल हो जाते हैं कि चुहादोर से बच निकलने के लिए यह किस तरह उनकी फाइनेंशिल योजना में फिट होता है और मेरी राहे में इस तरह के लोग दूसरे सबीतरे के लोगों से जादा शंका में होते हैं ज़्यादा तर लोगों पिजिन्गे में एक बार मिलने वाला सुने रावसर उनके सामने पड़ा हुआ मिलता है पर उन्दूबे उसे नहीं धिक पाते एक साल बाद उन्हें इसका पता चलता है जब बाकी सबी लोग अमीर वन जाते हैं financial बुद्धी का मतलब है ज़्यादा विकल्ब होना अगर आउसर आपके सामने नहीं आ रही है तो आप अपनी आर्थिक्स्टे के सुधारने के लिए क्या कर सकते हैं अगर कोई आउसर आपकी गोद में आ रहा है और आपके पास पैसा नहीं है और बैंक वाले आपको उधार नहीं दे रही है तो आप उसर तो आप उसर से कैसे लाव उठा सकते हैं अगर आपका अनमान गलत है और अगर आप इसके उमीद करते हैं कि वह नहीं होता है तो आप किस तरह एक निम्बू को लाकों में बदल सकते हैं यह फाइनांसियल गुद्धी है क्या होता है इससे हम पैसे की समस्यागों सुल जाने में कितने रचनात्मक है। ज्यादातर लोग के वले एक समादान जानते हैं। कड़ी मेनत करो, बचत करो और उधार लो। तो आपको अपनी फाइनेंसिल फुदी क्यों पढ़ानी चाहिए। क्योंकि आप उस तरह के इंसान होना चाहते हैं ज किसमत भी हमी बनाते हैं जिस तरह की पैसा बनाया चाहता है। अगर आप ज़्यादा किसमत वाले होना चाहते हैं और ज़्यादा पैसा बनाना चाहते हैं तो कड़ी मेनत करने के अलावा आपकी फाइनेंसियल गुद्धी मेह तो पूर्ण है। अगर आप उस तरह के आदम है जो सभी चीज होने का इंतजार करता है तो शायद आपको बहुत लंबे समय तक इंतजार करना पड़ेगा यह है तो उसी तरह की बात हो गई कि आप गैरेज से गाड़े निकलने से पहले यह पक्ता करना चाहें कि अगले पांच मिल तक भी सभी स्ट्रिट लाइटें हरी हो जब हम छोटे थे तो अमीर डैड़ी माईक और मुझे लगाता यह है बताते थे पैसा असली नहीं है अमीर डैड़ी हमें बार बार यह है याद दिलाया करते थे कि जब हमने प्लास्टर आफ फिर इसके सिक़्े डाले थे तो हम पैसे के रहसे के करीब सबसे करीब आ गई थे क्योंकि हम पैसा बना रही थे गरीब और मद्या मर्ग पैसे के लिए काम करते हैं उनका कहना है अमीर लोग पैसे बनाते हैं आप धन को जितना असली समझेंगे आप उसके लिए उतनी ही ज़्यादा मेनत से काम करेंगे अगर आप इस विचार को मन में उतार लें कि पैसा असली चीज नहीं है तो आप ज़्यादा तेजिसे अमीर बन सकते हैं अगर पैसा असली चीज नहीं है तो फिर क्या है, माई कोर में उनसे यह सवाल पूस्ते थे पैसा वह है जिसके बारे में हम सहे मत हो जाएं अमेर डेडी इतना ही जवाब देते थे हमारे पास जो इकलोती सबसे शक्तिसालिकुंजी है वह है हमारा दिमार अगर इसे अच्छी तरह प्रसिक्षित कर दिया जाए तो यह एक पल में धेर सारी दोलत बना सकता है इतनी दोलत कि तीन सो साल पहले के राजाओं और रानियों ने सपने में भी नहीं देखी होगी एक एप प्रसिक्षित व्यक्ति बहुत ज़्यादा गरीबी भी बना सकता है जो पीडी दर पीडी चलने के कारण कई पीडियों तक बनी रह सकती है सूचना के ECU में पैसा मिनिटों में बन जाता है कुछ लोग तो जीरो से शुरू करके एविश्वस्निय रूप से अमीर हो जाते हैं और इसके लिए वेकेवल कुछ विचारों और अन्मंदों का सारा लेते हैं आपको यह बात वे लोग आसानी से बता सकते हैं जो स्टोक मार्केट में ट्रेडिंग करते हैं या दूसरे निवेस करते हैं क्योंकि वहाँ क्योंकि वहाँ अक्सर ऐसा होता रहता है कुछ नहीं से तदकाल करोडों मनाई जा सकते हैं और कुछ नहीं से मेरा मतलब है बिना पैसे के लिन दिन की यह अनुमंद के द्वारा किया जाता है ट्रेडिंग पीट में हाथ के एक संक्येट से टॉरंटों के ग्रहाक के आदेश पर लिस्बन के ट्रेडर्स की स्क्रीन पर बत्ती जलती है और शेर पलवर में टॉरंटों पहुंच जाते हैं एक मिनट बाद शेर बेचने का आदेश दिया जाता है और वे पलवर में बिख जाते हैं इस पूरे मामले में धन का लेंदेन नहीं हुआ अनुबंदों का हुआ था तो अपनी फाइनशियल पर तिवा क्यों विक्सित करें इसका जवाब के वला आप ही दे सकते हैं मैं आपको बता सकता हूँ कि मैं क्यों इसे विक्सित करा हूँ मैं इसा इसलिए करता हूँ क्योंकि मैं तेज इसे दन कमाना चाता हूँ इसलिए नहीं कि मुझे इसकी जुरूरत है बलकि इसलिए क्योंकि मैं इसा करना चाता हूँ यह सीखने के दिल्चस्प पर किरिया है मैं अपना फाइनन्स से लाइकियों इसलिए विक्षित करता हूँ क्योंकि मैं दुनिया के सबसे तेज़ और सबसे बड़े खेल में भाग लेना चाता हूँ और अपने छोटे तरीके से मैं मानवता कि अबूत्पुरु विकास का हिस्सा होना चाता हूँ एक एसे यूप का जहां इनसान विशुद रूप से केवल अवने दिमाग से काम करते हैं शरीर से नहीं इसके अलावा यहां ज़्यादा रोमांस है यहां पैसा है यहां डर है यहां आनंद है इसलिए मैं अपनी फाइनेंशियल गुद्धी में निवेस करता हूँ और अपनी सबसे शक्ति साली संपत्ती को विक्सित करता हूँ मैं बहादुरी से आगे बढ़ने वाले लोगों के साथ होना चाहता हूँ मैं पीछे रह जाने वाले लोगों के साथ नहीं होना चाहता हूँ मैं पैसे बनाने वाला एक्स आसान उगान देना चाहता हूँ, 1990 के दसक की सुरुवात में फिनिक्स की यार्थ्विवस्ता बहुत बुरी थी, मैं गुड मॉर्णिंग अमेरिका टीवी सीरियल देख रहा था, जब एक फाइनेंसियल प्लानर आया और उसने निरासावार्दी करना शुरू कर दिया, उसकी सलात ही, पैसे बचाओ, हर मेने सो डालर बचाओ, और सालिस सालों में आप भी करोण भी बन सकते हैं, खैर हर मेने निश्ची तरकम बचाना भी एक अच्छा विचार है, यह एक विकल्ब है, एक ऐसा विकल्ब जिसे बहुत से लोग मान लेंग दुनिया उनके पास से प्रूजरकत आगे बढ़ जाती है, जैसा मैंने कहा, अर्थवे उस्ता उसमें बहुत बुरे आल में थी, निवेसकों के लिए एक आदर्स बादार्स दिती थी, मेरा काफी पैसा उसमें स्टोप मार्केट और अपार्टमेंट आउसेज में पसा हु तो तेजी से बढ़ते वे बाजार में काम कर रही थी, निवेस करने के लिए यह सबसे बढ़िया मुका था, अर्थवे अस्ता बयानक थी, मैं बहुत छोटे छोटे निवेसों को तो बढ़नन नहीं कर सकता, परंतु कई बड़ी बातें जरूर बताना चाहूंगा, वे घर जिनकी कीमत कभी एक लाग डालर होती थी, अब पिछेतर सो डालर के रहे गए थी, परंतु स्तानिया रियल स्टेट आफिस में खरिदारी करने के बजाई, मैंने दिवालिया, वकील की आफिस या अदालत की सीडियों पर खरिदारी करना शुरू कर दिया, इन जगों पर प कील को कैशियर का चेक दे दिया, जब अनुमंद की कारवाई चल रही थी, तब मैंने अगवार में भी क्लपन दिया, कि पीछे तर अजार डालर का गर केवल साट अजार में भी का हुए, और किसी डाउन पेमेंट की जुरूरत नहीं है, मेरा फोन ततकाल वैस्त हो गया, औ अत्यन्त रुतमांसकारी गठना करम के बीच, घर कुछी मिंटों में भिग गया, मैंने पच्छी सो डालर की परसेसिंग फीस मांगी, जो मुझे खुछी खुछी दे दी गई, और इसके बाद कानूनी नमांतरन की कारवाई चलू होगी, मैंने अपने मित्र के दो जार डा में बेच दिया, मेरे पास करिदार का सपद बत्र था, जिसने मेरे संपत्ती वाले कालिम में 40,000 डालर जमा कर दिये थे, इस पूरी कारवाई में मुझे 5 गंटे लगे थे, तो अब जबकि आप में पैसे की समझ आ चुकी है, और आप अंक पढ़ सकते हैं, मैं आपको जातर पैसा बड़ी प्रोपर्टी और स्टाक मार्केट में फसा हुआ था, हम खरीदने और बेचने के सोदे में अपनी संपत्ती वाले कालम में 1,90,000 डालर से ज्यादा बनाने में कामियाब हो गए थे, इस तरह हर साल की अनुमानित आई 1,90,000 डालर हो गई थी, और इसका ज्यादा तर भाग हमारे प्राइवेट कोर्परेशन दवारा सुर्क्षित था, इस 19,000 डालर परतिवर्स का बड़ा हिस्सा हमारी कंपनी की कारों, पेट्रोल, ट्रिप्स, बीमें, इंग्राहकों के सारे देनर इत्यादी चीज़ों पर खर्च हो सकता था, जब तक सरकार क उसामदनी पर टेक्स लगाने का मोखा मिलता, तब तक या कानूनी रूप से खर्च हो चुका होता, अपने फाइनेंशियल गुद्धी के इस्तिमाल से पैसा इस तरह पुजा जा सकता है, बनाया जा सकता है, और सुरक्षित किया जा सकता है, यह इसका एक आसान उधारन है खुद से पूछें, एक लाग नब्यजार डालर बचाने के लिए आपको कितना समय लगेगा, क्या बैंक आपके पैसे बर दस फिस के ब्यास देगा, और सपत बतर तीस सालों तक वैब था, मुझे आसा है कि वे मुझे कभी एक लाग नब्यजार डालर नहीं देंगी, मुझे से लोग पूछते हैं कि क्या होगा अगर कोई वेक्टी पैसे नहीं चुकाई, एसा होता है, और यह एक अच्छी ख़बर है, 1994 से 97 में तक फिनिक्स रियल इस्टेट बाजार देश में सबसे ज़्यादा गर्म बाजार साबित हुआ, उस 60,000 डालर के घर को दुबार 70,000 डोलर में बेचा जा सकता है, और एक बार फिर से 200 डोलर पर्शेसिंग फीस के रूप में वसूल किये जा सकते हैं, नए खरीदार के लिए भी यह मुफ्त का सोदा होगा, और यह परकरियत चलती रहे सकती है, जब मैंने पहली बार घर बेचा था, तो मैंने केवल 2000 डाल पर भी बहुत सा पैसा किस तरह कमाया जा सकता है, दूसरे सोदे में दुबारा बेचे जाने पर मैं 2000 डालर अपनी जेब में डालता हूँ, और लोन को 30 सालों तक फिर से बढ़ा रेता हूँ, नए इस पर मेरी वापसी क्या होगी, अगर मैं बिना पैसे के पैसे बनाता हू मैं नहीं जानता, पर अगर यह सोडालर हर में बचाने से बैतर तो है ही, सोडालर हर में दरबसल डेर सोडालर परती मां की रखम है, च्योंकि 40 सालों तक इस पर पांस पिज़्दी का टेक्स लग चुका है, और एक बार फिर आई पांस पिज़्दी टेक्स लगता हूँ, बाजार की स्थितियां पांच साल पहले की स्थितिय से भी पूरी तरह अलग है फिनिक्स का रियल इस्टेट बाजार पूरे अमेरिका की इरश्या का केंदर बना हुआ है जो गरूस समय मनें साथ हजार डॉलर में बेचे थे आज उनकी किमत एक लाग दस अजार डॉलर हो चुकी है अब भी यह से मौकी है परंतु अब उनकी खोज करने में मुझे बहुत समय और पैसा कर्च करना पड़ेगा वे दुरलब है परंतु आज हजारों खरीदार इन सोदों की तलास में बटक रहे हैं और बहुत कम समझदारी वेरे मौके मौशूद है बाजार बदल चुका है यह आगे बढ़ने का समय है और संपत्री वाले कालम में दूसरे मौके डुमने का समय है आप यहां इसार नहीं कर सकते यह कानून के खिलाफ है आप जुट बोल रहे हैं मैं इस तरह की परतिक्रियाओं को ज़्यादा सुनता हूँ और क्या आप मुझे इसा करने का तरीका बता सकते हैं यह आगरे कम सुनता हूँ गणित असान है आपको इसमें पीजगणित या कैलकुलेशन की जुरूरत नहीं है मैं ज़्यादा इसलिए नहीं लिखता क्योंकि एस्क्रो कमपनी कानूनी सोदों को संभालती है और बुगतान की सेवा को भी मुझे चट ठीक करवाने या टाइलेक ठीक करवाने में जंजट भी नहीं उटानी पड़ती क्योंकि यह कामगर के मलिक का है यह उनका घर है कभी गवार कोई पैसा नहीं चुकाता और यह भी अच्छा होता है क्योंकि उसके विलम शुल्क मिलता है यह वे घर छोड़कर चले जाते हैं और प्रोपरटी एक बार फिर से बेश दी जाती है पोर्ट सिस्टम यह ऐसार संभाल लेता है और हो सकता है यह आपके इलाके में काम ने करें बाजार के स्थिति अलग हो सकती है पर तो यह उदान दरसाता है कि किस तरह एक आसान वित्यपर क्रिया कुछी समय में लाकों डाना बना सकती है जिसे बनाने में आपका ज़्यादा पैसा भी नहीं लगता परंतु ज्यादातर लोग इसा नहीं करते, ज्यादातर लोग मेनत करो और पैसे बनाओ की पुरानी सला सुनते हैं, लगवग 30 गंटे की मेनत के बाद, एक लाग 90 जार डालर संपत्ती वेले कॉलों में आगे और इसके लिए टेक्स भी नहीं देना पड़ा, इन मेंसे कौन से सला आपको ज़्यादा कठिन लगती है, नमबर एक, कड़ी मेनत करो, पचास विजदी की दर से टेक्स उकोओ, और फिर जो रकम बसती है, उसमें से बचत करो, आपकी बचत पर आपको पांस विजदी व्यास भिलता है, जिस पर एक बार फिर टेक्स लगता है, या, नमबर नमबर एक के परियोग द्वारा एक लाख नबे जार डालर बचाने में लगता है, क्योंकि समय आपकी सबसे बड़ी संपत्ती है, अब आप समझ सकते हैं, कि मैं क्यों चुप चाब अपना सी रेलाता हूं, जब मैं लोगों को यह कहते सुनता हूं, मेरा बच्छा स्कूल म लिए लिखा गया है कि किस तरह एक छोटी सी रकम बड़ी रकम में बदल सकती है, एक बार फिर, मेरी सफलता यह बताती है, कि मजबूत वित्य निम कितनी मेतवकून होती है, जो मजबूत वित्य सिक्षा से शुरू होती है, मैंने इसे पहले कहा है, और यह एक दम कि मैं इसे एक बार फिर दो रहना चाओंगा। वित्य गुति चार मुख्य तक ने की तक्ष्टाओं से मिलकर बनती है। नमबर एक वित्य साक्षरता पंकों को पढ़ने की योगेता। नमबर दो निवेश की रननेती धन दवारा धन बनाने का विग्यान। नमबर तीन बाजार, मांग और पूर्टी। ग्राहम बेल ने बाजार को वह दिया जो इसे चाहिए था। यही बिल गेट्स ने भी दिया। यह मोका भी बाजार ने दिया था। 20,000 डालर ने कोई मकान खरीद कर उसे 60,000 डालर में बेच दिया जाए। जबकि उसके असली किमत पीछे 30,000 डालर थी। कोई खरीद रहा था, कोई बेच रहा था। नमबर चार, कानून, अकाउंटिंग, कार्पोरेट, स्टेट और नेशनल कानून और नेतियों के बारे में जाग डुपता। मैं नीहमों के बितर रहकर खोल, मैं नीहमों के बितर रहकर खेलने की सला देता हूँ। अगर आप पैसे काविस्कार करना चाहते हैं तो आप में या मूल बूतादार सिला होना चाहिए या इन दक्षताओं का समन्वे होना चाहिए चाहिए आप इसा छोटे घर, बड़े अफ़र्टमेंट, कमपनिया, स्टो, बांड, विचुल फंड, मुल्यवान दातुएं, बे में भी बूम हो रहा था, और हर कोई उसमें जार रहा था, अमेरिका के आत्वे उस्ताओं ने पैरों पर खड़ी हो रही थी, मैंने 1996 में बेशना सालों कर दिया, और अब मैं पेरू, नार्वे, मलेशिया, और फिलिपिन्स की यात्रा कर रहा था, निवेस बढ़ गए थे, जहां तक खरिदारी का सवाल था, अब हम रियल एस्टेट बाजार बेशे बाहर थे, अब मैं अपनी संपत्ती वाले कालम के बीतरा आकड़ों को बढ़ते देखता हूँ, और शायद इस साल के आकरे में बेशना शुरू करता हूँ, यह कांग्रेश द्वारा पारित की ये कहना पड़ता है, कि वह इतनी रकम के लिए तैयार हो जाए और इसे टेक्स से बचाने के लिए तरीकिक हो जाए, मैं आपको सिर्फ इतनी सी बात बताना चाहता हूँ, कि निवेस आते जाते रहते हैं, मार्केट गढ़ता और बढ़ता रहता है, अर्थ वेवस्ताइं इतनी ज़्यादा बदलती है, आपके और आपके परिवार के लिए स्थाई आर्थिक सुरुक्षा के लिए उतने ही ज़्यादा मोके होते हैं, तो अपनी फैनेंसियल बुद्धी को विक्सित करने की जंजट क्यों उठाई जाए? एक बार फिर मैं यही कहूंगा, कि आप इसका जवाब दे सकते हैं, मैं जानता हूँ कि मैं क्यों इसे सिखता हूँ और विक्सित करता हूँ, मैं इसा इसलिए करता हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि परिवर्तन हो रहे हैं और होने वाले हैं, मैं परिवर्तनों का स्वागत करता हूँ, और अतीत से चिपका नहीं देना चाहता, मैं जानता हूँ कि मार्केट में जौार आएगा और मार्केट में बाटे भी आएगा मैं लगातार अपने फाइननसियल गुद्धी को विक्सित करना चाहता हूँ क्योंकि मार्केट में हर परिवतन पर कुछ लोग अपने लोकलियों के लिए अपने गुपने टेक कर भीख मागेंगे इसी समय कई दूसरे लोग जिन्दगी दवारा दिये गए इन निम्बूओं को लेकर उन्हें करोडों में बदल लेंगे और हमें यह नहीं बूलना चाहिए यह हमें कभी कभार जिन्दगी निम्बू दे देती है यही फाइनेशल बुद्धी है मुझसे अक्सर पूछा जाता है कि मैंने निम्बूओं को किस तरह करोडों में बदला व्यक्तिकत रूप से मैं व्यक्तिकत निवेशों के कई और उधान देने से जिजगता हूँ मैं इसलिए जिजगता हूँ क्योंकि मुझे डर है कि मुझे बड़ बोला या अपने सेखी बगारने वाला कहा जाएगा यह मेरा इरादा नहीं है मैं सिर्फ इसलिए उधान देता हूँ ताकि उसके अंकों और समयावद्धी से सची और सामान गट्णाओं को बताया जा सके मैं उधारन इसलिए देता हूँ ताकि आपको यह बता सकूँ कि यह आसान है यह ज़दा आसान है अगर आप फाइनेंशियल बुद्धे के चार स्थम्बों के जानकार है वेक्टिकत रूप से फाइनेंशियल बुद्धे के लिए दो मुखे सादनों का इस्तेमाल करता हूँ रियल एस्टेट और सोटे स्टोप्स मैं रियल एस्टेट को अपने निव की तरह इस्तेमाल करता हूँ हर दिन मेरी प्रोपर्डी कैश्ट फ्लोप बदान करती है और उनका मुल्य बढ़ता जाता है सोटी पूंजी के स्टोप्स को तेज बढ़ोतरी के लिए इस्तेमाल किया जाता है मैं अपने द्वारा की गई हर चीज की अनुसंसा नहीं करता दारण के वल उदारण ही है अगर आउस्टर बहुत जटिल है और मैं निवेस को नहीं समझ़ पाता हूँ तो मैं निवेस नहीं करता हूँ पैसे के बारे में निरने लेने में हमें केवल साधारन गनी तोर कमन सेंस की दूरूरत होती है उदारनों का प्रियोग निमन पांच कारणों से किया जाता है नमबर एक, लोगों को ज़्यादा सीखने के लिए प्रेयरित करने के लिए नमबर दो, लोगों को यह बताने के लिए कि अगर नियू मजबूत है तो पैसे का महल बनाना असान है नमबर तीन, यह बताने के लिए कि कोई धेर सारा पैसा बना सकता है नमबर चार, यह दिखाने के लिए कि आपके लक्षों को हासिल करने के करोड़ों तरीकी है नमबर पांस यह बताने के लिए कि यह कोई गाखेट विक्यान नहीं है 1989 में मैं ओरेगन के पोर्ट लेंड में एक खूपसूर जगह पर जोगिंग किया करता था यह एक उपनगर था जहां छोटे छोटे गर बने हुए थे वे छोटे और सुन्दर थे हर कई मुझे विकाओए के बोर्ट दिखते थे इंबर मारकेट का बुरा हल था स्ठोक मारकेट में क्रेश हुआ था और अर्त व्यास्ता में मन्दी थी एक सरक पर मैंने विकाओए का बोर्ट देखा काफी लंबे समय से बहा लगा हुआ था वैं पुराना दिख रहा था एक दिन इसके पास से जोगिंग करते समय मेरी मुलाकात इसके मालिक से हो गई जो परिशान दिख रहा था मैंने पूछा आपने अपने घर की क्या किमत लगाई है मालिक गुमा और फीकी मुस्कुराड के साथ कहा आप कीमत लगा ले यह है एक साल से ज़्यादा समय से भिका हुए है और अब तक कोई इसे देखने तक नहीं आया मैंने कहा और आदे गंटे बाद मैंने इसे 20,000 डालर में खरीब लिया जो उसके द्वारा मांगी गी कीमत से कम थी यह है दो बेटरूम का चोटा सा सुन्दर घर था जिसकी खिड़कियों पर जिंजर ब्रेंड टिम था यह 1930 में बना था और इसका रंग हलका निला था अंदर एक सुन्दर चटानी अंगी थी और चोटे चोटे दो बेटरूम थे यह किराई पर देने के लिए एक आदर्स गर था मैंने मालिक को 45,000 डालर के घर के लिए 5,000 डालर नगर दिये जिसकी असरे किमत 65,000 डालर होगी परंत दिक्कत सिर्फ इतनी थी कि इसे कोई खरीदना नहीं चाहता था मालिक न एक अपते मेजे खाली कर दिया और वहे इससे पीछा चुड़ा कर खुश हुआ मेरा पहला किराई दायर वहां आ गया जो एक स्थानिय कालेज में प्रोफेसर था मार्टगेज, खर्थ और मैनेजमेंट फीच चुपाने के बाद हर महिने के आखिर में मेजीजे में आकर ओरेगन और वासी गिटन में खरिदारी कर रही थी मैंने उस छोटे गर को कैलिपोर्टनिया से आये कि युव अदमपती को 95,000 डालर में बेश दिया जिनने यह बहुत सस्ता सोदा लग रहा था इस सोदे में मुझे लगबग 40,000 डालर का कैपिटल गेन हुआ जो मैंने 1031 के टेक्स वहिन एक्सेंज में रख दिया और मैं अपने पैसे को लेकर कोई बड़ी प्रोपर्टी खरीद ने चल दिया एक महिने में मुझे बीवर्टन ओरेगन में इंटेल प्लांट के पास 12 यूनिट का एक अपार्टमेंट मिल गया उसके मालिक जर्मनी में रहते थे और उन्हें इसके कीमत का अंदाजा ही नहीं था और यह एक बार फिर वे उसका पीछा चुड़ाना चाहते थे मैंने साड़े चार लाग डॉलर के इमार्ट के लिए दो लाग पीछे तर अजार डॉलर का प्रस्ताव दिया वे तीन लाग डॉलर पर मान गई मैंने इसे खरीद लिया और इसे दो साल तक हमने पास रखा फिर उसी 1031 एक्सचेंज पर खिरिया का फाइदा उठाते हुए मैंने उसी मारत को 4,95,000 डालर में बेस दिया और एरिजोना फिनिक्स में 30 यूनिट का अपार्टमेंट खरी लिया तब तक हम फिनिक्स चले गए थे हमें वैसे भी इसे बेसना था पहले जो हाल ओरेगन के बाजार का था वही मंदी का माहूल फिनिक्स के रियल इस्टेट मार्केट में देखने कुछ मिला फिनिक्स में 30 यूनिट की अपार्टमेंट बिलिंग की किमत 8,95,000 डॉलर थी इस में से 2,25,000 डाउन पेमेंट की 30 यूनिट से आने वाला पांस अजार डालर परती महां से कूच जा रहा था एरिजोना का बाजार भी बढ़ने लगा और 1996 में एक कोलोरेडो के निवेशक ने हमें उस प्रोपर्टि के लिए 12,00,000 डालर देने का परस्ताव रखा मेरी पतनी और मैं बेचने पर विचार कर रही थे परन्तु हमने यह देखने का इंतजार किया कि क्या कांग्रेस कैपिटल गेन कानूनों में परिवर्तन करेगी अगर वह परिवर्तन करती है तो प्रोपर्टि की किमत 15 से 20% तक बढ़ जाएगी इसके अलावा हर मेने 5,000 डालर मिलते रहना अच्छा लगता था इस उदारन में मुद्दे की बात यह है कि किस तरह एक छोटी रकम एक बड़ी रकम में बदली जा सकती है एक बार फिर मैं यह कहना चाहता हूँ कि इसके लिए फैनेंसिल स्टेटमेंट निवेस की रननेती बाजार की समख और कानून की जानकारी होनी चाहिए अगर लोग इन विशों के बारे में जानकारी नहीं रखते हैं तो स्पस्ट रूप से वे स्टंडर्ड सलागा पालन करेंगे जो कहती है सुरक्षित खेलो और सुरक्षित निवेसों में पैसा लगाना चाहिए सुरक्षित निवेसों के साथ समझा यह है कि वे अक्सर बहुत कम मुनाफ़ा देते हैं उन्हें इतना सुरक्षित बना दिया जाता है कि उन से मिलने वाला मुनाफ़ा कम हो जाता है ज्यादातर बड़े ब्रोकरे जाउसेज जो कि मबरे सोदों से बस्ते हैं ताकि वे खुद की और अपने ग्राकों के सुरक्षा कर सके और यह निती समझदारी की भी है असली गर्म सोदे नोसिक्षियों को नहीं दिये जाते प्राइस सरवसरे सोदे उन लोगों के लिए सुरक्षित रखे जाते हैं जो इस खेल को अच्छी तरह समझते हैं और यह सोदे अमीरों को और भी अमीर बना देते हैं वैसे भी इस तरह के जो कि मबरे सोदे नोसिक्षियों के सामने रखना तकने की रूप से घर कानूनी माना जाता है पर अंतो यह सा कभी कभार होता भी है मैं जितना ज़्यादा परिश करत होता जाता हूँ उतने ही अवसर मुझे मिलते जाते हैं जिन्दगी में फाइनेशल बुद्धी विक्षित करने का एक और फायदा यह होता है कि इस से हमारे सामने ज़्यादा तर अवसर आते हैं और आपकी financial बुद्धी जितनी ज़ादा बढ़ती है, आपके लिए यह वताना असान होता है, कि कोई सोदा अच्छा है या बुरा, आपकी बुद्धी ततकाल एक बुरे सोदे को पैचान सकती है, या एक बुरे सोदे को अच्छे सोदे में बदल सकती है, मैं जितना ज़्यादा सीखता हूँ, और सीखने के लिए भी बहुत कुछ बाकी है, मैं उतना ही ज़्यादा पैसा सिर्फ इसलिए कमाता हूँ, क्योंगी समय के साथ-साथ मेरा अनुबव और बुद्धी बढ़ती जाती है, मेरे कुछ दोस, अब भी सुरक्षित खेल खेल र यह मेरा फार्मूला है, मैं छोटे भेमाने पर शुरू करता हूँ, और बीज बोता हूँ, कुछ बीज उग जाते हैं और कुछ नहीं उगते, हमारे रियल इस्टेट कोर्परेशन में हमारे पास करोडों डालर की प्रोपर्टी है, यह हमारा अपना REIT याने रियल इस्टे टैक्से से खरीडी गई यह प्रोपर्टी, उस किस्मती से तेजी से पढ़ते बाजार में ज़्यादा कीमती हो गई थी, और टैक्से मुक्त रहते हुए इन्हें खरीदा और बेचा गया था, और इसा कई सालों तक किया गया था, हमारा एक स्टोप पोर्टफोलियो हुई ह जिसे मैं और मेरी पत्नी हमारा परसनल म्यूचिल फंड कहते हैं, हमारे कुछ दोस्त, हमारे जैसे निवेशकों के साथ ही बिजनस करते हैं, जिन के पास हर महिने निवेश करने के लिए कुछ अतिरी धन होता है, हम ज़्यादा जोखिम वाली प्राइविट कंपनियों के श शेयर की दर पर एक लाग शेयर खरीदे, छै महीने बाद जब कंपनी शेयर बाजार में दर्ज हो गई, तो उसके शेयर कबाओ दो डालर परती वर्ष हो गया, अगर कंपनी का प्रबंदन अच्छा है, तो कीमते बढ़ती रहेंगी, और स्टोप 20 डालर परती शेयर या इस जुआ है, अगर आप सोदे में अपना पैसा फेंक रही है, और बगवान से सफल होने की दुआ कर रही है, आपको अपनी तक में किरियान, मुद्धी और खेल के प्रती प्रेम की जरूरत होगी, ताकि जोखिम कम से कम रहे, वैसे जोखिम तो होता ही है, यह फैनाशिल गु जैसे मैं लोगों को लगातार प्रेडित करता हूँ, कि वे स्टोक रियल स्टेट या दूसरे बाजारों में निवेस करने के बजाई, फैनाशिल बुद्धी में निवेस करें, आप जितने ज़्यादा स्मार्ट होंगे, आपके सफल होने के अफसर उतने ही ज़्यादा हों मैं वेक्तिकत रूप से जिन स्टोक में निवेस करता हूँ, उनमें बहुत ज़्यादा जोखिम होता है, और इसलिए मैं उनके अंसंसा नहीं करता हूँ, मैं इस खेल को 1989 से केल रहा हूँ, और मैंने इसमें काफी अनुववासिल किया है, परंतो अगर आप दुबारा पढ कि इस तरह के निवेस ज्यादातर लोगों के लिए जोखिम बरे क्यों होते हैं, तो आप अपने जिन्दिगी को अलग तरह से निधरित कर सकेंगे, जिसमें 25,000 डालर से एक साल में 10,000,000 डालर बनाना आपके लिए कम जोखिम बरा होगा, जैसा पहले ही कहा जा चुका है, म मैं आपको वैसा करने की सलाह नहीं देता हूँ, मैं सिर्फ आपको यह समझाना चाहता हूँ, कि यह आसान है और संभव है, बात इतनी सी है कि वोसत आदमी के लिए एक लाग डालर से ज़्यादा की पर्तिवर्साई अच्छी होती है, और इसे असिल करने में ज़्यादा मे कर सकते हैं, तो एक लाग डालर की अतिरिक आए आपको सुखद लगेगी, चाहे आप काम कर रहे हूँ या नहीं, आप चाहें तो काम कर सकते हैं, या चाहें तो काम छोड़ सकते हैं, और सरकारी टेक्स सिस्टम को अपने विरोध के बजाई, अपने समर्थन में भी करता हूँ, कैश फलो भी आम तोर पर स्थाई ही होता है, और अगर इसे अच्छी तरह मैनेज किया जाए, तो इसकी कीमत बढ़ने की भी समावना होती है, रियल एस्टेट की ठोसादार सिला होने के कारण, मैं जोखिम मेरे स्टोक्स करीदने का खत्रा मोल ले सकता हूँ, अगर मुझे स्टोक मार्केट में खासा अनुनापा होता है, तो मैं मुनापे पर कैपिटल गेंस टेक्स देता हूँ, और बची होई रकम को रियल एस्टेट में लगा देता हूँ, ताकि मेरी संपत्ती की नीव और ज़्यादा मजबूत हो जाए, रियल एस्टेट पर एक थोड़ी सी दूर, इसे शांदारमों के हैं, जिने ज़्यादातर लोग नजर अंदास कर देते हैं, सिंगापूर में, जहां भी रियल एस्टेट की किमते बहुत ज़्यादा चल रही हैं, ऐसी बहुत सी प्रोपरटीज हैं, जो चंद मिनटों की ड्राइविंग की दूरी उसलिए जब भी मैं किसी को यह चाहत च पहते सुनता हूं, आप यहां ऐसा नहीं कर सकते तो मैं उन्हें यह याद दिलाता हूँ, कि शायद आपको यह कहना चाहिए मैं नहीं जानता कि यहां इसा कैसे किया जा सकता है महान अवसरों को आपकी आँके नहीं देख सकती उन्हें आपके दिमाग से देखा जा सकता है जादातर लोग सिर्फ इसलिए अमीर नहीं बन पाते क्योंकि उन्हें यह जानने के लिए financial perception ही नहीं मिला होता है कि वे अबने सामने पड़े वे उसरों को देख सकें और उन्हें पैचान सकें मुझसे अक्सर पूछा जाता है मैं शुरुआत कैसे करूँ पिछले अध्याई में मैंने आर्थिक सुतंतरता की रहा पर चलने वाले दस कदमों का उलेक किया है परंतु यह हमेसा याद रखें कि आपको मज़ा आना चाहिए यह केवले खेल है कई बार आप जीत जाते हैं और कई बार आप कोन वो मिलता है परंतु हमेसा आनंद ले जादातर लोग कभी नहीं जीत पाते क्योंकि उन्हें हार का डर लगा रहता है इसलिए मुझे स्कूल मुर्ख का पूर्ण लगता है स्कूल में हम सीखते हैं कि गलतियां बुरी बात होती है और गलतियां करने के लिए हमें सजा दी जाती है परंतु अगर हम इंसानों को सीखने की परकरिया पर नज़र डाले तो हम पाएंगे की इंसान गलतियां करके ही सीखते हैं हम गिर गिर कर ही चलना सीख पाते हैं अगर हम कभी नहीं गिरे तो हम कभी चल भी नहीं पादेंगे यही मोटर साइकल चलाने के बारे में भी सही है मेरे गुटने पर आप भी चोटके निसान है परंतु आज मैं बिना सोचे मोटर साइकल चला सकता हूँ यही अमीर बनने के बारे में भी सही है दुर्बाग्य से जएधातर लोगों के public fellowship अमीर ने बन पने का मुख्या कारण यह है कि वे हारने से ड़ते हैं, जीतने वाले हारने से नहीं ड़ते, परंतु हारने बाले ड़ते हैं सफलता की प्रक्रिया का एक वाग ऐसे बलता भी है जो लोग ऐसे बलता से ड़ते हैं सफलता उनसे बचती है मैं पैसे कमाने को टेनिस के खेल की तरह मानता हूँ मैं मेहनत से खेलता हूँ, गलतियां करता हूँ, गलतियां सुधारता हूँ और ज्यादा गंतिया करता हूँ, सुधारता हूँ और इस तरह से मेरा खेल सुधारता जाता है अगर मैं खेल में हार जाता हूँ तो मैं नेट के पास जाकर अपने विरोधी से हाथ मिलाता हूँ मुस्कुराता हूँ और कहता हूँ अगले शेनिवार को मिलेंगे निवेसक दो तरह के होते हैं पहले और सबसे आम तरह के निवेसक वे लोग होते हैं जो एक package में निवेस करते हैं वे retail outlet में phone करते हैं जैसे एक real estate company या stock broker या financial planner को और फिर वे कुछ खरीदते हैं यह है एक mutual fund, stock या bond हो सकता है यह है निवेस का एक अच्छा, साब सुत्रा और आसान तरीका है यह है उसी तरह की खरीदारी हो गई जैसे कोई ग्रहक computer store में जाकर चेल पर रखके computer को खरीद ले दूसरी तरह के निवेसक वे होते हैं जो निवेसों को बनाते हैं इस तरह के निवेसक आम तोर पर सोदों को असेंबल करते हैं जिस तरह computer engineer, computer के पुर्जों को असेंबल करते हैं मैं यह है तो नहीं जानता कि computer के पुर्जों को किस तरह असेंबल किया जाता है परन्तु मैं यह है जानता हूँ कि आर्थिक अफ्रों के पुर्जों को किस तरह ऐसेंबल किया जा सकता है या मैं ऐसे लोगों को जानता हूँ जो ऐसा करते हैं दूसरी किस्म का निवेसगी प्रोफेशनल निवेसक होता है कई बार तो पुर्जों को इकठा करने में सालों लग जाते हैं और कई बार वे कभी कठे नहीं हो पते मेरे अमीरी डेड़ी ने मुझे दूसरी किस्म का निवेसक बनने के लिए प्रोचाइट किया यह सीखना मैत्वकूर्ण है कि फुर्जों को किस तरह आसे बिल किया जाए क्योंकि यहीं पर भारी जीत का मुखा होता है और अगर किस्मत आपके साथ नहीं हो तो यहीं पर भारी नुकसान का खत्रा होता है अगर आप दूसरी किस्म के निवेसक बनना चाहते हैं तो आपको मुख्य रूप से तीन मुख्य दक्षताईं विक्षित करने की जुरूरत है फाइनेंशल बुद्धी के अलावा इन दक्षताउं की जुरूरत होती है किस तरह ऐसे मुख्यों को खोजे जो दूसरों को दिखाई नहीं देता हो दूसरे लोग अपनी आँखों से उस मुख्य को देख नहीं पाएंगे पर आप अपने दिमाग से उस मुख्य को देख सकते हैं उधारन के लिए मेरे एक दोस्त ने एक तुराना गर खरीदा यह दिखने में बुरा सा था हर एक को हैरत थी कि उसने इसे क्यों खरीदा परन्तु दूसरे जो देख नहीं पाए थे और जो उसने देख लिया था वह यह था कि उस गर के साथ चार खाली जमीन के टुपड़े भी थी उसने यह कंपनी जाकर पता कर लिया था गर खरीदने के बाद उसने उसे तोड़ दिया और उन पांसो पलाटों बिल्टर को बेश दिया इस सारे सोदे में उसे अपने मूल निवेस से तीन गुना रकम मिली उसने दो मैने के काम में पिछे तरहजार डालर कमा लिए यह बहुत ज़्यादा रकम तो नहीं है परन्तु यह जन्यूनतम वेतन से तो ज़्यादा ही है और यह तकनी की रूप से कठिन भी नहीं है नमबर दो पैसा किस तरह जुटाया जाए ओसत आदमी बेंक जाता है परन्तु इस दूसरे किसम के निवेस सरक को यह पता होना चाहिए कि पूंजी किस तरह जुटाई जाए और बिना बेंक जाए कितने तरह को से पैसा जुटाया जा सकता है मैंने यह सीखा कि बिना बेंक की मदद लिए घर कैसे खरीदा जा सकते है घर करीदना मैतुपों नहीं है परन्तु पैसा ही कठा करना मुल्यवान कला है अक्सर मैं लोगों को यह कहते सुनता हूँ बेंक मुझे कर्ज नहीं दे रही है या मेरे पास यह खरीदने के लिए पैसे नहीं है अगर आप दूसरी किसम के निवेसिक बनना चाहते हैं तो आपको यह सीखने की ज़रूरत है क्योंकि इसी कारण ज्यादा तर लोग की युजनाई ठप हो जाती है दूसरे सब्दों में ज्यादा तर लोग सिर्फ इसलिये सुदे नहीं कर पाते क्योंकि उनके पास पैसा नहीं होता अगर आप इस बादा को पार कर सकते हैं तो आप एसे लोगों से मिलो आगे होंगे जिन्होंने इन दक्स्ताओं को नहीं सिखा एसे कई मोके आई हैं जब मैंने घर या स्टोग या पार्टमेंट बिल्डिंग को खरीदा है जबकि मेरे पास बैंक में एक भी पाई नहीं थी मैंने एक अपार्टमेंट हाउस को बारा लाख में खरीदा मैंने इसके लिए एक अनुमंद किया जो खरीदार और बेचने वाले के बीच में लिखित अनुमंद था फिर मैंने एक लाग डालर का डिपोजिटी कटा किया जिससे मुझे बाकी पैसे के जुटाने के लिए 90 दिन की मौलत मिल गई मैंने ऐसा क्यों किया क्योंकि मैं जानता था कि इसके असली किमत 20 लाख डालर थी मैंने इस पैसे को कभी नहीं जुटाया इसके बजाए जिस आदमी ने मुझे 1 लाख डालर दिये थे उसने मुझे 50,000 डलर दिये ताकि यह मेरी जगह पर आ जाए और इस तरह वह मेरी जगह पर आ गया और मैं इस निवेश से बाहर निकल गया और इस काम में मेरे कुल जमा तीन दिन लगे एक बार फिर मैं यह कहना चाहता हूँ कि आप क्या खरीगते हैं यह मेतवपून नहीं है मेतवपून यह है कि आप कितना जामते हैं निवेश करना खरीदना नहीं है यह एक ग्यान है नंबर तीन किस तरह समार्ट लोगों को संगिठित किया जाए ऐसे लोग समझदार होते हैं जो या तो अपने से ज़्यादा समझदार लोगों के साथ काम करते हैं या उन्हें काम पर रखते हैं। जब भी आपको सला की जरूरत हो तो या सुनिश्चित कर लें कि आपका सलागार समझदार हो। सीखने के लिए बहुत कुछ हैं परन्तो इसके पुरुषकार भी बहुत कीमती हो सकते हैं। अगर आप इन दक्षताओं को नहीं सीखना चाते हैं तो आपको पहली किस्म का निवेसक बनने की सला दी जाती है। आप जो जानते हैं वही आपकी सबसे बड़ी पूंजी है। आप जो नहीं जानते हैं वही आपका सबसे बड़ा जोखिम है। जोखिम तो हमेशा रहता है। इसलिए इससे बचने के बजाए इसे मैनेज करना सिखें। धन्यवाद। आईए चलते हैं अध्याई साथ की तरफ जो है शीखने के लिए काम करें पैसे के लिए काम मैं करें रिच डैड पूर डैड अध्याई साथ सीखने के लिए काम करें पैसे के लिए काम नए करें 1995 में मैंने सिंगापूर के एक अख़वार में एक इंट्रिव दिया युवा महिला रिपोर्टर समय पर आगई और इंट्रिव तद्काल सुरू हो गया हम एक अलिशान होटल की लोबी में काफी की चुश्कियां ले रहे थे और मेरी सिंगापूर यात्रा के उदेशे पर चर्चा कर रहे थे मैं प्लेट फार्म पर जिग जिगलर के साथ पैठने वाला था वे प्रेणा पर चर्चा करने वाले थे और मैं अमीरों के रहे शे पर बोलने वाला था एक दिन मैं भी आपकी तरह बेस्ट सेलिंग लेखक बनना चाहती हूँ उस महिला ने कहा मैंने उसके कई लेख पड़े थे और मैं उससे प्रवावित भी वा था उसकी लेखन शेली दमदार और स्पस्ट थी उसके लेखों में पाटकों की रूची जगाने की क्षमता थी आपकी शेली बहुत बढ़ी है मैंने जवाब दिया कौन सी चीज आपको अपने सपनों को हकीकत में बदलने से रोक रही है मेरा काम कहीं का कहीं जाता है उसने शान्ती पूरवक कहा हर आदमी कहता है कि मेरा उपन्यास बहुत पड़ी आए परन्तु कुछ नहीं होता इसलिए मैं अकबार के लिए काम कर रही हूँ कम से कम इससे मेरा खर्श तो चल जाता है क्या आप इस बारे में कोई सुझाओ देना चाहेंगे हाँ बिल्कुल मैंने उत्सा से कहा सिंगापूर में मेरा दोस्त है वह एक स्कूल चलाता है जहां लोगों को बेजने का पर्शिक्षन दिया जाता है वह है सिंगापूर में कई चोटी के कॉर्परेशन के लिए सेल्स ट्रेनिंग कोर्स चलाता है और मैं समझता हूँ कि उसके कोर्स में शामिल होने के से आपका करियर बहुत ज़्यदा विक्सित हो जाएगा उसका सरीर सक्त हो गया आप यह कहना चाते हैं कि बेजना सीखने के लिए मैं ज़े स्कूल जाना पड़ेगा मैंने सेम्ती में सीरे लाया आप सचमूच ऐसा कह रहे हैं या मजा कर रहे हैं एक बार फिर मैंने सेम्ती में सीरे लाया इसमें गलती क्या है मैं अब अपने सब्द वापस लेना चाता था उसे मेरी किसी बात से बुरा लग गया था और अब मैं सोच रहा था कि कितना अच्छा होता अगर मैंने उसे कोई भी सुजाओन नहीं दिया होता उसकी मदद करने की कोशिस में अब मैं खुद के सुजाओ की रक्षा करता नजर आ रहा था मेरे पास अंग्रेजी साइटे में मास्टर डिग्री है मैं सेल्जमेन बनना सीखने के लिए स्कूल जाऊं क्या मैं एक प्रोफेशनल हूँ मैं एक प्रोफेशन में प्रशिक्सित होने के लिए स्कूल गई थी ताकि मुझे सेल्जमेन नहीं बढ़ना बढ़े मैं सेल्जमेनों से नफरत करती हूँ उन्हें के वल पैसा चाहिए होता है तो आप मुझे बताएं कि मैं सेल्जगाते हैं क्यों करूँ अब वो अपना ब्रीफ के स्ताकत से बंद कर रही थी इंट्रिव्यू खतम हो गया था कोफी टेवल पर मेरी एक बेस चेलिंग पुस्तक रखी हुई थी मैंने इसे उठाया और उसके द्वारा लिखे गए नोट्स को भी अपने दूसरे हाथ में रखा क्या आप इसे देख सकती हैं मैंने उसके नोट्स की तरफ इसारा किया उसने अपने नोट्स पर नजर डाली क्या उसने उल्जन में कहा एक बार फिर मैंने उसके नोट्स की तरफ जानबूज कर इशारा किया उसके पैड पर उसने लिखा था रावट कियोसा की बेस्ट सेलिंग लेखक यहाँ पर बेस्ट सेलिंग लेखक लिखा हुआ है नए की बेस्ट राइटिंग लेखक उसकी आंखे तत्काल फैल गई मैं बहुत पुरा लेखक हूँ आप बहुत बढ़िया लेखक है मैं सेल्स कुल गया हूँ आपके पास master degree है, दोनों को इकठा कर ले और आप एक best selling लेखक और एक best writing लेखक बन सकती है उसकी आंखों में गुसा था मैं कभी इतनी नीचे नहीं गिरूँगी कि बेचना सीखने के लिए परसिक्षन लूँ आप जैसे लोगों को तो लिखना ही नहीं चाहिए मैं एक professional लेखक हूँ और आप एक salesman है, यह सही नहीं है उसने अपने बाकी के notes भी समेट लिए और वैसिंगापूर की उस नम सुबह में तेजी से बाहर निकल गई कम से कम उसने अगले दिन मुझे एक अच्छा coverage दिया दुनिया smart, गुणी, सिक्षित और प्रतिवा संबल लोगों से भरी हुई है हम उनसे हर दिन मिलते हैं, वे हमारे चारों तरफ है उस दिनों पहले मेरी कार में कुछ गड़वड हो गई थी मैं एक गैरेज में गया और यूवा मेकेनिक ने उसे कुछ मिंटों में ठीक कर दिया इंजन की आवाज सुनकर यूँसे समझ में आ गया था कि गड़वड कहां थी, मैं हैरान, देखता रहा दुखत सस्तो यह है कि परतिवाई प्रयाप्त नहीं होती मुझे लगातार यह देख देखकर जटका लगता है कि परतिवासंपन लोग कितना कम-कमाजबाते है मैंने अभी हाल ही सुना है कि पांच पिजदेजी भी कम अमेरिकी एक साल में एक लाग डालर से ज़्यादा कम आपाते है मैं इसे परतिवासालिय और उत्षिक्षित लोगों से मिला हूँ जो एक साल में 20,000 डालर से भी कम-कमाते है मेडिकल वेवसाई में विशे सग्यता रखने वाला एक वेवसाईक सलाकार कि कितने डोक्टर, दंद चिकित सक और दूसरे लोग पैसे की समस्चा से जूज रही है और मेरी सोच यह थी कि एक बार डाक्टर बनने के बाद तो पैसा उनके घर परसने लगता है इस वेवसाईक सलाकार ने मुझे एक बड़ी अवाक्य दिया तो वे भारी दोलत से सिर्फ एक दक्सता दूर है इस वाक्य का यह मतलब है कि ज़्यातर लोगों केवल एक और दक्सता सीखने की जरूरत होती है और इसके बाद उनके अब्दनी अपने आप बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी मैं यह पहले ही बता चुका हूँ कि फाइनांसियल बुद्धी, अकाउंटिंग, निवेस, मार्केटिंग और कनून का समने में है इन चार तक्निकी दक्सताओं को मिला दें और पैसे से पैसा बनाना ज़्यादा असान हो जाएगा जब पैसे की बात आती है तो ज़्यादा तर लोगों में केवल ज़्यादा कड़ी मेहनत करने की दक्सता होती है दक्सताओं के समने में का एक अच्छा उदारन अकबार की उस रिपोर्टर का है अगर वैं सेल्ज और मार्केटिंग के क्षेतर में दक्सता हासिल कर ले तो उसकी आमदनी हवा से बातें कर सकती है अगर मैं उसकी जगह होता तो मैं एड़टाइजिंग, कॉपी राइटिंग और सेल्ज के पॉर्स में शामिल हो जाता फिर अख़बार में काम करने के बजाए मैंने किसी एड़टाइजिंग एजेंसी में नोपरी कोजी होती चाहे इस काम में वेतन कम ही मिलता पर अंदू इससे वह यह सीख जाती कि सफल एड़टाइजिंग में परियुक्त होने वाले शोटकट का परियुक किस तरह किया जाई उसे अपना कुछ समय जन संपर्ग में भी देना होता जो एक मैत्वों दक्षता है वह यह भी सीखती कि मुख्त परचार के लिए किस तरह लाकों कमाई जाए फिर रातों में और सब्तान्तों में वह अपना महान उपन्यास पूरा करती जब वह पूरा हो जाता तो वह अपनी पुस्तक को बेशने के लिए ज़्यादा अच्छी स्थिति में होती फिर कुछ ही समय में वह एक बेस्ट सेलिंग लेखी का हो सकती थी जब मैंने अपनी पहली पुस्तक इफ यू वांट टू बी रीच एंड हैपी डॉंट गो टू स्कूल छपवाई तो एक परकासक ने मुझे यह सुजाओ दिया कि मैं सिर्शक को बदल कर दा इकोनोमिक सोफ एजुकेशन कर दू मैंने परकासक से साफ कह दिया इस तरह के सिर्शक से उस तक कि कुल दो परतियां भी खेनी एक तो मेरा परिवार खरी देगा और दूसरा मेरा सबसे अच्छा दोस्त दिक्कत यह है कि वे दोनों ही से मुफ्त में पाने की आसा करेंगी इफ यू वान्ट टू बी रिच एंड हैपी डॉंट गो टू स्कूल सिर्शक को जान बुज़ कर चुटिला बनाया गया था क्योंकि मैं जानता था कि ऐसा करने से इसे हजारों टन परचार मिलेगा मैं सिख्षा का समर्थक हूं और सिख्षा के सुधार में विश्वास करता हूं अन्यथा मैं अपने पुरातन पंति शिक्षा तंतर को बदलने की बार बार मांग क्यों करता इसलिए मैंने एक ऐसा टाइटल चुना जो टीवी और रेडियो शोव पर ज्यादा परचारित हो सकता था सिर्फ इसलिए क्योंकि मैं विवादासपद होने से नहीं ड़ता कहीं लोगों का विचार था कि मैं कोई फूट केट था परन्तु पुस्तक बिकी और बहुत बिकी जब मैं यूएस मर्चेंट मरीन अकेडमी से 1969 में ग्रेजुट हुआ तो मेरे पड़े लिखे डेड़ी बहुत खुश हुए Standard Isle of California ने मुझे अपने आईल टेंकर फ्लीट में काम दे दिया मैं थर्ड मेट था और हलानकी मेरी तनकुआ मेरे साइपाटियों की तुलना में कम थी परन्तु कालेस के बाद पहले काम के इसाब से ठीक थी मेरी शुरुवाती तनकुआ 42,000 डालर परती वरस थी जिसमें और टाइम भी शामिल था और मुझे केवल साथ महीने काम करना पड़ता था बाकी के पांस महीने मेरी चुट्टी थी अगर मैं चाहता तो मैं एक सायक शिपिंग कम्बनी के साथ वियतनाब जा सकता था और अपनी पांस महीनों की चुट्टियों के बदले अपनी तनकुआ दुगनी कर लेता मेरे सामने एक बहुत बढ़िया करियर था परंदो मैंने च्छे महीने बाद ही इस्तिपा दे दिया और मरीन कार्स तुम्हें बर्ती हो गया ताकि मैं हवाई जाज उडाना सीख सकूँ मेरे पढ़े लेके डैडी का दिल तूट गया अमेरे डैडी ने मुझे पताईया दे स्कूल और नौपरी में विशे सग्यता का विचार एक लोपरिय विचार है यानि कि ज़्यादा धन कमाने के लिए या प्रमोशन आसिल करने के लिए आपको विशे सग्यता आसिल करने की जरूरत है इसलिए मेडिकल डोक्टर्स ततकाल बाल रोग विशे सग्य या अस्ती रोग विशे सग्य जैसी विशे सग्यता आसिल करने में जुट जाते हैं यही एकाउंटेंट्स, आर्किटेक्ट्स, वकिलों, पाइलेटों और बाकी लोगों के बारे में सही है मेरे पडेले के डैड़ी इसी विचारदारा में विश्वाद रखते थे इसलिए वे डोक्टरेट मिलने के बाद रोमान्चित हो गए थे वे अक्सर यहे मानते थे कि स्कूल में ऐसे लोगों का सम्मान किया जाता है जो कम से कम चीजों के बारे में ज़्यादा है ज़्यादा पड़ते है अमीर डैडी मुझसे इसके अठीक उल्टा करने के लिए प्रोचसाइब करते थे आपको हर चीज के बारे में थोड़ा थोड़ा पता होना चाहिए यह हैं उनका सुजाओ था इसलिए मैंने उनकी कमपनियों में कई विवागों में सालों तक काम किया उच समय के लिए मैंने उनके अकाउंटिंग डिपार्टमेंट में काम किया हालांकि मैं कभी अकाउंटेंड नहीं बन सकता था परंतु भे चाहते थे कि मैं उस विभाग में रहकर उसके बारे में मोटी मोटी बातें समझ लूँ अमीर डेड़ी जानते थे कि मैं वहां की सब्दावली को पकड़ लूँगा और यहे भी समझ लूँगा कि क्या मैं तो पून था और क्या नहीं मैं एक बस बॉय और कंस्ट्रक्शन वर्कर के रूप में भी काम कर चुका हूँ और सेल्ज, रिजर्वेशन और मार्केटिंग में लूँ वे मुझे और माइक को पीडी दर पीडी सिखा रही थे इसलिए वे चाते थे कि हम लोग उनके बेंकर्स, वकिलों, अकाउंटेंट्स और ब्रोकर्स के साथ बैटकों में भाग लें वे चाते थे कि हम लोग उनके समराज्य के हर पैलू के बारे में थोड़ी बहुत जानकरी रखे है जब मैंने स्टेंडर्ड आईल की अच्छी तनकवावली नोकरी छोड़ी तो मेरे पढ़ेली के टेडी ने मुझसे दिल खोल कर बाते ही उन्हें कुछ समझ में नहीं आ रहा था वे मेरे निर्ने के पिछे के कारण को नहीं समझभा रही थे क्योंकि जिस नोकरी से मैंने इस्टिवा दिया था उसमें तनकवाव अच्छी थी फाइदे बहुत थी खाली समय भी बहुत मिलता था और उसमें तनकवाव और प्रमोशन के अच्छे अवसर थे जब एक शाम को उन्होंने मुझसे पूछा तुमने नोकरी क्यों चोड़ दी तो मैं लाग कोशिष करने के बाद भी उन्हें इसका कारण नहीं समझा सका मेरे तर्ग उनके तर्ग के दायरे में पिट नहीं हो पा रहे समझ शाय यह थी कि मेरा तर्ग मेरे अमीर डैडि का तर्ग था मेरे पडेल के डैडी के लिए नोकरी की सुरुक्षा ही सब कुछ थी मेरे अमेर डैडी के लिए सीखना ही सब कुछ था मेरे पडेल के डैडी का विचार था कि मैं शिप का अफसर बनने के लिए सिख्षा ग्रैंड करने स्कूल गया था अमीर डेड़ी जानते दे कि मैं अंतरस्टे व्यापार के अध्यन के लिए स्कूल गया था तो एक विद्यार्थी की तरह मैं सुदूर पूरू और साउथ पैसिफिक जाने वाले जाजों पर बड़े फ्रेट्स पर आयल टैंकरों पर और यात्री जाजों पर काम करता रहा अमीर डेड़ी इस बात पर जोर देते थे कि वे यूरोप की तरफ जाने वाले जाजों के बजाए परसांत महासागर पर अपना ध्यान के अंदिलित करूँ क्योंकि बवश्या के देश एसिया में है यूरोप में नहीं जब कि मेरे ज्यादातर साइबाटी जिसमें माईक भी शामिल था अपने गरों पर पार्टी और मोजबस्ती करते थे तब मैं जापान, ताइवान, थाईलेंड, सिंगापूर, होंग कोंग, वियतनाम, कोरिया, ताहिती, समोवा और फिलिपिन्स में व्यावसाई लोगों, बिजनस की सेलियों और संस्कृतियों का अध्यन करता था मैं भी पार्टी कर रहा होता, परन्तु अपने गर पर नहीं, मेरा ज्यान बहुत तेजी से बढ़ रहा था पढ़े लिके डैडी कभी नहीं समझ सके, मैंने यह नोगर क्यों सोड़ी और इसके बाद मरीन कार्प्स में क्यों सामिल हुआ मैंने उन्हें बताया, कि मैं जहाज उड़ाना सीखना चाहता हूँ परन्तु वास्तों में मैं टुप का नेता बनना सीखना चाहता था अमीर डैडी ने मुझे बतला रखा था, कि कमपनी चलाने का सबसे कठीन काम था लोगों से काम लेना, उन्होंने तीन साल तक से नामे काम किया था मेरे पढ़ेलिके डैडी ने कभी इसा नहीं किया था अमीड एड़ी ने मुझे बताया कि खतरनाक परिस्थितियों में किस तरह लोगों का नेतरतों किया जाई तुम्हें जो अगली चीज सीखनी चाहिए वह है नेतरतों उन्होंने कहा अगर आप एक अच्छे नेता नहीं है तो आप पर पीछे से गोलियंच लाई जा सकती है जैसा बिजनस में किया जाता है वियत नाम से उन्हें सो त्येटर में लोटने पर मैंने कमिशन से इस्तिवा दे दिया हलांकि मैं हवाई जाज उड़ाना पसंद करता था मैं जेराक्स कंपनी में काम करने लगा जेराक्स अमेरिका में सेल्स ट्रेनिंग प्रोग्राम में बहुत बड़ी आ कमपनी माने जाती थी अमें डेड़ी को मुझे पर करव था मेरे पडेली के डेड़ी को मुझे पर शर्म आती थी एक बुद्धी जीवी होने के नाते वे सोचते थे कि सेल्ज में उनके निचले स्तरके होते हैं मैंने जिराक्स में चार साल तक काम किया जब तक कि मुझे दरवाजे खटखटाने और ऐस विकार कर दिये जाने के डर्से मुक्पिन नहीं मिल गए एक बार मैं विक्रे में चोटी के पांस लोगों में लगा तार आने लगा तो मैंने एक बार फिर इस्तिवा दे दिया और आगे बढ़ गया एक बार फिर मैंने एक अच्छी खासी कंपनी के साथ अपना बड़िया करियर छोड़ दिया था 1977 में मैंने अपनी पहली कंपनी खुली अमीर डेड़ ने मुझे और माइक को कंपनीया चलाने का प्रशिक्षन दे रखा था तो अब मुझे उन्हें स्तापित करना ही सीखना था मेरा पहला उत्वाद था नाइलोन और वेल्क्रो का वैलेट जो फारेस्ट में बनता था और समुदरी जहाद से न्यू यार्क में एक वेर आउस्तक्त आता था मेरी उप्चारिक सिक्षा पूरी हो चुकी थी और अब मेरे पंक्पों की मजबूती की परिक्षा का समय आ गया था अगर अब मैं ऐसे बल होता तो मैं दिवालिया हो गया होता अमीर डेडी का मानना था कि 30 साल से पहले दिवालिया होना सबसे अच्छा होता है आपके पास संबलने का मोका होता है उनकी सला थी मेरे 30 में जनुम दिन की शाम को मेरा पहला सिप्मेंट पॉरिया से नियू यार्क के लिए रवना हुआ आज मैं अंतरा स्टी अस्तर पर बिजनस करता हूँ और जैसा मेरी अमीर डेड़ी मुझे प्रोचसाइट किया करते थे मैं विकास से इल देशों पर ध्यान के निरित करता हूँ आज मैं निवेश कंपनी दक्षिन अमेरिका एसिया नार्वे और रूस में निवेश करती है एक कहावत है जोब एक संक्सित रूप है जस्ट ओवर ब्रोग का और दुरवागे से यह करोडों लोगों के लिए सही सावित होता है चुकि स्कूल यह है नहीं समझता कि फाइनेंशियल बुद्धी भी बुद्धी का एक रूप है इसलिए ज्यादातर करमचारिया मजदूर अपने सादनों के बीतर रह रही है वे मेनत करते हैं और अपने बिल चुकाते हैं एक ओर ड्रावनी मैनेजमेंट ठ्योरी है काम करने वाले इसलिए कड़ी मेनत करते हैं ताकि उन्हें नोकरी से ने निकाला ले और मालिक उन्हें केवल इतना देते हैं ताकि काम करने वाले छोड़ करने चले गए और अगर आप ज़्यादातर कंपनियों की तनकुएं देखे तो आप आएंगे कि इस बात में थोड़ी बहुत सचाई तो है इसका कुल परिणाम यह होता है कि ज़्यादातर करमचारी आगे नहीं बढ़पाते वे वही करते हैं जो उन्हें सिखाया जाता है सुरक्षित नोकरी खोजलो ज़्यादातर काम करने वाले कम समय के पुरुसकारों से से वेतन और दूसरे फाइदों के लिए काम करते हैं परन्तु दिर्ख काली इंद्रिष्टी से यह हैं उनके लिए गाटे का सोदा सावित होता है इसके बजाए में युवा लोगों को यही सला दूँगा कि नोकरी खोजते समय वे इस बात का ध्यान दे कि वे कितना कमा रही है और इस बात पर भी ज़्यादा द्यान दे कि वे कितना सीख रहे है रास्ते बर आगे की तरफ देखते रहे है कि किसी खास प्रोपेशन को चुनने के पहले और चुहा दोड़ में पसने इसे पहले वे कितनी दक्षताओं में परंगत होना चाहते है एक बात लोग बिल चुगाने के आजीवन परकिरिया में फस जाते है तो वे चोटे हैंस्टर्स की तरह दातु के चोटे पईयों के चारों तरफ गुंते रहते हैं उनके चोटे पैर तेजी से गुंते हैं परंटु आने वाले कल में भीवे उसी पिंजरे में रहेंगे नोकरी जैरी मैगवायर नाम की फिल्म में टाम क्रूज का बहुत बढ़िया रोल था और इस फिल्म में कई बहुत जोरदार समवार थे शायद सबसे यादगार लाइन थी मुझे पैसा दिखाओ परंटु एक और लाइन थी जो मेरे इसाव से ज़्यादा सच्ची थी यह उस द्रेश्य में थी जहां टोम क्रूज फरम छोड़कर जा रहा है उसे नोकरी से निकाल दिया गया है और वह पूरी कंपनी से पूसता है मेरे साथ कौन आना चाहता है और सब लोग मोन और स्थब्ध है केवल एक औरत बोलती है मैं आना तो चाहती हूँ परंटो मेरा तीन महिने में प्रमोशन होने वाला है यह है वाक्या शायद पूरी फिल्म का सबसे सचा वाक्या है यह है उस तरह का वेक्टव यह है जो बिल्चुकाने के लिए मेहनद करने वाले लोग हमेसा इस्तेमाल करते है मैं जानता हूँ कि मेरे पड़े लिखे डैडी हर साल तनक्वा बढ़ने की आशा लगाई रखते हैं और हर साल उन्हें निरासा होती थी इसलिए वे फिर से स्कूल जाकर और जारा योकेता हैं हासिल करते थे ताकि उन्हें एक और वेतन ब्रदी मिल सके पर उन्हें एक बार फिर उन्हें निरासा ही हाथ लगती थी मैं अक्सर लोगों को यह सवाल पूसता हूँ रोज मर्रा की यह गतिविली आपको कहां ले जा रही है सोटे हेंस्टर की तरह लोगों को यह देखना चाहिए कि उनकी कड़ी मेनत का नतीजा क्या निकल रहा है उनका भविश्य कैसा होगा सीरिल ब्रिट फ्रीड दे अमेरिकन एसोसेशन आप रिटार्ड प्यूपिल्स के भूत्पुर्व एक्जिगूटिव डारेक्टर का कहना है कि प्राइवेट पेंशन की हालत बहुत कराब है पहली बात तो यह है कि आज काम करने वालों में से 50 फिजदी को कोई पेंशन नहीं मिलेगी इसी बात से चिंता होना चाहिए और बाकी बचे 50 फिजदी में से पिछे 30 से 80 फिजदी लोगों को नामातर की पेंशन मिलेगी जो 55 डालर या 500 डालर या 300 डालर परतिमा होगी अपनी कुस्तक दे रिटार्मेंट मित में क्रैक एस कारपिल लिखते हैं मैं एक बड़ी राष्टिय पेंशन से लाकार फर्म के मुखेले में गया और मैनेजिंग डारेक्टर से पूछा जिसकी विशे सगे था बड़ी रिटार्मेंट योजनाई तयार करने में थी जब मैंने उनसे पूछा कि छोटे आफिसों में काम करने वाले लोगों को पेंशन से कितनी आमदनी की उमीद करनी चाहिए तो उसने विश्वास वरी मुस्पुराट के साथ कहा सिल्वर बुलेट सिल्वर बुलेट का क्या मतलब होता है मैंने पूछा उसने वने कंदे उचकाई अगर बुजर्गों को लगता है कि गुड़ापे में उनके पास जिन्दा रहने के लिए प्रियाप्त दन नहीं है तो वे अपने आपको गोली मार सकते हैं कारपेल इसके बाद पुराने रिटायर्मेंट प्लान को ज़्यादा खतरनाक नए 401G प्लान के अंतर को स्वस्ट करते हैं ज्यादातर काम करने वालों के लिए यह कोई सुखत तस्वीर नहीं है और यह है तो हुई रिटायर्मेंट की बाद जब इस तस्वीर में मेडिकल फीज और दिर काली नर्सिंग होम सुईदा को जोड़ा जाता है तो तस्वीर डरावनी हो जाती है उनके 1995 की पुस्तग में वे बताते हैं कि नर्सिंग होम की फीज 30,000 डालर परती साल से 1,25,000 डालर परती वर्स है वे अपने इलाके के साब सुत्री परंतु सादार नर्सिंग होम में गई और उन्होंने 1995 में चीमत को 88,000 डालर पाया आज भी समाजबादी चीकित्सा वाले देश्टों के कई अस्पतालों में कई कड़े फैसले लेने होते हैं जैसे कौन जीएगा और कौन मरेगा वे यह फैसले विशोद रूप से इस आदार पर लेते हैं कि उनके पास कितना पैसा है और मरीज कितने व्रद है अगर मरीज व्रद है तो वे एकसर मेडिकल केर अप्लिक शाकरत युवा आदमी को दे देते हैं बुड़ा गरीब मरीज लाइन में सबसे पीछे खड़ा रहता है तो जिस तरह अमीर लोग बेतर शिक्षा हासिल कर सकते हैं उसी तरह अमीर लोग अपने आपको जिन्दा भी रख सकते हैं जबकि जिन के पास दोलत नहीं है वे मर जाएंगे तो मैं हैरान हो जाता हूँ कि क्या करमचारी बविशे में देख पा रहे हैं या उनकी बविशे की द्रिस्टी केवल उनकी अगली तनकवा तक ही जाती है और वे अपने आप से कभी दूरगामी बविशे के बारे में सवाल ही नहीं करते जब मैं ज्यादा पैसा कमाने की इच्छा रखने वाले बैसकों के सामने बोलता हूँ तो मैं हमेशा एक ही चीज की सला देता हूँ मैं यह सुझाओ देता हूँ कि वे अपने जीवन के बारे में एक लंबा द्रिश्टिकों रखें केवल पैसे और सुरक्षा के लिए काम करने की बजाए जो हालां कि मैं तोकूर्ण है मैं सुझाओ देता हूँ कि वे एक और काम करने लगे जो उन्हें एक और दक्स्ता सिखा दे अगर वे सेल्स टक्निक सिखना चाते हैं तो अक्सर मैं उनसे किसी नेटवर्क मार्कटिंग में शामिल हो जाने के लिए कहता हूँ जिसे मल्टि लेवल मार्कटिंग भी कहा जाता है इन में से कुछ कंपनियों के पर सिक्षन कारेगा बहुत बढ़िया होते हैं जो लोगों के मन से जिजग और ऐस अपलता का डर निकाल देते हैं जो लोगों के ऐस अपल होने का मुख्या कारण होते हैं लंबे समय में शिक्षा धन्स से ज़्यादा मुल्यवान है जब मैं यह सुझाओ देता हूँ तो अक्सर लोगों की परतिकिरिया होती है पर इसमें बहुत जंजट है या मैं केवल वही करना चाहता हूँ जिसमें मेरी दूची है इसमें बहुत जंजट है के जवाब मैं पूस्ता हूँ तो आप जिन्दगी वर सिर्फ इसलिए काम करते रहेंगे ताकि आपकी आई में से 50 पिजदी आप सरकार को दे देंगे दूसरे रगत तब्ये मैं केवल वही करना चाहता हूँ जिसमें मेरी दूची है के जवाब मैं कहता हूँ आप एक बुड़े कुटे को नई चालवाजी नहीं सिखा सकते जब तक कोई आदमी बदलने के लिए तैयार ने हो बदलना बहुत कठीन होता है पर अब दोन लोगों के लिए जो कुछ नया सिखने के विचार से प्रेरित हो जाते हैं और दोराए पर खड़े हैं मेरा सुझाव यही है जिन्दगी बहुत हर तक जिम जाने की ही तरह है इसमें सबसे दर्द बराइसा वहाँ जाने का फैसला लेना है एक बार आप यह फैसला कर लेते हैं तो बाकी सब आसान हो जाता है एसे कई दिन आई जब मैं जिम जाने के नाम से काम जाता हूँ परन्तु यह एक बार मैं वहाँ पूम जाता हूँ तो काम शुरू कर देता हूँ और मुझे इसमें मजाने लगता है जब मैं वहाँ से निकलता हूँ तो मुझे हमेशा खुशी होती है कि मैं वहाँ गया था अगर आप उस नया सीखने के प्रती अनिच्छुक हों और इसके बजाए आप अपने ख्षेत्र में बहुत विशेशग्यता हासिल करने पर जोर देते हों तो यह सुनी सित कर लेंगे जिस कंपनी के लिए आप काम करते हैं वहाँ यूनियन हो लेवर यूनियने विशेशग्यों की रक्षा के लिए बनाई जाती है मेरे पडेले के डैडी जब गवर्नर की करपा द्रस्टी से तूर हो गई तो वे हवाई में टीचस यूनियन के अध्यक्स हो गई उन्होंने मुझे बताया कि यह उनके द्वारा किया गया सबसे कथिन काम था मेरे अमीर डैडी ने दूसरी और जिंदगी बरिया एकोसिस की कि उनकी कंपनी में यूनियन ने बनसपाई बेसभल हुए हालंकि यूनियन काफी करीब आ गई थी पर तुअमीर डैडी हमेशा उन्हें दूर रखने में कामियाब हो जाते थी व्यक्तिकत रूप से मैं किसी का पक्ष नहीं लेता क्योंकि मुझे दोनों इन बातों में फाइदे दिखते हैं और उनकी जुरूरत दिखती है अगर आप स्कूल द्वारा सुजाई रास्ते पर चलते हैं उच में से सग्यता हसिल करते हैं तो फिर आप यूनियन की सुरुक्षा में चले जाएंग उधारन के लिए अगर मैं अपने हवाई जाज उडाने के करियर में गया होता तो मैंने एसी कंपनी पसंद की होती जिसकी पाइलेट यूनियन बहुत तगड़ी होती क्यों? क्योंकि मेरी जिंदगी केवल एक दक्स्ता को सीखने के लिए समर्पित होती जिसका मुल्य केवल एक उध्योग में ही हो सकता था अगर मुझे उस उध्योग से निकाल दिया गया होता तो मेरे जिवन की दक्स्ताई किसी दूसरे उध्योग में उतनी मुल्यवान नहीं होती अगर किसी वरिष्ट पाइलेट को निकाल दिया जाई जिसके पास हवाई उडान का एक लाग गंटे कानुबा हो और जो हर साल डेड़ लाग डालर कमा रहा हो तो उसे स्कूल टीचिक में इतनी ज़्यादा कमाई वाला बराबरी का काम ढूनने में बहुत दिक्कत आएगी दक्स्ताई एक उध्योग से दूसरे उध्योग में ट्रांसफर नहीं होती क्योंकि एरलाइन और दियोग में जिन दक्स्ताओं की जरूरत होती है और जिसके लिए पाइलटों को ज़्यादा वेतन दिया जाता है तो वे स्कूल सिस्टम में उतनी मेत्वपोन नहीं होती आज डोक्टरों के लिए भी यही सही है जिकित सागेख छेतर में इतने परिवर्थन हो रहे है कई मेडिकल विशे सग्या मेडिकल संग्टनों जैसे MHO से जुड़ना पसंद करते है स्कूल के सिक्षकों को यूनियन का सब अश्या होना पड़ता है आज अमेरिका में टीचर्स की यूनियन सबसे बड़ी और अमीर लेवर यूनियन है ENA यानि National Education Association के पास बहुत ज़्यादा राजनितिक परभाव है सिक्षकों को अपनी यूनियन की सुरक्षा की बहुत जरूरत होती है क्योंकि सिक्षा के बाहर उनकी दक्षताओं का मुल्य अप्रेक्षा करत काफी कम होता है तो नियम यह है उच्विशे जगता हसिल करो और यूनियन बना लो स्मार्ट लोग यही करते है जब मैं अपनी कक्षा में पूस्ता हूँ आप मेंसे कितने मैक डोनाल्ड से अच्छा हैंबर्ग बना लेते हैं तो लगबग सभी भी द्यारती अपने हाथ खड़े कर देते हैं मैं फिर पूस्ता हूँ अगर आप मेंसे ज़्यादा तर बेतर हैंबर्ग बना लेते हैं तो ऐसा क्यों होता है कि मैक डुनाल्ड आपसे ज़्यादा पैसा बना लेते हैं। जवाब साफ है मैक डुनाल्ड बिजनस सिस्टम में आपसे अच्छा है। ज़्यादातर पत्तिवासाले लोग सिर्फ इसलिए गरीब होते हैं क्योंकि वे अपना सारा ध्यान बेतर हैंबर्ग बनाने में लगाते हैं और बिजनस सिस्टम के बारे में कुछ नहीं जानते हुआई में मेरा एक दोस्त है जो एक महान कलागार है वह काफी पैसा कमा लेता है एक दिन उसकी मा के वकील ने उसे बताया कि उसकी उसने अपने पुत्र के नाम पर 35,000 डालर छोड़े हैं यहे रकम सरकार और वकीलों द्वारा अपना हिस्सा लेने के बाद बची थी ततकाल उसने इस पैसे जे विग्यापन करके अपने व्यवसाई को बढ़ाने की उसे विग्यापन के पर कि उत्तर में कोई जवाब नहीं मिला और उसकी सारी पुझी इस विग्यापन में खर्प हो गई अब वह पत्रिका पर दावा ठोगना चाहता था यह एक ऐसे आदमी का सामाने उदारने जो एक बेतरीन हैंबर्ग बना सकता है परन्तु बिजनस की बिल्कुल समझ नहीं रखता है जब मैंने उससे पूछा कि उसने क्या सिख तो उसका जवाब केवल यही था कि विग्यापन करने वाले लोग दोखेवाज होते हैं मैंने फिर उससे पूछा कि क्या यह सेल्ज में या डिरेक्ट मार्केटिम में कोई कोर्स करना जाता है तो उसका जवाब था मेरे पास समय नहीं है और मैं अपना पैसा पर बादन नहीं करना जाता दुनिया परतिवा संपन गरीब लोगों से बहरी पड़िये अक्सर वे या तो गरीब हैं या फिर पैसे की समच्छा से जूज रही है या अपने दकस्ताओं से कम पैसा पकमा रही है और इसका बेतरी नुदारन और इसका जिम्मेदार उनके ग्यान का विशे नहीं है बलकि उनके अग्यान है तो एक बेतर हैंबर्ग बनाने की दकस्ताओं को पैना करने में ही लगी रहती है और हैंबर्ग को बेचने और उसे घर तक पहुँचाने की दकस्ताओं बिलकुल भी ध्यान नहीं देते शायद मैक्टोडाल सबसे अच्छे अमबर्ग नहीं बनाते थे परन्तु वेक मूल गूत रूप से उसत अमबर्ग को बेचने और उसे घर तक पहुंचाने में सर्विस रेश्ट है गरीब डेडी चाते थे कि मैं विशे सगेता हासिल करूँ उनका विचार था कि अगर मैं येसा करूँगा तो मुझे ज़्यादा वेतन मिलेगा हाला कि उन्हें हवाई के गवर्नर्ट ने साफ कह दिया था कि वेराज्य सरकार के लिए अब काम नहीं कर सकते फिर भी मेरे पडेली के डेडी मुझे विशे सगेता आसिल करने के लिए प्रोटसाइट किया करते थे पडेली के डेडी ने टीचर्स यूनियन का काम संभाल लिया था और वे उट सिक्षित और निपून प्रोफेशनल्स के लिए और ज़्यादा सुरक्षा और फाइड़ों के लिए वियान छेड़ रही थे हम में इस बात पर काफी बहस हुई परंदू मैं जानता हूँ कि वे इस बात पर कभी सहमत नहीं हुए कि ज़्यादा विशे सग्यता के खरण ही क्यूनियन के सरेंक्षन की जरूरत होती है वे यह कभी नहीं समझपाई कि आप जितनी ज़्यादा विशे सग्यता आसिल कर लेते हैं उतने ही ज़्यादा आप जाल में फस जाते हैं और आप अपने विशे सग्यता पर निर्वर हो जाते हैं। अमीर डैडे की सलाई यह थी कि माई कोर मैं खुद विकास करें। कई कार्पोरेशन्स यही करते हैं। वे बिजनस स्कूल के किसी युवा परतिवासाली विद्यार्थी को चुन लेते हैं। और फिर उस आदमी को इस तरह विक्षित करते हैं ताकि एक दिन वह कंपनी की जिम्मेदारी समाल सके। और यह परतिवासाली युवा करमचारी किसी एक डिपार्टमेंट में विशे सग्यते नहीं होते। वे बिजनस सिस्टम के सभी पैल्गों की जानकरी लेने के लिए इस डिपार्टमेंट से उस डिपार्टमेंट तक काम करना सीखते हैं। अम यह लोग अकसर अपने बच्चों या दूसरों के बच्चों को इसी तरह विक्षित करते हैं। एज़ा करने से उनके बच्चों को बिजनेस की पूरी प्रकिरिया अच्छी तरह समझ में आ जाती है और वही है भी समझ जाते हैं कि किस तरह भी बिन डिपार्टमेंट्स में तालमेल होता है दूसरे विश्यू यूद की पीडी में एक कमपनी से दूसरी कमपनी में जाना बुरा समझा जाता था आज इसे स्मार्ट समझा जाता है चुकि लोग ज़्यादा विश्य सग्यता आसिल करने के बजाए इस कंपनी को बदलकर दूसरी कंपनी में जाना पसंद करेंगी तो क्यों ने कमाने के बजाए सीखने पर द्यान के निरित किया जाए कम समय में हो सकता है कि आपकी आमदनी कम हो परंतु लंबे समय में इससे आपको बहुत फाइदा हुआ सपलता के लिए जिन मुख्य मनेजमेंट दक्स्ताओं की जुरूरत होती है वे हैं नमबर एक, कैश फलो का मनेजमेंट नमबर दो, सिस्टम का मनेजमेंट आपको और आपके परिवार के साथ समय को मिलाकर नमबर तीन, लोगों का मनेजमेंट सबसे मैतोपोन विसे सग यह दक्स्ताईं सेल्ज और मार्केटिंग की समझ है बेचने की योबेता ही प्यक्तिगत सबलता की अदारबूत कुशलता है इसलिए आपको दूसरे आदमी के साथ संप्रेशन में कुसल होना चाहिए साहिव है कोई गराहक हो, करमचारी हो, बोस हो, पतनी हो या बच्चे हो कमिनकेशन स्किल जैसे लिखना, बोलना और सोदेवाजी करना सफल जीवन के लिए बहुत जरूरी है यह एक एसी कला है, जिस पर मैं लगातार मेंनत करता हूँ और अपने ग्यान को बढ़ाने के लिए पाठ्टे करमों में भाग लेता हूँ या सेक्शन टेप खरीद था रहता हूँ जैसा कि मैंने बताया, मेरे पड़े लिखे टेड़ी ने जितनी ज़्यादा मेंनत की, वे उतने ही ज़्यादा काबिल बने उन्होंने जितनी ज़्यादा विशे सगेता हजिल की, वे उतने ही ज़्यादा फस्ते चले गए हलांकि उनकी तनक्वा बड़ी परंद उनके विकल्प कम होते चले गए जब उन्हें सरकारी नोगरी से अटा दिया गया तब ही उन्हें पता चला कि वेवसाई की दरस्टी से कितने जोखिम में थे यह तो उसी तरह का मामला हो गया जैसे प्रोफेशनल एथलीट को अचानक चोट लग जाई या वैखेलने के लिए ज़्यादा बुड़ा हो जाई उनकी उन्ची तनक्वा वाली स्थित चली जाती है और वे अपने सीमी दक्षताओं के सारे जीवने आपन करते हैं मैं सोसता हूँ कि इसलिए मेरे पडेली के डैडी बाद में यूनियनों के इतने समर्थक बन गई थे उन्होंने यह महसूस कर लिया था कि यूनियन ने उन्हें कितना ज़्यादा दिलाया होता अमीर डैडी माईक और मुझे सभी चीजों के बारे में थोड़ी थोड़ी जानकरे रखने के लिए प्रोटसाइट करते थे वे हमें ऐसे लोगों के साथ काम करने के लिए प्रेडित करते थे जो हमसे ज़्यादा स्मार्ट थे और वे हमसे यह भी चाहते थे कि हम स्मार्ट लोगों से एक टीम के रूप में काम करवाई आज इसे प्योसाइक विसे सग्यताओं का समन में कहा जाएगा आज मैं बूटपूर उस्कूल टीचर से मिलता हूँ जो हर साल लाकों डालर कमा रही है वे इतना ज़्यादा इसलिए कमा रही है क्योंकि उनके पास अपने क्षेतर की विसे सगत दक्स्ताओं के अलवा भी दक्स्ताओं हैं वे सिखा भी सकते हैं और बेच भी सकते हैं और मार्केटिंग भी कर सकते हैं बेचने और मार्केटिंग की दक्षताइं ज्यादातर लोगों को इसलिए कठिन लगती है क्योंकि उनमें नकारे जाने या ऐस विकार किये जाने का डर होता है आप संप्रेशन, सोदेवाजी और अपने नकारे जाने के तरका सामना करने में जितने बेतर होंगी आपके लिए जिन्दगी उतनी ही आसान होगी जिस तरह मैंने अख़वार की लेखिका को सला दी थी जो बेस्ट सेलिंग लेखिका बनना चाहती थी मैं किसी को भी वही सला देना चाहूंगा तकनिकी रूप से विशे से गता हासिल करने के कुछ मजबूत पहलू होते हैं और कुछ कमजोर पहलू होते हैं मेरे कुछ दोस्तें जो जीनियस हैं परंतु वे दूसरे लोगों के साथ प्रवावी डंग से बात नहीं कर पाते और परिणाम सोरूप उनके आमजनी बहुत कम है मैं उन्हें सला देता हूँ कि वे एक साल तक बेचने की कला सिखें चाहे वे कुछ भी ने कमाएं परंतु उनकी कमिनकेशन स्किल्ट सुदर जाईगी और यह अनमोल है अच्छे सीखने वाले बेचने वाले और मार्केटिंग करने वाले वेक्ति होने के अलावा हमें अच्छे सीखशक और अच्छे विद्यात्य होने के भी ज़रूरत है दरसल अमीर होने के लिए आप में लेने के साथ ही देने की काबलियत भी होनी चाहिए आर्थिक या प्रोफेशनल संगर्स के मामलों में देने और लेने में बहुदा कमी देखी गई है मैं एसे कई लोगों को जानता हूँ जो सिर्फ इसलिए गरीब है क्योंकि वे नय तो अच्छे विद्यात थी हैं नहीं अच्छे सिक्षण मेरे दोनों डेड़ी उदार थे दोनों ने पहले देने के सी दांत का पालन किया था सिक्षा देना उनके लिए देने का एक परकार था जितना ज़्यादा उन्होंने दिया उतना ही उन्हें मिला पैसे देने के मामले में जरूर उन दोनों में अंतर था मेरे अमीर डेड़ी ने बहुत सा पैसा दां दिया उन्होंने अपनी चर्च को दां दिया समाच सेवी संस्ताओं को दां दिया और अपने foundation को दान दिया वे जानते थे कि पैसा आसिल करने के लिए पैसा देना होता है पैसा देना ज्यादा तर अमीर परिवारों का रहशे है इसलिए राकफेलर foundation और फोर्ड फाउंडेशन जैसे संग्टन काम कर रही है यह संग्टन उनकी संपत्री को लेते हैं उसे बढ़ाते हैं और लगातार देते रहते हैं मेरे पड़ेल के डैड़ी हमेशा कहते थे जब मेरे पास अतिरिक्ट पैसा होगा मैं उसे दान कर दूँगा समझ यह थी कि उनके पास कभी अत्रिक पैसा नहीं आया इसलिए वे ज़्यादा पैसा कमाने के लिए ज़्यादा मेहनत करते रहे और पैसे के सबसे मैतबों नियम को खुल गए दो और आपको मिल जाएगा इसके बज़ाए वे यह यकीन करते रहे लो और फिर दो निसकर्स में मैं यही कहना चाहता हूँ कि मुझ पर दोनों ही डेडियों की छाफ है मेरा एक इस्सा कटर पूंजी पती का है जो पैसे से पैसा कमाने के खेल से प्रेम करता है मेरा दूसरा इस्सा एक सावाजी ग्रूप से जिम्मेदार सिक्षक का है जो खरीबों और अमीरों के पीश बढ़ती आर्थिक खाई से बहुत ज़्यदा चिंतित है मैं इस बढ़ती ओई खाई के लिए मूल रूप से दक्यान उसी सिक्षय तंत्र को जिम्मेदार मानता हूँ धन्यवाद आईए अब चलते हैं दय आठ की तरफ जो है बादाओं को पार करना आपका दिन शुब हो रिच डेड पूर डेड अध्याई आठ बादाओं को पार करना एक बार लोग अध्यन कर लें और उनमें पैसे की समझ भी आ जाई तो भी आर्थी का जादी हासिल करने के लिए उन्हें कई बादाओं और अवरोदों का सामना करना पड़ सकता है यसे पांच कारण है जिनके कारण पैसे की समझ रखने वाले लोग अपने संपत्ति वाले कोलम को ज्यादा नहीं बढ़ा पाते संपति वाला कोलम जिसमें बहुत सारा कैश्म लोग आता है संपति वाला कोलम जो उन्हें अपने सपने की जिन्दगी जीने का मूका देता है और अपने बिल चुकाने के लिए हर काम करने की जंजट से मुक्ति दे सकता है ये पांच कारण है नमबर एक डर नमबर दो सनकीपन नमबर तिन आलश्य नमबर चार बुरी आदतें और नमबर पांच है जिद पैसा कोने के डर से पार पाना मैं कभी किसी एसे वेक्ती से नहीं मिला जिसे पैसे का नुकसान अच्छा लगता हो और मेरी जिन्दगी में मैं कभी किसी अमीर आदमी से नहीं मिला जिसे पैसे का नुकसान नहीं हुआ हूँ परंतु मैं ऐसे बहुत से गरीब लोगों से जरूर मिला हूँ जिनोंने एक दमड़ी भी नहीं खोई है निवेस में पैसे के नुकसान का डर असली है यह हर व्यक्ति को होता है अमीरों को भी परंतु समझ्षा डर नहीं है समझ्षा यह है कि आप इस डर का सामना किस तरह से करते हैं पैसा कोने के बाद स्थिति से किस तरह नहीं पड़ते हैं आप ऐस वलता को किस तरह से लेते हैं यह आपके जीवन में बहुत मैतोपूर्ण है। यह जिंदगी में केवल पैसे के बारे में ही नहीं बलकि हर चीज के बारे में सही है। एक अमीर व्यक्ति और एक गरीब व्यक्ति में मूलबूत अंतर यह होता है कि वे इस पैसे से किस तरह मुकाबला करते हैं। डरने में कोई बुराई नहीं है। पैसे के मामले में डर पोक होना भी कोई बुरी बात नहीं है। आप अब भी अमीर हो सकते हैं। हम सबी कुछ मोकों पर बादूर होते हैं और कुछ मोकों पर डर पोक। मेरे दोस्त की पतनी एक अमेरजेंसी जब भी वहें खुन देखती है, वहें ततपरता से काम में जुड़ जाती है, जब भी मैं निवेस का जिक्र करता हूँ, वहें भाग जाती है, जब मैं खुन देखता हूँ, तो मैं नहीं भागता, मैं बेहोस हो जाता हूँ, मेरे अमीर डैडी पैसे के नुकसान के डर या फ उनका सुजाव यह चोटी पंक्ती थी। अगर आप जोखिम से गवराते हैं और चिंता करते हैं तो जल्दी शुरू कर दें। इसलिए बैंके तभी बचत की आदर डालना चाहती है जब आप चोटे होते हैं। अगर आप कम उमर में शुरू करते हैं तो आपके लिए अमीर ह होना ज्यादा आसान होता है। मैं इस बारे में ज्यादा विस्तार से कुछ नहीं कहूंगा परंतु 20 साल की उमर में बचत शुरू करने वाले और 30 साल की उमर में बचत शुरू करने वाले लोगों में बहुत बड़ा फर्क होता है। बहुत ही बड़ा फर्क। कहा जाता है की विश्व के अजूबों में से एक है चक्रवर्दी ब्याज की ताकत मैनहटन आइलेंड की खरीद दुनिया के महांतम शोदों में से एक मानी जाती है नियुयार्क को 24 डॉलर में खरीदा गया था परंतो अगर उस 24 डॉलर को 8 फिजदी साला ने ब्याज पर निवेस कर दिय जाता तो वही 24 डॉलर 1995 के अंत तक 28 ट्रिलियन डॉलर से ज़्यादा हो गई होती मैनटन को 1995 की रियल एस्टेट की कीमतों पर दुबारा खरीदा जा सकता था और इसके बाद भी इतना पैसा बच जाता कि लास एंजलेस का ज्यादातर हिसा खरीदा जा सकता था मेरा पड़ को छोड़ देगा और उसके 401 जी रिटायर्मेंट प्लान में 40 लाख डालर जमा होंगे यह मुख्य रूप से अच्छी गती से विक्सित हो रहे मिच्चुर पंड में निवेस किये गए हैं जो बाद में बॉंड और गर्रमेंट सिक्यूरिटीज में बदल लिये जाएंगे या जोखिम लेने से डरते हैं तो भी यह किया जा सकता है परन्तु आपको जल्द ही इसकी शुरुवात करनी होगी और एक रिटायर्मेंट प्लान तो बनाना ही होगा और आपको निवेस करने से पहले एक बरोसे मन फाइनेंसियल प्लानर की सेवाई लेनी होगी परन्तु अगर आपके पास समय नहीं है या आप जल्दी रिटायर होना चाते हैं तो आप किस तरह पैसे खोने के डर का सामना करते हैं मेरे गरीब डैडी ने कुछ नहीं किया वे केवल इस विशे को टालते रहे और इस बारे में चर्चा करने के लिए तैयार नहीं हुए टेकसास में हर चीज बड़े वेमाने पर होती है जब टेकसास के लोग जीतते हैं तो वे बड़ी जीत होती है और जब वे हारते हैं तो वे हार भी अदबुत होती है वे हारना भी पसंद करते हैं मैंने पूछा मेरे कहने का यह मतलब नहीं है कोई भी हारना पसंद नहीं कर मुझे एक खुश आ रहा हुआ व्यक्ति दिखा दो और मैं तुम्हें बता दूँगा कि हार ऐसी होती है। जब किराने वाला उनकी चिलर में से 54 कम कर देता है तो वे शोर मचाने लगते हैं। ज़्यादा तर लोग हारने से इतना डरते हैं कि उनके लिए दिवालिया होने के लिए डुपलेक्स भी नहीं होता। वे माई को और मुझे यह लगातार बताया करते थे कि आर्थिक एसफलता का सबसे बड़ा कारण यह होता है कि लोग खेल को बहुत ज़्यादा शुरुक्षात्मक तरीके से खेलते हैं। लोग हारने से इतना ज़्यादा डरते हैं कि वे हार जाते हैं। यह उनके शब्द थे। फ्रेंट आर्केंटर ने जो एक वक्त का महान एनेफल क्वाटर बेंक था इसी बात को दूसरी तरह से कहा है। जीतने का मतलब है हारने से ने डरना। मेरी अपनी जिन्दगी में मैंने यह पाया है कि जीत हमेसा हार के ठीक बाद आती है। जब मैंने आखिरकार मोटर साइकल चलाना सीखा तो इससे पहले मैं कई बार गिरा। मैं आज तक किसी गोलफर से नहीं मिला हूँ जिसने कोई गोलफ बालने गुम की हो। मैं आज तक ऐसे प्रेमियों से भी नहीं मिला हूँ जिसका दिल ने तूटा हो। और मैं आज तक कभी ऐसे अमीर विक्ति से भी नहीं मिला हूँ जिसने कभी पैसा नहीं खोया हूँ। तो ज़्यादातर लोग आर्थी ग्रूप से इसलिए नहीं जीत पाते क्योंकि उन्हें अमीर होने की खुशी से पैसाख होने का दर्द कहीं ज़्यादा होता है। टेकसास में एक और काहवत है। हर व्यक्ति स्वर्ग जाना चाता है परन्तु कोई मरना नहीं चाता। ज़्यादातर लोग अमीर होने का सपना देखते हैं परन्तु पैसाख होने के विचार से कांप जाते हैं। इसलिए वे कभी स्वर्ग नहीं पहुंच पाते। अमीर डेडी माइक और मुझे टेकसास में अपनी यात्राओं के बारे में कहानिया सुनाया करते थे। अगर आप वास्तों में यह सीखना चाते हैं कि जोखिम को हार और ऐस सपलता को किस तरह से संभाला जाए तो सैन एंटेनियो जाकर अलेमो को देखो। अलेमो उन बादूर लोगों की महान कता है जिनके पास सपलता की कोई उमीद नहीं थी। फिर भी यह जानते हुए कि उन्होंने लड़ने का विकल्प चुना। उन्होंने समर्पन करने के बज़ाए मरने का विकल्प चुना। यह पढ़ने का विल प्रेरक कता है। वैसे यह एक दुखत सेन्य हार है। वे आखिरकार ऐसे पलूए वे हार गए। तो टेकसास के लोग किस तरह ऐसे बलता का सामना करते हैं। वे अब भी चिलाते हैं। अलेमों को याद रखो। माईक और मैंने यह कहानी कई बार सुनी। जब भी हमें डैडी किसी बड़े सोदे को करने वाले होते थे और वे नर्वस होते थे तब वे हमें यह कहानी सुनाया करते थे। जब भी वे परियाप्त मेहनत कर चुके होते और या तो मामला सही हो जाता या बिगड़ जाता त तब वे हमें यह काहनी सुनाया करते थे, हर बार जब वे गल्ती करने या पैसा गवाने से डरते थे, तब वे हमें यह काहनी सुनाया करते थे, इससे उन्हें ताकत मिलती थी, क्योंकि यह काहनी उन्हें याद दिलाती थी, कि किस तरह पैसे के नुकसान को अर्थिक विजय मे बदला जा सकता है अमीर डेड़ी जानते थे कि ऐस पलता उन्हें ज़्यदा मजबूत और ज़्यदा स्मार्ट बनाएगी ऐसा नहीं था कि उन्हें हरना पसंद था या वे हरना चाहते थे वे केवल इतना जानते थे कि वे कौन थे और वे किस तरह हार का सामना करेंगी वे नुक्सान उठा लेंगे और फिर उसे जीत में बदल लेंगे यही उन्हें एक विजेता बनाता था और दूसरों को पराजित इसे उन्हें जोकिम उठाने के लिए सीमा लांदने का साहस मिलता था जबकि बाकी लोग उस सीमा के पार नहीं जा पाते थे इसलिए मैं टेकसास के लोगों को इतना पसंद करता हूँ उन्होंने एक बड़ी ऐसा भलता को लिया और उसे परेटन स्थल के रूप में बदल लिया जिससे करोडों की आमदनी हो रही है परंतो उनके सबसे अर्थपूर्ण सब्द शायद ये है टेकसास के लोग अपनी ऐस भलताओं को दखनाते नहीं है वे उनसे परेड़ना लेते हैं वे अपनी ऐस भलताओं को लेकर उन्हें नारों में बतल देते हैं ऐसा बलता टेकसास के लोगों को जीतने के लिए प्रेरित करती है परन्तु यह फार्मूला के लिए टेकसास के लोगों का फार्मूला नहीं है यह सबी जीतने बलों का फार्मूला है जैसा मैंने अभी कहा मोटर साइकल से बार बार गिरना गाड़ी चलाना सीखने की परकिरि नहीं हुआ था, मैंने यहे भी कहा, कि मैं कभी किसी ऐसे गोलफर से नहीं मिला, जिसकी बाल कभी गुब नहीं हो, किसी चोटी के प्रोफेशनल गोलफर के लिए बाल खोना, या टूर्नामेट हारना उसे ज़्यादा बेतर बनने, कड़ी मेनत करने, और ज़्यादा अध्यन क के शब्दों में मैं हमेशा हर संकट को अवसर में बदलने की कोशिश करता था और जापानी अमेरिकी होने के नाते मैं भी यही कह सकता हूँ कई लोग कहते हैं कि परल हारबर अमेरिकी गलती थी मैं कहता हूँ कि यह जापानी गलती थी टोरा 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 फिलम में एक संयमित जापनी एड्मिरल खुश्या मना रहे अपने अधिनस्तों से कहता है मुझे डर है कि हमने एक सोते हुए राक्षस को जगा दिया है परल हारवर को याद करो एक नारा बन गया यह अमेरिका की सबसे बड़ी हारों में से एक थी फिर भी इसके कारणों से जीतने की प्रेणना मिली एक बड़ी हार से अमेरिका को ताकत मिली और अमेरिका जल्दी दुनिया में एक बहुत बड़ी ताकत के रूप में उबर कर सामने आया ऐस भलता जीतने वालों को प्रेणना देती है और ऐस भलता हारने वालों को बरबाद कर देती है यह जीतने वालों का सबसे बड़ा रहशे और सुत्र है यह वह रहशे है जिसे हारने वाले नहीं जानते जीतने वालों का महानतम रहशे यह है कि ऐस वलता जीतने की प्रेणा देती है इसलिए उन्हें हार से डर नहीं लगता मैं फ्रेंक टारकेंटन के शब्दों को एक बार फिर से दोराना चाता हूँ जीतने का मतलब है हार से नहीं डरना फ्रेंक टारकेंटन जैसे लोग हारने से इसलिए नहीं डरते क्योंकि वे जानती हैं कि वे कौन हैं वे हारने से नफरत करते हैं इसलिए वे जानते हैं कि हार के वोलों ने बेतर बनाने के लिए प्रेरित कर सकती है हारने से डरने और हारने से नफरत करने में बहुत बढ़ा अंतर होता है ज्यादातर लोग पैसा गवाने से इतना डरते हैं कि वे हार जाते हैं वे डुपलेक्स के कार्ण ही दिवालिया हो जाते हैं। आर्थिक रूप से वे जीवन में बहुत ज़्यादा सुरक्षात्मक खेल खेलते हैं और बहुत छोटे पैमाने पर खेलते हैं। वे बड़े घर और बड़ी कारें तो खरीद लेते हैं परन्तु वे बड़े निवेस नहीं करते। वे है प्रमुक कार्ण जिसके कार्ण 90 फिजदी अमेरिकी जनता पैसे के लिए संगर्स करती है। यह है कि वे हार से बचने के लिए खेलते हैं, वे जीतने के लिए नहीं खेलते हैं, वे अपने financial planner या accountants या stock brokers के पास जाते हैं और एक संतुलित portfolio करीत लेते हैं, ज्यादातर के पास CD, कम आमदनी वाले bond, mutual fund और बहुत कम stock में बहुत सा नगत जमा होता है, यह एक सुरक्षित और समझदारी पूरण portfolio होता है, परनतु यह जीतने वाला portfolio नहीं होता, यह उस व्यक्ति का portfolio होता है, जो हार से बचने के लिए खेल रहा है, मुझे गलत मत समझीए, शायद यह 70% जन संक्या से बेतर portfolio होता है, और यह बयानक है, क्योंकि portfolio नए होने से बेतर है, सुरक्षित portfolio होना, यह किसी ऐसे व्यक्ति के लिए बहुत बढ़िया portfolio होता है, जो सुरक्षा को पसंद करता है, परनतु सुरक्षित खेल खेलने और संतुलित निवेस portfolio वह बेतर तरीका नहीं है, जिससे सफल निवेसक अपना खेल खेलते हैं, अगर आपके पास कम पुंजी है, और आ कहीं नहीं जा पाते, वे एक ही जगे पर बने रहते हैं, प्रगति करने के लिए आपको पहले ऐसंतुलित होना पड़ता है, इसे देखने के लिए आप अपने चलने की प्रगति को देखें, थामास एडिशन संतुलित नहीं थे, वे केंदरित थे, बिल गेट्स संतुलित अगर आप में अमीर होने की इच्छा है तो आप केंदरित कर लें अगर आप हार से नफरत करते हैं तो सुरक्षित खेलें अगर हारने से आप कमजोर हो जाते हैं तो सुरक्षित खेलें संतुलित निवेस का रास्ता चुनें अगर आपकी उम्र 25 साल से ज़्यादा है और आप जोकिम उठाने से डरते हैं तो बदले नहीं सुरक्षित खेलें परन्तो इसकी शुरुआत जल्द करें अपने अगले अंडे को जल्दी इकठा करना शुरू कर दें क्योंकि इसमें लगेगा परन्तो अगर आपके पास आजादी के सपने हैं चुहा दोड़ से बाहर निकलने का इरादा है तो आपको खुद से यह सवाल पूछना चाहिए अगर आपको कोशिस करना चाहिए परन्तो के लगे अगर आपको कमजोर बना देती है या आप पर मानसिक तनाव डालती है उस बिगड़े नवाब की तरह जो हर बार कोई चीज गलत होने पर मुगतमा दायर करने के लिए वकील को ढूँड़ता है तो सुरक्षित ही खेलें अपने दिन की नोकरी को बनाई रखें बोंड या म्यूचल फंड खरीदें परन्तो याद रखें कि इन में भी खत्रा होता है हालांकि तुलनात्मक रूप से बेज़्यादा सुरक्षित होते हैं मैं यह सब इसलिए कह रहा हूँ और टेक्सास तता फ्रेंक टारकेंटन का जिक्र कर रहा हूँ क्योंकि संपत्य वाले कालम को बढ़ाना आसान है यह एक कम बुद्धी का खेल है इसमें बहुत ज़्यादा शिक्षा के जरूरत नहीं है पांच्वें कक्षा का गणित का विद्यार्थी भी यह कर सकता है परंतो संपत्य वाले कोलम को तेजी से बढ़ाना बहुत ज़्यादा बुद्धी का खेल है इसमें हिम्मत धीरज और ऐस बलता जेलने की ताकत की जरूरत है हारने वाले ऐस बलता से बस्ते हैं जबकि ऐस बलता हार को जीत में भी बदल सकती है अलेमों को याद रखिए कारण नमबर तो संकी पन से पारपाना आसमान गिर रहा है हम में से ज़्यादा तर लोग उस छोटे मुर्गे की कहनी जानते हैं जो आसमान गिरने के चेतावनी देता हुआ अपने दड़बे में दोड़ रहा था हम इस तरह के बहुत से लोगों को जानते हैं परंतु हम सब के वितर भी एक एसा ही छोटा मुर्गा होता है और मैंने जैसे पहले ही कहा है संकी व्यक्ति दरसल छोटे मुर्गे की तरह नहीं है हम सभी में एक छोटा मुर्गा होता है जो तब उबर कर सामने आता है जब हमारे विचारों पर डर और संका हावी हो जाती है हम सभी के मन में संकाई होती है मैं स्मार्ट नहीं हूँ मैं प्रियापत अच्छा नहीं हूँ अमुक व्यक्ति मुझसे बेतर है हमारी संकाई अक्सर हमें निस्करिय कर देती है हम क्या होगा वाला खेल खेलते हैं क्या होगा अगर मेरे निवेस के बाद अर्थ व्यूस्ता धरासा ही हो जाई या क्या होगा अगर मेरा नियंतरन खो जाई और मैं पैसा वापस ने चुका सुकूं क्या होगा अगर गटनाए मेरी योजना के इसाब से ने हो या हमारे कईये से दोस्त या प्रियजन भी हो सकते हैं जो हमें अपनी कमजोरियों को याद दिला दे चाहे हमने उनकी सला मांगी या ना मांगी हो वे अकसर कहते हैं तुमें इसा क्यों लगता है कि तुम यह कर सकते हो या अगर यह इतना ही वड़िया होता तो हर कोई इसा क्यों नहीं कर रहा है या यह कभी सफल हो यह नहीं सकता तुमें पता ही नहीं है कि तुम किस बारे में बात कर रहे हो शंका के ये तीर कई बार इतने तीखे होते हैं कि हम काम करना चालू ही नहीं कर पाते हमारे दिल में डर बैड़ जाता है कई बार हम सो भी नहीं पाते हम आगे बढ़ने में ऐसबल होते हैं तो हम सुरक्षित चीजों के साथ ही बने रहते हैं और आवसर हमारे पास से होकर गुजर जाता है हम जिन्दगी को अपने पास से गुजरते हुए देखते रहते हैं और हम अपने सरीर में जकडन के कारण बिना हिले डुले बेठे रहते हैं हमने इसे अपने जिन्दगियों में कभी ने कभी इस तरह से मैसूस किया होगा और इसे सुनते हैं। शोर या तो हमारे दिमाग में सुनाई देता है या फिर या बाहर से आता है। प्राए दोस्तों से, परिवारों से, सहे कर्मियों से और मेडिया से। लिंच 1950 के दसक के दोरान का एक अनुबवत बताते हैं। जब पर्माने युद का खत्रा समाचार पत्रो बाजार में निवेस कर दिया होता तो शायद आज वे आर्थी क्रूप से आजाद होते है। जब कुछ साल पहले लास एंजलेस में दंगे बढ़के तो सारे देश में बंदूकों की बिक्री बढ़ गई। वासिंगिटन राज्या में एक वेक्ती हैंबर्ग के मास के कारण मर जाता है। और एरिजोना हेल्थ डिपार्टमेंट सभी रेस्तराओं को आदेश देता है कि बीव को अच्छी तरह से पकाया जाई। एक दवाई की कमपनी राष्ट्रिय टीवी विग्यापन में लोगों को सर्दी होते हुए दिखाती है। विग्यापन फरवरी में दि भूम रही हैं, आसमान गिर रहा है, आसमान गिर रहा है और छोटे मुर्गे इसलिए प्रवावी होते हैं क्योंकि हम सभी के अंदर एक छोटा मुर्गा होता है। विनास की अफवाउं और बूरे समय की कलपना से आपके मन में शंका और डर पैदा नहीं हो। इसमें बहु रियल स्टेट की कीमतों में मंदी चल रही थी, हमने उसके साथ दो दिन गुजरे और उसे बताया कि कैस पलो और पूंजी बढ़ाने के बहुत बढ़ी अमोके हैं। मेरी पतनी और मैं रियल स्टेट में एजेंट नहीं है। हम विशुद निवे सके हैं। एक रिजार्ट क समय 65,000 में भिक रही थे। उसे यह बहुत फाइदे का सोदा लगा। रोमान्चीत होकर उसने इसे खरीद लिया और बोस्टन लोट गया। दो सब्ता बाद एजेंट ने हमें फोन किया कि हमारा दोस्त पीछे हड़ गया है। मैंने ततकाल उसे फोन करके इसका कारण पता क उसने इतना ही कहा। उसने इस विशेंपर अपने पडोसी से चरचा की थी और उसके पडोसी ने उससे कहा था कि यह एक बुरा सोदा था क्योंकि वह ज्यादा में खरीद रहा था। मैंने रिचर्ड से diabetes पूचा कि क्या उसका पडोसी निवेशक है। रिचर्ड ने क प्रिश्टेट बाजार के दिन पल्टे और 1994 में उस चोटे से यूनिट के एक अजार डालर परतिमा किराया मिल रहा था। जाड़े के पीक सीजन में डाही अजार डालर परतिमा हा। 1995 में यूनिट की कीमत बढ़कर 95,000 डालर हो गई थी। रिचर्ड को इतना ही करना था कि वे शुरुआत में पांस जार डालर चुका दे और चुहा दोड़ से बाहर निकलने की परक्रियाश शुरू हो जाती। आज तक वे कुछ नहीं कर पाया। और फिनिक्स के सोदे जैसे मोके अब भी मुझूद हैं। बस आपको उन्हें कुछ ज्यादा गोर से देखना पड़ेगा। जाने वाले पांस फिजदी से निश्चित रूप से काफी ज़्यादा है। ये प्रमान पतर रियल एस्टेट द्वारा सुरक्षित होते हैं और राज्य के कानून द्वारा सुरक्षित होते हैं जो निश्चित रूप से ज्यादातर बैंकों से ज्यादा बेतर होते हैं जिस आदार पर उन्हें खरीदा जाता है वह भी काफी सुरक्षित फार्मूला है उनमें सिर्फ एक दिक्कत यह होती है कि उन्हें बुनाया नहीं जा सकता तो मैं उन्हें दो से साथ साल की सीड़ी माल लेता हूँ हर बार जब भी मैं किसी को बताता हूँ खास कर उसे जिसके पास पैसा सीड़ी में रखा हुआ है कि मैं अपने पैसे को इस तरह रखता हूँ तो वे मुझे बताते हैं कि यह खतरनाक है वे मुझे बताते हैं कि मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था मैं उन्हें पूछता हूँ कि उन्हें यह ग्यान कहां से मिला तो वे कहते हैं कि उनके दोस्त या निवेस की पत्रिका से उन्होंने ऐसा कभी नहीं किया और वे दूसरी वेक्ति को जो ऐसा कर रहे हैं यह बता रहे हैं कि उसे ऐसा क्यों नहीं करना चाहिए मैं जिस सबसे कम आमदनी की उम्मीद करता हूँ वह सोला फिजदी होती है पर उन्तु जिन लोगों के मन में शंका होती है वे केवल पांच फिजदी से ही संतूस्ट हो जाते है शंका बहुत महेंगी साबित होती है मेरा मानना है कि यही संदे और संकीपन ज्यादातर लोगों को गरीब बनाई रखता है और उनसे सुरक्षित खेल खिलवाता है असली दुनिया इंतजार कर रही है कि आप अमीर बने केवल आपके संदे ही आपको गरीब बनाई हुए है जैसा मैंने कहा चुहा दोड से बाहर निकलना तकनिकी रूप से आसान है इसमें ज्यादा शिक्षा के जुरूरत नहीं होती परन्तो इन सोदों के कारण ज्यादातर लोग इससे बाहर नहीं निकल पाते संकालू लोग कभी नहीं जीत पाते अमीर डैडी का कहना था शंका और डर के कारण व्यक्ति संदेवादी बन जाता है शंकालू व्यक्ति आलोचना करते हैं जबकि जीतने वाले लोग विशलेशन करते हैं यह उनकी एक और पसंदिदा कावत्ती अमीर डैडी ने यह इसपस्ट किया कि आलोचना से दिमाग बन जाता है जबकि विशलेशन से आंके खुल जाती है विशलेशन से जीतने वाले यह देख सकते हैं कि आलोचक अंदे हैं और वे उन मोकों को भी देख सकते हैं जो और किसी को नहीं दिख रहे हैं और दूसरे लोग जिन मोकों को नहीं देख पते हैं उन्हें देखने की किशमता किसी भी तरह की सफलता की कुझी है जो लोग पैसे की आजादी ढूंड रही है उनके लिए रियल एस्टेट निवेस का एक दमदार तरीका है यह निवेस का एक अद्वू तरीका है परन्तु जब भी मैं रियल एस्टेट का जिक्र करता हूँ तो मुझे यह सुनने को मिलता है मैं टाइलेट नहीं सुदारना चाता इसी को पीटर लिंच शोर कहते है इसी को मेरे अमीर डेडी संकालो लोगों के बहाने कहते है एसे लोग जो केवल आलोचना करते हैं विशलेशन नहीं करते एसे लोग जिनके दिमाग पर उनकी शंकाओं और डरों का परदा पड़ाव रहता है वे अपनी आँखें नहीं खोलते तो जब कोई कहता है मैं टाइलेट नहीं सुदारना चाता तो मैं जवाब देता हूँ आपको ऐसा क्यों लगता है कि मैं यह करना चाता हूँ वे यह कह रहे हैं कि जो उने चाहिए टाइलेट उससे ज़्यदा मैत्वपूर्ण है मैं चुहा दोड से बाहर निकलने के आजादी के बारे में बात करता हूँ और उनका पूरा ध्यान टाइलेट पर लगा रहता है इसी तरह के विचार ज्यादा तर लोगों को करीब बनाई रखते हैं वे विसलेशन करने के बजाए अलोचना करते हैं मैं नहीं करना चाता आपकी सबलता की कुंजी को अपने अंदर समाई रहते हैं अमीर डेटी का कहना था चुकि मैं भी टाइलेट ठीक करने में ज्यादा रूची नहीं रखता इसलिए मैं एक प्रोपर्टी मैनेजर की इतलास कर लेता हूँ जो टाइलेट ठीक करने का ध्यान रखता है घरों या अपार्टमेंट को चलाने के लिए एक बड़ी अप्रोपर्टी मैनेजर को ढूंडने के बाद मेरा कैस्ट लोग बढ़ जाता है परन्तु इससे भी ज़्यादा मैतुपूर्ण यह है कि एक बड़ी अप्रोपर्टी मैनेजर मुझे और ज़्यादा रियल एस्टेट खरीदने का मुका देता है क्योंकि मुझे टाइलेट का ध्यान नहीं रखना पड़ता एक बड़ी अप्रोपर्टी मैनेजर रियल एस्टेट में सफलता की कुणजी है मेरे लिए रियल एस्टेट से भी ज़्यादा मेतुपूर्ण है एक अच्छा मैनेजर खोजना प्राइ किसी बड़ी अप्रोपर्टी मैनेजर को अच्छे सोदे के बारे में पहले से पता चल जाता है जबकि रियल एस्टेट एजेंट को बाद में पता चलता है जिसके कारण में और भी ज़्यादा मुल्यवान हो जाते हैं मैं नहीं करना चाता को सफलता की कुणजी कहने के पीछे अमीर डेडी का यही मतलब था चुकि मैं भी टाइलेट ठीक नहीं करना चाता इसलिए मैंने यह विचार किया कि किस तरह ज़्यादा रियल एस्टेट खरी दी जाई और चुहा दोड़ से बाहर निकलने की प्रक्रियत तेज की जाई जो लोग यह कहना जारी रखते हैं मैं टोईलेट नहीं सुदारना चाता वे अक्सर इससक्त निवेस मादेम से खुद को बंचित रखते हैं उनके लिए टोईलेट उनकी आजादी से जड़ा मैत पूर्ण होता है स्टोक मार्केट में मैं अक्सर लोगों को यह कहते हुए सुनता हूँ मैं अपने पैसे नहीं गवाना चाता उन्हें ऐसा क्यों लगता है कि मैं या कोई व्यक्ती पैसे गवाना पसंद करते हैं वे सिर्फ इसलिए पैसा नहीं बना पाते क्योंकि वे पैसा गवाने के लिए तैयार नहीं होते विसलेशन करने के बज़ाए वे एक और ससक्त निवेस के माद्यम यानि स्टोक मार्केट की तरब से अपने दिमाग को बंद कर लेते हैं डिसमबर 1996 में मैं अपने एक दोस्त के साथ नजदी की गए स्टेशन के पास से गुजर रहा था उसने देखा और अनुमान लगाया कि तेल की किमते बढ़ जाएंगी मेरा दोस्त बहुत चिंता करता रहता है या छोटा मुरगा है उसके इसाब से आसमान हमेशा गिरने वाला होता है और अक्सर आसमान उसी के सिर पर गिरता है जब हम घर पहुंचे तो उसने मुझे वे तमाम आंगडे बताए जो अगले कुछ सालों में तेल की किमते क्यों बढ़ेंगी ये आंगडे मुझे पहले पता नहीं थे हालंकि मैंने वरतमान आईल कंपनी में बहुत से शेर खरीदे थे उस सुचना के अदार पर मैंने ततकाल एक नई आईल कंपनी की खोज शुरू कर दी जिसे उसके वास्तिक मुल्या से कम आंका गया हो मुझे ऐसी आईल कंपनी मिल गई जो तेल के कुछ बंडारों को खोजने वाली थी मेरा ब्रोकर इस नई कंपनी को लेकर खासा रोमान चित हो गया और मैंने 65 सेंट परती शेर की दर्से 15,000 शेर खरीद लिए फरवरी 1997 में मैं उसी दोस्त के साथ उसी गैस टेशन के पास से गुजर रहा था और कीमत परती गैलन पंदरा फिस दी बढ़ चुकी थी एक बार फिर छोटा मुर्गा चिंता करने लगा और शिकायत करने लगा मैं मुस्कराया क्योंकि जनवरी 1997 में उस छोटी आईल कंपनी ने तेल खोज लिया था और वह पंदराजार सेर अब बढ़कर तीन डालर परती शेर हो गए थे और मेरे दोस्त के अनुसार गैस की किमते लगातार बढ़ती रही विशलेशन करने के बजाई ये चोटे मुर्गे अपने दिवाग को बंद कर लेते हैं अगर ज़्यादातर लोग यह समझ लें कि स्टोक मार्केट निवेस में स्टोप किस तरह काम करते हैं तो ज़्यादातर लोग हार से बचने के बारे में अपना ध्यान नहीं लगाएंगे और जीतने के लिए निवेस करेंगे स्टोप एक कम्प्यूटर निवेस है जो भाव गिरने पर आपके शेर को अपने आप बेश देता है ताकि आपका कम से कम नुक्सान हो और आपको ज़्यादा ज़्यादा फाइदा मिल सके जो लोग हारने से गबराते हैं उनके लिए यह एक बहुत अच्छा तरीका है तो जब भी मैं लोगों को मैं नहीं चाहता पर ध्यान के अंदरित करते हुए देखता हूँ और वे क्या चाहते हैं इस पर ध्यान के अंदरित करते हुए नहीं देखता हूँ तो मैं समझ लेता हूँ कि उनके दिमाग में शोर की आवाज बहुत तेज होगी छोटा मुर्गा उनके दिमाग पर हावी होगा तभी वे चीक रही हैं आसमान गिर रहा है और टाइलाइट तूट रहे हैं इसलिए वे अपनी अंचाई चीजों से बचते हैं परंतु वे इसकी भारी कीमत चुकाते हैं वे जिंदगी से जो चाते हैं वे शायद उन्हें कभी नहीं मिल पाई अमीर डेड़ी ने मुझे छोटे मुर्गे को देखने का एक तरीका सुझाया वही करो जो करनल सेंडर्स ने किया था 66 साल की उमर में उनका वे अफसाइट चोपट हो गया था और वे अपनी सोशल सिक्योरिटी के चेक पर गुजर बसर कर रहे थे इतना ही नहीं वे फ्राइड चिकन की अपनी रेसिपी के साथ पूरे देश में इसे बेचने की कोशिस कर रहे थे किसी के हां कहने से पहले इस रेसिपी के लिए एक अजार नो बार नहीं का गया और वे उस उमर में करोड़पती बने जिस उमर में लोग काम छोड़ कर आराम करना चाते हैं वे एक बाधूर और जिद्धी व्यक्ती थी अमीर डेडी हारले सेंडर्स के बारे में कहा करते थे जब भी आप शंका में हो और थोड़े डरे हुए हो तो वही करें जो करनल सेंडर्स ने अपने छोटे मुर्गे के साथ किया उसे फ्राई कर लें कारण नमबर तीन आलस्य व्यस्त लोग अक्सर बहुत आलसी होते हैं हम सभी ने उस व्यवसाई की कानी पड़ी है जो पैजे कमाने के लिए कड़ी मेनत करता है वह अपनी पत्नी और बच्चों की सुक्सुविदा के लिए काफी मेनत करता है वह आफिस में बहुत देर तक काम करता है और सब्तांद में भी आफिस में काम को घर ले आता है एक दिन जब वह घर लोड़ता है तो उसे घर सुना मिलता है उसकी पत्नी अपने बच्छों के साथ घर छोड़ कर चली जाती है उसे पता था कि उसके और उसकी पत्नी के बीच में मतबेद हैं परन्तु उस रिस्ते को ज़्यादा मजबूत बनाने के बजाए वह काम में ही विस्त रहता था निरास होकर वह अपने काम के परतिला परवा हो जाता है और उसके काम पर इतना ज़्यादा असर पड़ता है कि उसकी नोकरी चली जाती है मैं बहुदा ऐसे लोगों से मिलता हूँ जो इतने व्यस्त हैं कि उन्हें अपनी संपत्ति की परवा करने के भी फिक्र नहीं है दोनों का कारण एक ही है वे व्यस्त हैं और वे व्यस्त बने रहना चाते हैं क्योंकि वे किसी चीज का सामना नहीं करना चाते उन्हें यह बताने की जुरूरत नहीं है अंदर से वे खुद जानते हैं वास्तव में अगर आप उन्हें याद दिलाएं तो वे गुसा हो जाते हैं और चिड़ जाते हैं अगर वे नोकरी में या बच्चों के साथ व्यस्त नहीं है तो वे टीवी देखने, मचली पकड़ने, गोल्प खेलने या शोपिंग करने में व्यस्त होते हैं परंतु अंदर से वे जानते हैं कि वे किसी मैत्वपूर्ण चीज का सामना करने से कत्रा रहे हैं यह आलच्च्य का सबसे आम रूप है यहां आलच्च्य का मतलब बुरा समझते हैं मेरी मा कहा करती थी लालची लोग बुरे लोग होते हैं परंतु हम में से हर कोई अच्छी चीजें, नई चीजें, रोमांचक चीजें आसिल करना चाहते हैं तो उस इच्च्चा की बावना को काबू में रखने के लिए प्राइ मावाब इच्च्चा को अपराद बोच से जोड़ देते हैं तुम हमेशा अपने बारे में ही सोचते हो क्या तुम्हें नहीं मालूम कि तुम्हारे भाई बेन भी है यह मेरी मा की फेवरेट काहवत्थी या तुम क्या खरीदना चाहते हो मेरे डैड़ी की फेवरेट काहवत्थी तुम ऐसा सोचते कि वह हो जैसे हमारे पास बहुत पैसा है क्या तुम सोचते हो कि पैसा पेड़ों पर लगता है हम अमीर नहीं है तुम तो जानते ही हो मुझ पर शब्दों का तो इतना आसर नहीं पड़ा परंतु उन शब्दों में गुशा और अपराद बोद का जो समिशन था उसका मुझ और बहुत ज़्यादा असर पड़ा या इसका विबरीत अपराद बोट का जाल यह था मैं तुम्हारे लिए यह खरीद कर अपने जीवन का बलिदान दे रहा हूँ मैं तुम्हारे लिए यह इसलिए खरीद रहा हूँ क्योंकि जब मैं छोटा था तो मेरे माबाब ने मुझे खरीद कर नहीं दिया था मेरा एक पडोसी है जो पूरी तरह दिवा लिया है परंतु वह अपनी कार को अपने गैरेज में पार्क नहीं कर सकता गैरेज में उनके बच्चों के खिलोने बहे पड़े हैं उन बिगडे वे बच्चों को मुझ मांगी चीज मिल जाती है उस पडोसी के शब्द हैं मैं नहीं चाहता कि उन्हें किसी चीज की कमी हो उसने उनके कालेज के लिए या अपने रिटायरमेंट के लिए कुछ भी अलग से बचा कर नहीं रखा है परंतो उसके बच्चों को हर खिलो ना मिल जाता है उसे डाक में एक नया क्रेडिर कार्ड मिला और वह बने बच्चों को गुमाने के लिए लास विकास ले गया मैं यहे अपने बच्चों के लिए कर रहा हूँ यहे उसके महान बलिदान के शब्द थे अमीर डेड़ी इस वाक्य से चिड़ते थे मैं इसे नहीं खरीच सकता मेरे असले गर में मुझे यही वाक्या एकसर सुनने को मिल जाता था इसके बजाए अमीर डेड़ी चाहते थे कि उनके बच्चे यह कहें मैं इसे किस तरह खरीच सकता हूँ उनका तर्क था कि मैं इसे नहीं खरीच सकता इस वाक्य से आप अपने दिमाग का दरवाजा बंद कर लेते हैं इसे अब और ज्यादा सोचने के जुरूरत नहीं होती मैं इसे किस तरह खरीच सकता हूँ वाक्य से आपके दिमाग के दरवाजे खुल जाते हैं इससे यह सोचने पर दिमाग मजबूर होता है और जवाब ढूंडता है परंतु सबसे मैतोपुन बात तो यह है कि मैं इसे नहीं खरीच सकता यह वाक्यत जूटा होता है और इंसान की आत्मा यह बात जानती है इंसान की आत्मा बहुत बहुत तक्तवर होती है उनका कहना था यह जानती है कि यह कुछ भी कर सकती है जब एक आलसी दिमाग कहता है कि मैं इसे नहीं खरीच सकता तो आपके भी तरेक युद छिट जाता है आपकी आत्मा गुसा हो जाती है और आपके आल सी दिमाग को अपने जूट पर अड़े रहना पड़ता है आत्मा चीकती है चलो भी हम जिम चल कर कसरत करते हैं और आल सी दिमाग कहता है परंतु मैं थका वगा हूँ आज मैंने सच मुझ बहुत काम किया है या इनसान की आत्मा कहती है मैं गरीबी से ठक गई हूँ चलो इस दलदल से निकलते हैं और अमीर बनते हैं इस पर आल सी दिमाग कहता है अमीर लोग लालची होते हैं इसके अलावा इसमें जंजट और तकलिप बहुत है यह सुरक्षित नहीं है मेरा पैसा डूब सकता है वैसे भी मैं बहुत मेनत कर रहा हूँ मेरे पास पहले से ही बहुत काम है देखो आज रात कोई मुझे कितना काम करना पड़ेगा मेरा बास कह रहा है कि यह काम सुबह तक पूरा हो जाना चाहिए मैं इसे नहीं खरीच सकता यह वाक्य दुख से बरा है इससे लाचारी की भावना आती है जिससे निरासा और इसके बाद अवसाद पैदा हो जाता है इसके लिए एक और शब्द है उदासिंता मैं इसे किस तरह खरीच सकता हूँ वाक्य से संभावनाओं, रोमांच और सपनों की दुनिया खुल जाती है इसलिए मेरे अमेर डेड़ी इस बात से ज़्यादा चिंतित नहीं होते थे कि आप क्या खरीदना चाते हैं परंतु वे यह जानते थे कि मैं इसे किस तरह खरीच सकता हूँ वाक्य से एक ज़्यादा मजबूत दिमाग और एक ज़्यादा परतीबा साली आत्मा का निर्मान होता है इसलिए उन्होंने माई किया मुझे शायद ही कभी कुछ दिया हो इसके बजाए वे हमसे कहते थे तुम इसे किस तरह खरीच सकते हो और यह हमारे कालेज के बारे में भी सही था जिसे हमने अपने खर्चे से पूरा किया है वह हमें लक्षे को आसिल करना नहीं सिखा रही थे वे तो हमें लक्षे को आसिल करने की प्रकिरिया का ग्यान दे रही थे मेरी समझ में आज समझा यह है कि करोडों लोग अपने लालच को लेकर अपराद बोच से ग्रस्त है यह उनके बच्पन से बुड़ापे तक चलता है वे जिन्दगी में मिलने वाली अच्छी चीजें चाते हैं ज्यादातर लोगों के अच्छेतन में यह विचार मौजूद रहता है आपको यह नहीं मिल सक या आप इसे कभी नहीं खरीद पाएंगे जब मैंने चुहा दोड़ से बाहर निकलने का फैसला किया तो मेरे दिमाग में एक सवाल आया मैं किस तरह इस चुहा दोड़ से बाहर निकल सकता हूं ताकि मुझे दोबारा काम नहीं करना पड़े और मेरे दिमाग में जवाब और सुजाओ सामने आ गई सबसे मुश्किल चीज थी मेरे असली माता पिता की सीख कि हम इसे नहीं खरीद सकते या केवल अपने बारे में ही मत सोचें या तुम दूसरों के बारे में क्यों नहीं सोचते और इसी तरह के शब्द जो मेरे लालच को दबाने के लिए मुझे अपरादबोद बढ़ते थे तो आप किस तरह अपने आलच शेक से जिट सकते हैं इसका जवाब है थोड़े से लालच से यह WII FM रेडियो स्टेशन है जिसका पूरा अर्थ है What is in it for me? इसमें मेरे लिए क्या है? व्यक्ति को बैठ कर पूछना चाहिए अगर मैं स्वस्ट, सेक्सी और आकर सक हूँ तो इसमें मेरे लिए क्या है? या मेरे जिन्दगी कैसी होगी? अगर मुझे फिर कभी काम नहीं करना पड़े? या मैं क्या करूँगा अगर मुझे मनचा पैसा मिल जाए? इस थोड़े से लालच के बिना कुछ बेतर आसिल करन हैं और मेनत से पड़ते हैं क्योंकि हम कुछ बेतर चाते हैं इसलिए जब भी आप किसी ऐसी चीज़ से कत्रा रहे हैं जो आपके हिसाब से आपको करना चाहिए तो आपको खुद से केवल यही पूछना चाहिए कि इसमें मेरे लिए क्या है? थोड़े लालची बने? यह आ अरिकल डगसल ने कहा था लालच अच्छा होता है अमी ड़डी से अलग तरह से कहते हैं अपराद बोध लालच से ज़्यादा बुरा होता है क्योंकि अपराद बोध के कारण शरीर में से आत्मा निकल जाती है और मेरे लिए एलिनोर रुजवेल्ट की काउच सबसे तो भी तुमारी अलोसना होगी और तुम कोई काम नहीं करोगे तो भी तुमारी अलोसना तो होगी ही कारण नमर च्यार आदते हमारे जिंदगी पर हमारे सिक्षा से ज़्यादा असर हमारी आदतों का पढ़ता है अर्नौल्ड स्वार्जनेगर की फिल्म कानन देखने के ब वास्तों में दूबला और कमजोर सा था, दूसरे मित्र ने जोड़ा, हाँ मैंने भी सुना है, एक और दोस्त ने कहा, मैंने सुना है कि वह हर रोज जिम जाता है और उसने वहां कसरत करने की आदत डाल ली, हाँ मुझे भी लगता है, वह इसा करता होगा, समू के संकलू व्य वार को नियंतरित करती है, मुझे याद है कि मैंने एक बार अपने अमीर डैडी से, अमीर लोगों की आदतों के बारे में पूछा था, सिधे जवाब देने के बजाए, वे चाते थे कि इसे मैं उधारन से सीखूँ, अमीर डैडी ने पूछा, तुम्हारे डैडी अपने बिलकब चुकाते हैं, मैंने कहा, हर महीने के पहली तारिक हो, क्या उनके पास कुछ बाकी बचता है, उन्होंने पूछा, थोड़ा बहुत मैंने कहा, यही वे खास कारण है, जिसके कारण उन्हें संगर्स करना पड़ता है, और अमीर डैडी ने कहा, उनकी आदतें बुरी हैं, तुम्हारे डैडी सब को पहले पैसे देते हैं, वह खुद को सबसे आखिर में पैसे देते हैं, और एसा भी तबी करते हैं, जब उनके पास कुछ बचा होता है, सामान्य तोर पर उनके पास कुछ नहीं बचता, मैंने कहा, परंतु उन्हें अपने बिल का बुगतान तो करना ही होगा, नहीं क्या, आप यह तो नहीं कहना चाहते कि उन्हें अपने बिल्स का बुगतान नहीं करना चाहिए, बिल्कुल नहीं, अमीर डैडी ने कहा, मैं समय पर अपने बिल चुकाने में पूरी तरह विश्वास करता हूं, मैं केवल खुद को सबसे पहले पैस परन्तु तब क्या होगा जब आपके पास प्रियाप्त पैसा नहीं हो? मैंने पूछा, एस इस्तिति में आप क्या करते हैं? मैं यही करता हूँ, अमीर डैडी नहीं कहा, मैं खुद को सबसे पहले पैसे देता हूँ, चाहे मेरे पास कम पैसा हो, मेरे लिए सरकार से परन्तु क्या सरकार के लोग आपके पीछे नहीं पढ़ते? मैंने कहा, हाँ, अगर मैं उन्हें बुगतान नहीं करूँ तो, अमीर डैडी नहीं कहा, देखो, मैं यह नहीं कह रहा हूँ, कि सरकार को पैसा नहीं दिया जाए, मैं केवल यह कह रहा हूँ, कि खुद को सबसे पहले बुगतान किया जाए, चाहे मेरे पास पैसा कम ही हो, परन्तु आप ऐसा कैसे कर सकते हैं, मैंने जवाब दिया, सवाल कैसे का नहीं है, सवाल क्यों का है, हमेर डैडी ने कहा, अच्छा, आप ऐसा क्यों करते हैं, प्रेरना, हमेर डैडी ने कहा, अगर मैं उनका बु चुनते हुए कहा अगर आप खुद को पैसे नहीं देंगे तो आप कुछ भी नहीं कहेंगे तो अब तुम देख सकते हो कि खुद को पैसे देने के बाद मेरे पास टेक्स चुकाने और दूसरे लेंदारों को पैसे देने का इतना ज़्यादा दबाव होता है कि मुझे आमदनी के दूसरे रास्ते खोजने ही पड़ते हैं पैसे चुकाने का दवाओ मेरी प्रेड़ना बन जाता है मैंने अतिरिक्त काम किया है दूसरी कमपनिया शुरू की है स्टोक मार्केट में शेयर खरीदे और बेचे हैं हर तरह के काम सिर्फ इसलिए किये ह ताकि ये लोग मुझे पर नहीं चिलाएं इस दवाओ के कारण मैंने ज़्यादा कड़ी मेहनत की है और मैं ज़्यादा सोचने पर मजबूर हूँ हूँ कुल मिलाकर इसने मुझे पैसे के मामले में ज़्यादा स्मार्ट और फूर्तिला बना दिया है अगर मैं खुद को सबसे आखिर में पैसे देता तो मुझे पर कोई दवाब नहीं पड़ता परन्तु मेरे पास कभी पैसा भी नहीं होता तो सरकार या दूसरे लोगों को पैसे चुकाने का दवाव आपकी प्रेड़ना बन जाता है बिल्कुल ठीक अमीर तैड़ी ने कहा देखो सरकारी पैसा वसूलने वाले लोग बहुत डरावने होते हैं वैसे समान्य तोर पर पैसा वसूलने वाले लोग डरावने ही होते हैं ज्यादातर लोग इन से डर जाते हैं वे इन लोगों को पैसा दे देते हैं और खुद को कभी पैसा नहीं देते तुमने उस 96 पाउंड के कमजोर व्यक्ति की कानी तो सुनी ही होगी जिसके चेरे पर लोग बालू उसालते हैं मैंने सीर हिलाया मैंने कामिक्स में वेट लिफ्टिंग और बाडी बिल्डिंग के बारे में दिया गया यह विग्यापन देखा है तो ज्यादातर लोग इन डरावने पैसे वसूलने वालों को अपने चेरे पर बालू उसालने देते हैं मैंने डरावने लेंदरों के डर को खुद को ज्यादा मजबूत बनाने के लिए इस्तिमाल किया है बाकी लोग ज्यादा कमजोर हो जाते हैं खुद को यह सोचने के लिए मजबूर करना कि अतिरिक्त धन कहां से आएगा जिम जाने की तरह है और वहां बजन उठाने की तरह है मैं अपने दिमाग की मासपेशियों से जितना काम करता हूँ मैं उतना ही ज़्यादा मजबूत होता जाता हूँ अब मैं इन डरावने लेंदारों से जरा भी नहीं डरता हूँ मुझे अमीर डेड़ी की बाते पसंद आ रही थी तो अगर मैं पहले खुद को पैसे देता हूँ तो मैं आर्थिक और मानसिक द्रिस्टी से ज़्यादा मजबूत हो सकता हूँ अमीर डेड़ी ने सेमती में सीरे लाया और अगर मैं खुद को सबसे आखिर में पैसे देता हूँ या बिलकुल भी पैसे नहीं देता हूँ तो मैं कमजोर हो जाता हूँ इसलिए बास, मैनेजर, टेक्स वसूलने वाले, बिल चुकाने वाले और मकान मालिक जैसे लोग मुझे जिन्द की वर इदर उदर ठोकर मारते रहेंगे सिर्फ इसलिए क्योंकि पैसे के बारे में मेरी याद्ते अच्छी नहीं है अमीर डेड़ी ने सीरे लाया 96 पाउंड के कमजोर विक्ति कीते रहे कारण नमर पांस, जिद जिद या हट दर्मिता एंकार और अग्यान का पिला चुला रूप है जो मैं जानता हूं उससे पैसा आता है जो मैं नहीं जानता उसके गारण में पैसा खोता हूं हर बार जब मैंने जिद की है, मैंने पैसा गवाया है वहे इसलिए क्योंकि जब मैं जिद करता हूँ तो मैं दरसल यह बरोसा करता हूँ कि जो मैं नहीं जानता वह मैंतोबून नहीं है अमीर डेडी मुझे अक्सर पताया करते थे मैंने पाया है कि कई लोग जिद का प्रियोग अपना अग्यान छुपाने के लिए भी करते हैं जब मैं फाइनेंसियल स्टेटमेंट पर लेखा पालो या निवेशकों से चर्चा करता हूँ तो यह अक्सर होता है वे चर्चा में अपनी जिद के एक आधार पर जीतना चाते हैं मैं समझ जाता हूँ कि जिस मुद्दे पर बात हो रही है उसके बारे में उन्हें परियाब्द ग्यान नहीं है वे जुट नहीं बोल रहे होते हैं परंतु वे सच भी नहीं बोल रहे होते हैं धन, फाइनांस और निवेस की दुनिया में ऐसे कई लोग हैं जिनें यह पता ही नहीं होता कि वे किस बारे में बात कर रही हैं। पैसे के उद्ध्योग में ज्यादातर लोग सेकंड हैंड कार के सेल्जमेन की तरह वेवार करते हैं। जब आप जानते हों कि आप किसी विशे में अज्यानी हैं तो उस क्षेतर में किसी विशे सग्य को ढूंड कर या उस विशे पर कोई अच्छी पुस्तक पढ़कर अपना ज्यान बढ़ाना शुरू कर दें। धन्यवाद। आईए चलते हैं अध्याइन नो की तरफ जो है शुरू करना। आपका दिन शुब हो। रिच डैड, पूर डैड, अध्याइन नो, शुरू करना। कास ऐसा होता कि मैं कह सकता कि दोलती कठी करना मेरे लिए आसान रहा है। परंतु ऐसा नहीं था। तो इस सवाल के जवाब में मैंने किस तरह शुरू किया। मैं दिन प्रति दिन के इसाफ से अपने विचार प्रगिरिया को बताना चाहता हूँ। बड़े सोदों को कोजना सच मुझ असान है। मैं आपसे यह वादा कर सकता हूँ। यह मोटर साइकल बेचने की तरह है। थोड़ी से अभ्यास के बाद आपको इसका पता ही नहीं चलता। जब पैसे की बात आती है तो आप अगर संकल्ब कर लें तो थोड़ी देर डगमगाने के बाद आप संबल जाते हैं। जिन्दगी में एक बार आने वाले करोडों डालर के सोदों को खोजने के लिए हम में फाइनेंसियल परतिबा होना जरूरी है। मुझे वरोसा है कि हम सभी के बीतर एक फाइनेंसियल जीनियस होता है। अगर यह है कि हमारी financial genius सोया होता है और उसे जगाने की जरूरत होती है यह सोया रहता है क्योंकि हमारी संसकर्टी ने हमारे बीतरी एसंसकार डाल रखे है कि पैसे कामो सभी बुराईयों की जड़ है इस संसकर्टी ने हमें profession सीखने के लिए तो प्रोचसाइट किया है ताकि हम पैसे के लिए काम कर सकें परंतु हमें यह नहीं सिखाया कि पैसे से किस तरह अपने लिए काम करवाया जाई इसने हमें अपनी financial asable के बारे में चिंता नहीं करना सिखाया है जब हमारे काम के दिन खत्म होंगे तो सरकार या हमारी कंपनी हमारी जिम्मेदारी संभाल लेगी परंतु इसके लिए हमारे बच्चों को पैसा चुका ना होगा जो उसी स्कूल सिस्टम से सिक्षित होते हैं संदेश यह है कि कड़ी मेनत करो पैसा कमाओ और इसे खर्च कर दो और अगर हमारे पास पैसा कम हो तो हम हमेशा कर्च तो लई सकते हैं दुर्भग्या से पास्चात्य समाज के 90 फिस्दी से जएदा लोग इस से दांत का पालन करते हैं और ऐसा केवल इसलिए होता है क्योंकि नोकरी ढूनना और पैसे के लिए काम करना ज्यादा आसान होता है अगर आप इस बीड में से एक नहीं है तो मैं आपके फाइनेंसियल जीनियस को जगाने के लिए नीचे लिए दस कदम दे सकता हूँ मैं आपको केवल वही कदम बता रहा हूँ जिस पर मैं चला हूँ अगर आप इस में से कुछ पर चलना चाते हैं तो बहुत अच्छा अगर आप इन पर नहीं चलना चाते तो आप खुद के गदम बना ले आपका फाइनेंसियल जीनियस इतना स्मार्ट होता है कि आप अपनी खुद की सुची बना सकते हैं जब मैं पेरू में था तो पंतालिस वर्ष के सोने की खुदाई करने वाले से मैंने पूछा कि उसे इतना बरुसा क्यों है कि उसे सोने की ख़दान मिल जाएगी उसने जवाब दिया सोना तो हर जगए है ज्यादातर लोगों की आँखें से देख नहीं जवाती और मैं कहूंगा कि यह हैसाच है रियल स्टेट में मैं बाहर जा सकता हूँ और चार या पांच संबावना बरे सोदिक कर सकता हूँ जबकि ओसत व्यक्ति बाहर जाकर खाली हाथ लोट सकता है जबकि हम दोनों एक ही इलाके में जाते है इसका कारण यह है कि उन्होंने अपने फाइनेंसियल जीनियस को विक्सित करने के लिए समय नहीं दिया है मैं आपको नीचे दस कदम बता रहा हूँ जो ईसव और द्वारा दीगी ताक्तों को विक्सित करने की परकिरिया है यह ऐसी ताक्ते हैं जिनका नियंतरन केवल आप कर सकते है नमबर एक मुझे हकीकत से ज़्यादा बड़ा कारण चाहिए आत्मा की शक्ति अगर आप ज़्यादातर लोगों से पूछेंगे कि क्या वे अमीर या अर्थी ग्रूप से सुतंतर होना चाहेंगे तो वे हाँ कहेंगे परंतु फिर हकीकत हावी हो जाती है यह सड़क बहुत लंबी नज़र आती है और इस पर बहुत सी टेकरियां भी दिखती है जिनें पार करना होगा इसकी तुल्ना में यह ज़्यादा आसान लगता है कि आप पैसे के लिए काम करें और बचे वे पैसे अपने ब्रोकर को दे दें मैं एक बार एक युवा मैला से मिला जिसने अमेरिका की ओलंपिक टीम में तैरने के सपने देखे थे हकीकत यह थी कि उसे हर रोज सुबह च्यार बजे उठना पड़ता था ताकि स्कूल जाने से पहले वह तीन गंटे तक तैर सके शनिवार की रात को वह अपने दोस्तों के साथ पार्टी में भी नहीं जाती थी उसे हर एक की तरह पढ़ा ही करके अपने परिक्षा परिणाम पर भी ध्यान देना होता था जब मैंने उससे पूछा कि उसकी अती मानुए मैतव कांक्षा और बलिदान के पीछे क्या कारण है तो उसने यही कहा मैं इसे अपने लिए करती हूँ और उन लोगों के लिए जिन से मैं प्रेम करती हूँ प्रेम ही मुझे सभी बादाओं और बलिदानों के लिए तैयार करता है हम क्या चाहते है और हम क्यों नहीं चाहते इनका तालमेल भी एक कारण या लक्षय हो सकता है जब लोग मुझे से पूचते हैं कि अमीर होने की इच्छा के पीछे मेरा कारण क्या था तो यह गहरी बावनात्मक इच्छाओं और अनिच्छाओं का संयोग है मैं कुछ की सुची बताऊंगा पहले तो अपनी अनिच्छाओं की क्योंकि उनी के कारण इच्छाओं पैदा होती है मैं सारी जिन्द की नोकरी नहीं करना चाहता था मैं वह नहीं चाहता था जो मेरे माता पिता चाहते थे यानि नोकरी की सुर्गशा और उपनगर में एक घर मैं एक कर्मचारी नहीं बने रहना चाहता था मुझे इस बात से बहुत नफरत होती थी कि मेरे डैडी अपने करियर में इतने वेस्त रहते थे कि वे मेरे फूटबाल मحष देखने भी नहीं हा पाते थे मेरे डैडी सारी जिन्द की कड़ी मैनत करते रहे और सरकार ने उनकी मौट पर उनकी कमाई का जढ़ा तर िसा ले लिया मुझे इस बात से भी नफ़त होती थी अपनी मौट के बाद, वे अपनी मेंट की कमाई को अपने वरिसों के लिये नहीं छोड़ पाई अमीर लोग ऐसा नहीं करते, वे कडी मेंट करते हैं इसाल ले लिया मुझे इस बात से भी नफरत होती थी अपनी मोत के बाद बे अपनी मेहनत की कमाई को अपने वारिसों के लिए नहीं छोड़ पाई अमीर लोग ऐसा नहीं करते, वे कड़ी मेनत करते हैं और अपने बच्चों के लिए धेर सारा पैसा छोड़ जाते है अब इच्छाओं की बात, मैं दुनिया गुमना चाहता हूं और जिन्दगी को मंचाई तरीके से जीना चाहता हूं मैं ऐसा अपने जवानी में ही कर लेना चाहता हूं मैं केवल आजाद होना और अपने समय और अपने जिन्दगी पर नियंतरन करना चाहता हूं मैं चाहता हूं कि पैसा मेरे लिए काम करेगी ये मेरे गहरे भावनात्मक कारण है आपके पास क्या कारण है अगर वे परियाप्त ताक्तवर नहीं हैं तो रास्ते में आगे आने वाली हकीकत आपके कारणों पर हावी हो जाएगी मैंने कई बार पैसा गवाया है और कई बार फिर से शुरू किया है परन तो चुंकि मेरे पास गहरे भावनात मकारण थे इसलिए मैं हर बार उठ खड़ा हुआ और आगे बढ़ चला मैं 40 साल की उमर तक आज़ाद होना चाहता था परन तो इसमें मुझे 7 साल ज़्यादा लग गए और मैं आखिर कर 47 साल की उमर में आज़ाद हो सका और बीच में मुझे कई सीखने वाले अनुबव मिले जैसा मैंने कहा है काश मैं कह सकता कि यह असान था यह बिल्कुल असान नहीं था परन तो यह कठिन भी नहीं था परन तो बिना दमदार कारण या लक्षे के जिन्दगी में हर चीज गठिन होती है अगर आपके पास कोई दमदार कारण नहीं है तो आगे पढ़ने में कोई समझदारी नहीं है इसमें बहुत ज़्यादा मेनत लगेगी नमबर दो मैं हर दिन विकल्प चुनता हूँ विकल्प चुनने की ताकत यह मुख्या कारण होता है कि लोग एक आजाद देश में रहना चाहते हैं हमें चुनने का अधिकार चाहिए आर्थी ग्रूप से जब हमारे हाथ में एक भी डालर आता है तो यह हमारे हाथ में होता है कि हम बवीशे में अमीर, गरीब या मद्ध उमरगिया बनने का भी खलब चुने हमारे खर्च करने की आदतें बताती है कि हम कौन है गरीब लोगों की खर्च करने की आदतें गरीब भी की होती है बच्पन में मुझे यह फाइदा मिला कि मुझे लगातार मोनोपली खेलना बहुत पसंद था किसी ने मुझे यह नहीं बताया था कि मोनोपली केवल बच्चों के लिए है इसलिए बड़े होने के बाद भी मैं इसे खेलता रहा मेरे पास एक अमीर डेड़ी भी थे जो मुझे संपत्ति और दाइतों में फरक को समझाते रहे तो बहुत समय पहले अपने बच्चमन में ही मैंने अमीर बनने का विकल्ब चुना और मैं जानता था कि मुझे केवल इतना ही करना था असलिए संपत्तियों को इकठा करना था मेरे सबसे अच्छे दोस्त माईक को संपत्ति वाला कॉलम विरासत में मिला था परंतो उसे इसे बनाई रखना सीखना था कई अमीर परिवार अपनी संपतियों को अगली पीड़ी में सिर्फ इसलिए खो देते हैं क्योंकि उन संपतियों की देख रेक करने के लिए किसी को पर्शिक्षन नहीं दिया जाता ज्यादातर लोग अमीर नहीं बनने का विकल्ब चुनते हैं 90-60 लोगों के लिए अमीर बनना बहुत जंजट का काम है तो वे इस तरह की काहोतें इजाद कर लेते हैं पैसे में मेरी कोई रूची नहीं है या मैं कभी अमीर नहीं बनूंगा या मुझे चिंता करने की जुरूर्ट नहीं है अभी तो मैं जवान हूँ या मेरे पती या मेरी पतनी फैनेंसियल पैलोगों संभालते हैं या संभालती हैं इन वक्तवियों के साथ समश्या यह है कि ये बोलने वाले से दो चीज़ें लूट लेते हैं एक तो है समय जो आपकी सर्वादिक कीमती संपती है और दूसरी सिक्षा सिर्फ इसलिए क्योंकि आपके पास पैसा नहीं है आप यह वहना नहीं बना सकते कि आप इस कारण नहीं सीख पाई परन्तु यह है विकल्प हम हर रोग चुनते हैं यह है विकल्प कि हम अपने समय अपने पैसे और अपने सिक्षा के साथ हर दिन क्या करते हैं यही विकल्प चुनने की ताकत है हम सभी के पास विकल्प होते हैं मैं अमीर बनने का विकल्प चुनता हूँ और मैं यह है विकल्प हर रोग चुनता हूँ विकल्प की ताकत के बारे में कहा है कि हम अपने दिमाग में क्या रखते हैं आप सारा दिन M.T.V. देख सकते हैं या गॉल्फ मैगजिन पढ़ सकते हैं या सीरेमेक की कलास में जा सकते हैं या फाइनेंशियल प्लानिंग की कलास में जा सकते हैं विकल्प आप चुनते हैं ज आले में उसके गर पर चोरी हो गई, चोर उसके गर से टीवी और वी सियार ले गई, और उसकी किताबें जैसी कितासी छोड़ गई, और हम सभी के पास इसी तरह के विकल्प मौजूद होते हैं, एक बार फिर दो रादू, 90 फिस्दी लोग टीवी सेट खरीते हैं, और किवल 10 पिस्दी लोग बिजनेस पर पुस्त के या निवेस पर टिप खरीते हैं, और मैं क्या करता हूँ, मैं सेमिनार में जाता हूँ, मैं ऐसे सेमिनारों को पसंद करता हूँ, जो कम से कम दो दिन लंबे हूँ, क्योंकि मैं वीशे में पूरी तरह डूब जाना चाता हूँ, 1903 में मैं टीवी देख रहा था और एक व्यक्ति मेरे घर आया वहें तीन दिन से सेमिनार का विग्यापन कर रहा था कि किस तरह पैसे नए होते हुए भी रियल इस्टेट खरीदी जा सकती है मैंने 385 डालर खर्च किये और उस सेमिनार के सिक्षा मेरे इतने काम आई कि मैंने उसे कम से कम 20 लाख डालर कम आया होगी परंतो इस से भी ज़्यादा मैं तो कुण यह है कि इस से मुझे नया जिवन मिला मुझे जिन्दगी वर काम नहीं करना पड़ेगा और इसका कारण होगा वह है एक सेमिनार मैं हर साल कम से कम दो ऐसे सेमिनारों में जाता हूँ मैं ओडियो टेप का भी प्रेमी हूँ कारण मैं उन्हें ततकाल पीछी कर सकता हूँ मैं पीटर लिंज के टेप को सुन रहा था और उन्होंने ऐसा कुछ कहा जिससे मैं पूरी तरह ऐसा मत था हटी और अलोचनात पक्म होने के कारण मैंने रिवाइंड बटन दबा दिया और उस पांस मिनिट के टुकड़े को कम से कम बीस बार सुना शायर इस से भी ज़दा बार परंतु अचानक मेरे दिमाग को खुला रखने से मैं समझ गया कि उन्हों नोई वह बात क्यों कही थी यह जादू की तरह था मुझे इसा लगा कि मैंने हमारे समय के सबसे बड़े निवेसक के दिमाग की एक खिर्की खुल ली थी उसके ग्यान और अनुबों के विराट संसादनों में मुझे बहुत ज़्यादा गहराई और अंतर दरस्टी मिली इसका परिणाम यह हुआ कि मैं अब भी अपने पुराने तरीके से सोच सकता हूँ और मेरे बास उसी समझ चाओ या स्तिति को देखने का पीटर का तरीका भी मौजूद होता है मेरे पास एक विचार होने के बज़ाए दो विचार होते हैं किसी भी समझ चाओ परवर्ती के विशलेशन का एक और तरीका जिसे जानना बहु मुल्य है आज मैं एक्सर कहता हूँ पीटर लिंच इसे किस तरह करेगा या डोनाल्ड टरम्प या वारेन बफे या जार्थ सोरोस मेरे पास उनकी व्रहद मानसिक ताकत तक पहुँचने का रास्ता यही है कि मैं उनकी कही हुई बातों को सुनू या उनकी लिखी हुई बातों को पढ़ू जिद्धी या आलोचनात्मक लोग प्राई कम आतम सम्मान करने वाले होते हैं जो खत्रे उठाने से डरते हैं अगर आप कुछ नया सीखते हैं तो अपने सीखे वे ग्यान को पूरी तरह से समझने के लिए आपको कुछ गल्तियां भी करनी पढ़ती है अगर आपने यहां तक पढ़ लिया है तो एक बात तो तैह है कि आप जिद्धी नहीं है जिद्धी लोग बुस्त के कमी पढ़ते हैं या टेप कमी खरीते हैं उन्हें इसकी क्या जरूरत है वे ब्रमान के केंदर बिंदू है ऐसे बहुत से बुद्धिमान व्यक्ति होते हैं जिनके सामने कोई नया विचार आने पर वे वाद विवाद करने लगते हैं अगर वे नया विचार उनके सोचने के तरीके से लग होता है इस परकरण में उनकी तथाकतित बुद्धी उनकी हट दर्मिता के साथ मिलकर अग्यान बन जाती है हम सभी यह से लोगों को जानते हैं जो उच शिक्षित हैं या जो मानते हैं कि वे बहुत स्मार्ट हैं पर अन्तून की बैलेंस सीट एक अलगी तस्विर दिखाती है जो व्यक्ति वास्तों में बुद्धी मान होता है वह नए विचारों का स्वागत करता है क्योंकि नए विचार पहले के विचारों के साथ मिलकर अद्बुत से योग कर सकते हैं बोलने से ज़दाब सुनना में तो कुर्ण है अगर यह सही नहीं होता तो भगवान ने हमें दो कान और एक मुण नहीं दिये होते बहुत से लोग अपने मुँ से सोचते हैं और सुनते समय नए विचारों तो था संभावनाओं को समझने की कोशिस ही नहीं करते सवाल पूछने के बजाए वे बहस करने लगते हैं मैं अपनी दोलत के बारे में दिरक कालिंदरिस्टी रखता हूँ मैं फटाफट अमीर बनने की मान सिक्ता में बरोसा नहीं करता जो ज्यादातर लाटरी खेलने वालों या कैसे नों के जुआरियों के पास पाई जाती है मैं शेर खरीद सकता हूँ शेर बेच सकता हूँ परन्तु मैं सिक्षा के मामले में दूर कमी विचार रखता हूँ अगर आप एक हावाई जाज उड़ाना चाते हैं तो मैं आपको पहले से सीखने की सला देना चाहूँगा मैं एसे लोगों को देखकर हमेसा स्तब्द रह जाता हूँ जो स्टाउक या रियल एस्टेट खरीते हैं परन्तु में अपनी सबसे बड़ी दौलत में बिलकुल निवेस नहीं करते हैं जो उनका दिमाग है केवल एक या दो गर खरीद लेने से आप रियल एस्टेट के ख्षेतर में विसे सग्या नहीं बन जाते हैं साथ रहने की ताकत सबसे पहले तो मैं यह बता दूँ कि मैं अपने दोस्तों को उनकी अमीरी के इसाब से नहीं चुनता मेरे ऐसे भी दोस्त हैं जिनोंने गरीबी में जीने की किसम खाईए और ऐसे दोस्त भी हैं जो हर साल करोणों कमाते हैं मुद्दे की बात यह हैं कि मैं उन सभी से सीखता हूँ और मैं पूरा मन लगाकर उन से सीखने की कोशिश करता हूँ मैं यह हैं मानता हूँ कि मैंने अमीर लोगों की तलास की है परंतो मेरी नजर उनकी दोलत पर नहीं बलकि उनके ग्यान पर थी कई मामलों में ऐसे अमीर लोग मेरे अच्छे दोस्त बन गए जब कि कई बारे ऐसा नहीं हुआ परंतु मैं आपको एक अंतर बताना चाहता हूँ मैंने यह पाया है कि मेरे पैसे वाले दोस्त पैसे के बारे में बात करते हैं परन्तु मेरा यह मतलब नहीं है कि उन्हें पैसे का गमण है वे इस विशे में रुची रखते हैं इसलिए मैं उनसे सीखता हूँ और वे मुझ से मेरे वे दोस्त दो आर्थिक डलडल में पसे हुए हैं वे पैसे वे विशाय या निवेस के बारे में बात करना पसंद नहीं करते उनकी नजर में इसा करना मुर्क तापून या बेमानी होता है इसलिए मैं अपने गरीब दोस्तों से यह सीखता हूँ कि मुझे क्या नहीं करना चाहिए मेरे कई दोस्तें जिन्होंने अपनी छोटी सी जिन्दगी में अरपों डालर कमाई है उन में से तीन ने एक यह अनुबो बताया उनके गरीब दोस्त उनसे यह पूसने कभी नहीं आई कि उन्होंने इसा किस तरह किया है परंतु वे उनसे दो में से एक चीज या दोनों ही चीजों के बारे में मदद मांगने आई पहला कर्ज और दूसरा नोकरी चेताओनी गरीब या डरेवे लोगों की मत सुनिये मेरे कई गरीब दोस्ते हैं जिन से मैं प्रेम भी करता हूँ परंतु वे जिन्दगी में डरेवे मुरूई है जब पैसे की बात आती है खास कर निवेस की तो उनकी नजरों में आस्मान हमेशा गिरने वाला होता है वे आपको हमेशा यह बता सकते हैं कि कोई चीज क्यों काम्याब नहीं होगी समझचा यह है कि लोग उनकी बात सुनते हैं और जो लोग इन रियसावादी विचारों को आँख मूंद कर मान लेते हैं वे भी छोटे मुर्गे बन जाते हैं जैसी एक पुरानी कहावता है एक जैसे विचार वाले लोगों में सहमती होती है अगर आप CNBC देखते हैं जो निवेस की सुचना देने वाली सोने की खदान है तो आपके पास अक्सर तथा कतित विचे सग्यों का एक पैनल होता है एक विचे सग्यों यह कहेगा कि बाजार दरा सही होने वाला है और दूसरा यह कहेगा कि बाजार में उठाओ आने वाला है अगर आप स्मार्ट हैं तो आप दोनों की बात सुनेगी आपके दिमाग को खुला रखिए क्योंकि दोनों के पास अपने अपने तरक हैं दुर्भग्या से ज़्यादा तर गरीब लोग चोटे मुर्गे की बात सुनते हैं मेरे बहुत से करीबी मित्र हैं सोदे या निवेश से रोकने के लिए अपने तरक देते हैं कुछ सालों पहले मेरे दोस्त ने मुझे बताया कि वह इसलिए रोमान चित था क्योंकि उसे अपनी जमापुंजी बर 6 फिजदी ब्याज वाला बॉन्ड मिल रहा था मैंने उसे बताया कि मैं सरकार से 16 फिजदी ब्याज कमा रहा हूँ अगले ही दिन उसने मुझे एक लेख बेज दिया जिसमें यह लिखा था कि मेरा निवेश क्यों खतरनाक था मैं सालों से 16 फिजदी ब्याज कमा रहा हूँ और वह अब भी 26 पर 30 ब्याज ही ले रहा है मैं तो यह कहूँगा कि दोलत बनाने में सबसे कटिन चीज यह है कि आप अपने प्रतिमांदार रहें और भीड के साथ चलने की इच्छा ने रखें बाजार में आम तोर पर भीड सबसे बाद में आती है और इसलिए हलाल हो जाती है अगर मुख्य प्रस्ट पर किसी बड़े सोदे की खबर चपी है तो ज्यादातर मामलों में बहुत देर हो चुकी है किसी नए सोदे की तलास करिए जैसा हम तैरने वालों से कहा करते हैं हमेशा एक और लहर आती है जो लोग जल्दबाजी करते हैं और किसी लहर पर देर से पहुँचते हैं वे एकसर धराशाई हो जाते हैं स्मार्ट नवेसक बाजार की टाइमिंग को ध्यान में नहीं रखते हैं अगर एक लहर चली गई है तो वे अगली लहर की खोज करते हैं और खुद को पॉजिशन में कर लेते हैं ज्यादातर लोगों के लिए यह मुश्किल इसलिए होता है क्योंकि जो लोग पर यह नहीं है वह खरीदना उनके लिए डरावना होता है डरपोग निवेसक उस भेड के जुंड की तरह होते हैं जो भीड के साथ ही चलते हैं या उनकी लालच उन्हें उस समय अंदर लाता है जब समझदार निवेसक मुनाफ़ा कमा कर बाहर जा चुके हैं समझदार निवेसक उस समय शेर खरीते हैं जब यह लोग प्रिया नहीं होता वे जानते हैं कि वे खरीते समय मुनाफ़ा कमाते हैं बेशते समय नहीं वे धीरत से इंतजार करते हैं जैसा मैंने कहा वे मार्केट की टाइमिंग को ध्यान में नहीं रखते हैं किसी तेरने वाले की तरह वे भी अगली बड़ी लेहर के लिए खुद को पोजिजन कर लेते हैं यह इंसाइटर ट्रेडिंग या अंद्रूनी सोदेबाजी है इंसाइडर ट्रेडिंग कानूनी और गैर कानूनी दोनों तरह की होती है परन्तों किसी भी तरह से देखें यह इंसाइडर ट्रेडिंग ही है फरक सिर्फ इतना होता है यह आप अंदर से कितनी दूरी पर है अंदरुनी जानकरी रखने वाले हमीर दोस्तों को बनाई रखने का एक कारण यह भी होता है क्योंकि पैसा यहीं बनाया जाता है यह सूचना के अधार पर बनाया जाता है आप अगले उच्छाल के बारे में जान लेते हैं प्रवेस कर लेते हैं और अगले गिराव के पहले बाहर निकल जाते हैं मैं यह नहीं कहता कि इसे गैर कानूनी तरीके से करें परंतु मैं यह जरूर कहता हूँ कि आपको जानकारिक जितनी जल्दी मिलेगी आप उतने ही कम खत्रे में उतना ही ज्यदा लाब कमार पाएंगे दोस्त इसलिए होते हैं और यही फाइनेंशियल बुद्धी है नमबर चार किसी फार्मूले के विशे सग्या बन जाईए और फिर एक और नया फार्मूला सीख लेजिए जल्दी सीखने की ताकत ब्रेड बनाने के लिए हर बेकर का एक फार्मूला होता है साहिव है उसके दिमाग में ही क्यों नहो यही पैसा बनाने के बारे में भी सही है कहता हूँ आप वहे बनते हैं जो आप पढ़ते हैं दूसरे सब्दों में आप साउधान रहें कि आप क्या पढ़ रहे हैं या क्या सीख रहे हैं क्योंकि आपका दिमाग इतना ज्यादा तकतवर है कि आप जिस चीज़ के बारे में सीखेंगे आप वही बन जाएंगे उधार टीचर सिक्षन का अध्यन कर लेने के बाद आप अक्सर सिक्षक बन जाते हैं और इसी तरह सिलसला जारी रह सकता है अपने अध्यन के विशे को साउधाने से चुनें जब पैसे की बात आती है तो ज्यादातर लोगों के पास वही एक मुलबूत फर्मूला होता है जो उन्हे साथ दिन करोड़ों लोग सुबह उठते हैं और काम पर जाते हैं पैसे कमाते हैं बिल चुकाते हैं चेक बूक को बैलेंस करते हैं कुछ म्यूचल फंड करीद लेते हैं और फिर से काम पर चले जाते हैं यही उनका मुलबूत फार्मूला या नुसका है अगर आप जो कर र था, मैंने सब्तांत की एकक्षा में भाग लिया, जिसका सिर्शक था, किस तरह रियल इस्टेट फॉर क्लोजर्स को खरीदें। मैंने एक फार्मॉला सीख लिया, अगला कदम था अपने सीखे हुए सी दांत को असली जीवन में आजमाना। यहां पर ज्यादातर लोग रुक जाते हैं, तीन सालों तक जब मैं जेराक्स के लिए काम कर रहा था, मैं खाली समय में फॉर क्लोजर्स को खरीदने की कलाग में पारंगत होने की कोशिस कर रहा था। मैंने उस फार्मुले से कई करोड डालर बनाए हैं, परंतु आज यह बहुत धीमा फार्मुला है और फिर भी बहुत से लोग इसका प्रियोग कर रहे हैं, एक बार मैं उस फार्मुले का विसे चक्या बन गया, तो मैं नए फार्मुले की खोज करने लगा, कई कक्षाओं म आप्शन सोदेवाजों के लिए तथा अराजक बादियों के लिए युजद कक्षाओं में भी मैं गया हूँ, मैं अपने दाइरे से पूरी तरह बाहर पहुंच गया था, और एक ऐसे कमरे में था, जहां परमाणू भोती की और स्पेस साइंस की विसे सग्यों की भीड थी परंदो मैंने वहाँ बहुत कुछ सीखा जिससे मेरा स्टोक और रियल इस्टेट निवेश ज़्यादा अर्थपूर्ण और फाइदेमंद बन गया ज़्यादा तर जूनियर कालेजों और सामुदाई कालेजों में फाइनेंसियल प्लानिंग या पारंपरिक निवेश को खरीदने के तरीकों पर कक्षाईया योजित की जाती है शुरुआत करने के लिए यह बहुत अच्छी जगह है तो मैं हमेशा एक ज़्यादा तेज़ फारमूले की खोश करता रहता हूँ इसी कारण नियमत रूप से मैं एक दिन में जितना कमा लेता हूँ उतना कमाने में कई लोगों की पूरी जिंदगी लग जाती है एक और बात आज की तेज़ी से बदल रही दुनिया में आप कितना जानते हैं यह ज़्यादा मैत्वपूर्ण नहीं रह गया है क्योंकि प्राई आज आज आप जितना जानते हैं वह पुराना हो चुगा है मैतकून यह है कि आप कितनी तेजी से सीखते हैं यह कला अनमोल है ज्यादा तेज फार्मूले ढूंडने में यह बहुत काम आती है पैसे के लिए कड़ी मेहनत करना एक पुराना फार्मूला है जो गुफा मानों के जमाने से पैदा हुआ था नमबर पांस खुद को सबसे पहले वेतन दे खुद पर अनुसासन की ताकत अगर आप खुद पर काबू नहीं रख पाते तो अमीर बनने की कोशिश भी ने करें आपको इससे पहले मरीन काप्स या किसी धार्मिक संस्ता में जाना चाहिए ताकि आपको खुद पर काबू रखना आ जाए इस बात का कोई मतलब नहीं है कि निवेश करें पैसा कमाएं और उसे फूंक दें खुद पर अनुसासन की कमी के कारण ही करोडों डालर की लाटरी जीतने वाले लोग जल्दी दिवालिया हो जाते हैं यहे खुद पर अनुसासन की कमी ही है जिसे तनक्वा बढ़ने पर लोग ततकाल बाजार जाकर नई कार खरीद लेते हैं या विदेश यातरा पर निकल जाते हैं यहे कायना कठिन है कि दस कदमों में कौन सा सबसे ज़्यादा मैत्वकून है फरंतो सभी कदमों में से इस कदम की विशे सग्यता सबसे कठिन है अगर यहे आप में पहले से ही मुझूद ने हो मैं तो यहे भी कहना चाहूँगा कि खुद पर अनुसासन की कमी ही वह सबसे बड़ा कारण है जो लोगों को तीन समुदायों में बाढ़ता है अमीर, गरीब और मद्यम वर्ग सीधे तरीके से कहें कि जिन लोगों में आतम विस्वास कम होता है और जो फाइनेंसियल दबाओं को ज़्यादा सहन नहीं कर पाते वे कभी अमीर नहीं बन सकते और कभी नहीं का मतलब होता है कभी नहीं जैसा मैंने पहले बताया था बैने अपने अमीर डیڈडी से यह सिखा था कि दुनिया आपको इदर उधर दकेलेगी दुनिया लोगों को इधर उधर दकेलती है तो इसलिए नहीं क्योंकि बाकी लोग गुंडे होते हैं बलकि इसलिए कि आप में आंतरिक नियंदरन और अनुसासन की कमी होती है जिन लोगों में आंतरिक सेंसक्ती की कमी होती है वे अक्सर उन लोगों के शिकार हो जाते हैं जिन में आतम अनुसासन होता है मैं जिनक व्यवसाई कक्षाओं में पढ़ाता हूँ, वहां मैं लोगों को लगातार यह याद दिलाता हूँ कि वे अपने सामान या सेवा पर अपना ध्यान के अंदरित ने करें, बलकि मैनेजमेंट की कला पर अपना ध्यान के अंदरित करें अपना खुद का व्यावसाय सुरू करने के लिए तीन सरवादिक मैतपूर मैनेजमेंट दक्स्ताइं है मैं यह कहूंगा कि ये तीनों दक्स्ताइं के वल व्यावसाय सुरू करने वालों के लिए ही नहीं बलकि सभी काम करने वालों के लिए है ये तिनों आपके जीवन सेले में मैतपून भूमिका निवाती हैं फ्यक्ति के रूप में, परिवार के सदस्य के रूप में, व्यवसाई में, किसी धार्मिक संग्ठन में, शहर या देस में ये सवी दक्सताएं आत्मानस्वासन को साधने से बढ़ जाती है जर्ज कला्सेन की पुस्टक, दरीचेस्ट में इन बेविलोन में, खוד को सबसे पहले बुगतान करें का वक्तविय सबसे पहले आया है इस पुस्तक की करोडों पर तिया भिक चुकी है हलांकि करोडों लोगी जबर्दस जूमले को दोराते हैं पर बहुत कम लोगी इस चला का पालन करते हैं जैसा मैंने कहा है फाइनेंशियल साक्षर्था अक्षर पढ़ने की योगयता देती है और अंक कहानी बता देते हैं किसी व्यक्तिके इंकम स्टेटमेंट और बैलेंसीर देखकर मैं ततकाल यह देख सकता हूँ कि जो लोग खुद को सबसे पहले बुगतान करें किसी दान्त का राग अलापते रहते हैं वे दर असल इसका कितना पालन करते हैं एक चित्र हजार शब्दों के बराबर होता है तो एक बार फिर हम ऐसे लोगों के फाइनेंसियल स्टेटमेंट की तुल ना करें जो खुद को सबसे पहले बुगतान करते हैं और जो ऐसान नहीं करते हैं चित्रों का अध्यन कीजिए और देखिये किया आप कुछ अंतर पकड़ सकते हैं इसके लिए कैस्पलो की समझ जरूरी है जिससे कहानी बताई जाती है ज्यादातर लोग अंक देखते हैं और कहानी को अंदेखा कर देते हैं अगर आप सचमुस कैस्फलो की थाकत समझना शुरू कर देते हैं तो आपको जल्द ही यह पता चल जाएगा कि अगले चित्र में कहां गड़वड़ी है और 90 फिस्दी लोग क्यों जिन्दी वर कड़ी मेनत करते रहते हैं और इसके बाद उन्हें सोसल सिक्योरिटी जैसी सरक कांशी खर्चों का बुगतान करने इसे पहले वे अब्हेदे कुम्ति वाले कालम में पैसा डालते हैं हालांकि करोड़ों लोगों ने कि बुष्टक पढ़ियां और खुद को सबसे पहले बुगतान करें का सिद्धान समझा परंतो हकीकत में वे खुद को सबसे आखिर में बुगतान करते हैं अब मैं आप मैंसे उन लोगों की चेक पुकार सुन सकता हूं जो अपने बिल्स का बुगतान सबसे पहले करने में गंबीरता पूर विश्वास करते हैं और मैं यहे भी सुन सकता हूं कि सभी जिम्मेदार लोग अपने बिल्स समय पर चुकाते हैं मैं यहे नहीं कहता कि आप गैर जिम्मेदार हो जाएं या आपने बिल्स का बुगतान नहीं करें मैं सिर्फ यहे कहता हूं कि आप वही करें जो यह पूस तक आपको सिखाती है यानि खुद को सबसे पहले पैसा दें और पिछला चितर इसी सिदान्थ का सही लेखांकन चितर है जबकि बाद में आने वाला चितर पूरी तरह से गलत है मेरी पतनी और मेरे पास कई बुक कीपर्स, आकाउंटेंट्स और बेंकर हैं जिने शुरू में इस खुद को सबसे पहले पैसा देंसी दान्थ से बहुत समझ्या होती थी इसका कारण यह है कि यह फाइनेंसियल प्रोस्पेस्नल भी दरसल वही करते हैं जो की जनता करती है यानि वे भी खुद को सबसे आखिर में पैसा देते हैं वे बाकी लोगों को सबसे पहले पैसा देते हैं मेरे जिवन में इसे महीने भी आई हैं जब किनी कारणों से मेरा कैस्पलो मेरे बिल्स से काफी कम रहा है फिर भी मैंने खुद कोई सबसे पहले पैसे दिये मेरे अकाउंटेंट और बुक की पर चीखने लगे वे आपके पीछे पढ़ जाएंगे आपको जेल भी हो सकती है आप अपनी क्रेडिट रेटिंग बिगार देंगे वे लोग बिजली कार देंगे मैंने फिर भी सबसे पहले खुद कोई पैसा दिया क्योंकि दे रिचेस्ट मैन इन बेविलोन की काहनी इसी बारे में है खुद परानुसासन की ताकत और आंत्रिक सेहन सकती के बारे में इसे बोलचाल की बासा में गुर्दा भी कहते हैं जैसा मेरे अमीर डैडी ने मेरे नोकरी के पहले माँ में मुझे बताया था कि ज्यादातर लोग दुनिया की ठोकरें सहन करते रहते हैं पैसे वसूलने वाला आता है और आप या तो पैसे चुकाओ वरना तो आप उसे पैसे दे देते हैं और खुद को पैसे नहीं देते हैं एक सेल्ज क्लर कहता है आप इसे अपने कार्ड चार्ज में डाल दे आपका रियल इस्टेट एजेंट आपसे कहता है आगे चले वड़ो घर खरीदने पर सरकार आपको टेक्स में छूट देती है पूरी पूस्तक दरसल इसी बारे में है आप में धारा के विरुद जाने का और अमीर बनने का गुर्दा होना चाहिए हो सकता है कि आप कमजोर नेव हो परंतों जब पैसे की बात आती है तो कई लोगों का मसला पस्त होने लगता है मैं यह नहीं कहता कि आप गैर जिम्मेदारन बने मुझपर ज़्यादा कर्ज नहीं है क्रेडिट कार्ड का कर्ज भी नहीं और ऐसा इसलिए है क्योंकि मैं खुद को सबसे पहले पैसे देता हूँ मैं अपनी आई को कम से कम इसलिए करता हूँ क्योंकि मैं इससे सरकार को नहीं देना चाहता इसलिए आप मेंसे जिन लोगोंने The Secret of the Rich नाम का वीडियो देखा है उन्हें मैं यह है बता दूँ कि मेरी आए नेवादा के कार्परेशन के जरीए मेरे संपती वाले कॉलम से आती है अगर मैं पैसे के लिए काम करता तो सरकार इसे ले लेती क्योंकि मैं अपने बिल्स का बुक्तान सबसे आखिर में करता हूँ परंटो मुझ में इतनी आर्थिक समझ है कि मैं किसी मुस्किल में नहीं चांसता हूँ मैं कंजुमर कर्ज को पसंद नहीं करता हूँ मेरे पास इतने दाईतो है जो 99 फिजदी लोगों से ज्यादा है परंटो उनका बुगतान मैं नहीं करता बलकि दूसरे लोग मेरे देंदारियों को चुकाते है वे मेरे किराईदार कहलाते है तो खुद को पैसा देने का पहला नियम यह है कभी करज में मत फसो हलांकि मैं अपने बिल्स का बुगतान सबसे आखिर में करता हूँ परंटो मैं केवल कुछ मैं तवहिन बिली बचा कर रखता हूँ दूसरी बात यह है कि जब भी मेरे पास पैसा कम होता है तब भी मैं खुद को ही सबसे पहले पैसे देता हूँ मैं कर्ज देने वालो और सरकार को चीखने देता हूँ जब वे कठोर होते हैं तो मुझे अच्छा लगता है क्यों? क्योंकि ये लोग मुझे पर एक ऐसान कर रही है वे मुझे प्रेदित कर रही है कि मैं जाओं और ज़्यादा पैसा कम हो तो मैं खुद को सबसे पहले पैसा देता हूँ उस पैसे को निवेस करता हूँ और कर्ज देने वालों को चीखने देता हूँ मैं वैसे आम तोर पर उन्हें सही समय पर भुगतान कर देता हूँ मेरी पतनी और मेरी साक बहुत अच्छी है हम केवल दवाव में नहीं आते हैं और करज उतारने के लिए अपनी बचत को इस्तेमाल नहीं करते नहीं उनके लिए अपने स्टोक को बिशते हैं इसमें बहुत ज़्यादा समझदारी नहीं है तो जवाव यह है, नमबर एक एसे बड़े करज में नहीं फसें जिसका बुगतान आपको करना हो अपने खर्चों को सीमित रखें, अपने संपत्ती को बनाएं अपने संपत्ती को सबसे पहले बनाएं फिर बड़ा घर या शानदार कार खरी दें चुहा दोड़ में फसे रहने में समझदारी नहीं है नमबर दो जब आपके पास पैसा कम हो तो दवाव को बढ़ने दें और अपनी बचत या निवेस को खर्चने करें उस दवाव को अपनी फाइनेंसियल परतिबा को प्रेरित करने के लिए इस्तेमाल करें ताकि आप ज़्यादा पैसा कमाने और अपने बिल्स का बुगदान करने के नई तरीकों के बारे में सोच सकें इस से ज़्यादा पैसा कमाने के आपकी योगधा भी बढ़ेगी और आपकी फाइनेंसियल पुद्धी भी ज़्यादा विक्सित होगी मैं कई बार फाइनेंसियल बट्टी में तपा हूँ और मैंने अपने दिमाग का इस्तेमाल करके ज़्यादा आमदनी हासिल की है और यह ध्यान रखा है कि मेरे संपत्ति वाले कालम को कोई नुकसान नहीं पहुंचे मेरा भुक की पर चीखने लगा और बचाओ के लिए छुप गया परंतु मैं उस तरह का सिफाई था जो किले की रक्षा के लिए लड़ रहा था गरीब लोगों की आद्टे में गरीब होती है एक आम बुरी आदत है बचत में से पैसे निकाल लेना अमीर लोग चानते हैं कि बचत को ज़्यादा धन कमाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है ने की बिलों का भुक्तान करने के लिए मैं जानता हूं कि ये कठोर जान पड़ता है परंतु जैसा मैंने कहा अगर आप अंदर से कठोर नहीं है तो दुनिया को इदर से उदर दखे लेगी अगर आप आर्थिक दबाव पसंद नहीं करते हों तो एक ऐसा फार्मूला कोज ले जो आपके लिए कारगर सावित हो एक अच्छा फार्मूला यह होगा कि खर्च कम किया जाए पैसे को बैंक में रखा जाए ज्यादा इंकम टेक्स चुकाया जाए सुरक्षित म्यूचल फंड खरीदे जाए और ओसत बने रहने की कसम खाई जाए परंतु यह है खुद को सबसे पहले बुगतान करें कि इसी दान्त का उलंगन करता है यह नियुम आतम बलेदान या आर्थिक सन्यास को प्रोटसाइट नहीं करता है इसका मतलब यह नहीं है कि खुद को सबसे पहले पैसे देने के बाद बुखे मरो जिंदगी मोजमस्ती के लिए है अगर आप अपने फाइनेंšल परतिवा को जागरत कर लेंगे तो आपके पास जीवन के सभी सुख हो सकते हैं आप हमीर बन सकते हैं और बिल चुका सकते है और इस प्रकरिया में अच्छी जिनदगी जी भी सकते हैं और यही financial बुद्धी कहलाती है अच्छी सला की शक्ती मैं एकसर देखता हूँ कि लोग अपने गर के सामने एक पट्टी टांग देते हैं मालिक बेचना चाता है या मैं टीवी पर देखता हूँ कि कई लोग डिसकाउंट ब्रोकर होने का दावा करते हैं मेरे अमीर टेड़ी ने मुझे इसका उल्टा सिखाया है वे इस बात में बरोसा करते थे कि प्रोफेशनल्स को अच्छा बुक्तान किया जाई और मैंने भी उसी सिदान्त को अपनाया है आज मेरे पास महेंगे वकील, अकाउंटेंट्स, रियल इस्टेट ब्रोकर और स्टोक ब्रोकर हैं क्यों? क्योंकि अगर और मेरा सच्पूज मानना है अगर लोग प्रोफेशनल्स हैं तो उनकी सेवाओं से आपको पैसा मिलना चाहिए और वे जितना ज़्यादा पैसा कमाएंगे, आप भी उतना ही ज़्यादा पैसा कमाएंगे हम सुचना के युग में रहे रहे हैं, सुचना बेश कीमती है एक अच्छा ब्रोकर आपको सुचना तो देगा ही, आपको सिक्षित करने के लिए समय भी देगा मेरे पास कई ब्रोकर हैं जो मेरे लिए यह करने के इच्छु चहoot है कुछ ने मुझे तब्सिक आया है जब मेरे पास बहुत कम पैसा था या बिलकुल भी पैसा नहीं था और मैं आज भी उनके साथ हूँ मैं ब्रोकर को जितना पैसा देता हूं वह है मेरे द्वारा उसकी सूजना से कमाए गए धन का बहुत छोटा इससा होता है मैं इसे पसंद करता हूँ जब मेरा रियल इस्टेट ब्रोकर या स्टोक ब्रोकर बहुत पैसा अब कमाता है क्योंकि इसका आम तोर पर यह मतलब होता है कि मैंने भी बहुत सा पैसा कमाया है एक अच्छा ब्रोकर मुझे पैसे कमाने के जानकारी देने के अलावा मेरा समय भी बचाता है जैसे उस समय जब मैंने खाली समीन के टुकडे को 9000 डालर में खरीदा और ततकाल इसे 25000 डालर में बेच दिया ताकि मैं अपने लिए जल्दी से कार खरीच सकूँ ब्रोकर आपके लिए बाजार की आँख और कान है वे हर रोज वहां होते हैं और इसलिए मेरी वहां कोई जरूरत नहीं होती मैं इसके बजाए गोल्फ खेल सकता हूँ इसके अलवा जो लोग खुद ही अपना घर बेचते हैं उनके लिए खुद के समय की कोई खास कीमत नहीं होती मैं कुछ पैसे बचाने के चक्कर में अपना समय क्यों खराब करूँ जबकि इस समय को मैं ज़्यादा पैसा कमाने या अपने अंतरंग लोगों के साथ बिताने में इस्तेमाल कर सकता हूँ मुझे यह बहुत मज़ेतार लगता है कि इस से ज़्यादा गरीब और मद्य उमर गया लोग रेस्तरों में खराब सर्विस के बवज़ूद पंदरा से बीस फिजदी टिप देते हैं और ब्रोकर को तीन से साथ फिजदी देने में अनकानी और शिकायत करते हैं वे खर्च वाले कालम के लोगों को टिप देते हैं और संपति वाले कालम के लोगों को टिप देने से कतराते हैं यह आर्थिक समझदारी नहीं है सभी ब्रोकर एक जैसे नहीं होते दुर भग्या से जादातर ब्रोकर सेलजमेन होते हैं मैं तो यह कहूँगा कि रियल इस्टेट के सेलजमेन सबसे बुरे होते हैं परंतों उनके पास खुद बहुत कम या बिलकुल भी रियल इस्टेट नहीं होता घर बेचने वाले ब्रोकर और निवेस बेचने वाले ब्रोकर में बहुत बढ़ा अंतर होता है और यह स्टोक, बोंड, म्यूचल फंड और बीमा ब्रोकर के बारे में भी सही है जो खुद को financial planner कहते हैं परी कथा की ही तरह आप एक राजगमार कोजने के लिए बहुत से मेंड़कों को चूमते हैं पुरानी कहावत को याद कीजिए अगर आपको एंसाइकलोपीडिया की जुरूरत हो तो एंसाइकलोपीडिया बेचने वाले से मत पूछिए जब मैं किसी professional का interview लेता हूँ तो मैं पहले यह पता करता हूँ कि उसके पास खुद कितने विक्तिकित property या stock है और वह कितने परतिसर tax दे रहा है मैं अपने tax अटारने और accountant के बारे में भी यही करता हूँ मेरे पास एक accountant है जो अपने काम से काम रखती है उसका पिसा हालांकि accounting है परन्तो उसका काम रियल estate में है मेरे पास एक accountant था जो एक छोटा बिजनस accountant था परन्तो उसके पास रियल estate नहीं था मैंने accountant बदल लिया क्योंकि हम एक ही बिजनस से प्रेम नहीं करते थे एसा broker खुजी है जो आपके सर्वस्रेश्टितों को ध्यान में रखता हो कई ब्रोकर आपको शिक्षित करने के लिए समय निकाल लेंगे और वे आपके द्वारा खोजी की सर्वस्रेश्ट समपत्ती साबित हो सकते हैं बस उदार रहिए और वे भी आपके प्रति उदार रहेंगे अगर आप उनके कमिशन में कटोती करने के बारे में ही सोचते रहेंगे तो वे आपके आसपास क्यों रहना चाहेंगे यह विशुद और आसान सा तर्क है जैसा मैंने पहले कहा था मैंनेजमेंट की दक्स्ताओं में से एक लोगों का मैंनेजमेंट है कई लोग के उले से लोगों को मैंनेज कर पाते हैं जो उनसे कम स्मार्ट हो और जिन पर उनकी सब्था हो जैसे किसी आफिस में अधिनस्त कोई दोयम दर्जे के मैंनेजर्स दोयम दर्जे के मैनेजर से ही बने रहेंगे और उन्हें कभी तरक्की नहीं मिल पाएगी क्योंकि वे यह है तो जानते हैं कि नीचे वालों के साथ कैसे काम किया जाता है परंतु वे यह नहीं जानते कि उपर वालों के साथ कैसे काम किया जाई असली दक्स्ता है किसी दक्तनिकिक छेतर में अपने से स्रेश्ट और ज्यादा स्मार्ट लोगों को मैनेज करना और उन्हें अच्छे पैसे देना इसलिए कंपनियों में बॉर्ड आफ डारेक्टर होता है आपके पास भी होना चाहिए और यह फाइनेंसियल समझदारी है नमबर साथ इंडियन दाता बनिये यह बिना कुछ दिये पाने की ताकत है जब अमेरिका में गोरे लोग गई तो उन्हें अमेरिकी इंडियन्स की परंप्रिक संस्कृती से जटका लगा उधारन के तोर पर अगर किसी गोरे व्यक्ति को ठंड लगती थी तो इंडियन उन्हें कंबल दे देते थे स्वेट परवासी इसे उपहार समझ लेते थे और जब इंडियन कंबल वापस मांगता था तो उन्हें बहुत बुरा लगता था इंडियन को भी बुरा लगता था जब उन्हें यह पता चलता था कि स्वेट परवासी कंबल वापस नहीं करना चाते थे इस तरह इंडियन दाता वाक्यांस पैदा हुआ एक छोटी सी सांस्कृतिक ना समझी के कारण संपत्तिक एक ओलम कि दुनिया में इंडियन स्वेटा बनना दोलत के लिए बहुत जुरूरी है परिसकर्ट निवेस्ट का पहला सवाल यह होता है मेरा पैसा मुझे कितनी जल्दी वापस मिल जाएगा वे यह भी जानना चाते हैं कि उन्हें मुफ्त में क्या मिल रहा है इसलिए निवेस्ट पर वापसी इतनी मेतपून है उदारन के तोर पर मुझे एक छोटा रियल एस्टेट मिला जो मेरे घर से थोड़ी ही दूरी पर था बैंक साथ हजार डॉलर चाहती थी और मैंने पचास हजार डॉलर की बुली लगाई जो उन्होंने सिर्फ इसलिए स्विकार कर ली क्योंकि बॉली के साथ पचास जार डॉलर का चेक भी लगाई था उन्होंने यह महसूस किया कि मैं गंबीर था ज्यादा तर निवेस्ट यह कहेंगे कि क्या आप अपना बहुत सा पैसा पसा नहीं रहे है क्या इस पर लोन लेना ज्यादा बेतर नहीं होगा इसका जवाब है इस मामले में बिलकुल नहीं मेरे निवेस्ट कंपनी जाड़े के मैंनों में इसे वेकेशन रेटल के रूप में इस्तेमाल करती है जब परवासी पक्षी एरेजोना से आते है और इसे चार मेंनों के लिए डाही जार डॉलर किराए पर दे देती है बाकी के आठ मेंनों में इसका किराया केवल एक जार डॉलर होता है मेरा पैसा लगबग तीन सालों में वापिस आ गया था अब मैं इस अमपती का मालिक हूँ जो हर मेहने मेरी वांदनी बढ़ाती रहती है यही स्टोक के बारे में किया जाता है प्राईब मेरा ब्रोकर मुझे सला देता है कि मैं किस कंपनी के स्टोक में काफी पैसा लगाऊँ क्योंकि उसके विचार से यह एकंपनी को यह ऐसा कدم उठाने वाली है जिससे उसके शेर में तेजी आ जाएगी और कोई नया सामान बाजार में लाने वाली है मैं अपने पैसे को एक अपते से लेकर एक महीने तक लगाए रखता हूँ जब शेर की किमते बढ़ती है फिर मैं अपनी मूल दनराशी को निकाल लेता हूँ और बाजार के उतार चड़ाओं से बेफिकर हो जाता हूँ क्योंकि मूल रखाँ वापस आ चुकी है और दूसरी संपती पर काम करने के लिए तयार है इस तरह मेरा पैसा जाता है और फिर वाहर आ जाता है और मैं एक ऐसी संपती का मालिक बन जाता हूँ जो एक तरह से मुझे मुझे मुफ्त में मिलती है यह सच है कि मैंने कई मोकों पर पैसा खोया भी है परन्तु मैं इतने ही पैसों से खेल खेलता हूँ जितने का नुक्सान मैं सहन कर सकता हूँ मैं यह कहूंगा कि ओस दस निवेसों पर मुझे दो या तीन में बहुत वाइदा होता है जबकि पांच या च्छे में कोई लावानी नहीं होती मैं दो या तीन में घाटा भी खाता हूँ परन्तु मैं अपने नुक्सान को उसी पैसे तक्सियमी तरक कर लेता हूँ जो मेरे पास उस समय होते है जो लोग जो खिम से नफरत करते हैं वे अपने पैसे को बैंक में रख लेते हैं और दिरक्काल में उनकी बच्छत कुछ नहीं से बेहतर ही होती है परन्तु आपको अपना पैसा वापिस निकालने में बहुत लंबा समय लग जाता है और ज्यादातर मामलों में तो आपको इसके साथ कुछ भी मुफ्त नहीं मिलता पहले तो वे टोस्टर दिया करते थे परन्तु आज कल एसा बीरेल ही होता है मेरे हर निवेस पर एक नए एक चीज मुफ्त होनी चाहिए एक चोटा रियल एस्टेट, एक मीनी स्टोरेज, खाली जमीन का टुकड़ा, घर, स्टोक शेयर्स या आफिस बिल्डिंग और जोखिम भी सीमित होना चाहिए इस विशे पर इतनी ज़्यदा पुस्त की लिखी जा चुकी है कि मैं इससे नहीं जाना चाहूँगा मैकडोनाल्स के मसूर रेक रोक हैंबर्ग्स फरंचाईजी इसलिए नहीं बेचते थे क्योंकि उन्हें हैंबर्ग्स से प्यार था बलकि इसलिए क्योंकि उन्हें उस फरंचाईजी के साथ आने वाला रियल एस्टेट मुफ्ट में मिलता था तो समझदार निवेशकों को ब्याज की दर से ज़्यादा चीजों का ध्यान रखना चाहिए आपका पैसा वापिस मिल जाए और आपके पास क्या समपत्ती आती है यह भी मैतप्रून है यह फाइनेंसियल समझदारी है नमबर आठ समपत्ती से विलासिता की चीजें खरीदी जाती है केंदरित करने की शक्ती मेरे एक दोस्त का बेटा बहुत खर्चिला था और एसा लगता था जैसे उसकी जेब में छेद हो गई हूँ सोला साल की उमर में सववाविक रूप से उसे अपनी कार चाहिए थी बहाना यह था सभी दोस्तों के ममी डैडी ने अपने बच्चों के लिए कार खरीदी है यह लड़का अपनी बचत में से पैसे निकाल कर नगत कार खरीदना चाहता था एसे समय में उसकी डैडी ने मुझसे सला मांगी आप क्या सोचते हैं कि मुझे उसे इसा करने देना चाहिए या मैं भी दूसरे पिताओं की तरह उसे कार खरीद कर दे दूँ इसके जवाब में मैंने कहा कुछ समय के लिए तो ठीक है परन्तु लंबे समय के लिए आप उसे क्या सिखा पाएंगे क्या आप अपने बच्चे की कार प्राप्त करने की इच्छा से उसे कुछ सीखने के लिए प्रेडित कर सकते हैं अचानक उसकी टूबलाइट चमकी और वह तुरंद घर की तरफ चल दिया दो महिने बाद मुझे वैदोस्त मिल गया क्या तुम्हारे बेटे को उसकी नई कार मिल गई मैंने पूछा नहीं उसे नहीं मिली परंतु मैं गया और उसे कार के लिए तीन अजार डाटल दे दी मैंने उसे कहा कि वह अपने कालेज के पैसे के बजाए मेरे पैसे का उप्योग करे मैंने कहा यह है तो आपकी उधारता है नहीं उस पैसे के साथ एक शर्ट भी जुड़ी है मैंने आपकी सला मान ली और उसकी कार खरीदने की परबल इच्छा के साथ सीखने की सर्ट भी लगा रखी है शर्ट क्या है मैंने पूछा पहले तो हमने आपके कैश पलो गेम का साहरा लिया हमने इसे खेलते हुए पैसे के समझदारी से इस्तेमाल पर एक लंबा विचार विमर्स किया फिर मैंने उसे वाल स्ट्रीट जनरल की सदस्ता दिलवा दी और स्टाक मार्केट पर कुछ पुस्त केंवी दिलवाई फिर दिखत कहां थी मैंने उससे कहा कि तीन हजार डालर उसके है परंतु वह इसे सीधे कार नहीं खरीच सकता वह इनके स्टोक खरीदे और बेच सकता है खुद का ब्रोकर ढूंड सकता है और एक बार वह इन तीन हजार डालर के छे हजार डालर बना लेता है तो वह अपनी कार खरीच सकता है और बाकी के तीन हजार डालर उसके कालेज के फंड में जाएंगी मैंने पुछा और इसके परिणाम क्या निकले वह सुरुआत में किसमत वाला रहा परंतो कुछ दिनों बाद उसे अपने मुनाफे के सारी रकम गवा दी तब वह सचमुच रूची लेने लगा आज चाहिवे दोजार डालर के गाटे में हो परंतो उसकी रूची बहुत बढ़ गई है उसने मेरे दुआरा खरीदी सारी कितबें बढ़ डाली और वहे और ज़्यादा पुस्तकों की खोज में पुस्तकालिया भी चला गया वहे मन लगाकर वाल स्ट्रीट जनरल पढ़ता है सुचकों पर नजर रखता है और MTV के बजाए CNBC देखता है उसके पास केवल एक जार डालर बचे हैं परन्तु उसकी रूची और ग्यान आश्मान को चू रही है वहे जानता है कि अगर वहे इस पैसे को खो देगा तो फिर उसे दो सालों तक अपने पैरों पर ही चलना पड़ेगा परन्तु उसे उसकी कोई खास चिंता नहीं पड़ी है अब उसे कारा हसिल करने में ज्यादा रूची नहीं है क्योंकि उसे एक एसा खेल मिल गया है जिसमें उसे ज्यादा अनन मिलता है क्या होगा अगर वहे सारा पैसा हार जाता है मैंने पूछा जब होगा तब देखा जाएगा मैं तो चाहूँगा कि वह अपी सारा पैसा हार जाए बजाए इसके कि वह हमारी उम्र में आकर सारा पैसा हारे और इसके अलावा मैं तो यह मानता हूँ कि उसकी सिक्षा पर खर्च किये गया यह सर्वसरेश तीन जार डालर थे जो वह सीख रहा है वह जिन्दगी वर उसके काम आएगा और वह पैसे की ताकत का सम्मान का भी सीख गया है मुझे लगता है कि अब उसके जेव का छेट बंद हो चुका है जैसा मैंने खुद को सबसे पहले पैसे देंवाले खंड में कहा था अगर कोई वेक्ति आतमानुसासन की ताकत हासिल नहीं कर सकता तो बेतर यही होगा कि वह कभी अमीर बनने की कोशिश नहीं करें सैदान्तिक एसाब से संपति वाले कालम से कैस्पलो विक्षित करने की परकिरिया आसान नजर आती है परंतो इसमें पैसे की दिशा देने की मानसिक शक्ति की जरूरत होती है जो मुश्किल साबित होती है बाहरी आकर्षनों और परलोबनों के कारण आज की खरिदारी की दुनिया में यह ज्यादा आसान होगे चला है कि पैसे को पूरा उड़ा दिया जाए कमजोर मानसिक शक्ति के कारण ही वह पैसा सबसे कम परतिरोध वाले रास्ते पर बहे जाता है यही गरीबी और आर्थिक संगर्स का कारण है मैंने फाइनेंसियल समझदारी का यह है आंकडों का उदारन इसलिए दिया ताकि पैसे से ज़्यदा पैसे कमाने की योगता को जाना जा सके अगर हम सो लोगों को साल के शुरू में दस अजार डालर दे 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 तो साल के अंत में क्या होगा असी के पास कुछ भी नहीं बचेगा वास्ता में कई तो ज़्यदा करज में दवे होंगे क्योंकि उन्होंने नई कार, फ्रीज, टीवी, वीचियार या छुट्टियों के लिए नगत पैसा दिया होगा सोला ने उस दस अजार डालर को पांच से दस फिजदी बढ़ाया होगा और चार ने इसे बीस अजार डालर या लाखों डालर तक बढ़ाया होगा हम किसी प्रोफेशन को सीखने के लिए स्कूल जाते हैं ताकि हम पैसे के लिए काम कर सकें मेरे विचार में यह सीखना भी मैं तो पूर्ण होता है कि पैसे से अपने लिए कैसे काम करवाया जाई मैं भी हर व्यक्ति की तरह विलासिता की वस्तों से प्रेम करता हूँ अंतर यह है कि कई लोग अपने विलासिता को करज लेकर खरीदते हैं यह पडोशियों से परतियोगिता करने का जाल है, जब मैं कार खरीदना चाहता था, तब आसान रास्ता यही था, कि मैं अपने बैंकर को बुला कर लोन ले लेता, परन्तु मैंने दाइतो वाले कालम को बढ़ाने के वज़ाए संपत्ति वाले कालम पर ध्यान के इंदरीत लेने पर ध्यान के इंदरीत करते हैं, और पैसा बनाने पर ध्यान के इंदरीत नहीं करते, यहायरास्ता रास्ता कुछ समय के लिए तो आसान है, परन्तु लंबे समय में यह बहुत मुस्किल ठापित होता है, यहять एक एसी बुरी आदत है, जो हम्में इंसानों के रूप म और राष्टर के रूप में भी है याद रखें आसान रास्ते अक्सर मुस्किल बन जाते हैं और मुस्किल रास्ते अक्सर आसान बन जाते हैं जितनी जल्दी आप खुद को और अपने प्रियजनों को पैसे के सासके रूप में परशिक्षित कर लेंगे उतना ही आपके लिए बेहतर होगा पैसा बहुत बड़ी ताकत है दुर्भग ऐसे लोग पैसे की ताकत को अपने खिलाप इस्तेमाल करते हैं अगर आप में पैसे की समझ कम है तो पैसा आपके उपर राज करेगा यह आप से ज्यादा स्मार्ट होगा अगर पैसा आपसे ज्यादा स्मार्ट बन जाएगा तो आप इसके लिए जिन्दगी भर काम करते रहेंगे पैसे के उपर सासन करने के लिए आपको इससे ज्यादा स्मार्ट बनना होगा फिर पैसा वही करेगा जो आप इससे कहेंगे यह आपके आग्या का पालन करेगा इसके गुलाम होने के बज़ाए आप इसके मालिक होंगे यही आर्थिक समझदारी है नमबर नो, नाइकों की जुरुत मिथक की ताकत जब मैं छोटा था तब मैं विली मेज, हैंक आरन, योगी बेरा का बहुत बड़ा प्रसंद सकता वे मेरे आदर्स थे लिटिल लीग खेल रहे बच्चे के रूप में मैं उनकी तरह होना चाहता था मैंने उनके बेसबाल कार्ड भी सहीज रखे थे मैं उनके बारे में सब कुछ जान लेना चाहता था मैं उनके बारे में सभी आंकड़े जानता था उनके बेटिंग के उसक, उन्हें मिलने वाली धन्राशी और वे किस तरह बड़े हुए, सब कुछ मैं सब कुछ इसलिए जानना चाहता था क्योंकि मैं उनके जैसाब बनना चाता था 9 या 10 साल की उमर में जब बेसबाल खेलने के लिए मैदान पर जाता था तो वह मैं नहीं जाता था बलकि मेरे रूप में योगी या हैंक मैदान पर उतरते थे यह सीखने के सबसे ससक तरीकों में से एक है जो हम बड़े होने के बाद खो देते हैं हम अपने नाइकों को खो देते हैं हम अपने नोसिखिये पन को खो देते हैं आज मैं अपने घर के पास चोटे बच्चों को बासकेट बाल खेलते देखता हूँ कोर्ट पर वे चोटी जानी नहीं होते वे तो माइकल जोडन, सर चार्ल्स या कलाइड होते हैं आदर्स नाइकों की नकल करना ग्यान प्रापत करने का सचा और सचक तरीका है और इसलिए जब O.G. सिंक्चन की तरह का नाइक बदनाम होता है तो इतने चिख पुकार मस्ती है यह किसी अदालती कारवाई से जड़ा होता है यह एक आदर्स नाइक को खो देना होता है एक A.C. व्यक्ति जिसकी तरह बनने का सपना लोग बच्पन में संजोई रहते हैं और वे जिसकी पूजा करते हैं अचानक हमें उस व्यक्ति को अपनी जिन्दगी से निकालना पड़ता है जब मैं बड़ा बोल गया था तो मेरे नाइक बदल गए थे मेरे गोल के हीरो बने पीटर जैक्प्शन फ्रेड कपल्स और टाइगर बूर्स मैं उनके शोट की नकल करता था हूँ और उनके बारे में सब कुछ पढ़ने की कोशिश करता हूँ मेरे आदर्स नाइको में डोनाल्ड ट्रम्प, वारेन बूफे पीटर लेंच, जाद सोरोस और जिम राजर्स भी है बड़ा हो जाने के बाद मैं उनके आंकडे उसी तरह जानता हूँ जिस तरह कि अपने बच्पन में बेस्पाल हिरोज के आंकडे जानता था मैं अनुसरन करता हूँ जब बारेन बूफे निवेस करते हैं और बाजार के बारे में उनके नजरिये के बारे में सब कुछ पढ़ने की कोशिश करता हूँ मैं पीटर लिंज की पूस्टक भी इसलिए पढ़ता हूँ ताकि स्टोक चुनने की उनकी तक्निक को समझ सकूँ और मैं डोनाल्ड टरम्प के बारे में भी इसलिए पढ़ता हूँ ताकि यह जान सकूँ कि वे किस तरह सोदे करते हैं जिस तरह मैदान पर बेस बाल के लिए बेटिंग करते जाते समय मैं खुद की भूमिका में नहीं होता था उसी तरह जब मैं बाजार में उतरता हूँ या मैं कोई सोधा करता हूँ तो मैं आवचेतन रूप से ट्रम्प की बातुरी का अबने करता हूँ या जब मैं किसी प्रवर्ति का विशलेशन करता हूँ तो मैं उसे इस तरह देखता हूँ जैसे पीटर लिंज यह काम कर रहे हूँ आदर्सनाइक होने से हम अपनी कच्ची परतिबा के व्रहद सुरूत का देहन करते हैं परन्तु आदर्सनाइका में प्रेरित करने से भी ज़्यादा बड़ा काम करते हैं वे चीजों को ज़्यादा आसान बना देते हैं चीजें आसान दिखने के कारण हम भी उनी की तरह बनना चाते हैं अगर वे ऐसा कर सकते हैं तो मैं भी यही कर सकता हूँ जब निवेश की बात आती है तो ज्यादातर लोग इसे बहुत कठिन समझते हैं इसके बजाए उन्हें आदर्स नाइकों की तलास करना चाहिए जो इन्हें आसान बना देते हैं नमबर दस सिखाओ और आपको हासिल होगा देने की शक्ती मेरे दोनों डेड़ी सिखशक थे मेरे अमीर डेड़ी ने उजे ऐसा सबग सिखाया जो मेरे साथ जिन्दगी वर चल रहा है और वह सबग था परोपकार करना या देना मेरे पढ़े लिखे डेड़ी ने अपने समय और ग्यान दोरा दूसरों को बहुत दिया परन्तों शायद ही कभी अपना पैसा दिया हो जैसा मैं बता चुका हूँ वे सामाने ता कहा करते थे कि वे तभी देंगे जब उनके पास कुछ अतिरिक धन होगा और उनके पास कभी भी अतिरिक धन नहीं होता था मेरे अमीर डैडी ने पैसा भी दिया और शिक्षा भी वे देने के सिदान्त में पका यकिन रखते थे अगर आपको कुछ चाहिए तो आपको पहले कुछ देने की जरूरत है वे हमेशा कहा करते थे जब उनका हाथ तंग होता था तब भी वे अपनी चर्च या अपनी पसंदिदा धार्मिक संस्था को दान देते थे अगर मैं आपके पास कोई विचार छोड़ना चाहता हूँ तो वह विचार यही होगा जब भी आपको किसी चीज़ की कमी या जरूरत मैसस हो तो पहले उस चीज़ को दे दें बाद में वह बाल्टियों से बरकर आपके पास लोटाएगी यह पैसा, मुस्कुराहाट, प्रेम, दोस्ती सभी के बारे में सही है मैं जानता हूँ कि कोई भी विक्ति ऐसा नहीं करना चाहेगा परंतु मैंने ऐसा किया है और इसके फाइदे भी उठाई है मैं विश्वास करता हूँ कि आदान परदान का सिदान सही है और इसलिए मैं वही चीज़ देता हूँ जो मैं पाना चाहता हूँ मुझे पैसा चाहिए, इसलिए मैं पैसे देता हूँ और यह कई गुना होकर मेरे पास वापस आ जाता है मैं विक्री बढ़ाना चाहता हूँ इसलिए मैं किसी और विक्तिगी कुछ बेजने में मदद कर देता हूँ और मेरी विक्री बढ़ जाती है मैं संपर्क बढ़ाना चाहता हूँ तथा मैं किसी और की संपर्ग बढ़ाने में मदद कर देता हूँ और जादू की तरह मेरे भी संपर्ग बढ़ जाते हैं मैंने सालों पहले एक काहाउत सुनी थी इस्वर को कुछ नहीं चाहिए पर इंसानों को देना चाहिए मेरे अमीर डेड़ी एकसर कहा करते थे गरीब लोग अमीरों से ज़्यादा लालची होते हैं उन्होंने इसे समझाते हुए कहा कि अगर कोई व्यक्ति अमीर है तो वह व्यक्ति दूसरों द्वारा चाही गई कुछ चीज़ दे रहा है मेरे जीवन में मेरे तमाम वर्सों में जब भी मैंने पैसे की कमी या जरूरत महसूस की है तो मैंने पहले तो अपने दिल को टटोला है कि मैं क्या चाहता हूँ और फिर इसे देने का फैसलात किया है और जब मैंने दिया है तो यह हमेशा मेरे पास वापस लोटा है यह मुझे उस व्यक्ति की कहनी या दिलाता है जो जाडे की थंडी रात में लकडियां लेकर बैठा है और पास में धीमे धीमे जलरे स्टो पर चिला रहा है जब तुम मुझे गर्मी दोगे तब मैं कुछ लकडियां अंदर डालूँगा और जब पैसे, प्रेम, सुख, विक्री और संपर्क की बात आती है तो हर व्यक्ति को यही याद रखने की जरूरत है कि जो आप चाते हैं पहले आप उसे दे दें और यह कई गुना होकर आपके पास लोट आएगा बहुदा केवल यही सोचने की परकिरिया से भी कि मैं क्या चाता हूँ और इसे किसी और को किस तरह दे सकता हूँ मेरे अंदर उदारता का जुर आने लगता है जब भी मैं यह देखता हूँ कि लोग मेरी तरफ देखकर नहीं मुसकरा रहे हैं तो मैं आराम से मुसकराना और हेलो करना चालू कर देता हूँ और जदू की तरह मेरे आसपास अचानक बहुत से मुसकराने वाले लोग जमा हो जाते हैं यह सच है कि आपकी दुनिया केवल आपका दरपन है तो इसलिए मैं कहता हूँ सिखाओ और आपको मिलेगा मैंने पाया है कि मैं सीखने वालों को जितनी गंबेरता से जितना ज़्यादा सिखाता हूँ मैं भी उतना ही ज़्यादा सीखता हूँ अगर आप पैसे के बारे में सीखना चाते हैं तो इसे किसी और को सिखाई ऐसा करने से आपके दिमाग में बहुत से नए विचारों और फार्मूलों की बाड़ा जाएगी ऐसे भी समय आये हैं जब मैंने दिया है और कुछ भी वापस नहीं लोटाया या जो मुझे मिला वह मैं नहीं चाता था परंदु करीबी जांच और आतम अवलोकन से मुझे पता चला कि उन मामलों में मैं देने के लिए नहीं दे रहा था बलकि पाने के लिए दे रहा था मेरे डैड़ी ने सिक्षकों को सिखाया और वे एक मास्टर टीचर बन गई मेरे अमीर डैड़ी ने युवा लोगों को अपना बिजनस करने का तरीका सिखाया मैं पीछे पलट कर देखता हूँ कि यह सीखने वालों की अपनी ग्यान के प्रती उदारता ही थी जिसके कारण है वे ज़्यादा स्मार्ट बन गई इस दुनिया में ऐसी ताक्ते हैं जो हमसे ज़्यादा स्मार्ट हैं आप वहां खुद अपने दम पर पहुंच सकते हैं परन्तु उन ताक्तों की मदद से वहां पहुंचना ज्यादा आसान होता है आपको बस इतना ही करना है कि आप उदार हों और वे ताक्तें भी आपकी प्रती उदार होंगी धन्यवाद आईए चलते हैं अध्याई दस की ओर जो है और च्यादा चाहिए कुछ काम जो आपको करने चाहिए आपका दिन शुब हो रिच डैट, पूर डैट, अध्याई दस और ज़्यादा चाहिए कुछ काम जो आपको करने चाहिए हो सकता है कि कई लोग मेरे दस कदमों से संतुष्ट ने हो उनकी नजर में यह फिलोस्पी ज़्यादा है और इसमें काम की बातें कम है मैं यह मानता हूँ कि फिलोस्पी भी उतने ही मैतवपूर्ण है जितने की काम की बातें यह से कई लोग है जो सोचने के बजाए करना चाहते हैं और यह से लोग भी है जो सोचते हैं परन्तु करते कुछ नहीं है मैं यही कहूँँगा कि मैं दोनों परकार के लोगों का स्योग हूँ, मैं नई विचारों को पसंद करता हूँ और मैं काम करना भी पसंद करता हूँ तो उन लोगों के लिए जो किस तरह शुरू करें के बारे में कुछ मार्ख दर्शक बातें जानना चाहते हैं मैं संक्षेप में कुछ ऐसी बातें बताऊंगा जो मैं करता हूँ आप जो कर रही हैं वह करना बंद कर दें दूसरे सब्दों में आवकास लें और यह आंकलन करें कि कौन सी चीज़ काम आ रही है और कौन सी चीज़ काम नहीं आ रही है पागलपन की परिवसा यही है कि आप वही चीज़ करते चले जाएं और अलग परिणा कि अपिक्षा करें जो सफल नहीं हो रहा है वह करना बंद कर दें और कुछ नया करने की खोजें नए विचारों की तलास करें नए निवेस के विचारों के लिए मैं किताब की दुकान में जाता हूं और अलग-अलग तथा अनुठे विशो पर पुस्त के ढूंडता हूं मैं कैसे करें पुस्त के उस फार्मूले के लिए खरीता हूं जिसके बारे में मैं कुछ भी नहीं जानता उधारन के लिए मैंने एक किताब की दुकान में जोयल मासकोविर्ज की पुस्तक The 16% Solution देखी मैंने वह पुस्तक खरीदी और पड़ डाली ततकाल काम करें अगले बु बैंक में मैंने रियल एस्टेट के सोदों के साथ भी यही किया है ज्यादातर लोग ततकाल कदम नहीं उटा थे या वे एक तरह से इस बात का इंतजार करते हैं कि कोई आएगा और उन्हें बताएगा कि उनके द्वारा सिखा गया नया फार्मूला गलत है और उसका अनुस कि उसने कभी ऐसा करके नहीं देखा था किसी ऐसे आदमी को खोजें जिसने वह किया हो जो आप करना चाहते हैं उन्हें लंच पर ले जाएं उनसे टिप्स लें बिजनस की बारिकियां समझें अपने सोला फिजदी के प्रमान पत्रों के लिए मैं काउंटी टेक्स आफिज गया और मैंने वहां पर काम करने वाले सरकारी करमचारियों को खोजा मैंने यह पाया कि वह भी इन में निवेस करती है तदकाल ही मैंने उसे लंच का नोता दे दिया उसने रोमान चित होकर मुझे यह समझा दिया इसे कैसे करना है और उसने अपना पूरा ग्यान मेरे सामन प्रोस दिया। लंच के बाद उसने पूरे दिन मुझे वह जगें दिखाई जहां मैं इस तरह का सोदा कर सकता था। अगले दिन तक मैंने उसकी मदद से दो बड़ी जायदतों को पा लिया था और मैं तब से उन पर 16 फिस्दी की दर से ब्यास कमा रहा हूं। मुझे पुष्टक पढ़ने में एक दिन लगा, कदम उठाने में एक दिन लगा, लंच में एक गंटा लगा और दो बड़े सोदे करने में केवल एक दिन लगा। करने की कते ही जुरूरत नहीं है, क्योंकि मैंने इस तरह के पाठे करमों में भाग लिया है। क्या होना चाहिए, तो यह मैं भी नहीं जानता, यह तो रियल इस्टेट एजेंट का काम है, वे ओफर का आंकडा देते हैं, मैं जहां तक संभव हो सकता है, कम से कम काम करता हूँ। मेरी एक मित्र चाहती थी, कि मैं उसे अपार्टमेंट हाउस खरीदना सिखाऊं। एक शेनिवार को वे, उसका एजेंट और मैं गए, और हमने छे आपार्टमेंट हाउस देखे, चार तो गटिया थे, परन्तु दो अच्छे थे, मैंने उससे कहा, कि वे सभी छे पर आफर लिखे, और मालिकों द्वारा मांगी गई कीमत से आदी का आफर दें। यह सुनते ही उसे और उसके एजेंट को दिल का दोरा पढ़ते पढ़ते बचा, उसके हिसाब से यह बत्तमी जी होगी, और इससे मकान मालिकों को बुरा लग सकता है, परन्तु मैं वास्तों में नहीं सोचता कि एजेंट इतनी कड़ी मेनत करना चाहता था, इसलिए उन्हो ने कुछ नहीं किया और वे एक बेतर सोदे की तलास में चले गई, उन्होंने कभी कोई ओफर नहीं दी, और वह आज भी सही कीमत पर सही सोदे के लिए भटक रही है, आप नहीं जानते हैं कि सही कीमत क्या है, जब तक कि सोदा करने के लिए आपके सामने दूसरी पार्टी ने हो, ज्यादा तर बेचने वाले बहुत ज्यादा किमत मांगते हैं, यह दुरलब ही है कि कोई बेचने वाला वास्तो में इसी किमत मांगे, जो वास्तो एक मुल्या से कम हो, इस का आने से हमें यह सिक्षा मिलती है कि हमें आफर देना चाहिए, जो लोग निवेसक नहीं ह मैं समझ ही नहीं होती कि कोई चीज बेचना कितना कटिन होता है। मेरे पास एक रियल एस्टेट की प्रोपर्टी थी जिसे मैं महीनों से बेचना चाहता था। मैंने किसी भी चीज का स्वागत किया होता। मुझे इस बात से कोई फर्क नहीं पढ़ता कि कीमत कितनी कम थी। उन्होंने अगर मुझे दस सूरों का वियाफर दिया होता तो भी मैं खुश हो गया होता। ओफर की कीमत से नहीं बलकि इस बात से कोई तो मेरी प्रोपर्टी में रूची रखता है। इसके जवाब में मैं बदले में पूरे के पूरे सूर फार्म को हसल करने की कोशिस करत तो यहे खेल इस तरह से खेला जाता है। खरीदने और बेचने का खेल बड़ा मज़ेदार होता है। इस बात का हमेंसा ध्यान रखें। यहे मज़ेदार है और यहे के वल एक खेल है। ओफर देते रहें। कोई तो कभी हां कहेगा। और मैं हमेसा अपने आफर में मैं यहे कभी नहीं बताता कि मेरा बिजनस पार्टर कौन है। ज्यादातर लोग यहे नहीं जानते कि मेरी बिजनस पार्टर मेरी बिल्ली है। अगर वे आफर को मान लेते हैं और मैं सोदा नहीं करना चाता तो मैं घर फोन लगाता हूं और अपने बिल्ली से बात कर लेता मैं यह आजीबों करीब वक्त वे इसलिए बता रहा हूं ताकि आप यह जान सकें कि यह खेल कितना आसान और सरल है। ज्यादातर लोग चीजों को बहुत ज्यादा जटिल बना देते हैं और उन्हें काफी गंबिरता से ले लेते हैं। एक अच्छा सोदा खोजना या सही बिजनस डूड़ना, सही लोग या सही निवेसक डूड़ना दरसल डेटिंग की ही तरह है। आपको बाजार में जाना होता है, और बहुत से लोगों से बात करनी होती है, और बहुत से ओफर देने होते हैं, कई ओफरों का जवाब देना होता है, तर्चा करनी होती है, एस्वीकार या स्वीकार करना होता है। मैं जानता हूँ कि ऐसे भी अकेले लोग होते हैं जो घर पर बैठकर फोन की घंटी बजने का इंतजार करते रहते हैं परन तो जब तक आप सिंडी कारफोर्ड या टाम क्रूज नहीं होते हैं मैं सोचता हूँ कि आपके लिए बेहतर तो यही होगा कि आप बाजार में जाएं, चाहे सूपर मार्केट में ही चले जाएं खोजें, आफर दें, ऐस्विकार करें, सोदे बाजी करें और स्विकार करें यह जिन्दगी में हर चीज के बारे में दोराई जाने वाली प्रकिरिया है महिने में एक बार किसी निश्चित स्थान से 10 मिनट तक जोगिंग करते हुए या टहलते हुए या गाड़ी चलाते हुए निकले मैंने अपने कुछ बहतरिन रियल स्टेट के निवेस्तो जोगिंग करते समय ही खोजी है मैं एक साल तक किसी निश्चित धायर में जोगिंग करता था मैं परिवर्तनों को देखता रहता था किसी भी सोदे में फाइदे के लिए दो तत्वों का होना जरूरी है एक तो सोदा और दूसरा परिवर्तन हलांकि सोदे तो बहुत से होते हैं परन्तु परिवर्तन को भाप लेने से सोदा एक फाइदे मन मौके में बदल जाता है। इसलिए जब मैं जोगिंग करता हूँ तो मैं जोगिंग करने के लिए एसी जगह चुनता हूँ जहां मैं निवेस करना चाहता हूँ। बार बार उसी जगे के चक्कर लगाने से मैं वहां हो रही चोटे-चोटे परिवर्तनों को देख सकता हूँ मैं एसे रियल एस्टेट के साइन बोर्ड को भाप लेता हूँ जो वहां काफी लंबे समय से लगे भी है इसका मतलब यह होता है कि बेचने वाला सोधा करने के लिए बहुत ज़्यादा चुक होगा मैं जाते वे ट्रुकों को भी दिखता हूँ और आते वे ट्रुकों पर भी निगा लगाए रखता हूँ मैं रुक कर ड्राइवरों से बात करता हूँ मैं डाकियों से भी बात करता हूँ उन्हें अपने इलाके के बारे में गजब की जानकरी होती है मैं एक बुरा इलाका खोज लेता हूँ खास कर एसा इलाका जहां लोग किसी बुरी ख़बर से डरे हुए होते हैं मैं वहां साल में कई बार यह देखने के लिए चक्तर लगाता हूं कि सुधार के लक्षन कहां नजर आ रहे हैं। मैं रिटेलर से बात करता हूं खासकर नए दुकानदारों से और उनसे यह पूचता हूं कि वे इस आलाके में क्यों आए हैं। इसके लिए महिने में कुछ मिनट का समय देना होता है और मैं इसे तब करता हूं जब मैं कसरत कर रहा हूं या इसी तरह का कोई दूसरा क कर रहा हूता हूं जैसे स्टॉर जाने या आने का काम। स्टोक के मामले में मुझे पीटर लिंस की पुस्तक बीटिंग दे स्ट्रीट इसलिए बहुत ज़ारा पसंद है क्योंकि इसमें ऐसे स्टोक को चुनने का फार्मूला दिया गया है जिनकी कीमते बढ़ने वाली हैं मैंने यह पाया है कि कीमत पढ़ने के सिदान्थ हर जगे एक जैसे होती हैं साहे वह रियल इस्टेट हो स्टोक हो मिचल फंड हो नया पालतु कुता हो नया घर हो नया जीवन साती हो या लॉन्डरी के डिटरजेंट पर बार्गेनिंग हो पर किरिया लगवग वही रहती है आ आप किस की तलास कर रहे हैं और इसके बाद आपको उसे तलास ना होता है गरहा का हमेसा गरीब क्यों रहेंगे जब सूपर मार्केट में कोई सेल लगती है जैसे टोईलेट वेपर की तो गरहा क दोड़कर स्टोक इकठा कर लेते हैं जब स्टोक मार्केट में सेल लगती है जिसे सामने तेक क्रेस या उतार या सुधार कहा जाता है तो गराहक इससे दूर भाग जाते है जब सूपर मारकेट अपनी कीमतें बढ़ा देता है तो गराहक कहीं और जाकर खरीद दाई करता है जब स्टोक मारकेट अपनी कीमतें बढ़ा देता है तो गरहाख खरीदना शुरू कर देता है सही जगों पर खोजिए मेरे पड़ोसी ने कांडोमीनियम एक लाख डोलर में खरीदा मैंने उसके बगल में यह वैसा ही कांडोमीनियम पचास अजार डोलर में खरीदा उसने मुझे बताया कि वैकीमतों के बढ़ने का इंतजार कर रहा है मैंने उससे कहा कि फाइदा खरीदते समय होता है ने की बेजते समय उसने एक ऐसे रियल इस्टेट ब्रोकर को चुना था जिसकी खुद की कोई प्रोपर्टी नहीं थी मैंने एक बार बेंक के फोर्कलोजर डिपार्टमेंट की मदद ली थी मैंने एक कक्षा में 500 डॉलर की फीज देकर यह सिखा था कि एसा कैसे किया जा सकता है मेरे पडोशी का विचार था कि रियल इस्टेट में निवेस की कक्षा के लिए 500 डॉलर की फीज बहुत महिंगी थी उसने कहा कि उसके पास नए तो इतने पैसे हैं नए ही समय इसलिए अब वोई किमत बढ़ने का इंतजार कर रहा है मैं पहले तो उन लोगों की तलास करता हूं जो खरीदना चाते हैं फिर मैं उस व्यक्ति को ढूंडता हूं जो बेचना चाता है मेरा एक दोस्त एक प्लाट ढूंड रहा था उसके पास पैसा था परन्तु उसके पास समय नहीं था मैंने भी ढूंडना चालू किया और मुझे अपने दोस्त की जरूर्ट से बड़ा टुकडा मिल गया मैंने इसे एक विकल्ब के साथ जोड़ दिया अपने दोस्त को फोन किया और उसे इसका ओफर दिया उसे जमीन का चोटा टुकडा चाहिए था इसलिए मैंने उसकी जरूर्ट का टुकडा उसे बेज दिया और जमीन खरीद ली जमीन का बाकी बचा टुकडा मैंने मुफ्त में ही अपने पास रख लिया इस कहानी से हमें यह सिक्षा मिलती है केक खरीदो और उसे टुकडों में बांट दो ज्यादा तर लोग अपनी हैसियत के मताबिछ सामान की खोज करते हैं इसलिए यह कम सामान की ज्यादा कीमत चुकाते हैं छोटे विचार वाले लोगों को बड़े अवसर नहीं दिखते हैं इसलिए अगर आप ज्यादा अमीर बनना चाते हैं पहले तो बड़े विचारों को सोचना शुरू कीजी, तुकांदा ज्यादा सामान खरीदने वालों को डिसकाउंट देते हैं, और वेकेवल ऐसा इसलिए करते हैं, क्योंकि ज्यादा तर व्यवसाई ज्यादा खर्च करने वाले लोगों को पसंद करते हैं, अगर आप कम खर् कई दिलरों के पास गई और एक पढ़िया सोधा कर लिया क्योंकि हमें बहुत से कंप्यूटर खरीदने थे मैंने यही सेरों के साथ भी किया चोटे लोग हमेसाथ चोटे ही रहेंगे क्योंकि उनकी सोट चोटी है या तो अकेले ही काम करें या फिर काम ही ने करें इतियास से सिखें स्टोक एक्सचेंड की सभी बड़ी कंपनिया छोटी कंपनियों की रूप में शुरू हुई थी करनल सैंडर्स तब तक अमीर नहीं हुए थे जब तक साथ साल की उमर में उन्होंने अपना सब कुछ नहीं गबां दिया था बिल गेट्स तीस साल से भी कम उमर में दुनिया के सबसे अमीर लोगों में से एक है सक्रियता हमेसा निस्क्रियता को हरा देती है अवसर पैचानने के लिए केवल कुछ ही चीजी है जो मैं करता आया हूँ और अब भी कर रहा हूँ इन में से सबसे महत्व कुछ शब्द है किया और करो जैसा इस पुस्तक में कई बार दोर आया जा चुका है संपत्ति के पुरुषकार को पाने से पहले आपको सक्रिय होना पड़ेगा तो काम पर जुट जाएं अभी से ही धन्यवाद आईए चलते हैं उपसहार की तरफ केवल साथ अजार डालर में ही कॉलेज की सिक्षा आपका दिन सुब हो रिच डेड पुर डेड उपसहार केवल साथ अजार डालर में ही कॉलेज की सिक्षा अब जब यह पुस्तक खतम हो रही है और छपने जा रही है मैं आपके साथ अपना एक अंतिम विचार बांटने जा रहा हूँ इस किताब को लिखने का खास कारण लोगों को यह है सिखाना था कि किस तरह पैसे की समस्य जिन्दगी की समन्य समश्यां को सुलज़ाया जा सकता है वितिय प्रशिक्षन के बिना हम उनींगी से पिटे फार्मूलों के साहरे जिन्दगी काड़ देते हैं जैसा कड़ी मेहनत करो, बचाओ, उधार लो और बहुत ज़्यादा टेक्स चुको आज हमें ज़्यादा समझदारी की जरूरत है मैं निजे दी हुई कहानी को एक ऐसी आर्थिक समश्या के अंतिम उधार्ण के रूप में प्रस्तुत कर रहा हूँ जिससे कई युवा परिवार आद्जूज रही है आप अपने बच्चों के लिए किस तरह अच्छी शिक्षा का इंतिजाम कर सकते हैं और अपने खुद के रिटायर्मेंट के लिए पैसाई कठा कर सकते हैं इसी लक्षे की प्राप्ति के लिए कड़ी मेंट के बज़ाई वित्य अबुदी का प्रियोग किस तरह किया जा सकता है यह इसी का उधारन है मेरा एक दोस्त एक दिन अपना दुखडा रो रहा था कि चार बच्चों की कॉलेज की सिक्षा के लिए पैसों की बज़त करना कितना कठिन था वह हर मईने एक म्यूचल फंड में तीन सो डॉलर जमा कर रहा था और अब तक उसके पास बाराजार डॉलर जमा कर लिए गई थे उसे अपने बच्चों को कॉलेज बेजने के लिए चार लाख डॉलर की जुरूरत थी उसके पास इसे जमा करने के लिए बारा साल थे क्योंकि उसका सबसे बड़ा बच्चा तब 6 साल का था यह 1991 की बात थी और उस समय फिनिक्स का रियल स्टेट बाजार दुर्दसा में था लोग बाग अपना घर पार बेचने में लगे थे मैंने अपने इस सहवाटी को सुझाया कि उसके पास म्यूचल फंड में जो पैसा जमा है उसके कुछ हिस्से में वह एक घर खरीद ले यह विचार उसे कुछ-कुछ जम गया और हम इस संभावना पर विचार करने लगे उसकी मुख्य चिंता यह थी कि एक और घर खरीदने के लिए उसकी बैंक में क्रेडिट नहीं थी और उसके पास इतना नगत नहीं था मैंने उसे पुरुसा दिलाया कि किसी प्रोपर्टी को फाइनांस करवाने के लिए बैंक के पास जाने के लावा दूसरे रास्ते भी होते हैं हमने दो हबतों तक मकान खोजा एक एसा घर जो हमारी सारी जरूरतों को पूरा करता हो चुनने के लिए हमारे पास बहुत से घर थे इसलिए हमें शोपिंग में मज़ा भी बहुत आ रहा था आखिरकार हमने एक अच्छे महले में तीन बैटरूम और दो बात वाला घर खरीद लिया घर पसंद किया मालिक उसी दिन घर बेचना चाहता था क्योंकि वह रूसका परिवार कैलिफोर्निया के लिए जा रहे थे जहां उसकी नोकरी उसका इंतजार कर रही थी वह एक लाग दो हजार डालर चाहता था परंतो हमने उसे उन्यासी हजार का आफर दिया चाहता था इसलिए मेरे दोस्त को केबल बचे हुए 7000 डालर का इंतजाम करना था जैसे ही मालिक ने घर खाली किया मेरे दोस्त ने मकान की रही पर उठा दिया सारा खर्च निकालने के बाद जिसमें कर्ज की किस्त भी शामिल थी उसकी जेब में हर मेने 125 डालर आने लगे उसकी योजना थी कि वह मकान को 12 साल तक अपने पास रखे और हर मेने मिलने वाली अतिरिक ते 125 डालर का उप्योग करके जल्दी से जल्दी करज उतार दे हमने अनुमान लगाया कि 12 सालों में करज का एक बड़ा भाग चुक जाएगा और जब उसका वहला बच्चा कालेज जाएगा तो उसके पास 800 डालर पर ती महा के अमदनी होगी अगर उस मकान की किमत बढ़ जाती है तो वह घर को बेच भी सकता है 1994 में फिनिक्स में रियल इस्टेट मार्केट अचानक बदल गया और उसे उसी घर के लिए उसके किराईदार ने 1,56,000 डॉलर का ओफर दिया जो उस घर में रहता था और उससे प्रेम करने लगा था एक बार फिर उसने मुझसे पूछा कि इस बारे में मैं क्या सोचता हूँ और मैंने वास्तविक रूप से कहा कि वह इसे 1031 टेक्स विहिन एक्सचेंज के आदार पर बेच दे अचानक ही उसके पास लगबग 80,000 डॉलर अतिरिक ता गए मैंने ओस्टिन टेक्सास में अपने एक और दोस्त को फोन किया एक मिनी स्टोरेज फैसिलिटी में लगा दिया तीन महीने के बीतर उसे हर महीने लगबग 1000 डॉलर के चेक मिलने लगे इसे वह कालेज म्यूचल फंड में जमा करने लगा और वह बहुत तेजी से बढ़ रहा था 1996 में मिनी वेर आउस बिग गया और उसे बिकरी के हिस्से के रूप में लगबग 30,000 डॉलर का चेक मिला जो उसने एक नए प्रोजेक्ट में लगा दिये जिससे उसे हर मेने 3000 डॉलर से ज़्यादा आमदनी होने लगी जो उसके कालेज मिचल फंड में जाने लगी उसे अब पूरा विस्वास है कि उसका 4 लाख डॉलर का लक्ष आसानी से हासिल हो जाएगा और इसके लिए उसे शुरुआत में केवल 7,000 डॉलर और थोड़ी सी वित्य गुद्धी का इस्निमाल करना पड़ा उसके बच्चों को अब उतनी सिक्षा मिल रही थी जो वे हासिल करना चाहते है और वह अपनी मूल पूंजी का प्रियोग अपने रिटाइर्मेंट के लिए कर सकता है जो अभी उसके सी कर्परेशन में निवेस की हुई है इस सफल निवेस रिननिती के कारण अब वह जल्दी ही रिटाइर्मेंट ले सकता है इस पुस्तक को पढ़ने के लिए धन्यवाद मुझे आशा है कि इस से आपको कुछ समझ मिली होगी कि किस तरह पैसे की ताकत का इस्तेमाल किया जाए ताकि पैसा आपके लिए काम करे आज हमें बचे रहने के लिए भी पैसे की समझ की जरूरत है यहे विचार की पैसा बनाने के लिए पैसे की जरूरत होती है वित्या रूप से ना समझ लोगों का विचार होता है इसका यहे मतलब नहीं है कि वे समझदार नहीं है इसका मतलब केवल इतना है कि उन्होंने पैसे बनाने की कला अभी नहीं सिखी है पैसा केवल एक विचार है अगर आप ज़्यादा पैसा कमाना जाते हैं तो केवल अपने विचारों को बदल दीजिए हर आत्म निर्मित आदमी ने चोटे पैमाने पर एक विचार से शुरुआत की थी और बाद में इसे बड़ा किया था यही निवेस के बारे में भी लागू होता है शुरू करने के लिए केवल कुछ डालर ही काफी है और बाद में इन से बड़ी रकम बनाई जा सकती है मैं ऐसे बहुत से लोगों से मिलता हूँ जो जिन्दगी वर किसी बड़े सोदे के पीछे भागते रहते हैं या बड़े सोदे के लिए बहुत सा पैसा जुठाते रहते हैं परन्तु मेरी नजर में यह मुर्क ता पूर्ण है। ज्यादातर मैंने नासमज निवेसकों को अपना बड़ा अंड़ा एक ही समझोते में लगाते हुए और इस कारणों ने तेजी से बरबाद होते हुए देखा है। वे अच्छे काम करने वाले हो सकते हैं, वे अच्छे नागरिक हो सकते हैं, परन्तु वे अच्छे निवेसक नहीं थे। पैसे के बारे में शिक्षा और बुद्धी मैतवपून है। जल्दी शुरुवात करें, कोई पुस्तक करी दें, किसी सेमिनार में जाएं, अब भ्यास करें, चोटी शुरुवात करें मैंने च्छे साल से भी कम समय में पांच अजार डालर को दस लाख डालर की संपती में बदला है जिससे हर मेंने 5000 डालोड का कैस्वल वाता है अरंतु मैंने यह बच्पन से सीखा है मैं आपको सीखने के लिए इसलिए प्रेरित करता हूँ क्योंकि यह इतना मुश्किल नहीं है दरसल एक बार आपको इसकी लग पड़ जाए तो आपके लिए यह असान हो जाएगा मैं समझता हूँ कि मैंने अपना संदेश बहुत स्पष्टा से पहुंचा दिया है आपके हाथ में क्या है इस बात का निर्ने इस बात से होता है कि आपके दिमाग में क्या है पैसा केवल एक विचार है एक बहुत बड़ी अपुस्तक है Think and Grow Rich सोचिये और अमीर बनिये इसका सिरसकी यह नहीं है कि कड़ी मेंनत करिये और अमीर बनिये यह सीखें कि किस तरह आप पैसे से अपने लिए कठोर मेंनत करवा सकते हैं और आपकी जिन्दगी किस तरह ज्यादा आसान और सुखद हो सकती है आज इस बात की जरूरूत है कि आप सुरक्षात्मक खेल खेलने के बज़ाए स्मार्ट बने और अपनी बुद्धी का प्रियोब करें धन्यवाद